हेलो बच्चों, बहुत बहुत नमस्कार। क्या अब मेरी आवाज आ रही है? चेक करें, क्या अब मेरी आवाज आ रही है? नमस्कार सभी लोगों को, जल्दी फटाफट से बताओ, क्या मैं दिखाई दे रहा हूं? क्या मेरी आवाज आ रही है? जल्दी बोलिए, जल्दी बताइए, चेक कीजिए। क्लियर है अब एकदम? वेरी गुड, बहुत बढ़िया। <laughs> आवाज ही चली गई थी भाई, चलो अब आ गई, आ गई, आ गई, आ गई भाई। तो क्या हम शुरू करें? सभी लोगों को ईद मुबारक, ठीक है। चलो भाई स्टार्ट करते हैं अपन। वन शॉट organic chemistry चलेगा आज मामला अपना, और कहानी यहां से स्टार्ट होगी, आईयूपीएसी से हम शुरू करेंगे, है ना? क्लियर है? ठीक है, आईयूपीएसी से हम स्टार्ट करने जा रहे हैं। और सबसे पहला पॉइंट आपको ध्यान रखना है प्रायोरिटी ऑर्डर, ठीक है। आपको प्रायोरिटी ऑर्डर सबसे पहले ध्यान रखना है, क्या क्या होता है। जब कभी भी एग्जाम में आपके पास क्वेश्चन आएगा तो यूजुअली देखो फंक्शनल ग्रुप टाइप से ही क्वेश्चन आता है, है ना। तो आपको क्या सोचना है, सबसे पहले फंक्शनल ग्रुप सोचना है, फिर मल्टीपल बॉन्ड सोचना है, जैसे डबल बॉन्ड हो गया, ठीक है, ट्रिपल बॉन्ड हो गया ये, फिर नंबर ऑफ कार्बन एटम देखने हैं, और उसके बाद लास्ट में आपको सब्स्टिट्यूएंट देखने हैं, ठीक है। पहले फंक्शनल ग्रुप सोचना है, फिर आपको क्या सोचना है, मल्टीपल बॉन्ड, फिर नंबर ऑफ कार्बन और फिर सब्स्टिट्यूएंट, ठीक है। और अगर अलग अलग फंक्शनल ग्रुप आ गए तो ये उसका प्रायोरिटी ऑर्डर लिखा हुआ है। कार्बोक्सिलिक एसिड आता है, फिर सल्फोनिक आता है, फिर एस्टर आता है, है ना। एस्टर में ये अल्काइल ग्रुप लगा रखा है इन्होंने। सीओसीएल आता है, CONH2 आता है, फिर सीएन, ठीक है। उसके बाद एल्डिहाइड, फिर ketone, alcohol, NH2, double bond, फिर ट्रिपल बॉन्ड। ये सीक्वेंस है डिक्रीजिंग ऑर्डर में, ठीक है। ये डिक्रीजिंग ऑर्डर में सीक्वेंस है। किस तरीके से आप क्वेश्चन को अटेम्प्ट करेंगे उसके बारे में देखें जरा। मैं आपको क्वेश्चन करके बता रहा हूं तो आपको अच्छा लगेगा, ठीक। जैसे मेरे पास सवाल ये है, मुझे इसका आईयूपीएसी नेम लिखना है, ठीक है, मुझे इसका आईयूपीएसी नेम लिखना है, तो क्या सोचना सबसे पहले, फंक्शनल ग्रुप बेटा सबसे पहले सोचना है, ठीक है। फंक्शनल ग्रुप सबसे पहले सोचना है। तो ये दोनों ही फंक्शनल ग्रुप होते हैं। अल्कीन भी डबल बॉन्ड जो होता है ना, वो भी फंक्शनल ग्रुप होता है, और सीओएच भी फंक्शनल ग्रुप होता है, है ना। तो मैं क्या करूंगा, यहां से नंबरिंग स्टार्ट करूंगा, ये वन, ये टू, ये थ्री और ये फोर। अब बताओ क्या इसमें कोई ब्रांच नजर आ रही है? कोई ब्रांच नजर आ रही है? नहीं आ रही ना। इसका मतलब सीधे हम वर्ड रूट से लिखेंगे। और जब कभी भी आप आईयूपीएसी लिखोगे तो आईयूपीएसी का बेसिक रूल तो आप जानते ही हो, क्या लिखना है सबसे पहले आपको प्रीफिक्स लिखना है, ठीक है, फिर उसके बाद वर्ड रूट लिखना है, फिर उसके बाद सफिक्स लिखना है, ठीक है। अब प्रीफिक्स में भी दो टाइप, दो टाइप के प्रीफिक्स होते हैं, ठीक है, प्रीफिक्स टू, प्रीफिक्स वन, और सफिक्स में भी दो टाइप के होते हैं, सफिक्स वन, सफिक्स टू, है ना। जैसे सफिक्स वन में क्या आता है, डबल बॉन्ड, ट्रिपल बॉन्ड वगैरह। सफिक्स टू में क्या आता है, आपका फंक्शनल ग्रुप, ठीक है। अब जैसे इसका नाम लिखना है तो कैसे लिखोगे आप, ध्यान से देखो जरा। हम इसका नाम लिखेंगे कुछ इस तरीके से, ब्यूट, चार के लिए ब्यूट लिखते हैं ना, थ्री इन वन और एक एसिड, और यहां से ये ई को ड्रॉप कर देंगे, ठीक है, इस तरीके से करना है। ए ई आई ओ यू और वाई में से अगर दो कॉन्सिक्यूटिव अल्फाबेट आते हैं तो उसको अपन डिस्कार्ड कर देते हैं इधर से। अगला सवाल देखो जरा, नेक्स्ट क्वेश्चन। जैसे मान लो आपको इसका नाम लिखना है, इसका आईयूपीएसी नेम लिखना है, तो कैसे लिखोगे आप? इसका आईयूपीएसी नेम कैसे लिखोगे जल्दी फटाफट से, है ना, कैसे लिखना है देखना जरा। सल्फोनिक एसिड और OH और ये, ये तीनों ही फंक्शनल ग्रुप हैं। अब इन तीनों में इसकी प्रायोरिटी सबसे ज्यादा है, अगर एक की प्रायोरिटी ज्यादा है तो दूसरा वाला ऑटोमेटिकली प्रीफिक्स बन जाता है, है ना। तो ये वन आएगा, ये टू आएगा, ये थ्री आएगा, ये फोर आएगा और ये फाइव आएगा। अब देखो टू पर क्या लगा है, OH, ये प्रीफिक्स बन जाएगा, क्यों, सफिक्स इसको बनना है, तो ये क्या आएगा, टू हाइड्रोक्सी, टू हाइड्रोक्सी, ठीक। पांच कार्बन के लिए pent, four ene, one sulphonic acid, है ना। तो अगर आईयूपीएसी में क्वेश्चन आया तो इस टाइप का आ सकता है, बात समझ गए आप। फंक्शनल ग्रुप को मिक्स करके आपको दे सकते हैं अगर पूछा जाए तो, ठीक। तो ये कहानी हो गई आपकी किसकी, आ गया आंसर, हाइड्रोक्सी लगाएंगे, बिल्कुल सही, थ्री हाइड्रोक्सी नहीं टू हाइड्रोक्सी आएगा, ठीक। तो इस टाइप का मिक्स क्वेश्चन आ सकता है। अगर साइक्लिक कंपाउंड की बात करेंगे, ठीक है, तो यहां पर हमें एक प्रीफिक्स यूज करना पड़ेगा साइक्लो, ठीक। जैसे अगर तुम्हें इसका नाम लिखना है तो कैसे लिखोगे, ध्यान से देखना जरा, नंबरिंग कर लें जरा, नंबरिंग बताएं। ये फंक्शनल ग्रुप आ गया तो ये वन आएगा, ये टू आएगा, ये थ्री आएगा, ये फोर आएगा, ये फाइव और ये सिक्स। क्या आ जाएगा, साइक्लोहेक्स। टू पर क्या है, ईन, और वन पर क्या लगा है, ऑल, ई ड्रॉप कर देना, ठीक। अगर मेरे पास साइक्लिक में इस टाइप से आ गया कुछ ऐसा आ गया, तो अब ध्यान देना आप, आपके ये जो नाइट्रो हो गए, हेलो हो गए, नाइट्रो, हेलो, एल्कोक्सी, अल्काइल, ये सब क्या प्रीफिक्स होते हैं, ध्यान रखना, है ना। तो अगर मैं आपसे बोलूं कि अब बताओ नंबरिंग कहां से होगी, तो नंबरिंग डबल बॉन्ड से कर देना, क्यों डबल बॉन्ड से कर देना? क्योंकि NO2 prefix होगा, डबल बॉन्ड क्या होगा? सफिक्स वन, ठीक है। तो थ्री पर क्या आ जाएगा? नाइट्रो साइक्लोहेक्स वन ईन लिखो तो मतलब साइक्लोहेक्सीन ही लिख दो ना। तो दोनों में डिफरेंस देख लो, है ना, दोनों में डिफरेंस देख लो आप, क्लियर है। तो cyclohex two ene one ol इसके लिए, और इसके लिए थ्री नाइट्रो साइक्लोहेक्सीन, क्लियर। क्या बात है, बहुत बढ़िया, चलते जाओ बस, है ना, जुड़े रहना। अगर आपका बेंजीन कंपाउंड आ गया तो बेंजीन कंपाउंड के कुछ कॉमन नेम आपको याद रहते ही हैं, जैसे फिनॉल हो गया, ठीक है, टॉलविन हो गया, बेंजल्डिहाइड हो गया, इस टाइप के, है ना। मैं एक क्वेश्चन करके बता रहा हूं, बेंजोइक एसिड वगैरह हो गया। ये हम क्या करते हैं, इसमें पूरा का पूरा नाम लिख देते हैं। कैसे, ध्यान से देखना जरा। मुझे इसका आईयूपीएसी नेम लिखना है तो क्या करूंगा मैं, नंबरिंग, और नंबरिंग कहां से करूंगा, मैं इस पूरे को एक ग्रुप कंसीडर करके सॉल्व कर दूंगा, मतलब ये बेंजोइक एसिड है तो नंबरिंग करेंगे one two three four five six, क्या आ जाएगा, थ्री नाइट्रो, और इस पूरे को लिख दो बेंजोइक एसिड, ठीक है, इस पूरे को लिख दो क्या, बेंजोइक एसिड, इस तरीके से, ठीक, क्लियर है एकदम। तो अपन वो वो चीजें कवर कर रहे हैं जिसमें एग्जाम में आने के चांसेस ज्यादातर हैं, है ना। अब आप भी जानते हो छह घंटे में पूरा डिटेल में तो organic chemistry नहीं हो पाएगा, लेकिन मैं आपको उतना टच तो करा दूंगा कि आपका एक रिवीजन हो जाएगा, है ना। आपको अच्छा लगेगा जब आपका लेक्चर खत्म होगा ना, आपको अच्छा लगेगा कि यहां कुछ रिवाइज हुआ है। चलो कुछ क्वेश्चन करेंगे अपन, आइए जरा इसका नाम लिखिए। इसको एनिसोल बोलते हो, है ना। चलो भाई लिखना इसका नाम क्या आएगा। अगर मैं इसको एनिसोल कंसीडर करूंगा तो ये वन, ये टू, ये थ्री, ये फोर, ये फाइव और ये सिक्स, क्या आएगा, थ्री क्लोरो एनिसोल, इस टाइप से लिख सकते हो, ठीक है। इसका नाम लिखो फटाफट फटाफट जल्दी जल्दी। चलिए इसका नाम बताइए, बताइए जल्दी, ट्राई करिए, ट्राई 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 करना बहुत जरूरी है, है ना। आप क्वेश्चन करते जाओ साथ साथ, तब तो आपको अच्छा लगेगा। लास्ट मिनट रिवीजन है, इसका मतलब कई सारी चीजें आपको आती हैं, छोटे मोटे जो भी आपके डाउट होंगे वो क्लियर हो जाएंगे, है ना। क्वेश्चन करते जाओ, क्या आएगा इसका आंसर बताओ। इन दोनों में से ये प्रिंसिपल फंक्शनल ग्रुप में काउंट होगा वन टू थ्री फोर। हम इधर नहीं जाएंगे, क्यों इधर जाना है, क्या, क्या क्यों जाना है, ये OH जो है वो सफिक्स है, ये प्रीफिक्स बन जाएगा, ये सफिक्स टू है, ये सफिक्स वन है, डबल बॉन्ड है ना, तो पहले डबल बॉन्ड काउंट करेंगे। क्या आएगा, चार पर नाइट्रो, चार पर नाइट्रो साइक्लो ब्यूट, टू पर क्या है ईन, और वन पर क्या है ऑल, और ये ई ड्रॉप। क्लियर? ठीक है, क्लियर, बहुत बढ़िया। Four nitro cyclo but two enol, वाह यार क्या बात है, बहुत सही। और क्वेश्चन कर लो, इसका करो, बताओ जरा इसका क्या आएगा जल्दी से, क्या आंसर आएगा जल्दी बताओ फटाफट से लगाइए। तो अब मुझे एक बात बताओ, ये दो मिथाइल है और एक इथाइल है, तो अगर कभी भी एक ही जगह दो ब्रांच हो तो वो डोमिनेट करेगा कंपेरिजन टू एक ब्रांच, है ना। तो हमें यहां पर वन देना है, ठीक है। अगर यहां एक ही मिथाइल होता तो फिर हम अल्फाबेटिकल ऑर्डर कंपेयर कराते, एक ही मिथाइल होता तो फिर अल्फाबेटिकल ऑर्डर कंपेयर कराते, इथाइल को पहले रखते, मिथाइल को बाद में रखते। अगर एक ही होता, ऊपर दो है ना, तो नंबरिंग यहां से होगी। क्या आएगा, three ethyl cyclohex, sorry three ethyl, उसके बाद क्या आएगा, वन वन डाई मिथाइल साइक्लोहेक्सेन, सही है, ठीक है एकदम। चलो भाई अगला देखना, अगला बताइएगा। चलो भाई इसका आंसर कर दो। देखो अगर एग्जाम में क्वेश्चन आया तो इसी टाइप का ही आईयूपीएसी से आ सकता है ना, जो कि आप बना सकते हो आराम से, ऑप्शन से चल लोगे तो और जल्दी हो जाएगा, है ना। चलो बताओ जल्दी इसका आंसर क्या होगा बेटा, क्विक जल्दी से फटाफट से आंसर करें। हम्म, अगर मैं यहां पर नंबरिंग करूं, ध्यान से देखना जरा, तो इन दोनों में से किसकी प्रायोरिटी ज्यादा है, इसकी, तो क्या आएगा, फोर पर अमीनो, सही है, फोर पर अमीनो और but en one al E drop, सही है, फोर अमीनो ब्यूटेनल, क्लियर एकदम, four amino butanal, very nice, बहुत बढ़िया बेटा, एकदम सही जा रहे हो, अरे वाह क्या बात है, बहुत सही। तो इस टाइप के सवाल आ सकते हैं आईयूपीएसी में, आप कर लोगे। अगला अपना टॉपिक है आइसोमेरिज्म, ठीक है। आइसोमेरिज्म में आप क्या-क्या पढ़ते हो वो देख लो जरा फटाफट से। स्ट्रक्चरल आइसोमेरिज्म की बात करें तो हम ये वाले मेनली पढ़ते हैं, चेन, पोजीशन, मेटामर, फंक्शनल और टॉटोमेरिज्म। नाम तो आपको पता ही होंगे, है ना।
चेन आइसोमेरिज्म क्या होता है देखो जरा क्या कहना है। Compounds which have same molecular formula but have different parent chain, मतलब आइसोमर के लिए मॉलिक्यूलर फॉर्मूला तो सेम होना ही चाहिए, पेरेंट चेन अलग अलग होगी, ठीक है, पेरेंट चेन अलग अलग होगी। जैसे बहुत आसान है, मान लो एक ये है, ठीक है, और एक ये है, ठीक, बताएँ जरा ये दोनों आपस में चेन है कैसे? आपको आईयूपीएसी नंबरिंग तो आती है ना, नंबरिंग कर लो वन टू थ्री फोर और यहां वन टू थ्री। देखो पेरेंट चेन अलग हो गई, मॉलिक्यूलर फॉर्मूला सेम है, पेरेंट चेन अलग हो गई, मॉलिक्यूलर फॉर्मूला सेम है, ठीक है, तो ये चेन आइसोमर हो गए। बहुत आसान है। जैसे मान लो ऐसा लिखा है, ये चेक करो, पहली नजर में देखने से ऐसा लगता है कि ये पोजीशन है, पोजीशन नहीं है। अगर कार्बन कंटेनिंग फंक्शनल ग्रुप है तो नंबरिंग वहीं से होगी ना। देखो वन टू थ्री फोर फाइव और यहां वन टू थ्री फोर, चाहे इधर जाओ चाहे इधर जाओ, तो पेरेंट चेन चार कार्बन की इधर है बेटा और पांच कार्बन की इधर है, देखो तो ये आपस में चेन आइसोमर हो गए। बहुत सिंपल है, है ना, ठीक है, क्लियर। तो ये हो गया चेन आइसोमर। अगला देखो पोजीशन आइसोमर की बात करें तो ये अभी क्वेश्चन आया था ताजा ताजा, कल वाले एग्जाम में ही आया था शायद, है ना। पोजीशन आइसोमर का क्वेश्चन आ चुका है JEE Main में अभी कल ही। Compounds which have same molecular formula but have different position of क्या, ब्रांच और फंक्शनल ग्रुप, डबल और ट्रिपल। जैसे मेरे पास ये लिखा है और मेरे पास ये लिखा है, क्या ये पोजीशन आइसोमर है? आप देखो यहां पेरेंट चेन सेम रहेगी, बस यहां पोजीशन बदल जाएगी, किसकी, ब्रांच की, सब्स्टिट्यूएंट की, या ऐसे फंक्शनल ग्रुप जिनके पास कार्बन नहीं होता, है ना, ठीक है। देखो जरा नंबरिंग करो वन टू थ्री फोर, यहां करो वन टू थ्री फोर, देखो पेरेंट चेन क्या है, सेम कार्बन की होगी, बस पोजीशन बदल गई, किसकी, ओएच की। क्लियर, ऐसा है। जो कल सवाल आया था वो ये था, ये दोनों आपस में पोजीशन आइसोमर है, चेक कर लो, बिल्कुल है। देखो ये वन, ये टू, ये थ्री, ये फोर, ये फाइव, ये वन, ये टू, ये थ्री, ये फोर और ये फाइव। देखो सी डबल बॉन्ड ओ की पोजीशन चेंज हो गई, ठीक है, सी डबल बॉन्ड ओ की पोजीशन चेंज हो गई, देख लो आप जरा। अब कई लोग बोलेंगे सर ये मेटामर भी लग रहे हैं, तो उसके लिए तुम्हें प्रायोरिटी याद होना चाहिए, मेटामर की ज्यादा होती है पोजीशन से। अगर मेटामर पूछा जाए, जाए ऑप्शन में तो मेटामर लगाएंगे, फिर इसका भी बताऊंगा मेटामर अगला, है ना। अगर मैं इनको पोजीशन बोलूं तो सही है ना, पोजीशन तो है ही है, है ना।
देखो जरा, पाँच कार्बन यहाँ, पाँच कार्बन यहाँ, सी डबल बॉन्डो की पोजीशन चेंज हो गई, तो ये क्या हो गए, पोजीशन आइसोमर हो गए। ठीक है, ठीक है, ये कहानी है। मेटामेरिज्म की अगर मैं बात करूँ तो ध्यान से देखो, compounds which have same molecular formula but have different arrangement of atoms और groups from either side of bridging functional group. Bridging functional group कैसे देखेंगे? जैसे इस टाइप के ऑक्सीजन हो गया, मतलब ईथर, थायो ईथर, कीटोन हो गया, ठीक, थायो कीटोन हो गया, इस टाइप के, सल्फोनिक हो गया, एस्टर हो गया, मतलब ब्रिज जैसा, मतलब जिसके लेफ्ट और राइट साइड कार्बन की झमाझम चेन चले, ठीक है, लेफ्ट और राइट साइड कार्बन की झमाझम चेन चले। जैसे क्या ये दोनों चेन हो या रिंग हो, पोजीशन बदल जाए उसकी, है ना। क्या ये दोनों मेटामर हैं? चेक करेंगे जरा, बताएँ आप मुझे, क्या ये दोनों मेटामर हैं? यस। कैसे? ये जो तुम्हारा ग्रुप है, ये जो तुम्हारा ग्रुप है, इसके लेफ्ट और राइट साइड कार्बन की चेन या रिंग का पोजीशन बदल गया। कैसे? यहाँ बेंजीन से सल्फर जुड़ा था, यहाँ बेंजीन से ऑक्सीजन जुड़ा है, स्विच हो गया ना, ठीक है, तो ये हो गया आपस में क्या, मेटामर। अभी जो मैंने पीछे सवाल बताया था, ये दोनों आपस में मेटामर होंगे। देखो ये जो सी डबल बॉन्ड है, इसके लेफ्ट साइड और राइट साइड कार्बन की चेन चेंज हो गई। देखो एक दो तीन लेफ्ट साइड है और एक राइट साइड है। यहाँ देखो एक दो लेफ्ट साइड है और दो राइट साइड है, सही है, ऐसा होता है। तो पोजीशन बदल गई ना, यहाँ तीन एक है, यहाँ दो दो है। तीन में आप ब्रांच भी कर सकते हो बेटा, अगर यहाँ कभी ब्रांच वाला आया तो ब्रांच वाला भी होगा। ये तीनों आपस में मेटामर है, ठीक है, ये स्ट्रेट चेन लगी है, ये ब्रांच कर दिया, है ना, क्लियर। तो ये होते हैं मेटामर्स। चलो बताओ जरा, क्या ये मेटामर्स हैं? ये बड़ा फेमस क्वेश्चन होता है। क्या ये तीनों आपस में मेटामर्स हैं? बताएँ, क्या ये तीनों आपस में मेटामर्स हैं? जल्दी बोलो, क्या ये तीनों आपस में मेटामर्स हैं? जल्दी बताएँ। बिल्कुल है भाई, यहाँ देखो ना, ये आपका ब्रिजिंग फंक्शनल ग्रुप में आता है, आप देख लो लेफ्ट साइड और राइट साइड अरेंजमेंट डिफरेंट हो गया ना, तीनों आपस में मेटामर है, यहां तीन एक, यहां दो दो, यहां तीन एक, लेकिन ये ब्रांच है, है ना। वेरी गुड, बहुत बढ़िया, एकदम सही जा रहे हो, एकदम सही जा रहे हो। अगला है बेटा फंक्शनल आइसोमर, इसमें कोई दिक्कत ही नहीं है। Compounds which have same molecular formula but have different functional group, जानते हो आप पहले से, लेकिन कुछ इंपॉर्टेंट वाले याद करके जाना, जैसे एल्डिहाइड का कीटोन, एसिड का एस्टर, 1 degree 2 degree 3 degree amine, ये आपस में फंक्शनल आइसोमर होते हैं। साइनाइड, आइसोसाइनाइड, अल्कोहल ईथर, दो डबल बॉन्ड मतलब डाइइन और एक ट्रिपल बॉन्ड मतलब आइन, ये सब आपस में फंक्शनल आइसोमर होते हैं, ठीक है। जैसे ऐसा ऐसा देखो, क्या ये दोनों फंक्शनल आइसोमर हैं? यस, देखो मॉलिक्यूलर फॉर्मूला सेम होना चाहिए, बस ये ध्यान रखना, ठीक है। मॉलिक्यूलर फॉर्मूला सेम होना चाहिए, फंक्शनल ग्रुप क्या है? डिफरेंट हो गए आपस में फंक्शनल आइसोमर। जैसे ऐसा देख लो, ये एसिड आ गया, ये एस्टर आ गया, एसिड एस्टर आपस में फंक्शनल आइसोमर है, है ना, ठीक है। तो ये बहुत आसान है, आप बस ये ध्यान करके जाना, क्लियर। चलो भाई, तो ये हो गया फंक्शनल। टॉटोमर पे चलते हैं। टॉटोमर क्या होता है? इंट्रामोलिकुलर प्रोटॉन ट्रांसफर होगा यहां पर, H plus का ट्रांसफर। कंडीशन क्या होती है टॉटोमेरिज्म की, जो आपको पढ़ के जाना है, कीटोइनॉल में पढ़ के जाना है, ठीक है। अल्फा कार्बन sp3 होना चाहिए और अल्फा कार्बन के पास होना चाहिए हाइड्रोजन, जिसको अल्फा एच बोलते हैं, ठीक है। जैसे CH3, C double bond O, CH3, क्या ये टॉटोमेरिज्म एग्जिबिट करेगा? चेक कर लो। सी डबल बॉन्ड के पास वाला कार्बन sp3 है, चार सिग्मा बॉन्ड है बेटा sp3 है, चाहे लेफ्ट देख लो चाहे राइट देख लो, कहीं भी एक साइड, है ना। और इन एच को क्या बोलते हो? अल्फा एच, इसका मतलब एग्जिबिट करेगा, ठीक। अगर दो डबल बॉन्ड आ गए तो भी डरने की कोई आवश्यकता नहीं है, किसी भी एक साइड से कर जाएगा तो कर जाएगा, है ना, सही है। तो आप चाहे तो यहां से देख लो, आपकी इच्छा है, कोई यहां से नहीं देख रहा तो इधर से भी देख सकते हो, ठीक है, मतलब करेगा एग्जिबिट, ठीक। क्या ये एग्जिबिट करेगा? क्या ये एग्जिबिट करेगा? बिल्कुल करेगा, चाहे आप इधर देख लो, इधर देख लो, इधर देख लो, इधर देख लो, sp3 है और हाइड्रोजन है, एग्जिबिट करेगा, ठीक है। बहुत आसान है, बहुत आसान है, ठीक है। तो इस टाइप से क्वेश्चन आएंगे तो कर देना। आ जाओ कुछ और प्रैक्टिस कर लेते हैं।
बताओ जरा कौन कौन सा एग्जिबिट करेगा, टॉटो एग्जिबिट और नॉट, जल्दी से चेक कर लो। पहला, दूसरा, तीसरा, जल्दी फटाफट से सॉल्व करें। मेरे साथ क्वेश्चन करते जाएँगे ना तो आपका रिवीजन अच्छा होगा, आप मुँह उठा के देखते रहेंगे तो रिवीजन अच्छा नहीं हो पाएगा। कॉपी पेन लेके बैठो, फटाफट सॉल्व करते जाओ। चलो बताओ कौन कौन सा एग्जिबिट करेंगे, ठीक है। पहला वाला करेगा, जल्दी बोलो, करेगा क्यों? इस जगह पर, इस जगह से करेगा, है ना, sp3 है और एच है, ये करेगा। ये करेगा क्या? नहीं, क्यों? अल्फा कार्बन sp2 हो गया इसका, ठीक है। इस वाले में इधर से कर जाएगा, ठीक है, इस जगह से, इधर से, है ना, एरो लगा देता हूँ मैं, कहां से करेगा, इधर से, इस वाले में इधर से, इसमें आप कहीं से भी देख लो, यहां से देखना चाहो इधर से या इधर से या इधर से, कहीं से भी देख लो। ये वाला नहीं करेगा, ये वाला चाहे इधर से करवा दो चाहे इधर से करवा दो, ठीक है, क्लियर है, ठीक, क्लियर है एकदम। चलो भाई बहुत बढ़िया, सही आ गए थे आंसर, बस मतलब एकदम सही चल रहा है मामला। अब अगर आपके सामने सभी आइसोमेरिज्म में कंपेयर कराना हो प्रायोरिटी, ठीक है, तो एक रिंग चेन वाला भी होता है, तो मैं लिख देता हूं इसको, एक रिंग होगी एक चेन होगी, अलग से पढ़ नहीं रहे अपन। Ring chain, tautomerism, functional, metamers, chain और पोजीशन। रात को एफएम चलाओ प्यार से, ऐसे याद कर लेना, और ये इसकी प्रायोरिटी है, ठीक है। अगर कभी आप ऑप्शन में फंस जाओ तो इस तरीके से आंसर दे देना, ठीक है, क्लियर। भाई मान लो आपके एक ही, अ, क्वेश्चन में दो ऑप्शन है, एक मेटामर और एक पोजीशन, तो मेटामर आंसर करोगे, है ना। चलो बहुत बढ़िया, वेरी नाइस। अब चलते हैं बेटा स्टीरियो आइसोमेरिज्म में दो टाइप के होते हैं, एक ज्योमेट्रिकल और एक ऑप्टिकल, ठीक है, ये दो हम पढ़ रहे हैं, बाकी कन्फर्मर भी पढ़ेंगे अलग से। ज्योमेट्रिकल आइसोमर क्या होता है, ये आता है when, when restricted rotation is present, restricted rotation is present. Restricted rotation से यहां क्या मतलब है, ठीक है, रेस्ट्रिक्टेड रोटेशन से यहां मतलब है कहां कहां पर क्रिएट होती है, डबल बॉन्ड होगा यहां बस, है ना। जैसे पहला देखो जरा सी डबल सी, दूसरा सी डबल एन, इसमें पढ़ना है आपको, तीसरा एन डबल एन, ठीक है, और चौथा साइक्लोएल्केन।
ठीक है, ध्यान से देखते जाना। अगर मैं सी डबल सी की बात करूं तो यहां पर हम सिस्ट्रांस पढ़ेंगे, जेड ई पढ़ेंगे, यहां सिनेंटी देखेंगे, ठीक है, एक एक एग्जांपल से समझ लेंगे। यहां सिनेंटी देखेंगे, ठीक है, और यहां सिस्ट्रांस देखेंगे, ठीक। लेकिन पहले क्वेश्चन तो यह आता है कि जीआई एग्जिबिट करेगा या नहीं करेगा, फिर उसके बाद सिस्ट्रांस, जेड ई, इन सब की बातें आती हैं, है ना। तो जीआई एग्जिबिट करेगा या नहीं करेगा वो कैसे चेक करोगे? आपके सामने डबल बॉन्ड होगा, ठीक है, जैसे मैं सी डबल सी में करके बता रहा हूं ऐसा होगा। अब आप क्या करो, हर एक कार्बन को पकड़ो, इसको पकड़ो और इसको पकड़ो, पहले इसको पकड़ो, यहां पर ग्रुप होने चाहिए डिफरेंट, एक ए लगा दिया, एक बी लगा दिया, डिफरेंट होने चाहिए, और यहां भी डिफरेंट होने चाहिए, यहां एक्स लगा दिया, यहां वाई लगा दिया, इधर इधर सेम चलेंगे, ध्यान से सुनना बेटा, इधर इधर सेम चल सकते हैं, लेकिन एक ही कार्बन पर दो सेम नहीं चलेंगे, दोनों ग्रुप क्या होने चाहिए, डिफरेंट होने चाहिए, ठीक है, ठीक है, दोनों क्या होने चाहिए, डिफरेंट होने चाहिए, ठीक। चलो भाई ध्यान से देखना जरा, जीआई एग्जिबिट और नॉट, जीआई एग्जिबिट करेगा या नहीं करेगा, फटाफट से क्वेश्चन सॉल्व करेंगे मेरे साथ। पहला C double C H H, यहां मिथाइल लगा दिया, यहां बी आर लगा दिया, बताएं क्या ये एग्जिबिट करेगा, फटाफट से चेक करते जाओ। सी डबल सी यहां लगा दिया एन एच टू, ठीक है, यहां सी एल लगा दिया, ठीक है, ये सी डबल सी है, यहां ओ एच लगा दिया, यहां आई लगा दिया। चेक करते जाना फटाफट से, जीआई एग्जिबिट किस किस में होगा। यहां सी एच थ्री, यहां मिथाइल, यहां एच और यहां डी। आइसोटोप अलग ग्रुप कंसीडर किए जाते हैं, ध्यान रखना है ना। फटाफट से आंसर करते जाओ। चौदह सी डबल सी, इधर ऐसी रिंग लगा दी, इधर ऐसी रिंग लगा दी, इधर लगा दिया बी आर और इधर लगा दिया ओ एच। बताएं कौन कौन सा एग्जिबिट करेगा। पहले वाले को चेक करेंगे अगर अब हम, देखो ध्यान से, तो यहां ये दोनों सेम आ रहे हैं तो ये नहीं करेगा, ठीक है। इधर ये डिफरेंट है, उधर जाओ, इधर भी डिफरेंट है, करेगा। इधर देखो ये दोनों डिफरेंट हैं, इधर से कर रहा है, लेकिन यहां मिथाइल और मिथाइल ये क्या हो गए सेम, तो ये नहीं करेगा। इधर ये दोनों डिफरेंट हैं, इधर ये दोनों डिफरेंट हैं, यस करेगा। चेक कर लो जरा। अरे बेटा <laughs> फंस गए। <laughs> कुछ बच्चे कह रहे हैं तीन वाला भी, अरे भाई सी एच थ्री और मिथाइल सेम ही होता है भैया। नमस्कार है आप लोगों को। <laughs> अरे यार गजब ही हो। अरे सी एच थ्री और मिथाइल सेम ही बात होते हैं, क्या बात कर रहे हो यार। चलें आगे।
<laughs> चले आगे बढ़े, वेरी गुड। तो सी डबल सी में इस तरीके से चेक कर लोगे आप। अब मैं सी डबल एन वाला बता रहा हूं आपको। पहला सी डबल एन में चेक करना, सी डबल एन एक तो लोन पेयर होगा और एक कोई और ग्रुप होगा। मैंने एच लगा दिया, यहां लगा दिया मैंने एन एच टू और यहां सी एच थ्री। चेक करते जाओ। इसमें तो बहुत अच्छी चीज है, क्या नाइट्रोजन की साइड से देखना ही नहीं है, क्यों? एक लोन पेयर और एक एच होगा। आप कार्बन की साइड से ही देख लो, है ना। तो N H two C H three करेगा, यस। नाइट्रोजन की साइड तो नजर उठा के भी नहीं देखना भाई। चलिए बताइए, यहां लगा दिया इथाइल और यहां लगा दिया सी टू एच फाइव, ठीक। तीसरा बताना, सी, यहां P H double bond N, यहां लगा दिया एन एच टू। चलो फटाफट से बोलो, ठीक है। एक और दे दूं, C double N lone pair D D T. चलिए बताइए, पहला वाला, पहला वाला करेगा, यस, क्यों? इधर देखना है, डिफरेंट है, करेगा। दूसरा वाला, दूसरा वाला <laughs> फंस, फंस मत जाना अब। अरे भाई इथाइल और C two H five same ही होते हैं, ये सेम है भाई, है ना, नहीं करेगा। इधर ये दोनों भी सेम है, इधर ये डिफरेंट है, ठीक है, ये नहीं कर रहा, ये नहीं कर रहा, ये दोनों कर रहे हैं। एक और चार करेगा, देखो फिर फंस गए भाई, फिर फंस गए। <laughs> चले आगे बढ़े, हम्म, वेरी गुड। तो ये हो गया आपका इसमें। अब अगला एन डबल एन तो हमेशा करेगा, N double N always G I exhibit करेगा, है ना, क्योंकि डिफरेंट ग्रुप ही होंगे ना। देखो N double N lone pair H lone pair H, भाई यहां तो डिफरेंट ही होंगे, लोन पेयर और जो ग्रुप लगा है वो अलग कंसीडर करते हैं, ठीक है। तो ये तो ऑलवेज एग्जिबिट करेगा। तो ये मैंने आपको एग्जीबिशन बता दिया। अब अपन चलेंगे कहां पर, सिस ट्रांस और जेड ई और सिन एंटी पढ़ लेते हैं, ठीक है। चलो भाई, टाइप ऑफ जीआई अब हम पढ़ रहे हैं। एग्जीबिशन वाला क्वेश्चन आप बना लोगे आराम से, है ना। पहला है सिस ट्रांस। अगर सिमिलर ग्रुप सेम साइड लगे हैं तो सिस होगा, अदरवाइज ट्रांस होगा, ठीक है। सिमिलर ग्रुप सेम साइड तो सिस, अदरवाइज ट्रांस। जैसे यहां मिथाइल लगा है, यहां मिथाइल लगा है, यहां एच और यहां एच, क्या बोलोगे इसको? सिस। देखो मिथाइल मिथाइल सेम साइड, या इससे देख लो आप, अगर मुझे ट्रांस बनाना है तो कैसा दिखेगा? ऐसा दिखेगा बेटा, कैसा? ऐसा। क्यों? अपोजिट हो गया ना, ये देखो ठीक है, सिमिलर ग्रुप सेम साइड तो सिस, अदरवाइज ट्रांस होगा। ठीक, तो ये सिस ट्रांस आइसोमर हो गए। क्लियर? अगला देखना जरा, जेड ई के लिए तुम्हें सीआईपी रूल लगाना पड़ेगा। क्या लगाना पड़ेगा? सीआईपी रूल। ठीक है, पहला रूल ये कहता है एटॉमिक नंबर अगर ज्यादा तो प्रायोरिटी ज्यादा, और जब सिस ट्रांस फेल हो जाता तब हम ये लगाते हैं। दूसरा, if atomic number of first atom is same, first atom का अगर सेम रहेगा then go for the next atom and apply rule number 1। तीसरा क्या कहता है, अगर आइसोटोप्स में हम चलें, किसमें? आइसोटोप्स में चलें तो मास नंबर अगर ज्यादा तो प्रायोरिटी ज्यादा। ठीक है, और चौथा रूल ये कहता है ट्रिपल का ज्यादा डबल से और फिर सिंगल, लेकिन ये सेम सेम एटम के बीच में होनी चाहिए। जैसे सी ट्रिपल सी ज्यादा होगा किससे? सी डबल सी से, फिर सी सिंगल सी। अगर मैं सी डबल ओ ले लूं तो उसका सी सिंगल ओ से ज्यादा, सेम एटम के बीच के। सी ट्रिपल एन की प्रायोरिटी किससे ज्यादा? C H double bond N H से ज्यादा, और फिर सी सिंगल बॉन्ड एन, इस तरीके से, है ना? क्लियर? इस टाइप से। तो एटॉमिक नंबर ज्यादा तो प्रायोरिटी ज्यादा, ठीक है, एटॉमिक नंबर ज्यादा तो प्रायोरिटी ज्यादा होगी, सही है। और अगर पहले एटम का एटॉमिक नंबर सेम तो दूसरे पे चले जाना और रूल नंबर 1 लगा देना। आइसोटोप में मास नंबर ज्यादा प्रायोरिटी ज्यादा, ट्रिपल डबल में ये, ठीक है। अब ध्यान से देखना जरा, ठीक, ध्यान से देखना। क्वेश्चन है फाइंड जेड ई। देखो जरा, सी डबल सी, यहां सी एच थ्री, यहां एन एच टू, यहां बी आर और यहां सी एल, ठीक है। दूसरा सवाल सी डबल सी, चलो फटाफट जिसको आता है तुरंत जल्दी से बता दें जेड ई में से क्या होगा। ड्यूटीरियम और यहां ट्रिटियम। तीसरा C double C, C triple bond C H, C H double bond O और सी ट्रिपल बॉन्ड एन और C H double bond N H. जल्दी फटाफट से बता दीजिए, आइए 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 फटाफट से, क्या होगा जल्दी बोलो, जल्दी बोलो। पहले वाले का देखो बी आर और सी एल में बताएं जरा, ये वन आ जाएगा, कार्बन और नाइट्रोजन में ये वन आ जाएगा, क्या हो जाएगा, ई आएगा पहले का, दूसरे का क्या आएगा, डी और डी में आइसोटोप लग गए, आइसोटोप में मास नंबर ज्यादा, और यहां देखो पहले एटम सेम है तो दूसरा एटम जाओ तो ये ज्यादा, ये भी ई हो जाएगा, ठीक है। इधर आ जाओ जरा, ट्रिपल और डबल में देखो जरा, मैंने तो आपको ये तब बताया था जब आपका ट्रिपल डबल सेम एटम के बीच हो, अदरवाइज एटॉमिक नंबर से कर दोगे आप। तो इन दोनों में बेटा इसको दे देना, क्यों, कार्बन के बाद ऑक्सीजन आ रहा है, ठीक है। और इन दोनों में किसको दोगे, अब देखो सेम एटम का ट्रिपल डबल है तो इसको वन आएगा, ये सारे ई हैं, चेक करो जरा, तीनों ही ई हैं, ई सारे ई हैं, ठीक है, ठीक है। चलो ये कहानी हो गई, जेड ई हो गया, सिस्ट्रांस हो गया, ठीक। अच्छा सिस्ट्रांस में यहां मैं कुछ प्रॉपर्टी ऐड कर देता हूं, ठीक है। जैसे आपसे डाइपोल मोमेंट पूछे तो सिस का ज्यादा होता है ट्रांस है। अगर मैं टू ब्यूटीन के लिए बोलूं, है ना, अगर मैं टू ब्यूटीन के लिए बोल रहा हूं तो ये ज्यादा होता है, क्योंकि फिर प्लस आई माइनस आई का भी चक्कर होता है, नॉर्मल केसेस का लिख रहा हूं मैं, है ना। सिस का ज्यादा ट्रांस है, डाइपोल मोमेंट ज्यादा तो बॉइलिंग पॉइंट ज्यादा, सिस का ज्यादा ट्रांस है, ठीक है। तीसरा crystal lattice energy CLE, crystal lattice energy trans की ज्यादा, क्योंकि ट्रांस ज्यादा स्टेबल होता है, अपोजिट होते हैं ग्रुप, बल्कि ग्रुप, है ना, तो स्टेबिलिटी भी ट्रांस की ज्यादा, ठीक। और सॉल्युबिलिटी की बात करें तो किसको आसानी से तोड़ लोगे, जिसकी एनर्जी कम, ठीक है। तो ये कुछ प्रॉपर्टी आपको याद है पहले से, है ना। चलो भाई बहुत बढ़िया, तो ये हो गया आपका जेड ई, है ना, मैंने बता दिया सिस्टम। अब चलते सिनेंटी पर। तीसरा सिनेंटी कैसे चेक करते हैं, ध्यान से देखो जरा। सिनेंटी हम ऑक्साइम में देखेंगे, है ना, किसमें देखेंगे, ऑक्साइम्स में देखेंगे। ऑक्साइम में क्या है, सी डबल एन, यहां लोन पेयर और इधर ओ एच है, सही है। अब यहां मैंने एच लगा दिया और यहां मैंने लगा दिया बी आर। तो तुम्हें क्या चेक करना है, जो एन वाला ओ एच है ये, इसको पकड़ो और इन दोनों में से सीआईपी रूल लगा के इन दोनों में प्रायोरिटी किसकी ज्यादा, जिसका एटॉमिक नंबर ज्यादा। यहां जो ग्रुप लगा इसको वन लिख दो और यहां पर इसको वन लिख दो जिसकी प्रायोरिटी ज्यादा है। ये क्या है, सेम साइड, तो क्या आ जाएगा, सिन, सिंपल एकदम, है ना, इस टाइप से। जैसे अगर मैं ऐसा लिखूं, एच यहां C H three double bond N, O H यहां लगा दिया, बताओ जरा इसके लिए बोलो फटाफट से, है ना, बोलो क्या आएगा, ये सिन आएगा, एंटी आएगा। इन दोनों में से ये वन और इन दोनों में ये वन, क्या आ गया अपोजिट, तो क्या बोल दोगे इसको, एंटी। इस तरीके से होता है, ठीक है।
ठीक है, तो ये कहानी है सिन एंटी की, आप इसमें चेक कर सकते हो आराम से। एल्डोक्सिम में ही चेक करना है ना, वैसे कीटॉक्सिम में भी होता है, उसको मत पढ़ो अभी, है ना। तो ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया, सिन एंटी हो गया, अरे वाह क्या बात है। अगला कैलकुलेशन ऑफ जीआई का फॉर्मूला क्या होगा? पहला, if symmetry is not present, ठीक है, मतलब किसी भी फॉर्म में सिमेट्री नहीं होनी चाहिए मॉलिक्यूल में, या एंड ग्रुप डिफरेंट हो आपके, तो टोटल जीआई कितने होते हैं? 2 की पावर एन, ठीक है। और सिमेट्री प्रेजेंट है, अगर सिमेट्री प्रेजेंट है तो दो केस बनते हैं, एन आपका इवन है या एन आपका ऑड है, ठीक है। अगर आपका, एक काम करता हूं, इसका कॉमन फॉर्मूला ही लिख देता हूं ना, टोटल जीआई जो होंगे 2 की power n minus one plus two की power p minus one, where p is equal to n by two if n is even और p is equal to n plus one by two if n is odd, ठीक है। इस तरीके से आप निकाल सकते हो, क्लियर है। तो ये फॉर्मूला ध्यान रखना। और एन क्या है यहां पर? वो जगह जहां पर जीआई एग्जीबिशन हो रहा है, जीआई एग्जीबिशन वाली जगह। मतलब अगर मैं एक क्वेश्चन से समझाऊं आपको, फॉर्मूले तो याद होंगे वैसे आपको, है ना। अगर मैं एक क्वेश्चन से समझाऊं आपको तो ध्यान से देखना जरा। C H three, C H double bond, C H single bond, C H double bond, C H single bond, C H two B R. तो एन का यहां क्या मतलब है? एन का मतलब है जहां जीआई एग्जीबिशन हो रहा है, जैसे यहां हो रहा है और यहां हो रहा है, ये चेक तो करना आता ही है आपको, है ना। तो एन क्या हो गया यहां पर? 2। अब देखो जरा, इधर देखो, इधर देखो, राइट और लेफ्ट, राइट और लेफ्ट बताओ जरा, डिफरेंट ग्रुप है, डिफरेंट ग्रुप है, मतलब टोटल जीआई कितने होंगे? 2 की पावर, 2 की पावर एन, मतलब कितने हो गए? 4 हो गए, ठीक है। टोटल जीआई 2 की पावर एन मतलब 4 हो गए, ठीक है। इस तरीके से देख करना है, समझिए। अगर यहां मैं सी एच थ्री कर देता तो एन 2 आ जाता और फिर तुम सिमेट्रिकल वाला फॉर्मूला लगाते थे, इवन वाला, ठीक है। चलो भाई, तो जीआई में इसी टाइप के क्वेश्चन आ सकते हैं, एग्जीबिशन वाले आ सकते हैं और टोटल जीआई वाले। चलो भाई आगे बढ़ते हैं। ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म की अगर हम बात कर लें तो क्या होता है, एक इंस्ट्रूमेंट होता है जिसको बोलते हैं पोलैरीमीटर। पोलैरीमीटर से किसी भी कंपाउंड की ऑप्टिकल एक्टिविटी के बारे में आप कमेंट करते हो। अगर पोलैरीमीटर एक्सपेरिमेंट में आपकी plane polarised light, if PPL, कौन सी प्लेन पोलराइज्ड लाइट रोटेट होती है ठीक है, अगर ये रोटेट होती है तो इसके दो चॉइस होते हैं कि क्लॉकवाइज घूमे या एंटी क्लॉकवाइज घूमे। अगर क्लॉकवाइज घूमता है तो हम उसको बोलते हैं पॉजिटिव और एंटी क्लॉकवाइज वाले को नेगेटिव, इसको बोलते हैं डेक्स्ट्रो रोटेटरी और दूसरा क्या बोलते हैं लेवो रोटेटरी। ठीक है, अगर तुम्हारी पीपीएल organic compound ऑप्टिकली एक्टिव हुआ तो घूमेगी, और अगर ऑप्टिकली इनएक्टिव हुआ तो पीपीएल नहीं घूमेगी, है ना। तो अगर पीपीएल घूमती है तो ये कहानी है, और अगर ये कहानी है तो हम बोल देंगे ऑप्टिकली एक्टिव है कोई मॉलिक्यूल, है ना। अगर पीपीएल नहीं घूमती है, if PPL does not rotate, तो वहीं बोल देंगे क्या, ऑप्टिकली इनएक्टिव, ओआईए मतलब ऑप्टिकली इनएक्टिव। ठीक है, क्लियर। तो ये कहानी है, किसी भी कंपाउंड के ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म के लिए आपको चेक करना पड़ता है, लेकिन आप बार बार कंपाउंड डाल के चेक करोगे, इससे अच्छा साइंटिस्ट लोगों ने कुछ कंडीशन बना दी। क्या कंडीशन बना दी किसी भी कंपाउंड की ऑप्टिकल एक्टिविटी के लिए, वो ध्यान से देखना जरा। कंडीशन फॉर ऑप्टिकल एक्टिविटी, ठीक है, वो मतलब ऑप्टिकल एक्टिविटी। क्या अगर पीओएस नहीं है, प्लेन ऑफ सिमेट्री नहीं है और सीओएस नहीं है तो ऑप्टिकली एक्टिव होता है, सीधा। अगर प्लेन ऑफ सिमेट्री और सेंटर ऑफ सिमेट्री दोनों ही नहीं है तो ऑप्टिकली एक्टिव होगा। इनमें से कोई भी एक आ गई तो ऑप्टिकली इनएक्टिव हो जाता है वहां पर, ध्यान रखिएगा, है ना। जैसे मान लो मैं आपसे पूछूं C H three H B R H B R C H three, बताओ ये मॉलिक्यूल एक्टिव है या इनएक्टिव है, बोलो फटाफट से। ये मॉलिक्यूल एक्टिव है या इनएक्टिव है? अरे प्लेन पोलराइज लाइट चाहिए भाई, ओ प्लेन ऑफ सिमेट्री चाहिए, polarise light plane of symmetry चाहिए। चेक करो जरा, आप ढूंढो क्या इस मॉलिक्यूल को दो इक्वल हाफ में डिवाइड किया जा सकता है? क्या इस मॉलिक्यूल को दो इक्वल हाफ में डिवाइड किया जा सकता है? यस, किया सकता है। इसका मतलब ये क्या हो गया, ऑप्टिकली इनएक्टिव हो गया। ठीक है, अगला बताना जरा, क्या ये ऑप्टिकली एक्टिव है? क्या ये ऑप्टिकली एक्टिव है? जल्दी बोलो। इस टाइप के फॉर्म को फिशर प्रोजेक्शन फॉर्मूला बोलते हैं ना। क्या ये ऑप्टिकली एक्टिव है? यस है। कहीं से भी ढूंढ लो आपको प्लेन ऑफ सिमेट्री नहीं मिलेगी। और ओपन चेन में बेटा प्लेन ऑफ सिमेट्री से ही चेक किया करो, सेंटर ऑफ सिमेट्री तो साइक्लिक में चेक किया करो, है ना। चलो भाई, ओपन चेन वाले हैं तो पीओएस ही लगाया करो आप हमेशा, आंसर आ जाएगा। बताओ जरा ये क्या है? ऑप्टिकली एक्टिव है। ठीक है, क्लियर। तो ये कहानी है, आप ऐसे चेक करोगे आप। अगला बताना, क्या ये ऑप्टिकली एक्टिव है बताना, और क्या ये ऑप्टिकली एक्टिव है? इनमें से कौन सा है कौन सा नहीं है, बोलो फटाफट से चेक करो, बोलो इनमें से कौन सा ऑप्टिकली एक्टिव कौन सा ऑप्टिकली इनएक्टिव, जल्दी बोलो, कौन सा एक्टिव कौन सा इनएक्टिव, जल्दी से बताएँ। अब अगर तुम्हारी ऑड नंबर वाली रिंग है तो सीओएस चेक नहीं करना, इवन में सीओएस चेक करना है, ठीक है। ऑड वाली रिंग है तो सीओएस नहीं पीओएस से करेंगे, ठीक है। अब अपना देखो ओपन चेन में पीओएस लगाया करो, रिंग में सीओएस, लेकिन रिंग कौन सी, इवन वाली, ठीक है। अब इसमें आ जाओ, ऑड वाली रिंग है तो पीओएस से चेक करेंगे, क्या यहाँ पीओएस है? यस है। क्या बोल दोगे? Optically inactive. यहाँ है क्या? नहीं है। क्यों? यहाँ मिथाइल ऊपर लगा है, यहाँ मिथाइल नीचे लगा है, तो यहाँ पीओएस नहीं है, तो ये क्या हो गया? Optically active. और मैंने आपको बताया था अभी थोड़ी देर पहले, रिंग में आपको सिस ट्रांस देखना है तो कैसे देखोगे, इससे ही समझा देता हूँ। क्या ये दोनों ग्रुप क्या है, सेम साइड है ना, इसका मतलब ये सिस हो गया और सिमिलर ग्रुप अपोजिट है तो ये क्या हो गया, ट्रांस, है ना। तो रिंग में सिस ट्रांस ऐसे देख सकते हो आप, ठीक है, रिंग में सिस ट्रांस ऐसे देख सकते हो। वेरी गुड, बहुत बढ़िया, कई लोगों का आंसर सही आ रहा है, ठीक है। अब आप देखो जरा सीओएस कैसे चेक करेंगे, देखना, C H three C H three H H, क्या इसमें सेंटर ऑफ सिमेट्री है बताओ। देखो पीओएस के बारे में अगर सोचोगे पीओएस तो तुम्हें इसके अलोंग ही मिल जाएगी, क्यों? ऐसे काट दो आप, और ऐसे काटोगे तो ये ग्रुप भी तो उसी प्लेन में आ जाएँगे, तो पीओएस तो मुझे दिख रही है इसमें, ठीक है। आप मुझे सीओएस देख के बताओ कैसे चेक करोगे, सेंटर पर खड़े हो जाओ, कहाँ पर? सेंटर पर खड़े हो जाओ, डायगोनली अपोजिट लाइन ड्रॉ कर दो, क्या ग्रुप सेम मिल रहे हैं? सभी जगह देखेंगे डायगोनली अपोजिट करके, इधर भी इधर भी, सभी जगह सेम मिल रहे हैं ग्रुप, डायगोनली अपोजिट, यस, मतलब कॉस भी है इसमें, ठीक है। तो पीओएस भी है और सीओएस भी है, दोनों ही चीजें हैं। सेंटर पर खड़े होकर डायगोनली अपोजिट, लेकिन कहाँ चेक करना बेटा? इवन नंबर वाली रिंग में चेक करना, ऑड वाली में चेक नहीं करना, ठीक है। ऑड वाली में कभी आएगी नहीं सीओएस आपकी। बात समझ में आ गई? चलो भाई बहुत बढ़िया, तो मैंने आपको बता दिया ये, ये ठीक है। अगला देखते हैं, अगला topic, condition for optical isomerism when, ध्यान से समझना जरा, है ना, इस वाले टॉपिक से क्वेश्चन आ सकता है। When only one chiral carbon is present, only one chiral carbon is present. ध्यान से देखना, सिर्फ एक ही कायरल कार्बन प्रेजेंट हो तो क्या कंडीशन होती है ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म की, ध्यान से देखना जरा। कायरल कार्बन आप सभी लोगों को बता रहा था, एक बार फिर से बता देता हूं क्या, sp3 tetrahedral carbon attached with four different groups, clear है एकदम, फोर डिफरेंट ग्रुप्स, ठीक है, चार डिफरेंट ग्रुप से कनेक्टेड हो तो क्या होता है, क्या होता है, कायरल होता है, ठीक है। अब ध्यान से देखना जरा, क्या कंडीशन होती है ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म की, ध्यान से देखो। अगर मैंने यहां कोई ग्रुप लगा दिया, मान लो सी एच थ्री, यहां लगा दिया बी आर, यहां लगा दिया ओ एच और यहां लगा दिया एच, बताओ एक कायरल कार्बन अगर होगा, एक कायरल कार्बन अगर होगा, ध्यान सुनना, एक कायरल कार्बन अगर होगा तो क्या यह हमेशा ऑप्टिकली एक्टिव होगा? बताओ जल्दी फटाफट से, क्योंकि इसमें कभी पीओएस तो आएगी नहीं और सीओएस हम चेक नहीं करते ओपन चेन में, है ना। तो ऑलवेज क्या बेटा, अगर एक कायरल है तो always optically active, always optically active. ध्यान रखना, chiral carbon is not the essential condition. Chiral carbon essential condition नहीं होती किसी भी कंपाउंड के ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म एग्जीबिशन की। असेंशियल कंडीशन तो वो होती है जो पोलरीमीटर एक्सपेरिमेंट खेलते हो आप। हम तो क्या कुछ कंडीशन बनाना ताकि एग्जाम में क्वेश्चन आसान हो जाए हमारे लिए। एक कायरल कार्बन अगर है, देखो ये कायरल है, चारों ग्रुप डिफरेंट है, चार सिग्मा है, हमेशा ऑप्टिकली एक्टिव होगा, हमेशा, ध्यान रखना ऑलवेज, ठीक है। अगर मैं यहां दो कर देता, ध्यान से देखना जरा, इसी में ही मैं एक काम करता हूं, इसको कॉपी कर लेता हूं और यहां मैं दो कायरल कार्बन कर देता तो अब थोड़ी कहानी परिवर्तित हो जाती। देखना जरा, ध्यान से देखना, अगर दो कायरल कर देता मैं तो कुछ कुछ होता है, देखेंगे ऐसा होता है, देखना C S three H B R H B R C S three और C S three H B R H C L और सी एस थ्री। ध्यान से देखिएगा, अगर मैं दो कायरल कर, कर, कर देता, कायरल कार्बन कर देता तो क्या हो जाता, क्या हो जाता, ध्यान से देखना जरा, क्या हो जाता। अब तुम चेक करते क्या इसमें पीओएस है, आपको पीओएस ही सोचना है, ये ध्यान रखना है ना। क्या इसमें पीओएस है, चेक करें, क्या इसमें पीओएस है, यस। क्या इसमें पीओएस है, नो। तो इसमें पीओएस है, इसमें पीओएस नहीं है। सीओएस चेक करने की जरूरत नहीं है, यही आंसर कर दो। पीओएस नहीं है, ऑप्टिकली एक्टिव, पीओएस है, ऑप्टिकली इनएक्टिव, खत्म।
समझ गए? तो दो कायरल हो गए तो आप एक बार देख लेना, पीओएस चेक कर लेना। एक कायरल में तो आप बोल देना बिल्कुल मुंह पे कि ऑप्टिकली एक्टिव है, ठीक है, ठीक है, क्लियर। तो ये कहानी है ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म एग्जीबिशन की। एक कायरल और दो कायरल, इससे ज्यादा तो आते ही नहीं है ना, दो कायरल तक ही आते हैं एग्जाम में, JEE Main में। तो ये कहानी हो गई। अब ध्यान से सुनना, अब रिलेशन सुन लो इनके। Relation between compound, relation between compounds when only one chiral carbon is present. अगर एक ही कायरल कार्बन प्रेजेंट है तो क्या रिलेशन होता है, ध्यान से देखना जरा। यहां दो आंसर आएंगे। नंबर वन, या तो एनेंशियोमर आएगा, ठीक, या आपका आइडेंटिकल आएगा। बहुत अच्छा काम हो गया, बाकी दो ऑप्शन तो आप ऐसे ही उड़ा देना, ठीक है। या तो एनेंशियोमर होगा या आइडेंटिकल होगा, है ना, ठीक है, ध्यान से देखें, या तो एनेंशियोमर या आइडेंटिकल, ठीक है। एनेंशियोमर क्या होंगे? Non superimposable, non superimposable mirror images, mirror images, जैसे, जैसे C H three H B R C two H five. अगर मैं यहां पर मिरर लगा दूं तो कैसा दिखेगा? B R C H three H और यहां क्या आ गया सी टू एच फाइव, ऐसा दिखेगा। तो इसको उठाकर इस पर रखो, क्या सुपर इंपोज हो रहे हैं? नहीं हो रहे हैं ना। इसका मतलब ये दोनों क्या हो गए? एनेंशियोमर हो गए। क्या हो गए दोनों? एनेंशियोमर हो गए, ठीक है, क्लियर। इधर आइडेंटिकल कैसे पता चलेगा? दोनों सेम कंपाउंड होंगे, सेम कंपाउंड अगर हो गए तो आइडेंटिकल होता है, ठीक। Non superimposable mirror image हो गए तो एनेंशियोमर होता है। ये एक कायरल कार्बन की बात है, सिर्फ एक कायरल कार्बन की बात है, सिर्फ एक कायरल कार्बन की। लेकिन अगर आप दो में चले जाओगे तो आप क्या होगा, ध्यान से देखना जरा, देखते जाना अभी, है ना। अगर आप दो में चले जाओगे तो अब आपके आंसर क्या क्या आएंगे, ध्यान से सुनना। अब अब आपके आंसर तीन हो जाएंगे, मतलब तीन में से कोई ना कोई होगा। एक और ऐड हो जाएगा डायस्टीरियोमर्स, है ना, डायस्टीरियोमर्स भी आ जाएगा। एक्चुअल में ज्योमेट्रिकल आइसोमर को भी डायस्टीरियोमर बोलते हैं, ध्यान रखना, लेकिन वो ज्योमेट्रिकल डायस्टीरियोमर बोलते हैं, ये ऑप्टिकल डायस्टीरियोमर है, है ना। ये क्या होते हैं? नॉट मिरर इमेज, जो मिरर इमेज ही नहीं होते, नॉट मिरर इमेज, जो मिरर इमेज ही नहीं होते हैं। जैसे अगर मैं आपके सामने कुछ कंपाउंड से समझाऊं, मान लो मेरे पास ऐसा लिखा है C H three H B R, H C L, C two H five, ऐसा लिखा है, ठीक है। और एक ऐसा लिखा है एच बी आर, और यहां कर दिया मैंने C L H C two H five, ठीक। बताएं जरा क्या है इनमें रिलेशन, जल्दी बोलो, जल्दी। इन दोनों में क्या रिलेशन है बोले? क्या ये मिरर इमेज दिख रहे हैं ना? क्यों? यहां बी आर राइट साइड है, यहां बी आर राइट साइड है, ये तो ठीक है, लेकिन सी एल राइट और यहां सी एल लेफ्ट आ गया, सही है। इसका मतलब क्या होगा, ये मिरर इमेज ही नहीं है। तो वन एंड टू क्या होगा बेटा? One and two are diastereomers, mirror image ही नहीं है, है ना, मिरर इमेज ही नहीं है। क्लियर है एकदम? डायस्टीरियोमर होंगे, क्या बात है, बहुत बढ़िया, एकदम सही जा रहे हो, ठीक है। तो ये रिलेशन आपसे पूछा जा सकता है। आगे चलते हैं, आर एस सिस्टम समझ लो, ठीक है। आर का मतलब रेक्टस, एस मतलब सिनिस्टर, क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज, ये सारी कहानी आपको पता है, ठीक है। कैसे करना है ये देखो, पहला पॉइंट ये लिख लो, इफ चार number is on horizontal position, अगर फिशर में चार नंबर प्रायोरिटी सेट करेंगे सीआईपी रूल के अकॉर्डिंग, चार नंबर हॉरिजॉन्टल पोजीशन पे है, then make a switch, then make a switch, answer बदल देना। इफ चार number is on vertical, no switch, ठीक, बस ये चेक करना है। आ जाओ जरा क्वेश्चन करके बताता हूं। यहां सी एच थ्री, यहां एच, यहां ओ एच, यहां एन एच टू, बताओ जरा। आप मुझे सीआईपी रूल के अकॉर्डिंग बता देंगे, बताइए सीआईपी रूल लगाइए कैसे। इन चारों में सबसे ज्यादा प्रायोरिटी इसकी, फिर इसकी, फिर इसकी, फिर इसकी। एक से दो, दो से तीन, शॉर्टेस्ट पाथ से जाना है, ऐसे जाओगे क्या आएगा एस, लेकिन स्विच करके आर कर देना। क्यों? चार नंबर वाला देखो, चार नंबर वाला हॉरिजॉन्टल पर है, ठीक है, आर आएगा, एकदम सही जा रहे हो, बहुत सही, बहुत बढ़िया। अगर मैंने मान लो एच यहां कर दिया, ओ एच यहां कर दिया, एन एच टू यहां कर दिया और सी एच थ्री यहां कर दिया, अब आंसर कर सकते हो आप। आ जाओ जल्दी फटाफट से, Number one, number two, number three, number four, ऐसे जाओगे एस आएगा, यही रहने देना। क्यों? चार वाला कहां है? वर्टिकल पर है, ठीक है। अगर तुमसे इन दोनों में रिलेशन पूछ ले तो बताओ क्या होगा। देखने में ये दोनों मिरर इमेज जैसा तो दिख नहीं रहा, लेकिन आरएस से भी आंसर कर सकते हो। अगर आर का आर आया तो आइडेंटिकल, एस का एस आया तो आइडेंटिकल, आर का एस आया तो एनेंशियोमर, एस का आर आया तो एनेंशियोमर। एक कायरल कार्बन में यही दो आंसर होते हैं ना, ठीक है। बताओ इन दोनों में क्या रिलेशन है, बोलो। सीआईपी रूल लगाना है, जल्दी फटाफट से आंसर बोलो, क्या रिलेशन है। मैं बोल सकता हूँ ये दोनों एनेंशियोमर है। वेरी नाइस, बहुत बढ़िया, ठीक है। अगला टॉपिक देखो, मेसो कंपाउंड्स क्या होते हैं। मेसो कंपाउंड्स में पता है क्या होगा? दो दो के तीन पेयर होंगे, ठीक है, दो दो के तीन पेयर विद पीओएस, ठीक है, लिख दूं यहां, दो दो के तीन पेयर, इंग्लिश वाली हिंदी तो पढ़ लेते हो ना, विद पीओएस, ठीक है। और मेसो कंपाउंड क्या होता है? Optically inactive due to internal compensation, internal compensation, क्योंकि प्लेन ऑफ सिमेट्री की वजह से होता है, ठीक है। जैसे ऐसे ऐसे देखो, M E M E, H H, O H O H, देखो दो दो के तीन पेयर विद पीओएस क्या हो गया? मेजो हो गया। दो दो के तीन पेयर विद पीओएस मेजो हो गया। इंटरनल कंपनसेशन की वजह से ऑप्टिकली इनएक्टिव है, ये मेजो कंपाउंड होते हैं, ठीक है। अगला है इराइथ्रोथ्रियो। इराइथ्रोथ्रियो क्या होता है? पैटर्न से पकड़ना है आपको। जैसे ध्यान से देखेंगे, यहां सी एच थ्री लगा दिया, यहां सी टू एच फाइव लगा दिया, यहां एच, यहां बी आर, यहां एच, यहां B R. Similar group same side लगे हैं और इसमें सेम साइड ऐसे देखते हैं, चाहे तो ऐसे देख लो ई या फिर ऐसे देख लो, है ना। तो ऐसे देख लो जरा, सेम साइड है तो ये क्या हो गया? इराइथ्रो, ठीक है। अगर मुझे थ्रीओ बनाना है तो कैसा दिखेगा? एक ग्रुप को स्विच कर दो और ऐसा दिखा दो, ये क्या हो जाएगा? देखो सिमिलर ग्रुप अपोजिट साइड लगे हैं, ऐसा देखो अपोजिट लगे हैं तो क्या हो गया ये थ्रीओ, ठीक है, इस टाइप से। क्लियर है? ऐसा होता है। तो ये इराइथ्रो और ये थ्री आइसोमर होता है, मेजो कंपाउंड हो गया, ये समझ गए आप। चलो भाई आ गया रेसमिक मिक्सचर समझ लेना जरा। रेसमिक मिक्सचर क्या होता है? ये होता है इक्विमोलर मिक्सचर ऑफ, D and L, D और एल का इक्विमोलर मिक्सचर हो। किसका? डी और एल का इक्विमोलर मिक्सचर हो, मतलब क्या बोलोगे तुम? एनेंशियोमर पेयर ही तो बोल रहे हो एक तरीके से। क्या? एनेंशियोमर पेयर, ये क्या होता है? रेसमिक मिक्सचर। और पेयर है तो दो कंपाउंड होंगे, और उन दो कंपाउंड में से एक कंपाउंड अगर क्लॉकवाइज रोटेशन करेगा पीपीएल का, तो दूसरा वाला एंटी क्लॉकवाइज, तो rotation cancel, overall observe rotation cancel, तो बोलेंगे क्या? ऑप्टिकली इनएक्टिव होता है ये RM, due to external compensation बोलते हैं इसको। अलग अलग कंपाउंड का रोटेशन कैंसिल होता है, ठीक है, क्लियर है। एक डेफिनेशन होती है रेजोल्यूशन। रेजोल्यूशन क्या होता है? Separation of RM, separation of compound, separation of D and L from RM, इसको बोलते हैं रेजोल्यूशन, इस तरीके से, है ना। अब यहां जो डी है वो स्मॉल डी होता है, यहां जो एल है वो स्मॉल एल होता है। एक capital D capital L configuration भी होता है, ध्यान रखना, उसका स्मॉल डी स्मॉल एल से कोई लेना देना नहीं है। Capital D capital L configuration की अगर मैं बात करूं तो इसका लेना देना सिर्फ इससे है, किससे? देखना जरा ध्यान से। अगर मेरे पास नीचे सी एच टू ओ एच है और उसके फर्स्ट कायरल कार्बन पर, मतलब ऊपर से चलो तो लास्ट, नीचे से चलो तो ये फर्स्ट है ना, यहां पर ओ एच अगर राइट साइड है, देखो जरा, अगर यहां ओ एच राइट साइड है तो ये कैपिटल डी होता है, और अगर ऐसा है, कैसा, इस टाइप से, यहां ओ एच यहां एच है, सी एच टू एच लगा दिया, ओ एच कहां चला गया, लेफ्ट, तो ये कैपिटल एल होता है, ठीक है। तो कैपिटल डी कैपिटल एल अलग होते हैं उससे, स्मॉल डी स्मॉल एल से, ठीक है, क्लियर है। तो ये कहानी थी। तो डीएल हो गया, मेजो हो गया, एराइथ्रो थ्री हो गया, रिजोल्यूशन हो गया, रेसमिक्सचर हो गया, वाह यार बहुत ही बढ़िया, बस हो गया। और क्या, और कुछ बचा है क्या इसमें? बस इतना ही बताना था मुझे तो। हम्म, एनेंशियोमर आइसोमर भी बता दिया मैंने, ठीक है, ठीक। चलो भाई कन्फर्मेशनल आइसोमेरिज्म पर चलते हैं, आ जाओ जरा, कन्फर्मर्स समझ लो, है ना, ध्यान से देखना जरा। कन्फर्मर्स क्या होते हैं, यहां पर क्या होगा, फ्री रोटेशन, ठीक है। मैं आपको वही वही रिवाइज करा रहा हूं जो ज्यादा इंपॉर्टेंट है, मतलब जिसके ज्यादातर क्वेश्चन आते हैं। हो सकता है कुछ टॉपिक मैं छोड़ रहा हूं क्योंकि उससे वो इंपॉर्टेंट नहीं है ना, क्योंकि हमें पूरी ऑर्गेनिक कवर करनी है। Free rotation, free rotation around Carbon carbon single bond, ठीक है। तो ये होते हैं कन्फर्मर्स। अगर आपसे कोई बोले टोटल कन्फर्मर बताओ जरा, तो टोटल तो बेटा रोटेशन कितने भी टाइप के एंगल पे करा सकते हो, टोटल कन्फर्मर कितने होंगे? इनफाइनाइट। लेकिन हम जो पढ़ते हैं वो कौन से पढ़ते हैं, कौन से पढ़ते हैं? कार्बन कार्बन रोटेशन वाले, स्टेबल ज्यादा और स्टेबल कम, मतलब लीस्ट और मोस्ट वाले पढ़ते हैं, ठीक है, क्लियर। तो तीसरा पॉइंट है मेरे पास क्या, अच्छा कन्फर्मर इनफाइनाइट होते हैं, total conformer of methane. Methane के बताओ, मीथेन में कोई कार्बन कार्बन बॉन्ड है क्या? नहीं है, तो जीरो होगा, ठीक है। अब हम कौन से पढ़ेंगे वो ध्यान से देखना था, अगले पेज में स्टार्ट कर रहा हूं मैं, इथेन, ब्यूटेन और साइक्लोहेक्सेन के, बस ये तीन तुम पढ़ के चले जाना, ठीक है, क्लियर। इथेन, ब्यूटेन और साइक्लोहेक्सेन के ध्यान से देखना जरा, मैं आपको इथेन के बता रहा हूं पहले। इथेन के दो कन्फर्मर होते हैं, एक इक्लिप्स्ड और एक स्टैगर्ड। ध्यान से देखना जरा, ये डॉट हो गया, ये राउंड हो गया। कहां से बना रहा हूं मैं? इथेन से बना रहा हूं। कैसे? इसको वन, इसको टू, डॉट वाले को वन बोल रहे हैं, राउंड वाले को टू बोल रहे हैं, ठीक है। अब मैं यहां पर इस तरीके से बॉन्ड बना रहा हूं, ठीक, ऐसा, और मैं यहां सभी जगह एच लगा दूं। अब जहां पर डाईहीड्रल एंगल, डाईहीड्रल एंगल कौन सा होता है? इस वाले सीएच बॉन्ड का और इस वाले सीएच बॉन्ड का जो एंगल है, अगर ये एंगल थीटा 60 डिग्री होता है, ठीक है, 60 डिग्री होता है, तो इसका नाम है स्टैगर्ड फॉर्म। क्या नाम है? Staggered form. अगर मैं, अगर मैं इसको घुमा दूं, राउंड वाले को पकड़ के घुमा दो, तो अब आपको ऐसा दिखेगा, ध्यान से देखना, ये डॉट हो गया, ये राउंड हो गया। राउंड वाले को पकड़ के घुमाओगे तो आपको कुछ इस प्रकार नजर आएगा, इस तरीके से। अब तुम्हारा C H C H bond angle, dihedral angle zero की तरफ चला गया, तो थीटा टेंड्स टू क्या है? जीरो। तो ये होता है आपका इक्लिप्स फॉर्म, ठीक है, इक्लिप्स्ड फॉर्म, ठीक है। तो ये स्टैगर्ड, ये इक्लिप्स, ठीक है। बॉन्ड जहां दूर दूर वहां कम रिपल्सन, मतलब ज्यादा स्टेबल। तो अगर मैं यहां स्टेबिलिटी की बात करूं, स्टेबिलिटी की बात करूं तो स्टैगर्ड की ज्यादा किससे? इक्लिप्स से। और एनर्जी की बात करूं तो स्टैगर्ड की कम होगी, इक्लिप्स की ज्यादा होगी। स्टेबिलिटी स्टैगर्ड की ज्यादा होती है, ठीक है, ध्यान रखना, ठीक है। तो ये कहानी है, इथेन का हो गया, दो कन्फर्मर अपन पढ़ते हैं, वैसे होते तो इनफाइनाइट है, है ना, मोस्ट और लीस्ट स्टेबल पढ़ रहे हैं। इनके बीच में जितने सब बनेंगे उन सबको स्क्यू फॉर्म बोलते हैं। All conformers between eclipsed and staggered are skew form, ठीक है। तो ये हो गया इथेन का। अब चलते हैं ब्यूटेन पे, देखना जरा ध्यान से देखो जरा, ब्यूटेन में क्या होते हैं? चार होते हैं।
जैसे अगर मैं एक यहां से बनाना स्टार्ट करूं, डॉट राउंड, है ना, ब्यूटेन क्या है आपका C H three C H two C H two C H three. Symmetrical हम बनाते हैं तो बीच वाले को वन टू दे दो ताकि सिमेट्री मेंटेन रहे, एक मिथाइल दो हाइड्रोजन के साथ, ठीक है। देखना जरा ध्यान से, अगर मैं इसका पहला कन्फर्मर ये वाला बनाता हूं, यहां मिथाइल, यहां मिथाइल, एच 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 एच, इसका नाम बेटा फुल्ली इक्लिप्स्ड। क्या नाम है इसका? फुल्ली इक्लिप्स्ड। जहां पर मिथाइल मिथाइल वाला डाइहेड्रल जीरो हो, मिथाइल मिथाइल का डाइहेड्रल जीरो हो, उसको बोलते हैं फुल्ली इक्लिप्स्ड। ध्यान से देखना क्या बोलते हैं उसको, फुल्ली इक्लिप्स्ड, ठीक। अब अगर मैं राउंड वाले को घुमा दूं तो बेटा कुछ ऐसा नजर आएगा, 60 डिग्री घुमा रहा हूं, देखना, अगर मैं 60 डिग्री घुमा दूं तो कुछ ऐसा नजर आने वाला है। यम्मी यम्मी यच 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 यच, देखो जरा ऐसा दिखेगा। राउंड को घुमाया 60 आ गया एंगल एम ई एम ई का, इसको बोलते हैं अपन स्टैगर्ड फॉर्म, लेकिन इस पर्टिकुलर फॉर्म का नाम है गौची। क्या नाम है? गौची, गॉच फॉर्म बोलते हैं इसको, स्टैगर्ड का ही पार्ट है ये, है ना। अगर मैं फिर से ये घुमा दूं, कितना 60, फिर घुमाओ, घुमाओ जरा, फिर घुमाओगे तो कुछ ऐसा नजर आएगा। देखना बेटा, नजर स्क्रीन पर ध्यान से देखना जरा, है ना, ऐसा दिखेगा, ऐसा दिखेगा, ऐसा दिखेगा। देखो यम्मी यम्मी यच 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 यच। अब एम ई और एच का एंगल कितना है? 0 डिग्री। इसका मतलब ये पार्शियली इक्लिप्स्ड होएगा। क्या होएगा? पार्शियली, पार्शियली इक्लिप्स्ड। क्या है? पार्शियली इक्लिप्स्ड, इक्लिप्स्ड, ठीक है। फिर घुमाइए 60, ठीक है, फिर घुमाइए 60, घुमाइए घुमाइए, अरे घुमाइए, ऐसा दिखेगा। फिर 60 घुमाया तो एम ई एम ई अपोजिट आ जाएंगे, डॉट राउंड, ध्यान से देखना, इधर क्या आएगा एम, इधर क्या आएगा एच एच, इधर क्या आएगा एम एच एच। देखो अब एम ई एम ई अपोजिट आ गए, 180 एंगल हो गया, इसका मतलब ये क्या हो गया? अंटी। क्या? अंटी। तो ये चार कन्फर्मर आपको पढ़ने हैं, ठीक है, क्लियर क्लियर। अब मुझे बताओ इन चारों में स्टेबिलिटी और एनर्जी का ऑर्डर क्या होगा? स्टेबिलिटी और एनर्जी का ऑर्डर फटाफट से बताइए। अगर मैं स्टेबिलिटी की बात करूं, किसकी स्टेबिलिटी? अगर मैं स्टेबिलिटी की बात करूं तो सबसे ज्यादा स्टेबल आंटी बल्कीनेस से चलना है, ठीक है। उसके बाद चलना है गाउची, फिर आना है पार्सली, फिर आना है फुल्ली। आंसर इसका उल्टा कर देना, एनर्जी का ऑर्डर आ जाएगा, ठीक है।
क्लियर एकदम हो गया रिवाइज, वेरी नाइस, बहुत बढ़िया, ठीक है, वेरी गुड। तो ये हो गया क्या, ब्यूटेन के कन्फर्मर। अब चलते हैं हम कहां पर, साइक्लोहेक्सेन पर। अच्छा, इसमें एक इफेक्ट समझ लो, उसके बाद चलेंगे फिर। गौची इफेक्ट क्या होता है, इसमें पॉइंट ये लिखेंगे, when hydrogen bonding, when hydrogen bonding is present then gauche ज्यादा हो जाएगा किससे, एंटी से। बाकी ऑर्डर आपको पता है वही रहेगा, पार्सली फुल ही रहेगा, बस गौची एंटी में स्विच हो जाएगा, ठीक है, ध्यान रखना। जैसे मतलब फुल ऑर्डर लिखो तो ऐसा आएगा, गौची एंटी फिर पार्सली और फिर फुल्ली, ये स्टेबिलिटी का ऑर्डर है। ऐसा इसलिए होगा क्योंकि गौची पर हाइड्रोजन बॉन्डिंग हो जाएगी। एक एग्जांपल देखो, जेई का ही सवाल है, एक आया हुआ, टू फ्लोरो इथेनॉल की अगर मैं बात करूं, ठीक है, अगर मैं इसका एक कन्फर्मर गौची वाला बना के दिखाऊं आपको तो कुछ इस प्रकार दिखता है। यहां OH लगा दिया, यहां F लगा दिया, बाकी सब H कर दो। तो आप देखेंगे जरा तो ऐसा पाएंगे कि ये हाइड्रोजन बॉन्डिंग हो रही है। तो जब कभी भी हाइड्रोजन बॉन्डिंग होगी, आपको पता कैसे चलेगा हाइड्रोजन बॉन्डिंग होनी है, एफ ओ एन से जुड़े हुए एच हाइड्रोजन बॉन्डिंग में इन्वॉल्व होते हैं, फोन से जुड़े हुए, ठीक है। बस आपको करना क्या है, यहां स्विच कर देना। अगर हाइड्रोजन बॉन्डिंग नहीं है तो आंसर है आपका एंटी गौची पार्सली फुली, अगर हाइड्रोजन बॉन्डिंग है तो गौची एंटी स्विच हो जाएंगे, ठीक है। क्लियर, क्लियर है? क्या हम आगे बढ़ सकते हैं? क्या हम आगे बढ़ सकते हैं? जल्दी बोलें। चलो भाई बहुत बढ़िया। तो ये गॉच इफेक्ट भी ध्यान रखना। अगला है इसमें, नेक्स्ट है इसमें साइक्लोहेक्सेन के, ठीक है। तो साइक्लोहेक्सेन के अगर मैं बात करूं तो इसके चार कन्फर्मर हैं और उसको आपको ध्यान रखने हैं। एक है आपका चेयर फॉर्म, ठीक है, एक है आपका बोट फॉर्म, ठीक है, एक है आपका हाफ चेयर, ठीक है, और एक है आपका ट्विस्ट बोट। चल जा भाई, एक है आपका ट्विस्ट बोट ऐसा, ठीक है। चार होते हैं इसमें, चेयर सबसे ज्यादा, फिर ट्विस्ट बोट, फिर बोट और फिर हाफ चेयर। ये इसका स्टेबिलिटी का ऑर्डर आपको ध्यान रखना है। और इसमें जो ट्विस्ट बोट होता है ये वाला, ये ऑप्टिकली एक्टिव होता है, ध्यान रखना, optically active due to plane of dissymmetry, POS नहीं होती इसमें, ठीक है। ये इसको चेयर बोलते हैं, पता ही है आपको। ये होता है हाफ चेयर, ये होता है बोट, और ये ट्विस्ट बोट, ठीक है। तो बस ये ध्यान रखना है आपको। चलें आगे, चलो भाई बहुत बढ़िया, वेरी नाइस। सांसें लें जरा दो सेकंड के लिए, जीओसी स्टार्ट करते हैं अपन, ठीक है, बहुत बढ़िया। आइए जीओसी पढ़ते हैं, क्या क्या इसमें पढ़ेंगे अपन। सबसे पहले इफेक्ट देख लेते हैं। पहला क्या है, इंडक्टिव। दूसरा क्या है, रेजोनेंस। और तीसरा क्या है बेटा, हाइपर कॉन्जुगेशन, ठीक है। बस ये तीन इफेक्ट ही हमें पढ़ने हैं। अगर हम इंडक्टिव इफेक्ट की बात करें, ठीक है, अगर हम इंडक्टिव इफेक्ट की बात करें तो यहां से कहानी शुरू होने वाली है आपकी। पहला इफेक्ट बता रहा हूं मैं, इंडक्टिव। अगर मैं इंडक्टिव इफेक्ट की बात करूं तो इंडक्टिव कैसा होता है, जल्दी फटाफट से बोल दो। पहला पॉइंट डिस्टेंस, क्या होता है, डिस्टेंस डिपेंडेंट, सही बात है, डिस्टेंस पे डिपेंड करता है, ठीक। दूसरा, दूसरा पार्शियल चार्ज डेवलपमेंट होता है, यहां एक्चुअल चार्ज होता नहीं है, पार्शियल चार्ज डेवलपमेंट, सही है एकदम, वेरी नाइस। तीसरा पॉइंट, तीसरा point operate to, operate to sigma bond, ठीक है, और can be neglected after third carbon atom, ऐसा बोलते हैं अपन, ठीक। अब इंडक्टिव में दो पार्ट होते हैं, एक प्लस आई और एक माइनस आई, ठीक है। एक क्या होता है प्लस आई और एक क्या होता है माइनस आई। ध्यान से देखना जरा, अगर मैं कुछ ऐसा ले लूं, कार्बन की चेन ले ली और यहां मैंने कुछ ऐसा ग्रुप लगा दिया जी, जो कार्बन की चेन को इलेक्ट्रॉन दे रहा हो, जो कार्बन की चेन को इलेक्ट्रॉन दे रहा हो, तो इस पर क्या डेवलप होगा, नेगेटिव। नेगेटिव डेवलप होने का मतलब इसने अपना इफेक्ट इंड्यूस कर दिया, इसलिए इंडक्टिव इफेक्ट बोलते हैं, और इस टाइप को बोलते हैं प्लस आई। माइनस आई वाले क्या होंगे, कुछ ऐसा ग्रुप या एटम लगा दूं जो अपनी तरफ इलेक्ट्रॉन को खींचने लगे, खींचने लगे तो यहां क्या आएगा, प्लस आएगा, ठीक है, ऐसा दिखेगा, तो ये क्या हो गया, माइनस आई। इस टाइप के ग्रुप को बोलते हैं इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप या माइनस आई ग्रुप। इस टाइप के ग्रुप को बोलते हैं प्लस आई या फिर इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप, ठीक है। ये कहानी है, क्लियर, एकदम सिंपल सा इफेक्ट है। अब आपको प्लस आई और माइनस आई सीरीज याद करनी होती है, जो कि सबको अब तक याद होंगी क्योंकि अब एग्जाम देने तो जा ही रहे हो, है ना। तो प्लस आई और माइनस आई सीरीज आपको याद है, मैं आपको एप्लीकेशन बता देता हूं फटाफट से, ठीक। तो ये कहानी है, एप्लीकेशन देखेंगे एसिडिक स्ट्रेंथ में इसका, ठीक है। या एक काम करूं मैं, कंबाइन रेजोनेंस और हाइपर पढ़ा के फिर पूरा का पूरा एक साथ एप्लीकेशन, क्योंकि उसके भी इफेक्ट आ सकते हैं रेजोनेंस वाले, है ना, ये ऐसा सही है। तो एक काम करता हूं, पहले इंडक्टिव बता दिया मैंने, अब रेजोनेंस समझ लो, फिर हाइपर समझ लेना, फिर एक साथ एप्लीकेशन कर लेंगे तो सही रहेगा। रेजोनेंस इफेक्ट क्या होता है? इंडक्टिव में तो क्या होता था, पार्शियल चार्ज डेवलप होता था, सिग्मा बॉन्ड में ऑपरेट होता था। रेजोनेंस इफेक्ट कहां ऑपरेट होता है? Operate to pi bond, operate to क्या, पाई बॉन्ड में ऑपरेट होता है। दूसरा एक्चुअल चार्ज डेवलप होता है, यहां पर एक्चुअल चार्ज डेवलपमेंट होता है, बिल्कुल सही बात है, ठीक है। पाई बॉन्ड में लगता है, एक्चुअल चार्ज डेवलप होता है, ठीक। डिस्टेंस इंडिपेंडेंट, डिस्टेंस इंडिपेंडेंट होता है, इंडिपेंडेंट, ठीक है, ऐसा कहीं तक भी जा सकता है ये, बस कॉन्जुगेशन होना चाहिए, ठीक है। रेजोनेंस इफेक्ट को देखने के लिए तुम्हें आना चाहिए कॉन्जुगेशन, ठीक है। कॉन्जुगेशन सबको याद रहते हैं, नहीं तो कोई बात नहीं, मैं एक बार लिख देता हूं। आपको ऐसा दिख जाए किसी भी एटम पर प्लस हो, माइनस हो, लोन पेयर हो, रेडिकल हो, ये चारों चलेंगे, सिंगल डबल ऐसा हो, ठीक है, या अल्टरनेट डबल हो, A double B single C double D, ठीक, या ऐसा हो जिसको बैक बॉन्डिंग बोलते हैं, एक एटम जिसके पास वैकेंट ऑर्बिटल और दूसरा एटम जिसके पास लोन पेयर, इसका बैक बॉन्डिंग नाम है, अल्फा इफेक्ट भी नाम है इसका, है ना। तो ये कहानी है कॉन्जुगेशन, ये बस इतने ही ध्यान रखें, बाकी और भी होते हैं लेकिन जो काम के वो लिख रहे हैं, ठीक है, क्लियर है। तो रेजोनेंस चेक करने के लिए कॉन्जुगेशन आना चाहिए आपको, ठीक। अब रेजोनेंस इफेक्ट में दो टाइप हम लिखेंगे, क्या, एक प्लस एम और एक क्या लिखेंगे, माइनस एम। देखो जरा, डबल बॉन्ड या फिर बेंजीन रिंग पर कोई ऐसा एटम या ग्रुप लगा दो जिसके पास लोन पेयर हो, तो ये क्या करेगा, lone pair is converted to bond pair and bond pair is converted to lone pair. तो ये एटम इस चेन पर नेगेटिव क्रिएट कर रहा है, इसका मतलब ये कौन सा होगा, प्लस एम ग्रुप होगा। इफेक्ट का नाम प्लस एम इफेक्ट है, है ना। अगर मैं इसका रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनाऊं डबल हेडेड एरो से तो ऐसा दिखेगा, ठीक इस तरीके से। इधर आना जरा, माइनस एम क्या होगा, अगर मैं यहां कोई ऐसा एटम या ग्रुप लगा दूं जिसके पास पाई बॉन्ड हो, जैसे सीएचओ मैंने ले लिया, ठीक है, तो ये क्या करेगा, bond pair is converted to bond pair and bond pair is converted to lone pair, ऐसा दिखेगा। ध्यान से देखो, इस तरीके से दिखेगा। तो इस ग्रुप ने क्या किया, कार्बन की चेन पर प्लस क्रिएट कर दिया, मतलब ये माइनस एम इफेक्ट और ये ग्रुप माइनस एम कहलाएगा, ठीक है, क्लियर एकदम। तो लोन पेयर देने वाला प्लस एम और पाई इलेक्ट्रॉन खींचने वाला माइनस एम। तो अगर तुमसे कोई पूछ ले प्लस एम ग्रुप और माइनस एम ग्रुप बताओ, तो बहुत सिंपल है, सुनो जरा। कॉन्जुगेशन से पहला एटम, कौन सा एटम, फर्स्ट एटम, पहले एटम पर पाई बॉन्ड तो माइनस एम, लोन पेयर तो प्लस एम, ठीक है, पक्का कर लोगे? आ जाओ जरा, क्वेश्चन ये है, identify plus M and minus M, बताओ जल्दी फटाफट से।
प्लस एम और माइनस एम बताना है आपको क्या होगा। चलो भाई लिख रहा हूं मैं कुछ ग्रुप, फटाफट बोलते जाओ। O H, N H two, O C H three, NO two, C H O, C O H, S O three H, O minus, और क्या बचा, बस इतने काफी है, कर लोगे? चलो भाई, पहले एटम के पास लोन पेयर तो प्लस एम, जल्दी जल्दी बताओ फटाफट से। पहले एटम के पास लोन पेयर तो प्लस एम, और अगर पाई बॉन्ड तो माइनस एम। जल्दी से करो, जल्दी से करो, जल्दी से करो, बताओ जल्दी फटाफट क्या है, जल्दी बोलो। इसके पास लोन पेयर है तो क्या होगा, प्लस एम, इधर भी प्लस एम, इधर भी, दो दो है, मैं एक ही बना रहा हूं, प्लस एम इधर, ये इसके पास लोन पेयर नहीं है, पाई बॉन्ड है भैया। अरे यार क्या बात कर रहे हो, एनोड ऐसा होता है, कैसा ऐसा, पाई बॉन्ड है माइनस एम, इधर भी पाई बॉन्ड माइनस एम, इधर भी पाई बॉन्ड माइनस एम, पहले एटम पे, इधर भी पाई बॉन्ड माइनस एम, इधर lone pair plus M. Check कर लो जरा, क्या सही है आपके, क्या सही है आपके। अब कुछ ग्रुप ऐसे होते हैं जो दोनों दिखाते हैं, प्लस एम भी दिखाएंगे माइनस एम भी, जिसमें से एक ध्यान रख लो बस, एन डबल बॉन्ड ओ। देखो इसके पास लोन पेयर भी है और पाई बॉन्ड भी है, तो ये क्या है आपका minus M and plus M दोनों, ठीक है। कुछ ग्रुप ऐसे हैं जिसके पास लोन पेयर नहीं होगा फिर भी प्लस एम दिखाएंगे, जैसे मिथाइल, ये होते हैं plus M due to plus H hyper conjugation, अभी थोड़ी देर बाद समझाऊंगा आपको, है ना। तो ये वाले प्लस एम होते हैं। कुछ ऐसे होंगे, अच्छा यहां तो लिख ही दिया ना, कुछ ऐसे होंगे जिसका दोनों होगा, कुछ ऐसे जिसके बाद सिर्फ और सिर्फ हाइपर कॉन्जुगेशन की वजह से हो, है ना, ठीक है। तो ये कहानी है, ये दो तीन अलग से ध्यान रखना। चलो भाई ये हो गया, आगे चलते हैं। अब हम चलते हैं हाइपर कॉन्जुगेशन पर। अगर मैं हाइपर कॉन्जुगेशन की बात करूं तो ये दो जगह समझ लो आप, कार्बोकेटाइन में समझा देता हूं, अल्कीन में समझा देता हूं। कार्बोकेटाइन जैसा फ्री रेडिकल में होता है ना, जैसे मेरे पास ऐसा लिखा है C H two plus single C H H H, ठीक है, और एक अल्कीन वाला देख लो, C H two double bond C H single C H H H, ठीक है। हाइपर कॉन्जुगेशन में यहां क्या होता है, सिग्मा और वैकेंट पी का इंटरेक्शन होता है, यहां सिग्मा और पाई स्टार का इंटरेक्शन होता है, ठीक है, जो पाई बॉन्ड का एंटी बॉन्डिंग खाली होता है। क्या होगा, क्या होगा इसमें, ये दोनों इलेक्ट्रॉन इसके पास आएंगे, यहां माइनस आएगा, प्लस माइनस इंटरेक्ट कर लेंगे, ठीक है। इसको डबल हेडेड एरो से बोलते हैं, ठीक है, बेकर नाथन इफेक्ट भी बोलते हैं इसको, एंकीमेरिक इफेक्ट भी बोलते हैं, है ना।
तो यहां क्या होगा, इस तरीके से होगा। इधर कैसे होगा, ये दोनों इलेक्ट्रॉन यहां आएंगे, यहां माइनस आएगा, ये बॉन्ड में कन्वर्ट होकर इसको यहां कर देगा, ठीक है। ये मैं समझाने के लिए ऐसा बता रहा हूं, जबकि आप एक ही स्टेप में दिखा सकते हो। कैसे, ये बॉन्ड यहां आना, ठीक, या ये बॉन्ड यहां आना, ठीक है। चलो भाई ध्यान से देखना, इधर क्या होगा, C H two minus single C H double C H H, देखो ऐसा दिखेगा। तो इस वाले में कैसे बॉन्ड ब्रेक हो रहा है, इस वाले में कैसे हो रहा है, देख लो। अगर फ्री रेडिकल होता तो बीच से ब्रेक कर देते, दोनों जगह रेडिकल आ जाता, अगर फ्री रेडिकल होता तो, है ना। तो मुझे आप एक बात बताओ, इसके कितने स्ट्रक्चर बन सकते हैं सी एच बॉन्ड ब्रेक करने के बाद? तो total number of hyper conjugative structure किस पे डिपेंड करेगा, इस कार्बन पे कितने एच हैं और इस कार्बन का नाम अल्फा कार्बन है, क्यों, कार्बोकेटाइन के पास वाला है, ठीक है। तो इसमें जो क्वेश्चन बन सकता है वो क्या बन सकता है, वो ध्यान से सुनना जरा, है ना। Total number of, total number of hyper conjugative structure involving CH bond breaking, CH bond breaking, ये किस बात पे डिपेंड करेगा, ये होगा is equal to total number of alpha H, ठीक है, इससे हो जाएगा आपका, ठीक, क्लियर। सवाल करो जरा, फाइंड हाइपर कॉन्जुगेटिव स्ट्रक्चर, ठीक है, फटाफट से निकालो जल्दी से। पहला, दूसरा, तीसरा, अल्कीन भी ले लो कुछ, चौथा, पांचवा, चलो भाई फटाफट से आंसर करें जल्दी से, फटाफट से आंसर करेंगे सभी लोग। हम्म, जल्दी। Total number of hyper conjugate structure बता दो, अल्फा एच से चेक करना है। पहले वाले का बेटा पढ़ने वाले ध्यान देते रहे बस इधर, है ना। पहले वाले के दो अल्फा एच, इस वाले के दो, तीन और तीन, यहां देखो, यहां तीन और यहां तीन, छह अल्फा एच। इस वाले के तीन यहां, तीन यहां, तीन यहां, कितने हो गए, तीन तीन छह तीन, नौ अल्फा एच। इस वाले के सिर्फ यहां पर दो अल्फा एच, इस वाले के तीन और तीन छह अल्फा एच, इस वाले के तीन यहां और दो यहां, कितने, पांच अल्फा एच। इस तरीके से होता है, ठीक है। आगे सबके आंसर आगे होंगे खैर, है ना। तो इस टाइप का सवाल बन सकता है हाइपर कॉन्जुगेशन से रिलेटेड।
तो मैंने आपको तीनों इफेक्ट बता दिए। अब हम चलते हैं तीनों इफेक्ट से रिलेटेड चीजें पढ़ने के लिए। पहले मैं आपको इंटरमीडिएट पढ़ा रहा हूं, फिर मैं आपको एसिडिक बेसिक स्ट्रेंथ बताऊंगा। चलो भाई ध्यान देना, इंटरमीडिएट में क्या क्या होता है। पहले हम बात करेंगे कार्बोकेटायन की, ठीक है। इंटरमीडिएट कैसे बनते हैं आप सभी को पता है, होमोलिटिक बॉन्ड ब्रेकिंग से फ्री रेडिकल बनता है और हेट्रोलिटिक से कार्बोकेटायन और कार्बेनायन बनते हैं। अगर कार्बन अपनी तरफ इलेक्ट्रॉन खींच रहा है हेट्रोलिटिक बॉन्ड ब्रेकिंग में तो क्या बनाएगा, कार्बेनायन, और कार्बन इलेक्ट्रॉन दे रहा है दूसरे एटम को हेट्रोलिटिक बॉन्ड ब्रेकिंग में तो कैटायन बनाएगा, ठीक है। कार्बोकेटायन के लिए इंटरमीडिएट कंपेयर कराना है तो क्या क्या फैक्टर आपको सोचने हैं, ध्यान से याद रखना। कार्बोकेटायन में सबसे पहला फैक्टर आपको सोचना है बैक बॉन्डिंग। क्या सोचना है, बीबीएस। बैक बॉन्डिंग स्टेबिलिटी सबसे पहले सोचना है। कभी भी आपके सामने क्वेश्चन मिले सबसे पहले आप बीबीएस सोच लो, ठीक है, बैक बॉन्डिंग सोच लो, ठीक। कैसे सोचोगे, कार्बोकेटायन होगा तो एक तो होगा ऐसा, भाई कार्बन पे तो प्लस होगा ना, और इसके साइड में जुड़ा हुआ ऐसा एटम हो जिसके पास लोन पेयर हो, और अगर इसके पास लोन पेयर हुआ तो ये अपना लोन पेयर क्या करेगा, इसको दे देगा प्लस चार्ज को, मतलब यहां बॉन्ड बना लेगा, और बॉन्ड बना लेगा तो कुछ ऐसा दिखेगा, ऐसा दिखेगा। इससे क्या हो गया, स्टेबिलिटी आ गई ना, अरे बॉन्ड बढ़ गया, पाई बॉन्ड बढ़ गया, स्टेबिलिटी आ गई। चार्ज से नहीं देखना बेटा, ध्यान रखना हमेशा बैक बॉन्डिंग से, बैक बॉन्डिंग में ओवरलैपिंग से देखते हैं आप, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी से मत देखना, ओवरलैपिंग से देखना, ठीक है। तो अगर कार्बन और एटम ए के बीच में ओवरलैपिंग अच्छी हुई, मतलब बहुत बढ़िया चीज है। जैसे एग्जांपल देखें, मेरे पास एक है C H two plus single N H two, एक है मेरे पास C H two plus single O H, एक है मेरे पास सी एच टू प्लस और एफ। ध्यान से देखो, क्या इन सभी के पास, क्या इन सभी के पास बीवी है? जल्दी बोलो, क्या इसकी बीवी है? बिल्कुल है, देखना लोन पेयर है ना, मिल गई बीवी। लोन पेयर है, मिल गई बीवी। लोन पेयर है, मिल गई बीवी, है ना भाई, सभी के पास लोन पेयर है तो बीवी मिल गई। अब मुझे बताओ, पीरियड टेबल तो जानते ही हो ना, कार्बन यहां आता है, फिर नाइट्रोजन, फिर ऑक्सीजन, फिर फ्लोरीन। किसकी बॉन्डिंग अच्छी होगी? जो आसपास होंगे, मतलब कार्बन नाइट्रोजन के पास में है, फिर ऑक्सीजन आ रहा है, फिर फ्लोरीन आ रहा है। बॉन्डिंग किसकी अच्छी? जो पास पास होंगे। पास पास होंगे मतलब ये होगा आंसर। इस तरीके से चलना है, ठीक है। One two three is the right answer, ठीक। कार्बोनियम आयन और कार्बोकेटायन बेटा सेम ही चीज होती है, ठीक है। तो ये हो गया आपका बीबीएस, क्लियर है एकदम, ठीक। एक और बता दो, चलो ये तो पहला सवाल था, दूसरा बताना, सी एफ थ्री प्लस और सी सी एल थ्री प्लस, बताओ इसमें और इसमें कौन ज्यादा स्टेबल है, बताइए बताइए बताइए।
साइज से चलना है, साइज से, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी नहीं, साइज से चलना है, ठीक है। तो कैसे चलोगे, ये आ गया ना आंसर। क्यों, कार्बन फ्लोरीन कंपेरेबल साइज का सेम पीरियड में, क्लोरीन तो नीचे आ जाता थर्ड पीरियड में, है ना, समझ गए। तो ये बीबीएस आपको सोचना है। सेकंड फैक्टर सुनेंगे, बीबीएस के बाद सोचना आपको एरोमेटिसिटी। क्या सोचना है, एरोमेटिसिटी। एरोमेटिसिटी कैसे चेक करते हैं आपको पता होना चाहिए, ठीक है। एक बार फिर से रिवाइज कराता हूं। साइक्लिक कंपाउंड होना चाहिए, ठीक है, प्लेनर होना चाहिए, कॉन्जुगेशन होना चाहिए, ठीक। ये तीनों कंडीशन अगर फुलफिल हैं तो अब आपका आंसर यहां से क्या आएगा, दो आएगा, या तो एरोमेटिक होगा या एंटी एरोमेटिक होगा। एरोमेटिक तब होगा जब four n plus two pi electron होंगे, जिसको अपन क्या बोलते हैं, हकल्स रूल बोलते हैं। क्या बोलते हैं, हकल्स रूल। और अगर चार का मल्टीपल होगा फोर एन पाई इलेक्ट्रॉन, इसका कोई रूल नहीं है, अपने नाम पे लिख लेना, है ना, तो ये एंटी एरोमेटिक होगा। अगर इन तीनों कंडीशन में कोई फेल हो गई तो नॉन एरोमेटिक बोल देना, ठीक। तो एरोमेटिसिटी ऐसे चेक करनी है, जैसे मेरे पास एक लिखा है ये, ठीक, और एक लिखा है मेरे पास ये। चेक करेंगे जरा एक बार, आइए आइए आइए। ये क्या है, सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन है, ये सेवन की रहेंगे ना, बाकी सारी कंडीशन फुलफिल है, आप चेक कर लो। तीन pi one six pi electron, positive में तो होते नहीं है, है ना। इधर कितने हैं, चार पाई इलेक्ट्रॉन, पॉजिटिव में तो होते नहीं है। ये एंटी एरोमेटिक, चार का मल्टीपल आया ना तो एंटी एरोमेटिक है, ठीक है। चार का मल्टीपल नहीं है तो एरोमेटिक है। अगर ये तीनों कंडीशन फुलफिल है तभी लगाना ये, है ना, ये आंसर आ जाएगा। क्लियर एकदम, ठीक है, क्लियर एकदम, वेरी नाइस, बहुत बढ़िया। तो छह पाई इलेक्ट्रॉन एरोमेटिक हो गया, ये क्या हो गया, एंटी एरोमेटिक। तो आपको क्या एरोमेटिसिटी सोचनी है। इसके बाद तीसरे नंबर पर क्या सोचना है, रेजोनेंस। रेजोनेंस कैसे सोचोगे, सीधा सीधा सा है, क्या, stability of intermediate is directly proportional to क्या, कॉन्जुगेशन। जितने ज्यादा रेजोनेंस होगा उतना ज्यादा स्टेबिलिटी होगा, ठीक। जैसे ये देखो, ऐसा और ऐसा, बताओ कौन सा ज्यादा, जल्दी बोलो कौन सा ज्यादा बेटा। यहां दो रेजोनेंस, दही प्लस सिंगल डबल इधर इधर, यहां एक रेजोनेंस, तो ये ज्यादा हो जाएगा। अगर मैं अगर मैं यहीं पर एक और इंट्रोड्यूस कर दूं, ध्यान से देखना, एक कॉन्सेप्ट और बता देता हूं साथ में। अगर मैं इसको ऐसे लिख देता तो ये ज्यादा हो जाता, यहां भी दो रेजोनेंस बोल सकते हो, लेकिन ये एक्सटेंडेड कॉन्जुगेशन है, एक्सटेंडेड वाला ज्यादा स्टेबल होता है किससे, क्रॉस कॉन्जुगेशन से।
भाई ये इधर भी जा रहा है, इधर भी जा रहा है, है ना, ये एक्सटेंडेड है, plus single double single double एक ही सांस में चल रहा है, है ना। तो ये कहानी हो गई आपकी रेजोनेंस वाली, रेजोनेंस सोचना है। उसके बाद क्या सोचना है आपको, चौथे नंबर पे हाइपर सोचना है। हाइपर कॉन्जुगेशन कैसे, stability is directly proportional to alpha H, अभी आपको चेक करना बताया मैंने। उसके बाद आपको सोचना है इंडक्टिव। इंडक्टिव कैसे, प्लस चार्ज को कम करना है तभी तो स्टेबिलिटी आएगी कार्बोकेटाइन में। इसका मतलब stability is directly proportional to plus I, ये सारा कार्बोकेटाइन का मामला चल रहा है। और इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू क्या आएगा, माइनस आई, ठीक है। ऐसे सोचना है आपको। क्लियर? क्लियर है एकदम? आगे बढ़े, चलो भाई। तो अब हमें यह सोचना है, और कैसे सोचोगे, एक सवाल कर लो तो अच्छा लगेगा। Compare, compare stability, compare stability बताना। OH प्लस, ये वाला बताओ, ये बोलो, ये बोलो, ये बोलो। चलो भाई इन चारों में फटाफट से बता दो जल्दी से। ये वन हो गया, ये टू हो गया, ये थ्री हो गया, ये फोर हो गया। बताएं वन टू थ्री फोर में जल्दी से, फटाफट से, जल्दी बोल दो, जल्दी बोलो, जल्दी बोलो, जल्दी बोलो, फटाफट से। कंपेयर द स्टेबिलिटी। देखो यहां पर बैक बॉन्डिंग, भैया इसकी बीवी है, बैक बॉन्डिंग है, इनमें किसी में बैक बॉन्डिंग नहीं आ रही, हेटेरो एटम आई नहीं रहा लोन पेयर वाला। अगला एरोमेटिसिटी चेक करो, ये सारे ओपन चेन हैं, कौन सा वन टू और फोर ओपन चेन है, थ्री वाला एंटी एरोमेटिक है। ओपन चेन वाले तो नॉन एरोमेटिक होंगे ना, साइक्लिक ही नहीं है। तो मुझे इतना तो पक्का पता है कि वन वाला सबसे ज्यादा होगा क्योंकि बीवी है, और तीन वाला सबसे कम होगा क्योंकि एंटी एरोमेटिक है, कंफर्म। अब दो और चार में कंपेयर कराओ, इसमें क्या है रेजोनेंस, और इसमें नो रेजोनेंस, बस आ गया आंसर, ठीक है। तो दो आएगा और फिर चार आएगा, इस तरीके से आप कंपेयर करा लेना, ठीक है। बैक बॉन्डिंग को सबसे पहले प्रायोरिटी देते हैं, ध्यान रखना, सबसे पहले बैक बॉन्डिंग को प्रायोरिटी देते हैं। क्लियर? क्लियर है? अरे भाई बहुत आसान है, पहले बैक बॉन्डिंग बीवी, और फिर उसके बाद एंटी एरोमेटिक पीछे, अब रेजोनेंस और नॉन रेजोनेंस वाला बीच में आ गया, ठीक। वन टू फोर थ्री आ रहा है आंसर। अरे वाह क्या बात है, बहुत सही जा रहे हो, एकदम सही जा रहे हो। तो ये आपको कंपेयर कराना है किसमें, कार्बोकेटायन में, ठीक है।
अब अगर मैं आपसे बोलूं कार्ब एनायन के बारे में, सेकंड वाला देखना, कार्ब एनायन में कैसे सोचोगे? पहला बैक बॉन्डिंग सोचना है आपको, लेकिन यहां की बैक बॉन्डिंग कैसे होगी वो सुन लो। यहां की बैक बॉन्डिंग होगी सी एच टू माइनस होगा क्योंकि कार्ब एनायन है, और यहां कोई ऐसा एटम होगा जिसके पास वैकेंट ऑर्बिटल हो। यहां लोन पेयर भी होगा, वैकेंट ऑर्बिटल हो, और वैकेंट यूजुअली कौन सा होगा? डी ऑर्बिटल, ठीक है, डी ऑर्बिटल, वैकेंट डी होगा। जैसे अगर आपसे बोला जाए C H two minus single S H और C H two minus single O H, बताओ ज्यादा स्टेबल कौन सा है? पहली नजर में देखने से ही बता दोगे आप ये वाला। क्यों? सल्फर के पास वैकेंट ऑर्बिटल होता है। कैसे पता चलेगा? एटॉमिक नंबर 13 से लेकर 16 तक, सॉरी 17 तक, 13 से 17 और इसके नीचे वाले, इन सबके पास वैकेंट डी होता है, तो सल्फर आता है 16 ग्रुप में। अगला बताना, सी सी एल थ्री माइनस ज्यादा होगा सी एफ थ्री माइनस से, क्यों? इसके पास वैकेंट ऑर्बिटल है, समझ रहे हो? तो इस तरीके से होता है। तो ये जो एनायन है इसका लोन पेयर होगा ना, तो ये अपना लोन पेयर इस ऑर्बिटल को दे देगा। तो यहां का जो बीबी होता है उसमें वैकेंट डी ऑर्बिटल यूज होता है, ठीक है, क्लियर? चलो भाई, तो ये हो गया आपका कार्बेनायन का पहला। दूसरा फैक्टर क्या है? सेम वही एरोमेटिसिटी। एरोमेटिसिटी आपको पता ही है क्या होता है, aromatic, non aromatic, anti aromatic, ठीक है, अन्ना से याद कर लेना। तीसरा resonance, stability is directly proportional to resonance, है ना। और एक्चुअल में जो रेजोनेंस हम कंपेयर कराते हैं यहां कार्बेनाइन में नेगेटिव चार्ज वाला, जितना ज्यादा रेजोनेंस उतनी ज्यादा स्टेबिलिटी, ठीक है। चौथा सीधा यहां पर रेजोनेंस हो गया, हाइपर लगाने, इंडक्टिव लगाना है सीधा यहां, ठीक है, इंडक्टिव। तो स्टेबिलिटी। अब मेरे पास क्या है, कार्बेनाइन है ना, कार्बेनाइन के लिए नेगेटिव चार्ज है, नेगेटिव चार्ज को कम करना है तो ऐसा लगाओ जो आपका चार्ज कम कर दे, तो माइनस आई लगा दो, कार्बेनाइन का चार्ज कम कर देगा, खींच लेगा ना, ठीक है। तो स्टेबिलिटी का आंसर आप निकाल सकते हो, सवाल आपके सामने आ रहा है, माइनस ऐसा ऐसा ऐसा, बताओ जरा आंसर बोलो फटाफट से, आंसर बोलो फटाफट से, आंसर बोलिए फटाफट से, हम्म जल्दी बोलो क्या आ रहा है, जल्दी बोलो बेटा। ध्यान रखना बैक बॉन्डिंग सबसे ऊपर होता है, एरोमेटिसिटी से भी ऊपर बैक बॉन्डिंग होता है। चलें आगे, बताएं आंसर। यहां क्या बीबी है इसकी? अरे भाई इसकी बीबी है ना, ठीक। ये क्या है, एरोमेटिक सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन है ना, क्योंकि नेगेटिव में दो इलेक्ट्रॉन होते हैं। ये क्या है? रेजोनेंस, एक रेजो बोल सकता हूं, मतलब एक बार कॉन्जुगेशन, रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर दो होंगे, मैं एक रेजो मतलब कॉन्जुगेशन के हिसाब से बोल रहा हूं। यहां पर नो रेजो, ठीक है, सबसे ज्यादा कौन आएगा? बीबी, फिर एरोमेटिसिटी, फिर रेजोनेंस और फिर लास्ट वाला। वन टू थ्री फोर सही है, सही है एकदम, बहुत बढ़िया, वेरी नाइस। ठीक है, अगला देखो, तीसरे नंबर पे फ्री रेडिकल। फ्री रेडिकल में कोई टेंशन नहीं है आपके जीवन में। फ्री रेडिकल कैसा होता है? कार्बोकैटायन जैसा होता है। कैसा? सेम एज कार्बोकैटायन, ठीक है, कार्बोकैटायन जैसा होता है, लेकिन इसमें बीवी नहीं लगानी, बीवी नहीं लगानी क्यों? बीवी में तो दो इलेक्ट्रॉन का लेना देना चलता है, यहां एक इलेक्ट्रॉन ऑलरेडी है और इलेक्ट्रॉन है, ठीक है। एरोमेटिसिटी में भी इवन नंबर के ही इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो आपको ये नहीं सोचना, ये नहीं सोचना, क्या सोचना है? Resonance then hyper then inductive, ये होता है, ठीक है। रेजोनेंस हाइपर इंडक्टिव, एरोमेटिसिटी सोचना ही नहीं है आपको फ्री रेडिकल में, ध्यान रखना, ठीक है। जैसे ऐसे ऐसे देखो जरा, एक रेडिकल ये है, एक रेडिकल ये है, एक रेडिकल ये है और एक रेडिकल ये है। चलिए भाई शुरू कीजिए। कार्बोकैटायन जैसा ही चलना है आपको, है ना। आइए, यहां क्या है? रेजोनेंस झमाझम, ठीक। यहां no resonance, no resonance, no resonance, ठीक है। यहां अल्फा एच से करो, फिर तीन और तीन छह अल्फा एच, तीन और दो पांच अल्फा एच, तीन और दो पांच अल्फा एच, ठीक। सबसे ज्यादा ये हो गया, उसके बाद ये हो गया। अब इन दोनों में कंपेयर कराना है। फ्लोरीन और क्लोरीन में अगर मैं कंपेयर, यहां नंबर करके लिख देता हूं मैं, है ना। ये वन हो गया, ये टू, ये थ्री, ये फोर। तुम्हें इतना तो पता चल गया कि वन वाला रेजोनेंस की वजह से ज्यादा है और टू वाला अल्फा एच की वजह से ज्यादा है। अब तीन और चार में कैसे कराओगे? दोनों में पांच पांच है, ध्यान रखना। अब देखो जरा, ये फ्लोरीन है, ये क्लोरीन है, क्या है ये? माइनस आई। कैसे सोचना फ्री रेडिकल को? कार्बोकैटायन जैसे सोचना है। माइनस आई वाला क्या करेगा? स्टेबिलिटी को कम कर देगा, कार्बोकैटायन या फ्री रेडिकल की, क्योंकि डेफिशिएंसी यहां भी है, डेफिशिएंसी वहां भी थी, है ना। तो माइनस आई वाला स्टेबिलिटी को कम कर देगा, तो चार आएगा और फिर तीन आएगा। चेक कर लो, बारह तिरालीस, चेक करें जरा, सही है क्या? वन टू फोर थ्री सही है, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। तो इस तरीके से आप कर लोगे इंटरमीडिएट के सवाल, वेरी नाइस। अब हम चलते हैं एसिडिक स्ट्रेंथ पर, ध्यान से देखना जरा। अगर मैं एसिडिक स्ट्रेंथ की बात करूं तो यहां पर दो टाइप की चीजें आपको मिलेंगी, ठीक है। एक तो मिलेगा आपको aliphatic carboxylic acid, aliphatic कार्बोक्सिलिक एसिड या फिर फिनॉल, है ना, सॉरी फिनॉल नहीं, अल्कोहल, एलिफेटिक कार्बोक्सिलिक एसिड मिलेगा या आपको अल्कोहल मिल सकता है, ठीक है। तो इसके आंसर आप निकालोगे इंडक्टिव से, ठीक है। आपको क्या लगाना है यहां पर? आई इफेक्ट। क्या लगाना है? आई इफेक्ट। कैसे? ध्यान से देखना जरा। यहां पर क्राइटेरिया ये लगाओगे कि acidic strength is directly proportional to minus I और इनवर्सली टू प्लस आई, क्योंकि आपको कार्बोक्सिलेट आयन को स्टेबलाइज करना है, तो माइनस आई वाला ग्रुप खींचेगा ना, तब तो एनायन स्टेबल होगा कार्बोक्सिलेट वाला, ठीक है। चलो भाई क्लियर है। अब देखना जरा सवाल, यहां सीओएच लगा दिया, यहां NO2 लगा दिया, ठीक, यहां सीओएच लगा दिया और यहां मैंने Cl लगा दिया। बताओ जरा कौन सा ज्यादा, बोलो। सीओएच को कभी मत छेड़ना, क्यों? इसके लिए कंपेयर कराना है। इसके अलावा जहां भी डिफरेंस दिख रहा है वहां ग्रुप कंपेयर करा लो। आओ जरा, इधर क्या NO2 क्या होता है? माइनस आई। इधर क्या Cl क्या होता है? माइनस आई। जिसकी माइनस आई पावर ज्यादा वो आपका सबसे ज्यादा एसिडिक कर देगा। और इंडक्टिव में आप एक रूल लगाते हो, डिस्टेंस, नंबर और पावर, तो ये भी ध्यान रखना, ठीक है। पहले डिस्टेंस देखेंगे, फिर नंबर, फिर पावर। डिस्टेंस बराबर थी, नंबर भी सेम था, पावर से मैंने आंसर कर दिया, ठीक है। क्लियर? ठीक हो गया क्वेश्चन। अगला करके बताना। यहां मैंने दो एफ लगा दिए और यहां एक सी एन लगा दिया। बताओ जरा ज्यादा एसिडिक कौन सा होगा? पहले डिस्टेंस देखो, बराबर डिस्टेंस पे लगे हैं, नंबर में देखेंगे तो यहां पर दो दो फ्लोरीन लगे हैं, यहां एक ही सीएन लगा है। पावर बाद में आती है, हम्म, पहले नंबर आते हैं, ठीक है, समझ गए बात, क्लियर। चलो भाई ये हो गया। अब अगर आपको कंपेयर, ये तो एलिफेटिक में करा लोगे आप इस टाइप से ना। अब अगर आपको एरोमेटिक कार्बोक्सिलिक एसिड में चलना है, एरोमेटिक कार्बोक्सिलिक एसिड में आपको चलना है, तो क्या करना है, ध्यान से देखना। यहां पर आपको सबसे पहले सोचना है क्या, ऑर्थो इफेक्ट। ऑर्थो इफेक्ट क्या होता है? Acidic strength of ortho substituted benzoic acid increases, ठीक है। ये एक टाइप है S R S I R का, इस तरह के इनहिबिशन इन रेजोनेंस का ही टाइप है ऑर्थो इफेक्ट। बेंजोइक एसिड के ऑर्थो पर कोई बल्कि ग्रुप लगा दो तो इंक्रीज हो जाती। कब ऐसा होता है? ऑर्थो सब्स्टिट्यूटेड में कौन से वाले? बल्कि ग्रुप। कौन से? बल्कि ग्रुप। अब बल्कि ग्रुप कौन कौन से होते हैं बेटा? बहुत सारे होते हैं। जो नहीं होते वो बता देता हूं। जो नहीं होते जैसे H, OH, NH2, F और CN, ईटीसी, है ना, ये बल्कि ग्रुप नहीं होते, इसके अलावा सारे बल्कि हैं, ठीक। तो एसिडिक स्ट्रेंथ क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। तो क्या करोगे आप, देखो जरा ऐसा, क्योंकि प्लेन चेंज कर देता है ना, रेजोनेंस बढ़ जाता है, क्वालिटी रेजोनेंस बढ़ जाता है। यहां मैंने मिथाइल लगा दिया और यहां मेरे पास सीओएच है। बताओ जरा, कोई सा भी ग्रुप हो, चाहे माइनस एम हो चाहे प्लस एम हो, उस पर डिपेंड नहीं करता, irrespective of the nature of the group, plus M minus M पे डिपेंड नहीं करेगा, बल्कि होना चाहिए बस, है ना। तो इन दोनों में ज्यादा कौन सा होगा, ये वाला। क्यों, यहां पर ऑर्थो इफेक्ट लग रहा है, ये क्या करेगा, इसको रिपेल कर देगा, और रिपेल करेगा तो इसका जो एनायन है वो स्टेबल हो जाएगा। क्यों, बेंजीन से रेजोनेंस रुक जाता है, ऐसा होता है, ठीक है। बेंजीन से रेजोनेंस रुकने का मतलब सीओ माइनस में आपस में रेजोनेंस बढ़ जाता है, ठीक। तो ये हो गया क्या, ऑर्थो इफेक्ट। पहला ये सोचना है। ऑर्थो इफेक्ट के बाद आप जब भी एसिडिक स्ट्रेंथ कंपेयर कराओगे तो सेकंड पॉइंट ध्यान रखना, M effect does not operate on meta position, M effect does not operate on meta की, ठीक है। मतलब कोई भी ग्रुप आप लगाओगे तो वो मेटा पर चार्ज क्रिएट नहीं करता। अगर प्लस एम वाला ग्रुप होगा तो वो ऑर्थो पर माइनस क्रिएट करेगा, माइनस एम वाला हुआ तो ऑर्थो पर प्लस क्रिएट करेगा, मेटा पे कुछ नहीं करेगा, है ना। तीसरा आपको यह सोचना है, कुछ ग्रुप जैसे plus M greater than minus I, O H हो गया, एन एच टू हो गया, ओ आर हो गया, है ना, इस टाइप के ग्रुप जो होते हैं उनका प्लस एम बड़ा होता है। चौथा, minus I is greater than plus M, ये halogens के लिए आप याद रखना, ठीक है। और पांचवा, plus M due to lone pair is greater than plus M due to plus H, जैसे मिथाइल वाले का कम रहेगा और OH वाले का ज्यादा रहेगा, ठीक है। मैं कुछ सिलेक्टेड लिखा रहा हूं, बहुत सारे होते हैं, जो सिलेक्टेड है वो मैं लिखा रहा हूं आपको, है ना। छह, plus M due to lone pair is greater than क्या, plus M due to internal conjugation, ठीक है। इतने से आपका काम हो जाएगा ना, बाकी और भी होते हैं, मैं सिर्फ इतने ही लिखा रहा हूं। जैसे OH वाला ज्यादा है comparison to O C double bond O C H three, क्यों, इसमें आपस में ही कॉन्जुगेशन है, इंटरनल है, तो यहां कोई बेंजीन रिंग लगी होगी तो ये उसको आसानी से नहीं दे पाएगा ना, ठीक है, क्लियर। तो ये कुछ पॉइंट हैं, इससे आप पढ़ोगे तो एकदम सटीक आंसर आएगा, हमेशा सही होगा, ठीक है। आ जाओ जरा, ठीक है, क्लियर है। अब मैं आपको क्वेश्चन करवाता हूं, सारे बनाएंगे, बनाओ। आपके सामने सवाल आपकी स्क्रीन पर यह रहा, सीओएच, यहां NO2 लगा दिया, ठीक, मेटा पे लगा दो और पैरा पे। आ जाओ जरा फटाफट से सॉल्व करो। एक मेटा पे लगा दो और एक पैरा पे लगा दो। चलिए भाई आइए आइए। क्या पहले वाले में ऑर्थो इफेक्ट है? NO2 बल्कि में आता है? यस आता है, तो ऑर्थो इफेक्ट है। ठीक है, फर्स्ट वाला सबसे ज्यादा। अब बताओ सेकंड और थर्ड में कैसे करोगे, ध्यान से सुनना। इधर देखो, इधर देख लो, पहला क्वेश्चन है, इधर देख लो। NO2 NO2 लगा है, ये कहां पर लगा है? इसके रेस्पेक्ट में मेटा पे। मेटा पर एम काम नहीं करता, मेटा पर एम काम नहीं करता, सिर्फ इंडक्टिव। और ये कहां लगा है? पैरा पे, तो minus M and minus I. और एसिडिक स्ट्रेंथ के बारे में आप जानते हो, directly proportional to minus M and minus I, और इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू क्या बेटा, plus M and plus I. Clear एकदम? तो ये कहानी है, बस हो गया। और क्या, माइनस वाले सपोर्ट करेंगे, प्लस वाले मतलब माइनस वाले ज्यादा होंगे तो सपोर्ट करेंगे, ये वाला माइनस तो छोटा सा ही है बेटा, माइनस आई है। एक के बाद क्या आएगा? तीन और फिर दो। क्या ये बात सही है? क्या ये बात सही है? बोलो। वन थ्री टू आ रहा है क्या आंसर? अरे एकदम फोड़ के आओगे पेपर में, बहुत बढ़िया। आ जाओ अगला सवाल, दूसरा देखना बेटा ध्यान से। इधर ये है सीओएच, ये है मिथाइल, ठीक है, ये है सीओएच, यहां मिथाइल, और ये है सीओएच और यहां मिथाइल। बताएं, बोले किसका है, देखना जरा। इसमें ऑर्थो लगा दूं, क्यों? मिथाइल लगाए ना ऑर्थो पे, ऑर्थो लग गया। इसके रेस्पेक्ट में मिथाइल लगा है मेटा पे, ओनली प्लस आई। और यहां क्या है, plus M and plus I. आप प्लस एच भी लिख सकते हो क्योंकि plus M due to plus H होता है इसका, है ना। प्लस वाले अच्छी बात नहीं, गंदी बात है। हाँ, तो ऑर्थो तो सबसे पहले कर दो यार, ठीक है। अब इन दोनों में टू आएगा और फिर थ्री, क्यों? यहां प्लस वाले ज्यादा लगे हैं ना, क्यों भैया प्लस वाले ज्यादा लगे हैं ना उसमें। वन टू थ्री आंसर आएगा। हम्म, क्या बात है, बहुत बढ़िया। बस हो गया, ऑर्थो की वजह से ज्यादा हो गया था। ठीक है, बात समझ में आ गई। ठीक, अगला सवाल करेंगे इधर आइए। यह है सीओएच, यहां OH लगा दिया, यहां OCOCH3 लगा दिया, ध्यान से देखना, पैरा पे लगाया, और यहां पर मिथाइल लगा दिया।
लगा दिया। चलो जल्दी फटाफट से आइए, ध्यान से देखना जरा, पैरा पे लगे सारे ग्रुप है ना। इसका plus M greater than minus I, only plus M से सोचो। इसका plus M greater than minus I, only plus M से सोचो, ठीक है। इसका plus M greater than minus I, only plus M से सोचो, सही बात है ना, माइनस आई नहीं सॉरी प्लस आई है ना। अब मुझे एक बात बताओ, सारे प्लस एम है, ये वाला प्लस एम सबसे स्ट्रांग है, ये वाला तो इंटरनल कॉन्जुगेशन यहां भी तो खेल रहा है, तो ऊपर भी जा रहा था लेकिन यहां भी तो खेल रहा है, तो यहां खेल रहा है इसलिए ऊपर जाने की चॉइस कम हो गई इसके मुकाबले में। तो ये स्ट्रांग प्लस एम है, ये इससे पुअर है, और ये तो बेटा हाइपर कॉन्जुगेशन की वजह से प्लस एम है, और प्लस वाले जो होते हैं वो कम से कम होने चाहिए। इसका मतलब इसका आंसर क्या आएगा, ये आएगा, चेक करो जरा, देखो ये वन, ये टू, ये थ्री। भाई इसका प्लस एम पुअर है, इसका प्लस एम मॉडरेट बोल सकते हो, इसका प्लस एम स्ट्रांग है, तो प्लस एम जितना कम रहेगा उतना अच्छा रहेगा ना, सही है, क्लियर। थ्री टू वन एकदम सही आंसर है, थ्री सबसे ज्यादा फिर टू फिर वन, है ना। अच्छा डिक्रीजिंग इंक्रीजिंग जो भी तुम लिख रहे हो बस ये आंसर है, ठीक है। इस टाइप से आप बना सकते हो एसिडिक स्ट्रेंथ के सवाल, बहुत बढ़िया। अब चलते हैं अपन, इसका एक केस और होता है नाइट्रोफिनॉल्स, ध्यान रखना नाइट्रोफिनॉल्स में, ठीक है। नाइट्रोफिनॉल्स में अगर मैं बात करूं तो नाइट्रोफिनॉल्स में आप सीधे डायरेक्ट याद रखें पॉम पॉम, पैरा ऑर्थोमेटा, ऑर्थो में इंट्रामोलिकुलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग हो जाती है जिससे एसिडिक स्ट्रेंथ डिक्रीज हो जाती है, लेकिन हाइड्रोजन बॉन्डिंग एसिडिक स्ट्रेंथ को बढ़ा भी सकता है कम भी कर सकता है। ध्यान से देखना जरा, बहुत ध्यान से देखना। यहां पर मैं एक पॉइंट और ऐड कर देता हूं, सेवेंथ नंबर, यहां पे hydrogen bonding, hydrogen bonding may increase और डिक्रीज एसिडिक स्ट्रेंथ, ठीक है। और इसका मैं एक्सप्लेनेशन आपको यहां दे रहा हूं, कहां पर, फिनॉल्स वाले पार्ट पे आ जाओ जरा। यहां पर क्या होता है, पैरानाइट्रो में ऐसा होता है, ऑर्थोनाइट्रो में ऐसा होता है, पॉम पॉम देखना, और यहां हो जाती है हाइड्रोजन बॉन्डिंग, है ना, तो इसलिए ऑर्थो पीछे हो जाता है। और मेटा वाला इंडक्टिव है, माइनस आई ओनली, है ना, ये कहानी है। तो यहां हाइड्रोजन बॉन्डिंग से डिक्रीज हो रही, लेकिन अगर हाइड्रोजन बॉन्डिंग कार्बोक्सिलिक में होती तो इंक्रीज हो जाता। देखो अगर मैं इसमें ऐसा लूं सीओएच, यहां OH लगा दूं, तो अब एसिडिक स्ट्रेंथ इसकी बढ़ जाएगी, किससे, इसके रेस्पेक्टिव पैरा डेरिवेटिव से। मैं ऑर्थो और पैरा कंपेयर करा रहा हूं इन दोनों के, क्योंकि यहां इंटर होती है, यहां इंट्रा होती है, यहां इंट्रा होती है, यहां इंटर होती है, है ना। तो यहां बढ़ जाएगी, क्यों? यहां H प्लस निकलने के बाद हाइड्रोजन बॉन्डिंग है, जबकि यहां H प्लस निकलने के पहले हाइड्रोजन बॉन्डिंग है, ठीक है, ऐसा होता है, ठीक। तो ये बढ़ा रहा है हाइड्रोजन बॉन्डिंग से और ये कम कर रहा है, ठीक है, इसका ऑर्डर ये है, ठीक है। तो ध्यान रखना नाइट्रोफिनॉल्स में वॉम्पॉम और कार्बोक्सिलिक एसिड में देख लेना। अगर मैं यहां एक और लगा देता हूं H तो और ज्यादा हो जाती है ना, क्लियर है। तो ये एसिडिक स्ट्रेंथ आप कर लोगे आराम से। अब चलते हैं बेसिक स्ट्रेंथ। हम जो अपने सिलेबस में बेसिक स्ट्रेंथ पढ़ते हैं नाइट्रोजन के लिए पढ़ते हैं। नाइट्रोजन का लोन पेयर की अवेलेबिलिटी चेक करनी है, ठीक है। नाइट्रोजन के लोन पेयर की अवेलेबिलिटी चेक करनी है। क्या? Availability, availability of lone pair of nitrogen. जितना ज्यादा अवेलेबल उतनी ज्यादा बेसिसिटी, सिंपल सा है, ठीक है। अब मैं कुछ पहले से पॉइंट लिख देता हूं ताकि आपको अच्छा लगेगा। पहला पॉइंट क्या है? Amines are more basic than amides followed by cyanides, है ना, क्योंकि हाइब्रिडाइजेशन चेंज हो जाता है। कैसे? amines में हाइब्रिडाइजेशन sp3 होता है अगर मैं एलिफेटिक लेता हूं बिना रेजोनेंस के, फिर अमाइड में sp2 हो जाता है और साइनाइड में sp हो जाता है नाइट्रोजन का हाइब्रिडाइजेशन। तो एक ऑर्डर ये होता है। दूसरा, एलिफेटिक amines, एलिफेटिक amines की बेसिसिटी ज्यादा होती है किससे? एरोमेटिक अमीन से। सॉरी सॉरी स्क्वायर, कहां थे aliphatic amine? Aromatic amines. Aliphatic amine की बेसिसिटी ज्यादा होती है एरोमेटिक अमीन से, क्योंकि ये रेजोनेंस में चला जाता है, है ना। या कभी अगर एरोमेटिक ना भी हो, ऐसे बोलो localised lone pair, localised lone pair is more basic than delocalise, मतलब रेजोनेंस में अगर जा रहा है तो, ठीक है। ये कहानी है। जैसे अगर मैं आपके सामने ऐसा लिखूं, क्वेश्चन से देखो समझ जाओगे। कंपेयर बेसिसिटी, कंपेयर बेसिसिटी, ध्यान से देखना जरा। एक मेरे पास ये है और एक मेरे पास ये है, बताओ किसकी ज्यादा होगी? जल्दी बोलो किसकी ज्यादा होगी। देखो यहां भी लोन पेयर, यहां भी लोन पेयर, ये है डीलोकलाइज, क्यों? रेजोनेंस में जा रहा है, और ये है लोकलाइज, रेजोनेंस में नहीं जा रहा है। बस आंसर आ गया, ये आ गया, ठीक है। अगला देखना, अगर तुमसे ऐसा बोल रहे हैं ये एलिफेटिक अमीन और ये एरोमेटिक, तो ये भी लोकलाइज डीलोकलाइज से कर लोगे। देखो जरा, इसका लोन पेयर रेजोनेंस में जा रहा है, इसका नहीं जा रहा, लोकलाइज डीलोकलाइज से कर लोगे ना, है ना, ऐसा कर लो, ठीक है। और बेसिक स्ट्रेंथ की एक पॉइंट और याद रखना पड़ेगा, कहां गया चौथा पॉइंट यहां ऐड कर रहा हूं। Basic strength is directly proportional to plus M and plus I और इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू क्या, minus M and minus I. क्यों? प्लस वाले ग्रुप डोनेट करेंगे ना तो चार्ज डेंसिटी बढ़ा देंगे नाइट्रोजन की तरफ, ठीक है, क्लियर। तो ये कहानी हो गई, है ना। अब जब आप क्वेश्चन करोगे तो उसमें आपको एक तो ये सोचना था, ये सोचना था, ठीक है। पांचवा पॉइंट लिखा रहा हूं मैं यहां पर, एस आई आर भी सोचना पड़ेगा और एस आई पी भी सोचना पड़ेगा, ठीक है। एस आई आर कहां लगाना है, 2 degree and 3 degree aromatic amines, और ये कहां लगाना है, 1 डिग्री एरोमेटिक amines. जैसे अगर मैं आपसे बोलूं ये वाला एन एच एम ई, ये 2 डिग्री है और ये है 3 डिग्री एन एम ई टू, यहां क्या है 1 डिग्री एन एच टू एनिलीन, है ना। एस आई आर से क्या होता है, स्टेरिक इनहिबिशन रेजोनेंस और स्टेरिक इनहिबिशन इन प्रोटोनेशन, ये इसके फुल फॉर्म है। इससे क्या होता है, basic strength increases ortho substituted की, है ना। यहां क्या होगा, basic strength decreases ortho substituted की, ये ध्यान रखना बस, है ना। तो ऑर्थो सब्स्टिट्यूटेड में अगर मैं यहां पर ऑर्थो पर ग्रुप जी लगा दूं, और वो कौन से वाले हैं जो मैंने अभी आपको पीछे बताए थे, तो जी ग्रुप के आने से क्या हो जाता है, बेसिक स्ट्रेंथ यहां कम और यहां बढ़ जाती है, ठीक है। ध्यान से देखना जरा सवाल, यहां बढ़ा देना यहां कम कर देना, ठीक है। अब क्वेश्चन देखो जरा, क्वेश्चन कुछ ऐसा है, इधर एन एच टू लगा दिया, यहां मिथाइल लगा दिया, इधर एन एच टू लगा दिया, यहां मिथाइल लगा दिया और पैरा पर मिथाइल लगा दिया, ठीक है। चलो भाई बताओ कैसे करोगे। सबसे पहले S I R S I P सोचोगे। एरोमेटिक 1 डिग्री अमीन, अच्छा भैया एस आई पी है और एस आई पी है तो 1 वाला सबसे पीछे हो गया। अगर ये 1 है, ये 2 है, ये 3 है, बाकियों में इफेक्ट से कर लो। कैसे, ये है आपका प्लस आई और ये है plus M due to plus H and plus I, ठीक है। तो ये है आपका 1 2 3 में से 1 आएगा सबसे पीछे, 2 और 3 में प्लस वाले तो अच्छी बात है ना, 2 पीछे 3 आगे, ठीक है, क्लियर।
अगर मैं ऐसा कर दूं यहां पर, ध्यान से सुनना, अगर यही सवाल में मैं ऊपर टू डिग्री कर देता, अगर मैं यहां पर टू डिग्री कर देता, ध्यान से देखिएगा, अगर मैं यहां पर टू डिग्री कर देता तो अब आंसर में क्या परिवर्तन या चेंज आ जाता, बताइए। यहां अब लग जाता एस आई आर और अब ज्यादा हो जाती बेसिसिटी, है ना, क्योंकि इसका लोन पेयर का प्लेन चेंज हो जाएगा ना, तो रेजोनेंस नहीं करेंगे तो अच्छी बात हो गई है, किसी लुईस एसिड को अपना लोन पेयर दे सकता है, है ना। ठीक, चलो भाई बहुत बढ़िया, एस आई आर से बढ़ गई। अब दो और तीन में यहां ओनली प्लस आई, यहां plus M and plus I, सही है। तो वन के बाद थ्री और थ्री के बाद टू आएगा, सही बात है। वन के, ये तो सबसे ज्यादा हो गया ना, फिर ये आएगा, फिर ये आएगा, वन के बाद थ्री, थ्री के बाद टू। क्लियर? क्लियर है, बहुत बढ़िया। अब कुछ एलिफेटिक के इंपॉर्टेंट केस देख लो। इंपॉर्टेंट केसेस ये आपको याद करके जाना है बिल्कुल। क्या? Three degree, two degree, one degree amine, ठीक है, ध्यान रखना। आर आपका मिथाइल हो या इथाइल हो, ठीक है, किसमें बता रहा हूं मैं? गैस फेज में, ठीक है। इंडक्टिव से आंसर देते हो आप यहां पर, लेकिन एक्वस में क्या आ जाता है, एक फैक्टर आ जाता है, इसको हाइड्रेशन या सॉल्वेशन बोलते हैं। तो केस टू वाले में, केस टू इन एक्वस में अलग अलग कहानी होती है। एक्वस मीडियम में बात करें तो अगर आर तुम्हारा मिथाइल है तो दो सौ तेरह आंसर होता है, और आर अगर इथाइल है तो दो सौ इकतीस होता है। ये आपको याद करना है बिल्कुल, अभी तक तो याद हो गया होगा, खैर। दो सौ इकतीस बेसिसिटी का ऑर्डर है, two degree, three degree, one degree, इसमें two degree, one degree, three degree, ध्यान रखना एक्वस मीडियम में ऐसा है, गैस फेज में तो इंडक्टिव लगता है। अब आपसे क्वेश्चन थ्योरेटिकल फॉर्म में ऐसा पूछ सकते हैं, क्या रीजन है, तो रीजन आपको बोलना है हाइड्रोजन बॉन्डिंग या सॉल्वेशन या हाइड्रेशन, है ना, ठीक है। चलो भाई <clears throat> हो गई बेसिसिटी, ये हो गया बेसिसिटी के क्वेश्चन हो गया, ये हो गया, मैंने आपको बता दिया, एलिफेटिक हो गया, एरोमेटिक हो गया, ठीक है। वाह यार बहुत बढ़िया, बस तो इतना काफी है, जीओसी में आप आराम से कर सकते हो, सवाल आएगा तो बना लोगे। अब चलते हैं अपन मेन चैप्टर शुरू करते हैं, अल्केन्स स्टार्ट करने जा रहे हैं, ठीक है, <clears throat> अल्केन्स स्टार्ट करने जा रहे हैं, ठीक है, ध्यान से देखना जरा। अल्केन्स की मेथड ऑफ प्रिपरेशन, एल्केन्स, थोड़ा सांस ले लो, पीडीएफ मिलेगा ना, अरे यार क्या बात कर रही हो, पीडीएफ मिलेगा आपको, बढ़िया बढ़िया पीडीएफ मिलेंगे, इसकी चिंता मत करो।
ठीक है, ब्रेक ले लें पांच दस मिनट का, चलो जैसा तुम कह रहे हो, चलो एक ब्रेक ले ही लेते हैं, है ना। मैं भी कुछ खा लेता हूं, अच्छा लगेगा फिर एल्केन पढ़ाने में मजा आएगा। चलो भाई आओ फिर दस पंद्रह मिनट का ब्रेक लेते, खाना खा के आओ तुम लोग, है ना, जल्दी से, ठीक है। खाना खाइए और आइए, ठीक, जल्दी आइए फटाफट दौड़ के।
चलो भाई स्टार्ट करें फिर। <clears throat> क्या कहती जनता? चलो कहानी कहां थी, अल्केन पे आ गए थे अपन, है ना? हम्म, मेथड ऑफ प्रिपरेशन देखो जरा, पहला वाला अनसेचुरेटेड हाइड्रोकार्बन से आप बना सकते हो। आवाज आ रही ना? ठीक, अनसेचुरेटेड हाइड्रोकार्बन से आप बना सकते हो अल्केन। ध्यान से देखना, जैसे मेरे पास डबल बॉन्ड है या मेरे पास ट्रिपल बॉन्ड हो, बेटा रिएजेंट तो तुम्हें ध्यान रखने ही है, है ना? क्या ले सकते हो यहां पर reagent? H two, N I, P T, P D, ये सब ले सकते हो। चाहे अल्कीन हो चाहे अल्काइन हो, रिडक्शन आपको कराना ही है। कैसे कराना है? पाई बॉन्ड को तोड़ देंगे एच एच से, यहां दोनों पाई टूटेंगे, दो एच एच आएंगे। भले ही यहां पर एच टू सिर्फ एक बार लिखा हो, लेकिन अगर अल्काइन है तो आपको दोनों पाई बॉन्ड ब्रेक करना है, बाय डिफॉल्ट मान के चलना दो मोल, ठीक है। क्या आ जाएगा, क्या आ जाएगा? ऐसा आ जाएगा, और इसमें क्या आ जाएगा? अल्केन बन जाएगा ना बेटा, इस तरीके से। तो पाई बॉन्ड ब्रेक कर देना किससे? एच और एच से, ठीक है, सिंपल सी रिएक्शन है। अगली रिएक्शन देखो जरा, अल्काइल हैलाइड के साथ दो रिएक्शन होती हैं, एक वुर्ट्ज रिएक्शन और एक Z N H plus. Z N H plus क्या करता है, यह आपको दे देता है जेड एन टू प्लस और एच टू, और इससे रिडक्शन होता है। तो जो मेरे पास अल्काइल हैलाइड है आर एक्स, इसका तुम रिडक्शन कैसे कराओगे? बॉन्ड ब्रेक कर दोगे किससे? एच और एच से। क्या आ जाएगा? आर एच, ठीक है, बाकी बाई प्रोडक्ट हम लिखते नहीं है। वुर्ट्ज रिएक्शन भी किसकी होती है? अल्काइल हैलाइड की। यहां एन ए ड्राई ईथर आप लेते हो, जैसे आर एक्स अगर आ गया तो एन ए ड्राई ईथर के साथ क्या करेगा ये? कैसे करना है? इस बॉन्ड को ब्रेक करेंगे ऐसे ऐसे, रेडिकल रेडिकल, इसके दो मोल ले लेंगे, मतलब आर रेडिकल और आर रेडिकल, और एक दूसरे से क्या करेंगे? चिपका देंगे, तो क्या आ जाएगा? आर आर। बॉन्ड ब्रेक करो, रेडिकल बनाओ, चिपका दो, ठीक है, ऐसा होता है। क्लियर? तो अगर मेरे पास जेड एन एच प्लस है तो भी रिडक्शन कराना है, ठीक है, और अगर वुर्ट्ज है तो कपलिंग करानी है। क्या कराना है? कपलिंग। और वुर्ट्ज रिएक्शन यूज करते हैं वैसे सिमेट्रिकल अल्केन बनाने के लिए, ठीक है, use for the preparation of symmetrical alkane, ठीक है, क्योंकि कपलिंग हो रही है ना इसमें। क्लियर? चलो भाई बहुत बढ़िया, वेरी नाइस।
अगली रिएक्शन देखना जरा, डीकार्बोक्सिलेशन रिएक्शन इसको बोलते हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखो बेटा, डीकार्बोक्सिलेशन रिएक्शन कार्बोक्सिलिक एसिड से क्या करना है, सोडा लाइम मिक्सचर यहां पर होता है। क्या होता है, सोडा लाइम। क्या करोगे यहां से बेटा, क्या करोगे, CO2 उड़ा देना, ठीक है। सोडा लाइम क्या होता है, NaOH और CaO। CO2 उड़ा दोगे क्या आ जाएगा, RH, सीधा अल्केन। मतलब इन शॉर्ट आप ऐसा बोल दो ना क्या कि COH का ये पूरा का पूरा ग्रुप हटाकर हम क्या लगा देंगे, H। तो ये डायरेक्ट मेथड भी लिखते जाना, डीकार्बोक्सिलेशन में COH हटाकर H लगा दो, ठीक है। कोलबेज इलेक्ट्रोलिसिस में क्या होता है, मेरे पास सॉल्ट होता है, किसका, एसिड का, ठीक। तो आप पता है क्या करो, यहां पर ऐसा लिखा होगा इलेक्ट्रो, ठीक। तो आपको क्या करना है, ये बॉन्ड ब्रेक करना है, ये वाला रेडिकल रेडिकल और आर रेडिकल को इसी के दूसरे मोल के साथ ज्वाइन करा दो। मतलब डी कार्बोक्सी, सॉरी, मतलब कोलबेज इलेक्ट्रोलिसिस के जो प्रोडक्ट होते हैं वो वुर्ट्ज रिएक्शन जैसी तो हो गए भाई, वुर्ट्ज रिएक्शन में भी तो कपलिंग होती थी और यहां भी क्या है, कपलिंग है, ठीक है। अब यहां आपसे ये पूछ सकते हैं कि बताओ कौन कौन सी गैस कहां कहां निकलेगी, ठीक है। तो ध्यान से सुनना, यहां पर H2 gas, H cation होता है ना क्योंकि एक्वा सॉल्यूशन होता है, तो कैटायन कैथोड पर जाता है, तो H2 gas जाएगी कैथोड पर, CO2 और अल्केन बनेगा एनोड पर, ठीक है, ध्यान रखना। H2 कहां जाएगी, कैथोड पर इलेक्ट्रोलिसिस में, और CO2 and alkane ये कहां बनेगा, एनोड पर। और पीएच लगातार क्या होती जाएगी, बढ़ती जाएगी, क्यों, सॉल्यूशन में Na plus और OH माइनस बच जाता है, है ना, ऐसा होता है। तो ये कहानी है कोलबेज इलेक्ट्रोलिसिस में कपलिंग करानी है आपको, ठीक। चलें आगे। अब इतने सब जो हमने प्रिपरेशन पढ़ ली, इसके सवाल कर लो, क्वेश्चन कर लोगे तो आपको अच्छा लगेगा। इसकी रिएक्शन करा दो आप, फटाफट से करते हो डी टू एन आई के साथ। दूसरा, इसकी रिएक्शन Z N H plus के साथ। तीसरा, इसकी रिएक्शन N A O H C O के साथ। फटाफट करते जाइए, है ना। चौथा, सी ओ एन ए, इसका करा दो इलेक्ट्रोलिसिस, ठीक। पांचवा, इसका एन ए ट्राइथर, ठीक है। तो सभी के एक एक क्वेश्चन भी करते जाओ तो पता चल जाएगा कैसे लगाना है एग्जाम में, है ना। चलो भाई करेंगे, फटाफट से आंसर करते जाएंगे, जल्दी जल्दी करो, जल्दी जल्दी आंसर करते जाइए। क्या आ रहा है, देखो डी टू एन आई अगर है तो पाई बॉन्ड ब्रेक होगा, किससे? डी और डी से। कैसा दिखेगा? ऐसा दिखने वाला है, सही है। अगला जेड एन एच प्लस इसको रिड्यूस कर देगा किससे? एच और एच से, प्रोपेन बनने वाला है। ठीक, चेक करते जाओ फटाफट से। एनएससीओ में इसको हटा के एच लगा दो तो ब्यूटेन बनने वाला है। सोडा लाइम है ना, सीओ टू उड़ जाता है। ठीक, इलेक्ट्रोलिसिस में ये बॉन्ड ब्रेक करेंगे, रेडिकल रेडिकल, और ऐसा ही एक रेडिकल और चिपका लेंगे, ब्यूटेन बनने वाला है। यहां इसको ब्रेक करेंगे, रेडिकल रेडिकल, और इसी का एक रेडिकल इसके दूसरे रेडिकल से चिपका देंगे तो टू थ्री डाइमिथाइल ब्यूटेन बनने वाला है। चेक कर लो आंसर, क्या सही है सारे आंसर? जल्दी फटाफट से, क्या सही है सारे आंसर? जल्दी बोलो, जल्दी बोलो। ऑल करेक्ट, क्या बात है, बहुत बढ़िया। सुनील, नेहादी, शिवांश, अरे वाह क्या बात है, बहुत बढ़िया, सही जा रहे हो एकदम, है ना। चलो प्रॉपर्टीज ऑफ अल्केन पढ़ेंगे। सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन क्या होती है देखो जरा। आर एक्स की रिएक्शन होने वाली है किसके साथ? X two, sorry R H की, आर एक्स नहीं आर एच की, किसके साथ? X two in presence of sunlight. क्या करना है आपको, बहुत आसान है, आर एच एक्स एक्स ऐसे लिख लो और बेटा यहां से एच एक्स निकाल लो, क्या आ जाएगा? R X plus H X निकल जाएगा, ठीक है। और यूजुअली यहां पर एक्स आपका क्या होता है, सी एल और बी आर. क्लोरिनेशन की reaction highly uncontrol exothermic reaction होती है और आयोडीनेशन बहुत स्लो होती है, लेकिन आप आयोडीनेशन एक बार ही करवा सकते हो, कैसे? एच आई ओ थ्री या एच एन ओ थ्री मिलाकर करवाया जा सकता है, है ना। लेकिन मेनली आप सी एल बी आर वाला ही रिवाइज करके जाना। क्लियर है? तो ये रिएक्शन आपको करानी है, बहुत आसान है। इसमें दो टाइप के सवाल होंगे आपके सामने, एक आपसे टोटल नंबर ऑफ प्रोडक्ट पूछ सकते हैं, स्ट्रक्चरल तक ही पूछ सकते हैं ना, और एक आपसे पूछ सकते हैं क्या, मेजर और माइनर, किसमें? क्लोरिनेशन ब्रोमिनेशन में। तो पहले मैं आपको नंबर ऑफ प्रोडक्ट वाले बता देता हूं, एक दो कायरल वाले भी बता दूंगा, है ना। क्लियर? चलें आगे। चलो अब ध्यान से देखना जरा क्या होता है इसमें। पहले मैं बता रहा हूं total number of product, total number of product वाला सवाल जो आएगा हेलोजिनेशन में, है ना, मोनो हेलोजिनेशन। जैसे मान लो मेरे पास ये लिखा है, ठीक है, एक एग्जांपल से समझ लो, और आपसे बोला गया है इसका मैं करा रहा हूं क्या, C L two sunlight, mono लिख देते हैं, मतलब मोनो हेलोजिनेशन। तो यहां बताना है total number of products, total number of products. एक बार ऐसा लिख सकते हैं एक्सक्लूडिंग स्टीरियो, ठीक है, और एक बार इंक्लूडिंग भी लिख सकते हैं।
ठीक है, ध्यान से देखना जरा। अब आप मुझे बताइए, मैं इस अल्केन में कहां कहां पर H हटाकर Cl लगा सकता हूं, बताओ। एक बार मैं यहां से H हटा के Cl लगा दूंगा, ये वाला और ये वाला सेम है, है ना, और एक बार मैं इन दोनों में से कोई ले लो, मान लो ये ले लो, ये वाला ये वाला सेम है, तो मुझे यहां पर दो प्रोडक्ट बनते हुए नजर आएंगे, दो स्ट्रक्चर बनते हुए नजर आएंगे ऐसे। अगर एक्सक्लूडिंग स्टीरियो पूछा है तो आंसर इसका दो आएगा, और अगर इंक्लूडिंग पूछा है तो कायरल कार्बन चेक करो, क्या इसमें कोई कायरल है? नहीं, तो ये एक काउंट होगा। इसमें कायरल है, यस, एक कायरल होता है तो दो आइसोमर होते हैं, एक डी और एक एल। दो प्लस एक कितना हो गया? तीन, तो इंक्लूडिंग स्टीरियो कितना आ जाएगा? तीन। इस तरीके से करना है, ठीक है, क्लियर है एकदम, है ना। तो ये कहानी है, ऐसे करोगे टोटल नंबर प्रोडक्ट का सवाल, चाहे हेलोजिनेशन में क्लोरिनेशन आए चाहे ब्रोमिनेशन, लेकिन मोनो हेलोजिनेशन होना चाहिए। अब आप क्या, क्या डिसाइड करोगे? How to predict major product, how to predict major product. यहां लिखूंगा मैं क्लोरिनेशन और यहां लिखूंगा ब्रोमिनेशन। ब्रोमिनेशन की reaction more selective less reactive होती है, क्योंकि अगर मैं रिएक्टिविटी की बात करूं, अगर मैं इस रिएक्शन की रिएक्टिविटी की बात करूं तो F2, Cl2, Br2 और I2 ऐसा होता है, जिसमें से I2 और F2 तो कराते नहीं, Cl2 Br2 कराते हैं। तो Br2 की रिएक्टिविटी कम होती है लेकिन सेलेक्टिविटी ज्यादा होती है, तो ऑलवेज 3 डिग्री मेजर। अगर 3 डिग्री नहीं है तो 2 डिग्री, फिर 1 डिग्री। जबकि क्लोरिनेशन में आप डायरेक्ट डिग्री से नहीं करते हैं, कैसे करते हैं? NP, NS, NT, RP, RS और आरटी, ये चेक करते हैं, ठीक है। आरपी, आरएस, आरटी का तो रेशियो एक्सपेरिमेंटल होता है, ये आपको याद रखना पड़ेगा। क्या one is to three point eight is to five point two, approximately 5 लिख सकते हो आप इसको। एनपी होता है नंबर ऑफ 1 डिग्री एच, जो भी आपको अल्केन दी है, number of 2 degree H, number of 3 degree H, ठीक है। कैसे अप्लाई करना है एग्जांपल से बताऊंगा, देख लो एक बार इसको आप, है ना, ठीक है। तो बी आर टू, अच्छा यहां पर रेट अगर आप लिखना चाहो तो लिखना चाहो तो लिख लो, चलो वैसे कोई मतलब नहीं, 3 डिग्री मेजर है ना, क्योंकि यहां रेट जो होती है one is to eighty two is to sixteen hundred, बहुत ज्यादा होती है 3 डिग्री की रेट, है ना, क्लियर। अब देखना जरा, मैं इसके क्वेश्चन करके बता रहा हूं कैसे करोगे। आइए जरा, सवाल आपके सामने ऐसा है, इसका आपको क्लोरिनेशन और ब्रोमिनेशन दोनों का मेजर बताना है, ठीक है।
इधर मेजर प्रोडक्ट बताना है और इधर मेजर प्रोडक्ट बताना है, ठीक है। ध्यान से देखना जरा। अगर ब्रोमिनेशन की बात करेंगे तो थ्री डिग्री मेजर, तो सीधा थ्री डिग्री यहां पर एच हटाकर बी आर लगा दो। अगर क्लोरिनेशन तो चेक करना है तुम्हें क्या, यहां पर नंबर ऑफ प्राइमरी हाइड्रोजन कितने हैं, प्राइमरी कार्बन पर एच, प्राइमरी हाइड्रोजन नाइन है, सेकेंडरी पर तो है ही नहीं, सेकेंडरी कार्बन ही नहीं है, टर्सरी है, कितने मिलेंगे, एक यहां पर इस जगह, है ना। अब यहां पर आप एनपीआरपी चेक करोगे, कितना आएगा, नाइन इंटू आरपी को मैं वन ले रहा हूं, ठीक है। यहां एनटीआरटी चेक करोगे, क्या, वन इंटू फाइव, बताओ कौन सी वैल्यू बड़ी है, नाइन इंटू वन बड़ी है ना, इसका मतलब मेजर प्राइमरी होगा, किसमें, क्लोरिनेशन में, ये आंसर आएगा, ठीक है। क्लियर क्लियर, वेरी नाइस बेटा अंजलि, बहुत बढ़िया, सीएल वाले में वन पर लगे, बिल्कुल सही, ठीक है। तो इस तरीके से आपको चेक करना है, जो वैल्यू बढ़ी एनपीआरपी एनएसआरएस एनटीआरटी, यहां तो खैर सेकेंडरी था नहीं तो मैं टर्सरी से कंपेयर कराऊंगा, है ना। चलो भाई बहुत बढ़िया, इस तरीके से करना है। अगली रिएक्शन है combustion reaction, isomerisation, isomerisation reaction. देखो जरा, कंबशन बहुत सिंपल है, हाइड्रोकार्बन की C X H Y plus X plus Y Y four O two gives X C O two plus Y Y two H two O, है ना। मोल कॉन्सेप्ट में भी आप इसको पढ़ते हो। आइसोमराइजेशन में क्या होगा, जैसे मान लो मेरे पास ब्यूटेन है, ठीक है, यहां पर कॉन्सेंट्रेटेड एचसीएल और एनहाइड्रस AlCl3 use करते हो आप यहां पर, तो इसका आइसोमर बना दो। चार की चेन है ना, तो क्या करो, तीन की चेन कर दो और एक ब्रांच कर दो, आइसोमर बनाना है आपको, ठीक है, आइसोमर बनाना है, आइसोमर, ठीक है। तो आइसोमराइजेशन रिएक्शन बोलोगे। एरोमेटाइजेशन रिएक्शन में क्या है, तीन चार पांच छह, ठीक है, छह अगर मेरे पास चेन है, यहां पर C R two O three या M O two O three या आपका वी टू ओ फाइव वगैरह, ये सब ले सकते हो यहां पर, है ना, ठीक है, या A L two O three ले सकते हो यहां पर, A L two O three. तो क्या करो, एरोमेटिक रिंग बना दो, छह की रिंग बन गई। अगर सात कार्बन हुए तो टॉलुइन बन जाएगा, ठीक है, इस तरीके से एरोमेटाइजेशन और एरोमेटिक रिंग बनानी है। ऑक्सीडेशन में एक इंपॉर्टेंट याद रखनी है, अगर थ्री डिग्री हुआ तो K M N O four जो होता है ना, वो थ्री डिग्री एच को ऑक्सीडाइज कर देता है। कैसे? ऑक्सीडेशन ओ से दिखाते हो, सी एच बॉन्ड के बीच में ओ डाल देना, तो ये ऐसा बन जाएगा, ठीक है। बाकी कुछ रिएक्शन आप पहले से पढ़ चुके होते हैं एस ब्लॉक वगैरह में, सी एच फोर वगैरह की अलग अलग कैटलिस्ट जो होते हैं ना। चलो भाई बहुत बढ़िया।
फिजिकल प्रॉपर्टी की बात करें तो बॉइलिंग पॉइंट की बात करते हैं, अल्केन में बॉइलिंग पॉइंट वाला पूछा जाता है ना। तो पहली बात तो boiling point is directly proportional to molecular weight, लेकिन अगर सेम मॉलिक्यूलर वेट हो तो ब्रांच बढ़ेगी, बॉइलिंग पॉइंट कम होगा। ब्रांच बढ़ने से बॉइलिंग पॉइंट कम होगा, ठीक है। कब? जब सेम मॉलिक्यूलर वेट हो, सेम अल्केन में। आइसोमेरिक अल्केन की अगर मैं बात करूं, जैसे अगर मैं पांच का चेन ले लूं और चार की चेन ले लूं, पांच ज्यादा। अगर मैं, अगर मैं पांच की चेन ले लूं, ये ज्यादा, फिर चार की चेन में एक ब्रांच, देखो मॉलिक्यूलर वेट सेम है, फिर तीन की चेन में दो ब्रांच, ऐसा होता है। क्योंकि जितना लीनियर रहेगा उतना सरफेस एरिया ज्यादा रहेगा, स्फेरिकल का सरफेस एरिया कम हो जाएगा, है ना, ठीक है। तो ये बॉइलिंग पॉइंट हो गया। अल्कीन्स पे चलते हैं, आइए। पहली मेथड ऑफ प्रिपरेशन है फ्रॉम अल्काइंस, ध्यान से देखना जरा। अब यहां पर आपके पास अगर अल्काइन है, ठीक, तो यहां दो टाइप की आप अल्कीन बना सकते हो। एक आप एच टू पी डी सी ले सकते हो, ठीक है, पैलेडियम कोक, और आप एक Birch reduction Na plus liquid ammonia या Li plus liquid ammonia ले सकते हो। एक में सिस और एक में ट्रांस बना देना। जैसे मान लो यहां मैंने आर और यहां आर डैश ले लिया, तो पाई बॉन्ड ब्रेक कर दो, बस सिस पर आके रुक जाना, अल्कीन पर आके रुक जाना, सिस अल्कीन पर। और बर्च रिडक्शन में क्या होता है, ट्रांस अल्कीन बनती, सबको ही याद रहती है रिएक्शन, है ना, ठीक। तो इसमें बनता है सिस और इसमें बनता है ट्रांस, ठीक है। एमओपी का मतलब मेथड ऑफ प्रिपरेशन होता है, ठीक है। <laughs> तो पाई बॉन्ड ब्रेक कर दो एच एच से दोनों में, एक में सिस बना दो, एक में ट्रांस बना दो, ठीक है, क्लियर। चलो भाई बहुत बढ़िया। अगला है मेथड ऑफ प्रिपरेशन अल्कीन का फ्रॉम अल्काइल हैलाइड्स। ध्यान से देखना जरा, यहां पर आता है बीटा एलिमिनेशन, ठीक है, बीटा एलिमिनेशन आता है, ठीक है, ध्यान से देखना जरा, या फिर अल्फा बीटा एलिमिनेशन, ये बड़ी इंपॉर्टेंट रिएक्शन होती है, या इसी को हम ई टू एलिमिनेशन बोलते हैं, ठीक, ध्यान से देखेंगे। यहां क्या करना है आपको, आपके पास जो भी अल्काइल हैलाइड दिया जाए, ठीक है, यहां रिएजेंट आपको मिलेगा बेस। अब बेस आपको क्या मिल सकता है, अल्कोहलिक केओएच यूजुअली यहां लिख देते हैं, ठीक है, अल्कोहलिक केओएच। तो बेस क्या करता है, एच निकालता है, एक्स निकालता है, है ना। कैसे, ध्यान से देखना जरा, ये एक्स के रेस्पेक्ट में ये अल्फा, ये बीटा, डायरेक्ट करना बता रहा हूं। बीटा से एच, अल्फा से एक्स निकाल दो, बीच में डबल बना दो। बीटा से एच निकाल दो और अल्फा से एक्स निकाल दो, ऐसा बना दो। अब हो सकता है एक से ज्यादा अल्कीन बने, तो यहां पर तुम्हें मेजर प्रोडक्ट कैसे डिसाइड करना है वो ध्यान रखना।
मेजर प्रोडक्ट, या ऐसा बोल दो more stable alkene is the major product, more stable alkene is the major product. More stable alkene बेटा मेजर प्रोडक्ट होती है, इसमें ध्यान रखना, अगर कभी एक से ज्यादा आपकी अल्कीन बनती है तो। लेकिन अगर मैं आपसे पूछूं, ध्यान से देखना जरा, if base is bulky, if base is bulky, अगर बेस बल्की है लाइक टर्सरी ब्यूटॉक्साइड वाला है ना, then less hindered alkene, less hindered alkene is major product, ठीक है। अगर बेस बल्की है तो लेस हिंडर्ड अल्कीन मेजर होगा, ठीक है। ध्यान से देखना जरा, सवाल करके बता रहा हूं। मान लो मेरे पास ये लिखा है, यहां बीआर लगा हुआ है, ठीक है, इसका मुझे कराना है एल्कोहलिक केओएच और इसी का मुझे कराना है टीबीयूओके, ठीक है। ध्यान से देखना जरा, अगर एल्कोहलिक केओएच उन्होंने लिख दिया तो क्या करोगे, बनाओगे देखो दोनों, इसके रेस्पेक्ट में ये अल्फा, ये बीटा, ये बीटा, इस अल्फा के दो बेटे, एक बनेगा टू ब्यूटीन, एक बनेगा वन ब्यूटीन। यहां भी सेम वही होगा, यहां भी और यहां भी, दोनों जगह। अब आप मुझे बताओ कौन से वाले में कौन सा मेजर है। अगर एल्कोहलिक केओएच है तो मोर स्टेबल अल्कीन से चलोगे, आ जाओ इधर, तीन और तीन छह अल्फा एच, इसको पकड़ो, सिर्फ दो अल्फा एच, ये क्या होगा मेजर और ये क्या होगा माइनर, सही है। इस वाले में क्या होगा, अगर ये बल्कि है तो ये लेस हिंडर्ड से निकालेगा, इसका मतलब इस तरफ बनने वाली अल्कीन क्या होगी मेजर, ये क्या हो जाएगा फिर माइनर। इस तरीके से चेक करना है, क्लियर है एकदम, ठीक है, ठीक है, चलो भाई बहुत बढ़िया। विसिनल डाईहेलाइड से भी तुम अल्कीन बना सकते हो, किससे, विसिनल डाईहेलाइड से। जैसे अगर मेरे पास विसिनल का मतलब एडजेसेंट कार्बन पर हेलोजन हो, Zn के साथ इसकी रिएक्शन करा दो, सीधा खत्म करो, Zn के साथ रिएक्शन करा दो इसकी, ZnX2 निकाल दो, Zn के साथ रिएक्शन करा दो, ठीक है, ठीक। तो विसिनल डाईहेलाइड में यहां Zn ले लो और Zn क्या करेगा, ZnX2 निकाल देगा। एल्कोहल से आप भी बना सकते हो, लेकिन एल्कोहल में आपको थोड़ी मैकेनिज्म ध्यान रखनी पड़ेगी। कैसे, from alcohol by acidic dehydration, कैसे ROH की रिएक्शन आप एसिडिक मीडियम में करवा दो, कॉन्सेंट्रेटेड H2SO4 या H प्लस के साथ हीट करवा दो। तो यहां तुम्हें क्या करना है, सबसे पहले इसको प्रोटोनेट कर देना और इसको निकाल देना, क्या बन जाएगा आर प्लस. अब तुम्हें चेक करना है रीअरेंजमेंट, क्या रीअरेंजमेंट, ठीक है, तो अब मैं आपको रीअरेंजमेंट बता देता हूं क्या क्या होते हैं, ध्यान से देखना जरा। रीअरेंजमेंट में जो आपको ध्यान रखने उसमें है पहला hydride shift. H minus shift कैसे होती है, कार्बोकेटाइन की स्टेबिलिटी बढ़ती है इसलिए सब रीअरेंजमेंट वगैरह होते हैं ना। जैसे मेरे पास लिखा C H three C H H C H two plus. अब इस कार्बोकेटाइन की शिफ्टिंग हो जाए, कैसे शिफ्टिंग हो जाए ध्यान से देखना जरा। इसको वन टू शिफ्ट या वन टू हाइड्राइड शिफ्ट भी बोलते हैं। ये पास वाले से एच माइनस यहां चला जाए तो यहां प्लस बचेगा, तो क्या ऐसा दिखेगा? क्या आपको ऐसा दिखेगा? अब देखो अल्फा एच बढ़ गए, पहले तुम्हारे दो अल्फा एच थे, अब तुम्हारे छह अल्फा एच हो गए, तो अल्फा एच बढ़ गए ना। अल्फा एच बढ़ने का मतलब क्या, स्टेबिलिटी आ गई, इसलिए रीअरेंजमेंट होता है। इसी टाइप से एक और शिफ्ट होती है मिथाइल शिफ्ट। जब आपके अल्फा पर एच ना हो, दोनों ही मतलब मिथाइल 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 लगा दो तो मिथाइल शिफ्ट हो जाएगी, एम ई माइनस शिफ्ट, है ना। कैसे देखो, एच ना हो अल्फा पर, मिथाइल हो ऐसे, तो अब मिथाइल शिफ्ट हो जाएगी। कैसे कराओगे, पास वाले से मिथाइल यहां भेज दो तो अल्फा एच बढ़ जाएंगे। देखो यहां हो गए आठ अल्फा एच, यहां कितने थे, जीरो अल्फा एच, ठीक है। इस तरीके से मिथाइल शिफ्ट हो गई, ठीक है, क्लियर। तो ये हाइड्राइड शिफ्ट, ये मिथाइल शिफ्ट, देख लो बस एक बार, मिथाइल को अपन ने उठा के वहां रख दिया, ठीक। अगर आपको चूज करना है कि कौन सा कराऊं तो प्रायोरिटी हाइड्राइड की ज्यादा होती है, किससे, मिथाइल शिफ्ट से, ध्यान रखिएगा, ठीक है। अब मैं बता रहा हूं तीसरे टाइप की शिफ्टिंग जिसको बोलते हैं रिंग एक्सपांशन। रिंग एक्सपांशन सिर्फ दो जगह ध्यान रखना है आपको, एक पांच से छह में और एक चार से पांच में। चार की रिंग इसके बाहर वाले कार्बन पर प्लस और पांच की रिंग इसके बाहर वाले कार्बन पर प्लस, ये दो रिंग एक्सपांड होती हैं, ठीक है। बाकी और भी केसेस होते हैं लेकिन बस ये ध्यान रखना एग्जाम के लिए। ये प्लस है, ये वन कर दो, ये टू कर दो, वन टू का बॉन्ड यहां शिफ्ट कर दो, वन को प्लस दे दो, है ना, टू को प्लस से जोड़ना है बस। तो कैसा दिखेगा इसका मुंह, ऐसा टेढ़ा सा हो जाएगा। यहां प्लस आ गया और इसको अच्छे से लिखोगे तो पांच की रिंग पर प्लस। इस वाले में क्या करोगे, ये वन ये टू, इसको यहां भेज दो, वन पे प्लस कर दो, तो अब ये कैसा दिखेगा, ऐसा दिखेगा। सही से लिखोगे तो छह की रिंग पर प्लस, है ना। तो ये होता है आपका रीअरेंजमेंट में रिंग एक्सपांशन। क्लियर है, देख लो एक बार। रिंग के बाहर कार्बन पे प्लस होना चाहिए, है ना।
चलें आगे। अब मैं आपको वहाँ वापस ले चलता हूँ, कहाँ, इधर। आपने क्या किया था, प्रोटोनेट कर दिया था, वाटर निकाल दिया था, कार्बोकेटाइन बना, अब रीअरेंजमेंट करा लिया। अब रीअरेंजमेंट कराने के बाद, फाइनल रीअरेंज होने के बाद यहाँ से H प्लस निकाल देना, अल्कीन बन जाएगी। ठीक है, मैं आपको एक क्वेश्चन करके बताऊँगा। ठीक है, चलो भाई देखना जरा ध्यान से। सवाल कुछ इस प्रकार है, यहाँ OH लगा रखा है और इन्होंने बोला कॉन्सेंट्रेटेड H2SO4, है ना, H प्लस के साथ हीट कर दो या कॉन्सेंट्रेटेड H2SO4 डाल दो। क्या होने वाला है यहाँ पर, क्या होने वाला है, आपको इसे प्रोटोनेट करना है, ये निकालना है यहाँ प्लस, तो आपको प्लस कैसा दिखेगा, ऐसा। अब क्या करोगे, इसके पास वाले यहाँ से हाइड्राइड की शिफ्टिंग करा दोगे, क्यों, ज्यादा स्टेबल मिल जाएगा आपको ऐसा। अब ये जो प्लस मिला आपको, इसके कितने अल्फा वो चेक कर लो, इस प्लस का एक ही अल्फा है, ये दोनों सेम है, एक ही अल्फा है। प्लस और अल्फा के बीच में अल्कीन बनती है, ध्यान रखना। दो अल्कीन बनेंगी, एक ये और एक ये, चेक करो भाई, अल्फा से एच निकाल दोगे ना, तो प्लस और अल्फा के बीच में alkene. More stable alkene is the major product, ध्यान रखना, more stable alkene is the major product. बताइए, बताइए कौन सा ज्यादा, अरे बोलिए। इसके लिए तीन दो पाँच अल्फा एच, इसके लिए तीन तीन छह तीन नौ अल्फा एच, ये मेजर और ये माइनर। ठीक है, क्लियर है, क्लियर है एकदम। चलें आगे, बहुत बढ़िया, एकदम सही जा रहे हो, एकदम सही जा रहे हो। प्रॉपर्टीज पर चलते हैं। एडिशन ऑफ हाइड्रोजन हम पढ़ चुके हैं भाई, अल्कीन पर हाइड्रोजन का एडिशन, हाइड्रोजनेशन पढ़ तो लिया अपन ने, है ना। एडिशन ऑफ हेलोजन देख लो जरा कैसे होगा। अब हेलोजन का एडिशन दो केसेस में, X two C C L four और एक्स टू वाटर। ठीक है, एक्स टू वाटर हमें मिलकर क्या देता है, एच ओ एक्स देता है। इसमें एक्स प्लस और ओ एच माइनस होता है। यहां प्लस माइनस करने की जरूरत नहीं क्योंकि दोनों ही सेम हेलोजन है। ठीक, क्या करना है आपको, अल्कीन मिलेगी। अगर ये रिएजेंट है तो पाई बॉन्ड ब्रेक कर देना एक्स एक्स से, बस एंटी में लगा देना, एक्स और एक्स से ब्रेक कर देना अगर ये नॉन पोलर सॉल्वेंट है ऐसा। ठीक, अगर एच ओ एक्स आ गया तो आपको सोचना पड़ेगा कि अल्कीन में कौन सा ग्रुप लगा है, प्लस आई या माइनस आई। कैसे, R C H double bond C H two, अगर मैं इसको प्लस आई ग्रुप ले लूं तो ये इलेक्ट्रॉन यहां देना चाहेगा, बॉन्ड ऐसे टूटना चाहेगा, यहां माइनस प्लस। और अगर मैं इसकी रिएक्शन एच ओ एक्स के साथ करा दूं तो एक्स पे प्लस और ओ एच पे माइनस। क्रॉस में जोड़ दो, प्लस माइनस खेलना होता है आपको, है ना, क्रॉस में जोड़ दो, एंटी दिखा देना बस, आर सी एच, यहां क्या है प्लस, तो इससे क्या जुड़ेगा ओ एच, और यहां क्या है माइनस, तो इससे क्या जुड़ेगा प्लस, ऐसा दिखेगा, एंटी दिखा देना बस ऐसे, है ना। तो halogens का एडिशन दो केस में, एक CCl4 और एक वाटर में। अगर मैं यहां X को Br कर दूं तो ब्रोमीन वाटर टेस्ट उसको बोलने लगते हैं। ब्रोमीन का जो कलर होता है रेडिश ब्राउन, उसको डीकलराइज कर देता है अल्कीन, है ना, ठीक है। चलो भाई, तो ये कहानी है इसकी। अगला देखो जरा, एडिशन ऑफ हाइड्रोजन हैलाइड बहुत आसान है, कार्बोकैटायन मैकेनिज्म से सोचना पड़ेगा कैसे। मेरे पास ये अल्कीन है, HX की मैं रिएक्शन करा रहा हूं, HX क्या करेगा, H प्लस देगा, ठीक है, स्टेप बाय स्टेप चलना पड़ेगा इसमें आपको। ये क्या करेगा, H प्लस देगा, तो ये बॉन्ड कहां टूटना चाहेगा, बनने वाले कार्बोकैटायन पे डिपेंड करता है। तो ये माइनस इससे जुड़ेगा तभी तो ये प्लस स्टेबल रहेगा, है ना। और इसमें आप चेक करेंगे रीअरेंजमेंट, रीअरेंज पॉसिबल, अगर पॉसिबिलिटी है रीअरेंजमेंट की करा दो, और कराने के बाद वहीं पे क्या चिपका दो, एक्स माइनस, क्या जाएगा R C H X C S three, ठीक है। इसका एक सवाल करके बताता हूं मैं, समझ गए। कार्बोकैटायन बना के रीअरेंजमेंट लगाकर चिपका देना, जैसे ऐसा है मेरे पास, इसकी रिएक्शन HCl से करा दो, क्या होने वाला है यहां पर ध्यान से देखना, H प्लस आएगा, बॉन्ड तोड़ेगा, तो कैसे टूटना चाहेगा, ऐसे, ताकि बनने वाला पहला कार्बोकैटायन क्या हो, स्टेबल हो। तो यहां क्या आने वाला है, H प्लस HCl से, है ना, ऐसा दिखेगा। और अब हो जाएगा यहां हाइड्राइड की शिफ्टिंग, यहां से हाइड्राइड शिफ्ट हो जाएगा, कैसा दिखेगा अब, हाइड्राइड शिफ्ट होने के बाद ऐसा दिखेगा, और इससे ज्यादा स्टेबल तो अब हो नहीं सकता, तो यही Cl माइनस चिपका देंगे, सही है, पास में आ जाएगा। क्लियर है एकदम, ठीक है, क्लियर है। तो ये कहानी है, कार्बोकैटायन के थ्रू चलना पड़ेगा आपको इसमें, है ना। अगला इसका उल्टा एक इफेक्ट होता है, एंटी मार, देखो एच एक्स में आप मार्कोनी मत लगाना, कार्बोकैटायन से चलना, ध्यान रखना है ना। एंटी मार्कोनी आप डायरेक्ट लगा सकते हो, एंटी मार्कोनी को यह भी नाम बोलते हैं पेरोक्साइड या खैरस इफेक्ट। कहां लगता है ये, सिर्फ एक ही जगह लगता है, कहां पर, एच बी आर पेरोक्साइड में, बाकी किसी में मत लगा देना। किसमें लगाना है, एच बी आर परऑक्साइड में। और एंटी मार्कोनी क्या कहता है, जो नेगेटिव पार्ट होता है ना रिएजेंट का, जो नेगेटिव पार्ट होता है वो कहां जाता है, जहां ज्यादा एच है, तो पॉजिटिव ऑटोमेटिकली यहां जाएगा, ठीक है। तो R C H two C H two B R. वैसे मैकेनिज्म तो इसकी फ्री रेडिकल होती है, लेकिन हम डायरेक्ट आंसर करेंगे इसका एंटी मार्कोनी लगाकर, ठीक है।
क्लियर? एक सवाल करोगे, कर लो इसमें। इस टाइप का सवाल एक आया था कल, उसमें सी ओ एफ टू भी दे रखा था, वो अपन एस एन टू जब वहां पढ़ेंगे ना हेलो एल्केन में, तब मैं करवा दूंगा पूरा कंप्लीट। अभी आधा कर लो। एच बी आर पेरोक्साइड क्या बोलोगे, यहां प्लस यहां माइनस, माइनस यहां जाएगा, एच प्लस यहां जाएगा। चेक कर लो एक बार आप लोग, सही है, ठीक है, ठीक। चलो भाई, तो ये एंटी मार्कोनी आपको ऐसे लगाना है। Addition of sulphuric acid, actual में यहां कोल्ड कॉन्सेंट्रेटेड होता है ना, कोल्ड होता है, तो अगर अल्कीन में आप एडिशन कराना चाहते हो तो सेम वैसे ही कराओ जैसे एच एक्स में आप करवाते हो ना, जैसे R C H double bond C H two. आप क्या करो, सल्फ्यूरिक एसिड होता है H two S O four, इसको लिख लो H plus O S O three H minus, ऐसा। इसको ऐसे तोड़ लो, यहां माइनस यहां प्लस, जोड़ दो जरा प्लस माइनस क्रॉस में, R C H O S O. मैंने अभी मान लिया कि यही कार्बोकैटायन ज्यादा स्टेबल है ना, ऐसा दिखेगा, ठीक है। कोल्ड कॉन्सेंट्रेटेड सल्फ्यूरिक एसिड में आपको ऐसे तोड़ के लिख देना। अगला है एडिशन ऑफ वाटर। देखो वाटर के साथ एडिशन में सेम वही मैकेनिज्म फॉलो होगी जो एच एक्स में हुआ करती थी, है ना, बस यहां क्या आ जाएगा एच थ्री ओ प्लस या dilute H two S O four, H two S O four H plus देगा और डाइल्यूट मीडियम वाटर दे देगा, है ना। तो सेम वैसे ही करना है क्या, पहले तुम कैटायन बनाओगे, इसको तोड़ोगे, माइनस प्लस एच प्लस आएगा कहां से, एसिड से, ठीक। कैसा दिखेगा, कैटायन दिखेगा ऐसा। और इसके बाद आप क्या करोगे, रीअरेंजमेंट सोचोगे ना, रीअरेंज पॉसिबल, अगर पॉसिबिलिटी है तो रीअरेंजमेंट करा दोगे, और रीअरेंजमेंट कराने के बाद यहीं पर क्या जोड़ दोगे, वाटर। वाटर से क्या आता है, OH, तो इसको पानी पानी कर दोगे, ऐसा दिखेगा, देख लो जरा, वाटर से OH आता है, ठीक, क्लियर, क्लियर है एकदम। तो ये कहानी है इसकी। आगे बढ़ते हैं, रिएक्शन विद KMnO4। अगर KMnO4 के साथ तुम रिएक्शन कराओगे, ये आया था अभी कल सवाल है ना, अगर KMnO4 के साथ रिएक्शन कराओगे तो दो टाइप के KMnO4 होते हैं, एक होता है डाइल्यूट, तो ये वाला मैं अभी क्या ले रहा हूं, डाइल्यूट अल्कलाइन KMnO4 है ना, डाइल्यूट मीडियम में है ना। तो क्या होगा इसमें, इसका नाम है बेयर्स रिएजेंट। क्या नाम है, बेयर्स रिएजेंट। तो बेयर्स रिएजेंट में क्या होता है, डायोल बनता है, पाई बॉन्ड तोड़ दोगे किससे, OH और OH से, सेम साइड OH OH लग जाएंगे।
ठीक है, तो पाई बॉन्ड तोड़ देना किससे, ओ एच ओ एच से, ठीक है, सेम साइड ओ एच ओ एच लग जाएंगे। ठीक, अगर मैं एसिडिक ले लूंगा तो एसिडिक में ओजोनोलिसिस वाला ही सेम आंसर होता है, तो मैं ओजोनोलिसिस में पढ़ा दूंगा एसिडिक के एम एन फोर। आइए अगला, अगर ओजोनोलिसिस करानी है तो बेटा दो टाइप की ओजोनोलिसिस होती है, एक रिडक्टिव और एक ऑक्सीडेटिव। तो जो ऑक्सीडेटिव है ना वही एसिडिक के एम एन ओ फोर हो जाएगा आपका, है ना, ऑक्सीडेटिव सेम आंसर आते हैं ऑक्सीडेटिव। ठीक है, रिडक्टिव में रिएजेंट क्या होते हैं यहां पर, यहां रिएजेंट आपको मिलेंगे O three plus C C L four, ठीक है, इसके साथ Zn मिलेगा, O three C C L four के साथ Zn water भी हो सकता है, है ना, O three C C L four के साथ M E to S भी हो सकता है। ठीक, तो ये रिडक्टिव है। ऑक्सीडेटिव में क्या मिलेगा आपको, O three C C L four water मिलेगा, ये नहीं मिलेगा तो एच टू ओ टू भी दे सकते हैं आपको ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, ये नहीं तो फिर K M N O four acidified मिल सकता है, या हॉट K M N O four मिल सकता है, या K two C R two O seven acidified या हॉट मिल सकता है ना, स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होना चाहिए। ठीक, क्या करना है वो देखेंगे। जैसे एक एग्जांपल ले रहा हूं, R C H double bond C H H ऐसा, ठीक है। तो अगर रिडक्टिव आया तो आपको क्या करना, ध्यान से देखना, ये बॉन्ड ब्रेक करो, ओ ओ गो, ओ ओ गो, क्या बनेगा, R C H double O plus O double C H H, ऐसा। यहीं रुक जाना, रिडक्टिव का आंसर आ जाएगा, ठीक है। और ऑक्सीडेटिव में अगर मैं बात करूं तो सेम क्वेश्चन को ऑक्सीडेटिव से करके बता रहा हूं। अगर मैं यहां पर ऑक्सीडेटिव कराऊंगा तो पहले तो तुम्हें रिडक्टिव तो कराना ही पड़ेगा, है ना, मतलब बॉन्ड ब्रेक करो पहले ओ और ओ से, सेम यही, तो पहले तो ये बनेंगे ही दोनों, है ना, क्या बनेगा, आर ओ ओ गो कर दिया, ऐसा और ऐसा। अब इसका ऑक्सीडेशन कराना है, अब कार्बोनाइल के ऑक्सीडेशन से एसिड बनता है, ऑक्सीडेशन कैसे कराओगे ध्यान से देखना। अब इसका ऑक्सीडेशन करा दो ओ से, इसका करा दो ओ से, ठीक है, तो यहां ओ इंसर्ट कर दो, यहां दो ओ ले लेना, एक यहां कर दो और एक यहां कर दो। जिस कार्बन पर डबल बॉन्ड ओ है उस कार्बन के एच को OH बना देना, तभी तो एसिड बनेगा। तो ये इसमें इंसर्ट कर दिया तो क्या बन गया, RCOH, और इसमें इंसर्ट कर दिया तो H two C O three, जो कि इजीली डिकम्पोज हो जाता है किसमें, CO2 प्लस वाटर में, ठीक है। तो ऑक्सीडेटिव का ये आंसर, रिडक्टिव के ये देख लो एक बार, ठीक है, क्लियर है एकदम, फटाफट से देख लो, क्लियर है।
चलें, चलो भाई बहुत बढ़िया। अब हम करेंगे कुछ सवाल, फिर चलेंगे अल्काइन पर, है ना। आओ सवाल कर लेते हैं। अभी जो कल ही आया था वो कर लो, जो कल आया था पहले वो निपटा लेते हैं। इसकी रिएक्शन करा दो जरा K M N O four water के साथ, डाइल्यूट मीडियम है ना, और इसी की रिएक्शन करा दो एसिडिफाइड K M N O four के साथ। चलो भाई फटाफट से करें करें, कल ही आया है। डाइल्यूट में क्या आंसर आएगा? पाई बॉन्ड ब्रेक करोगे ओ एच ओ एच से, ऐसा दिखेगा, ठीक। और एसिडिफाइड में क्या आंसर आएगा? यहां मैं थोड़ी देर के लिए एच लिख लूं, है ना। क्या करोगे? ओजोनोलिसिस ऑक्सीडेटिव, बॉन्ड ब्रेक किया, ओ ओ गो, तो आपको पहले ऐसा दिखेगा, पहले ऐसा दिखेगा, और फिर इसके बाद इसका ऑक्सीडेशन करा दो, दो ऑक्सीजन लगेंगे, करा दो, कोई दिक्कत नहीं, एक यहां भेज दो, एक यहां भेज दो, एडिपिक एसिड बन जाएगा। इसका नाम है एडिपिक एसिड, ठीक है, ठीक, क्लियर एकदम, बिल्कुल सही जा रहे हो, वेरी नाइस, बहुत बढ़िया, ठीक, बहुत सही। कुछ और सवाल करेंगे, ठीक है। अब आप मुझे बताओ C H three single C H double bond C H two करिए, H C L peroxide, H B R peroxide, H three O plus, ठीक, cold concentrated H two S O four, ठीक है, K M N O four water और O three C C L four Z N. फटाफट से आंसर करें जल्दी से, हम्म, जल्दी फटाफट से जल्दी आंसर करिए, बोलिए क्या लग रहा है। चलो ए वाले का आंसर क्या, टू क्लोरोप्रोपेन। भैया इसमें परऑक्साइड मत लगा देना, परऑक्साइड लिखा है लेकिन यहां लगता नहीं है, ये कार्बोकेटाइन सही होगा। तो इसका कार्बोकेटाइन क्या बनेगा, ये टू डिग्री वाला स्टेबल होगा ना, और यहीं पर क्या लगा दोगे, सीएल। एचबीआर में एंटी मार्कोनी लगाओगे प्लस माइनस करके, यहां एंटी मार लगेगा, लगाओ जरा एंटी मार, कैसा दिखेगा? तीन कार्बन और यहां बी आर, सही है। <clears throat> एस थ्री ओ प्लस इस जैसा ही रिएक्शन है, कार्बोकेटाइन यही बनेगा, बस सीएल की जगह क्या आ जाएगा? OH। ये दोनों सिमिलर रिएक्शन है। कोल्ड कॉन्सेंट्रेटेड H2SO4 क्या करेगा? इस जगह प्लस बनाएगा और यहां आ जाएगा ऐसा OSO3H। डाइल्यूट अल्कलाइन KMnO4 क्या करेगा? बेयर्स रिएजेंट, ठीक है। O3CCl4Zn bond break कर देगा, ओ ओ गो, कैसा दिखेगा? Acetaldehyde plus formaldehyde, clear, इस तरीके से, ठीक है। सारे करेक्ट हैं, सारे करेक्ट हैं एकदम, बहुत बढ़िया, वेरी नाइस, सही जा रहे हो। अगला चैप्टर है अल्काइन, पहली मेथड ऑफ प्रिपरेशन है फ्रॉम कैल्शियम कार्बाइड। CaC2 की रिएक्शन पानी में डाल दो ना इसको, अरे भैया इसको पानी में डाल दो, पानी में, ठीक। तो ये क्या करेगा, ये बना लेगा C H triple bond C H, दो कार्बन है ना, तो अल्काइन यही बनेगी, और कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, ठीक है। बाकी CaC2 बनता कैसे है, सीओ की रिएक्शन कोक के साथ करा दो, ठीक है। एक और होता है वैसे Mg2C3, इसकी रिएक्शन पानी से कराओगे तो ये बनाता है propyne, C H three C triple bond C H, ठीक है, plus M G O H whole twice, ऐसा होता है। एक्चुअल में इसमें कौन से आयन होते हैं, इसमें आयन ऐसा होता है माइनस माइनस और सी ए टू प्लस, तो वाटर से H plus O H minus cross में जोड़ दोगे, है ना। इस वाले में आयन ये होता है, ठीक, तो यहां से भी आप क्रॉस में जोड़ दोगे, और दो है M G two plus, ionic bond है ये, है ना, क्लियर, बहुत बढ़िया, वेरी नाइस, एकदम सही जा रहे हो। अगला है method of preparation second number का, विसिनल डाइहेलाइड से। अगर मैं विसिनल डाइहेलाइड लेके चलूं, जैसे मान लो ये है, ठीक, तो यहां रिएजेंट आप लेते हो alcoholic KOH followed by NaNH2। यहां स्ट्रॉन्ग बेस की जरूरत सेकंड स्टेप में इसलिए पड़ती है, NaNH2 ज्यादा स्ट्रॉन्ग है कंपेयर टू अल्कोहलिक KOH, है ना। तो NaNH2 की जरूरत क्यों पड़ रही है यहां पर, NaNH2 इसलिए पड़ रही है क्योंकि पहले स्टेप के बाद जो आपकी अल्कीन और हेलोजन आता है ना, तो उसका रेजोनेंस होता है, जिससे पार्शियल डबल बॉन्ड कैरेक्टर होता है, उसको ब्रेक करने के लिए स्ट्रॉन्ग बेस चाहिए तुम्हें, है ना। तो पहले क्या होगा, किसी भी हेलोजन को ले लो, इसके रेस्पेक्ट में ये अल्फा ये बीटा, यहां से एक्स यहां से एच, तो ये डबल आ जाएगा। अब इसका जो लोन पेयर है वो रेजोनेंस करेगा, पार्शियल डबल है, इसलिए इसको तोड़ने के लिए स्ट्रॉन्ग बेस की जरूरत पड़ेगी, है ना। तो आपको तो डायरेक्ट आंसर करना है, कैसे करोगे, इसको हटाया इसको हटाया, एक बॉन्ड आया, इसको हटाया इसको हटाया, एक और आ गया, मतलब यहां दो बॉन्ड आ गए, क्या बन गया, अल्काइन।
ठीक है, क्लियर। तो alcoholic KOH followed by NaNH2। अगर यहां जेमिनल भी होता तो भी रिएक्शन होती है ना, एक ही कार्बन पे दो हेलोजन है तब भी करवा देना। प्रॉपर्टीज की बात कर लेंगे, acidic nature, alkyne acidic nature की होती, कौन सी वाली? टर्मिनल अल्काइन, इस टाइप की या फिर इस टाइप की, ठीक है, इनको क्या बोलते हैं? टर्मिनल अल्काइन। एंड पे ट्रिपल बॉन्ड होगा, है ना। और टर्मिनल अल्काइन एसिडिक क्यों होती हैं आपको पता है, H प्लस निकाल देती हैं। तो इनके एसिडिक नेचर दिखाने वाली कुछ रिएक्शंस हैं जो मैं लिख रहा हूं। Na के साथ हीट करा दो, NaH के साथ रिएक्शन करा दो, NaNH2 से करा दो, ठीक है, NaOH से करा दो, NaHCO3 से करा दो, सोडियम बाइकार्बोनेट टेस्ट इसको बोलते हैं ना। इधर क्या बनेगा? R C triple bond C minus Na plus plus half H two दिखेगा यहां पर, मेटल के साथ रिएक्शन हाफ एच टू दिखेगा। यहां पर यह बनेगा प्लस एच टू मिलेगा, यहां पर यह बनेगा प्लस अमोनिया मिलेगा, यहां पर नो रिएक्शन, क्यों? वाटर मिलेगा, वाटर ज्यादा एसिडिक है, जो कम एसिडिक होता है वो होता है आंसर, है ना, मतलब वो रिएक्शन होती है। यहां एच टू सी ओ थ्री बनेगा जो कि ज्यादा एसिडिक है, इसलिए रिएक्शन ही नहीं होगी, ठीक है। तो ये ये रिएक्शन नहीं देता, ये तीनों देता है टर्मिनल अल्काइन, है ना, ठीक है, ठीक। चलें आगे बढ़े, बहुत बढ़िया, वेरी नाइस। तो ये एसिडिक नेचर वाली कुछ रिएक्शन हो गई। एडिशन रिएक्शन की बात करें तो सेम वैसी है जैसा अल्कीन में था, है ना। अल्कीन में एक बार करा रहे थे, यहां दो बार करा देना। मान लो एक रिएक्शन एडिशन में बताता हूं मैं, दो एच एक्स हैं, दो एच एक्स हैं, कराओ जरा, क्या करोगे? बॉन्ड तोड़ोगे, यहां माइनस यहां प्लस, इधर ही जोड़ दो दोनों, तो R C X X geminal dihalide ये बन जाएगा, ऐसा दिखेगा, ठीक। तो बॉन्ड तोड़ के प्लस माइनस ऐसे कर लो, आर अगर प्लस आई है तो मार दो, है ना, ठीक है, बहुत बढ़िया। पॉलीमराइजेशन रिएक्शन इसकी इंपॉर्टेंट है, ठीक है, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट इसमें साइक्लिक पॉलीमराइजेशन, साइक्लिक पॉलीमराइजेशन। इसमें क्या होता है, आपकी जो एसिटिलीन होती है, ठीक है, इसकी रिएक्शन होती है रेड हॉट ट्यूब, आयरन की ट्यूब होती है ना, इसमें तीन मोल की कपलिंग होकर यह क्या दे देता है आपको? बेंजीन। अगर यहां पर मैंने मिथाइल एक लगा दिया, मतलब प्रोपाइन ले ली, अब इसके तीन मोल की कपलिंग कराओगे तो अल्टरनेट आ जाता है यहां पर, ठीक है, इसका नाम है मैसिटिलीन, और अगर दोनों जगह लगा दिया तुमने मिथाइल तो सभी जगह आ जाएगा, है ना, सभी जगह मिथाइल आ जाएगा। One two three four five six, hexamethyl benzene, ठीक है। तो साइक्लिक पॉलीमराइजेशन सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। बाकी इसमें लीनियर पॉलीमराइजेशन भी होता है, कैसे वो भी बताता हूं, ये तो आपको पता ही होगी रिएक्शन। दूसरे नंबर पर है लीनियर कपलिंग भी होती है। लीनियर कपलिंग किसकी? एसिटिलीन की रिएक्शन होती है C U two C L two N H four C L के साथ, ठीक है। क्या करना है, क्या करना है, क्या करना है, इसके दो मोल लिख लो, एक ऐसा लिख लो और एक ऐसा लिख लो, ध्यान से देखना है ना, यहां प्लस यहां माइनस, एसिडिक के तरीके से तोड़ दो और यहां ऐसे तोड़ दो, ये माइनस ये प्लस, क्रॉस में जोड़ दो, तो ये जुड़ेगा इससे और ये जुड़ेगा इससे, तो क्या बन जाएगा? Vinyl acetylene. क्या बन जाएगा? विनाइल एसिटिलीन। ऐसा अगर मैं इसकी रिएक्शन एचसीएल से कराऊं तो ध्यान रखना अल्काइन पर अटैक होगा। यूजुअली लोग ऐसा सोचते हैं अल्कीन पर होगा, नहीं अल्काइन पर होगा। क्यों? बनने वाली अल्कीन कॉन्जुगेटेड डाइन बनेगी, ठीक है। अगर आपसे कोई पूछ ले बताइए इसका एचसीएल के साथ रिएक्शन क्या होगा, तो होनी यहां चाहिए थी, क्यों? Electrophilic addition reaction alkene fast देता अल्काइन से, लेकिन यहां अल्काइन पर हो जाती है, तो इसका आंसर क्या आएगा? ऐसा ऐसा, देखो इस तरीके से आ जाएगा आंसर, ठीक है, क्योंकि कार्बोकेटाइन से नहीं चलना है, अल्कीन की स्टेबिलिटी कॉन्जुगेटेड बन रहा है, ठीक है, ठीक है। तो ये लीनियर कपलिंग हो गई। लीनियर कपलिंग वाला जो रिएजेंट है ना, ये आप टेस्ट ऑफ अल्काइन वाले से कंफ्यूज मत हो ना, जो क्यूप्रस क्लोराइड वाला टेस्ट है। चलो मैं टेस्ट बताता हूं, फिर आपको दोनों में कंपैरिजन कराऊंगा। क्या? टेस्ट ऑफ टर्मिनल अल्काइन, एक अपना टॉलेंस टेस्ट और एक क्यूप्रस क्लोराइड वाला। देखो R C triple bond C H, इसका अगर मैं टॉलेंस रिएजेंट के साथ कराऊं अमोनिकल सिल्वर नाइट्रेट, तो इसमें बनता है R C triple bond, white colour का पीपीटी, सी ए जी, ठीक है, एच हटाकर एजी लगा दो। जबकि अगर मैं इसकी रिएक्शन कराऊं C U two C L two, ध्यान देना जरा, एन एच फोर ओ एच, अगर यहां ओ एच की जगह सी एल होता तब तो वो लीनियर कपलिंग होती है। ये क्या है? Ammoniacal cuprous chloride, red colour का पीपीटी बनेगा। एच हटा के क्या लगा दो? सी यू, ठीक है, सिल्वरी व्हाइट होता ही है ना, क्लियर।
ठीक है, तो ये कहानी, ये रेड होता है, ये व्हाइट होता है। देखो जरा ध्यान से देख लो, यहां लगा रखा है Cl और यहां लगा रखा है OH, ठीक है, ध्यान रखना, क्लियर है एकदम। चलो भाई, तो ये हो गई आपकी अल्काइन की कपलिंग भी बता दी मैंने आपको। अब चलते हैं बेंजीन पर, ठीक है। बेंजीन में साइक्लिक पॉलीमराइजेशन पहला वाला आप पढ़ चुके हो, अभी पीछे अल्काइन में पढ़ के आए हो। डीकार्बोक्सिलेशन भी पढ़ चुके हो आप, CO2 उड़ा देते थे, है ना, अल्केन में पढ़ा था। फिनॉल वाली रिएक्शन एक देख लो, ये नई है आपके लिए। फिनॉल की रिएक्शन Zn के साथ, जिंक डस्ट के साथ, क्या करो, यहां Zn रखो और ZnO खींच लो बाहर, क्या आ जाएगा, बेंजीन आ जाएगा सीधा, ठीक है, प्लस ZnO निकल गया, है ना, क्लियर है। चलो भाई, तो ये कहानी हो गई। प्रॉपर्टीज में देखो जरा, इसकी ईएसआर बहुत इंपॉर्टेंट है। क्या होता है इसमें ईएसआर में देखना, ये मेरे पास बेंजीन है और इसकी इलेक्ट्रोफाइल का मुझे इस पर अटैक कराना है, ठीक है, इलेक्ट्रोफाइल का अटैक कराना है। क्या करोगे, H हटाकर क्या लगा दोगे, E। अब मैं आपको अलग अलग रिएक्शन में इलेक्ट्रोफाइल बता दूंगा तो आप आसानी से आंसर कर सकते हो, ठीक है। तो इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन हो रहा है किस पर, एरोमेटिक रिंग पर, है ना, तो इसलिए इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन इसका नाम है, ठीक है। तो इलेक्ट्रोफाइल का सब्स्टिट्यूशन हुआ, H निकल गया। अब ये कितने कितने टाइप की होती है वो देख लेते हैं अपन, ठीक है। यहां पर मैं इस तरीके से बना देता हूं आपके लिए। इलेक्ट्रोफाइल बस ध्यान रखना है आपको, है ना। अरे कहां गया इलेक्ट्रोफाइल, ध्यान रखना है आपको। पहला है नाइट्रेशन। नाइट्रेशन में concentrated HNO3 plus concentrated H2SO4, ठीक है, कल सवाल भी आया था ये। HNO3 कैसे काम करता है और H2SO4 कैसे काम करता है, ये दोनों मिलकर आपको इलेक्ट्रोफाइल क्या देते हैं, NO2 plus देते हैं। और NO2 plus आता कहां से है, HNO3 जो होता है वो लुईस बेस की तरह काम करता है, H2SO4 Lewis acid की तरह काम करता है। ये इसको प्रोटोनेट करके ये निकालकर NO2 plus दे देता है आपको, है ना। ये आया भी था कल सवाल। H2SO4 acidic है और HNO3 base की तरह काम कर रहा है इस पर्टिकुलर रिएक्शन में, है ना। तो ये हो गई नाइट्रेशन। दूसरा सेकंड नंबर की रिएक्शन है हेलोजिनेशन। हेलोजिनेशन में क्या करते हो आप, X2 in presence of FeX3, ठीक, क्या होगा यहां, XX plus FeX3, क्या करेगा, इसको तोड़ देगा, ये माइनस ये प्लस, FeX3 तो X minus को लेकर FeX को नेगेटिव बना लेगा और बाकी क्या छोड़ देगा पीछे, X plus, ये इलेक्ट्रोफाइल हो गया। इलेक्ट्रोफाइल याद होनी चाहिए आपको, है ना। तीसरा है आपका नाइट्रेशन हो गया, हेलोजिनेशन हो गया, सल्फोनेशन।
सल्फोनेशन में होता है फ्यूमिंग H2SO4, ठीक है, या आपको H2S2O7 मिल सकता है, ओलियम, है ना, या, या आपको सीधा ऐसे लिख देंगे SO3 और H2SO4। तो एक्चुअल में इन सभी से जो निकल के आता है इलेक्ट्रोफाइल वो SO3 ही होता है, है ना। तो यहां का इलेक्ट्रोफाइल SO3, यहां का क्या NO2 plus, यहां का क्या X प्लस, ठीक है, ये ध्यान रखना। अगला है चौथा Friedel Craft, Friedel Craft reaction का, है ना, फ्रीडल क्राफ्ट रिएक्शन। इसमें आपकी दो होती हैं, अल्काइलेशन और असाइलेशन, है ना। अल्काइलेटिंग रिएजेंट क्या होता है, R X plus anhydrous A L X three, है ना। और असाइलेशन में क्या होता है, R C double bond O X plus anhydrous A L X three, ठीक है। यहां ये तोड़ दो, माइनस प्लस कार्बोकेटाइन बनेगा। और यहां देख लेना रीअरेंजमेंट की पॉसिबिलिटी, ठीक है। यहां तोड़ोगे माइनस प्लस, ये यहां ऐसा बनेगा, और यहां रीअरेंजमेंट मत कराना, क्यों, इसके पास बैक बॉन्डिंग है, ठीक है, यहां रीअरेंज पॉसिबल, ठीक है। तो ये आपके इलेक्ट्रोफाइल मैंने सारे लिख दिए हैं, ठीक, ये सारे इलेक्ट्रोफाइल लिख दिए, NO2 plus, X plus, यहां आर प्लस, और यहां क्या आएगा ये वाला। आपको डायरेक्ट रिएक्शन मिलेगी, सीधे सीधे कर देना, है ना, क्लियर। आगे बढ़े तो nitration, halogenation, sulphonation, Friedel Craft, alkylation and acylation. चलो भाई बहुत बढ़िया, तो ये कहानी हो गई आपकी रिएजेंट्स की। अब आप सवाल बना सकते हो आराम से, जैसे एक सवाल कर लेते हैं, C H triple bond C H, इसकी रिएक्शन तुम कराओ रेड हॉट ट्यूब, ठीक है, क्या कराओ, रेड हॉट ट्यूब ए बनाओ और एक ही रिएक्शन करा दो आप किसके साथ, concentrated H N O three plus H two S O four के साथ, ठीक है। डायरेक्ट सिंपल क्वेश्चन है एकदम। पहले वाले में क्या बन जाएगा, बेंजीन, और बेंजीन का क्या कराना है, नाइट्रेशन, तुम्हें बस याद होना चाहिए NO2 प्लस क्या बन जाएगा, नाइट्रोबेंजीन, है ना। क्लियर है एकदम, इस टाइप का आप कर सकते हो। अगला एक सवाल और करके बताओ, इसी में ऐड कर दूं, इसी में ऐड कर देता हूं, अलग से क्या लिख रहा हूं। इसकी रिएक्शन करानी है तुम्हें Cl plus anhydrous AlCl3 से, बताओ क्या बनेगा। अल्काइलेशन है ये, है ना, तो क्या करोगे, ये उड़ा दोगे, ये माइनस ये प्लस, कैटायन ये बना, यहां हाइड्राइड शिफ्ट पॉसिबल है, और शिफ्टिंग के बाद ऐसा बन जाएगा, और ये सीधा चिपका दो, क्यूमीन बन जाएगा, आइसोप्रोपाइल बेंजीन, इसका नाम है क्यूमीन। क्लियर, ये कहानी होती है।
ठीक है, क्लियर एकदम, बहुत सही, सही जा रहे हो एकदम, चलते जाना ऐसे ही, ठीक है। अब इसकी आपको थोड़ी सी मैकेनिज्म भी समझनी है, क्या होता है यहां पर देखो, बेंजीन की रिएक्शन ध्यान से देखना जरा, जब मैं कराऊंगा किसके साथ, इलेक्ट्रोफाइल के साथ, तो क्या होगा, मैं ये वाला बॉन्ड तोड़ देता हूं, एक काम करता हूं, है ना, ये बॉन्ड मैं तोड़ देता हूं, यहां माइनस यहां प्लस दिखेगा, तो इलेक्ट्रोफाइल कहां जुड़ेगा, नेगेटिव पर, ध्यान से देखना। तो इलेक्ट्रोफाइल यहां आ गया, एच यहां आ गया, प्लस यहां आ गया, डबल ऐसा है, ठीक है। क्या ये रेजोनेंस स्टेबलाइज है? यस है, ठीक है। अब अगर ये ऐसा बन गया तो ये एरोमेटिक था, ये नॉन एरोमेटिक बन गया, किसकी वजह से, ये sp3 बन गया। अब वापस एरोमेटिसिटी लेगा तो ये बॉन्ड वापस यहां शिफ्ट करेगा, H plus निकल जाएगा, हो गया सब्स्टिट्यूशन, ठीक है। इस तरीके से होता है। अब ये जो पॉजिटिव है ये रेजोनेंस में जा रहा है, plus single double single double, तो रेजोनेंस करके एक हाइब्रिड बनाएगा ये, और वो हाइब्रिड कैसा दिखेगा आपको, ऐसा ऐसा ऐसा, रेजोनेंस करके जाएगा ना, यहां ई है और यहां एच है, इसको रेजोनेंस हाइब्रिड बोलते हैं और इसी का नाम है वीलैंड इंटरमीडिएट, ठीक है, ऐसा होता है। क्लियर? तो पहले generation of electro electrophile, generation of electrophile, फिर इलेक्ट्रोफाइल का अटैक हो गया और फिर एरोमेटिसिटी रीगेन हो गई, removal of H plus. Clear है एकदम? वेरी गुड, बहुत बढ़िया। ठीक, अब चलते हैं directive influence of the group पर, ध्यान से देखना जरा। अगर मैं directive influence of the group की बात करूं तो रिंग पर कोई ऐसा ग्रुप लगा दो जो प्लस एम नेचर का हो। प्लस एम क्या करता है, इलेक्ट्रॉन को डोनेट करता है, तो यहां माइनस क्रिएट करेगा ऑर्थोपैरा पर, ठीक। अगर यहां माइनस क्रिएट करेगा इसका मतलब ये क्या हो गया, ऑर्थोपैरा डायरेक्टिंग, इलेक्ट्रोफाइल को तो मजा आ गया, तो प्लस एम वाले ऑर्थोपैरा डायरेक्टिंग। और अगर मैंने यहां माइनस एम ले लिया तो ये क्या करेंगे, ये इलेक्ट्रॉन खींचकर ऑर्थोपैरा पर प्लस क्रिएट करेंगे, तो बाय डिफॉल्ट मेटा पर ज्यादा डेंसिटी हो जाएगी, तो ये मेटा डायरेक्टिंग हो जाएंगे। तो प्लस एम वाले ऑर्थोपैरा डायरेक्टिंग और माइनस एम वाले मेटा डायरेक्टिंग। क्लियर है एकदम? ठीक। जैसे एक सवाल देख लो, मान लो तुम्हें इसका, ठीक है, और इसका नाइट्रेशन कराना है, इसका नाइट्रेशन कराना है, ठीक है। आइए NO2 plus मैंने दे दिया, तो आप मुझे बताएं मिथाइल क्या होता था, बताओ जरा फटाफट से बोलो। मिथाइल होता था प्लस एम ऑर्थोपैरा डायरेक्टिंग, ये क्या है माइनस एम मेटा डायरेक्टिंग, तो NO2 plus आ जाएगा, एक बार ऑर्थो पर और एक बार पैरा पर, ठीक है। और इन दोनों में मेजर कौन सा होगा, जब कभी भी अल्काइलेटेड बेंजीन आपके पास हो, पहले से ही अल्काइल ग्रुप हो, तो पैरा मेजर होता है, क्यों, स्टेरिक हिंड्रेंस से।
ठीक। और यहां सी एच हो गया बेटा माइनस एम, और अगर माइनस एम है तो क्या होगा ये मेटा डायरेक्टिंग, एक ही बनेगा इसमें तो, है ना, क्लियर। तो ये कहानी है directive influence of the group की। आगे बढ़े, क्या हम आगे बढ़ सकते हैं? चलो भाई बहुत बढ़िया। एडिशन रिएक्शन होती है कुछ बेंजीन की, वो देख लो। एक तो क्या होता है बेंजीन हाई टेम्परेचर और हाई प्रेशर पर, high temperature and high pressure पर हाइड्रोजिनेट भी हो जाता है ये, है ना। तो ये रिएक्शन एक्सेस में हो जाती है, साइक्लोहेक्सेन बन जाएगा पहली एडिशन। और दूसरा होता है गमेक्सेन फॉर्मेशन। अगर मैं Cl2 के साथ सनलाइट ले लूं, क्या Cl2 access में ले लूं, है ना, एक्सेस लिखा हो सकता है, तीन मोल लगते हैं वैसे, और सनलाइट ले लूं तो क्या होगा? तो ये सारे पाई बॉन्ड ब्रेक होकर क्या बना देगा, Cl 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 Cl। इसका नाम है गामा BHC, बेंजीन हेक्साक्लोराइड, है ना। गामा मतलब इसके आइसोमर होते हैं आठ, तो उसमें से गामा वाला एक आइसोमर होता है, वो इंसेक्टिसाइड की तरह काम करता है, बेटर देन डीडीटी होता है ये। या गामा ट्रिपल सिक्स, ट्रिपल सिक्स क्यों? इसके मॉलिक्यूलर फॉर्मूले में C six H six C L six है, है ना, इसलिए गामा ट्रिपल सिक्स, है ना। या इसका नाम लिंडेन भी है, या इसका नाम गमेक्सेन भी है, है ना, ठीक है। तो ये एडिशन रिएक्शन है आपकी। क्लियर? क्लियर है? हम्म, आगे बढ़े। अरे भैया अभी तो भाई जोश ठंडा कैसे हो गया, पेपर है भाई तुम्हारा। चलो भाई कुछ सवाल आपके सामने आ रहे हैं, पेश है पहला क्वेश्चन। इसकी रिएक्शन आपको करानी है सोडा लाइम से। ए बनाओ, बना दे फटाफट से, है ना। और सोडा लाइम के बाद आपको इसमें डालना है क्या, B R two F E, B बनेगा, और इसका डायरेक्ट नाइट्रेशन कराना है, ठीक है। बताइए क्या लग रहा है जल्दी से। सोडा लाइम क्या करेगा भाई, CO2 फेंक देगा बाहर, बेंजीन बना देगा, और बेंजीन का ब्रोमिनेशन तो PHBr bromobenzene, और यहां COH माइनस एम ग्रुप है तो यहां NO2 प्लस जो आएगा वो क्या करेगा, मेटा नाइट्रो बेंजोइक एसिड बना देगा। सही है एकदम, मेटा डायरेक्टर है ना, क्लियर है एकदम, क्या बात है, बहुत बढ़िया, वेरी नाइस, सही है आपके, वाह।
हेलो एल्केन्स और हेलो एरीन्स स्टार्ट कर रहे हैं बेटा अपन। एल्कोहल से पहली मेथड ऑफ प्रिपरेशन है, देखो जरा, फ्रॉम एच एक्स कर रहा हूं मैं, है ना। एच एक्स से अगर मैं कराऊंगा तो आर ओ एच की रिएक्शन सेम वैसी है जैसे अभी अल्कीन में एक पढ़ के आए हो ना, वैसे ही है। एच एक्स लाए तो तुम्हें क्या करना है, इसको प्रोटोनेट वाटर निकाल देना, कार्बोकेटाइन बना लेना, रीअरेंज पॉसिबल, अगर पॉसिबिलिटी होगी बेटा तो रीअरेंज करा देना, रीअरेंज इफ पॉसिबल, पॉसिबिलिटी तो रीअरेंजमेंट कराओ, और अगर रीअरेंज हो गया तो बस यहीं क्या जोड़ देना, एक्स माइनस, क्या बन जाएगा आर एक्स। बहुत सिंपल है। जैसे एक सवाल देख लो, मान लो आपको ऐसा दिया है, इसकी रिएक्शन करा दो आप किसके साथ, एच सी एल के साथ, बताइए क्या बनेगा, फटाफट से, फटाफट से बताइए क्या बनेगा, क्या होने वाला है। यहां H प्लस आएगा, प्रोटोनेट होगा, ये निकल जाएगा, यहां प्लस आ जाएगा, पांच की रिंग और इसके बाहर प्लस, रिंग एक्सपांशन हो जाएगी, इसके बाद छह की रिंग बन जाएगी और यहीं क्या जुड़ जाएगा, Cl माइनस। चेक कर लो आप एक बार, रिंग एक्सपांशन हो जाएगा ना, ठीक है, बहुत सही, वेरी नाइस, ठीक है। तो ये कहानी है। तो एच एक्स के साथ ये रिएक्शन हो गई, ऐसा बन गया। अगला देखो जरा, पी एक्स थ्री के साथ रिएक्शन कराओ आप आर ओ एच की। आर ओ एच की रिएक्शन अगर तुम पी एक्स थ्री से कराओगे बहुत आसान है। क्या करना है देखो, आपको बस ओ एच हटाकर क्या लगा देना है, एक्स, नो रीअरेंजमेंट, सीधा आर एक्स, नो रीअरेंजमेंट। रीअरेंजमेंट सिर्फ एच एक्स में होता है जिसमें कार्बोकेटाइन बनता है, ठीक है। बाकी बाई प्रोडक्ट अगर आपसे पूछ लेंगे तो यहां H three P O three by product आता है, ठीक है। आप चाहो तो ऐसे याद कर सकते हो, R O H, R O H, R O H तीन बार लिख लो, और यहां लिख लो आप कैसे, पी एक्स एक्स एक्स, ठीक है। यहां से आप H three P O three निकाल दो, ठीक है, ऐसे याद कर सकते हो। या कभी अगर ये नहीं लिखा होगा तो रेड फॉस्फोरस एक्स टू भी यही काम करता है, पी एक्स थ्री ही देता है, है ना, ठीक है, क्लियर। तो आपको डायरेक्ट ओ एच हटाकर क्या लगा देना है, एक्स लगा देना है, ये बाई प्रोडक्ट ऐसे निकाल सकते हो आप, कोई रीअरेंजमेंट नहीं। अगला देखो पी एक्स फाइव अगर आप कराओगे तो भी सेम यही कहानी है जैसा आपने पीछे किया था। क्या क्या करोगे, ओ एच हटाकर एक्स लगा दोगे, क्या आ जाएगा आर एक्स। इसमें by product P O C L three, sorry P O X three X है ना, प्लस एच एक्स भी बनेंगे। कैसे निकाल सकते हो आप ऐसे, R O H P X three ऐसे लिख लो, दो एक्स ऐसे लिख लो, ये और ये ऐसे ब्रेक कर दो, R X H X P O X three बन गया डायरेक्ट, नो रीअरेंजमेंट, किसी भी प्रकार का कोई भी रीअरेंजमेंट नहीं होने का, ठीक है।
क्लियर है? चाहे तुम्हारा पी एक्स थ्री हो चाहे पी एक्स फाइव हो, ठीक है। अगला देखना जरा, अगर एसओ एक्स थ्री कराया, अगर मैं एक्स की जगह सी एल कर दूं तो ये एसओ सी एल टू बन जाएगा और इसका नाम डार्जन्स रिएक्शन हो जाता है, ठीक है। और ये बेस्ट मेथड ऑफ प्रिपरेशन है क्योंकि एसओ टू और एच सी एल गैसियस प्रोडक्ट होते हैं। जैसे एक रिएक्शन करके बता रहा हूं, आर ओ एच की रिएक्शन अगर मैं कराऊं किसके साथ, एसओ सी एल टू के साथ, तो क्या बनेगा, R C L, no rearrangement, plus O two escape out, H C L escape out, तो प्योर मिल जाएगा आपको, है ना। तो अगर आपको इसके प्रोडक्ट निकालने हैं तो जैसे तुमने पी एक्स फाइव का किया था वैसे ही लिख लो। कैसे, एसओ सी एल टू, ऐसा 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 ऐसा, देखो बन गया, ठीक है। ये बेस्ट होता है, लिख लो, बेस्ट मेथड ऑफ प्रिपरेशन है ये, ठीक है। अल्केन से चलेंगे अपन, अल्केन से चलेंगे तो हेलोजिनेशन ऑलरेडी कवर हो गया अपना, कहां पर, हेलोजिनेशन में, ठीक। रीड रिएक्शन देख लो जरा, आर एच की रिएक्शन होती है S O C L two sunlight, S O two C L two sunlight के साथ, ठीक है, सल्फ्यूरिल क्लोराइड। तो यहां से एच हटाकर क्या लगा दो, सी एल, ठीक है। एच हटाकर आपको क्या लगाना है, सिर्फ सी एल लगाना है, फ्री रेडिकल के थ्रू होता है वैसे, लेकिन डायरेक्ट ध्यान रखो। अल्कीन वाली रिएक्शन आप ऑलरेडी पढ़ चुके हो, कैसे, एक क्वेश्चन दिखा देता हूं मैं आपको, अरे याद करो अभी इस टाइप के क्वेश्चन किए थे ना, अल्कीन से आप कर चुके हो, जैसे आपने कराया एच सी एल के साथ रिएक्शन, एच बी आर पेरोक्साइड के साथ रिएक्शन, एच आई के साथ रिएक्शन, इस टाइप के है ना। क्या होगा बताओ, इसमें और इसमें कार्बोकेटाइन से, और इस वाले में एंटीमार, इसमें एंटीमार, बाकी इसमें कार्बोकेटाइन से, बढ़ा लो ऐसा। यहां प्लस आएगा, अभी तो कोई रीअरेंजमेंट नहीं हो रहा तो यहीं सीएल लगा देंगे और यहां आई लगा देंगे और एंटीमार में यहां पर बीआर लगा देंगे। देखो क्लियर है, तो एंटी मार्कोनी में यहां पर बीआर लगा देंगे, क्लियर। तो ये कहानी है। अल्कीन से चलोगे तो आप ऐसे चल लोगे, पढ़ चुके ये रिएक्शन अल्कीन में। हेलोजन एक्सचेंज में आप दो पढ़ते हो, एक पढ़ते हो क्या, फिंकेलस्टीन और एक स्वार्ट्ज। फिंकेलस्टीन रिएक्शन क्या होती है और स्वार्ट्ज रिएक्शन क्या होती है, कल आई थी स्वार्ट्ज रिएक्शन, है ना, स्वार्ट्ज प्लस एंटीमार आया था एक साथ कंबाइन करके। फिंकेलस्टीन में क्या होता है, halogen exchange, R X X यहां पर क्या है आपका, सी एल बी आर, ठीक है। इसकी रिएक्शन तुम एन ए आई एसीटोन से करा दो NaI के साथ यहां एसीटोन भी ले सकते हो, या एसीटोन के अलावा सॉल्वेंट में आप डीएमएसओ ले सकते हो, डाइमिथाइल सल्फॉक्साइड, ठीक है। डीएमएसओ ऐसा दिखता है और एसीटोन ऐसा दिखता है। क्या करोगे, सिंपल है, यहां से NaX निकाल दो, क्या बन गया RI, no rearrangement, direct SN2 reaction होती है। अभी एक खैर पढ़ाऊंगा मैं आगे आपको SN2, है ना। स्वार्ट्ज रिएक्शन में क्या होता है, RX की रिएक्शन होती है और यहां पर फ्लोराइड बनाने के काम आती है ये। यहां इनऑर्गेनिक फ्लोराइड ले सकते हो, AgF या SbF3, ठीक है, या COF3 इस टाइप के, या Hg2F2, ठीक। तो X हटाकर क्या कर देना आप, F लगा देना। halogens को एक्सचेंज करना है, कोई रीअरेंजमेंट नहीं, कुछ भी नहीं, है ना। तो यहां से आप AgX निकाल दो, अगर मैं Ag ले लेता हूं, बाकी और लोगे तो आप बस सिंपल आपको रिप्लेस करना है, ठीक है। क्लियर क्लियर, चलो भाई, तो ये कहानी है फिंकेलस्टीन स्वार्ट्ज। सवाल कर लो, कल वाला कुछ कुछ तो मुझे याद है, ऐसा कुछ था, ठीक है, मैं कुछ उससे मिलता जुलता ही दे देता हूं आपको। ऐसा था और इसमें कराना था एच बी आर पेरोक्साइड या सनलाइट भी ले सकते हो, पेरोक्साइड की तरह काम करता है वो भी फ्री रेडिकल के थ्रू। और इसके बाद COF3। चलो भाई, चलिए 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 चलिए, आइए, क्या करेंगे इसमें, क्या करेंगे इसमें, पहले ऐसा बनेगा फर्स्ट के बाद, इस वाले बीआर को तो छेड़ने का नहीं, रेजोनेंस में जा रही है ये तो। यहां आएगा बीआर, HBr anti Markovnikov, ठीक है, और इसके बाद यहां से बीआर हटाकर COF3 क्या करेगा, फ्लोरीन लगा देगा, ठीक है, सही ना एकदम। तो इसको मैं अगले स्टेप में बढ़ा देता हूं, एक स्वार्ट्ज रिएक्शन हो जाएगी, नीचे तो होगी नहीं यहां क्योंकि लोन पे रेजोनेंस में, चेक कर लो, ठीक है, ठीक है एकदम। तो ये कहानी है, चलें आगे बढ़े। हेलो एल्केन की प्रॉपर्टी पढ़ लो जरा, इधर फटाफट से आओ। हेलो एल्केन की प्रॉपर्टी की बात करें तो न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन देख लें जरा। दो टाइप की रिएक्शन होती है, ऊपर वाली SN1 है और नीचे वाली SN2 है, दिख रहा है ये, देखो जरा, इसको मैं क्या बोल दूंगा थोड़ी देर के लिए, ध्यान से देखना जरा। ये आर हो गया, ये एक्स हो गया, ये न्यूक्लियोफाइल हो गया। क्या हो रहा है, ये यहां से पहले लीविंग ग्रुप निकल रहा है, जब ये लीविंग ग्रुप निकल जाएगा, जगह खाली हो जाएगा, तो ये बैठ जाएगा न्यूक्लियोफाइल, ठीक। यहां पर क्या हो रहा है, ये इसको डरा रहा है कि भागो, तो यहां ट्रांजिशन स्टेट बन रही है, है ना। यहां खाली हो रहा है पहले, तो यहां कार्बोकेटाइन बन रहा है, क्लियर है एकदम, है ना। तो ये भाग रहा है, ये SN2 है, SN1 है, देख लो आप गौर से। पहले यहां लीविंग ग्रुप निकलता है, खाली जगह होती है, फिर ये बैठता है। यहां पर पहले क्या हो रहा है, ये अटैक कर रहा है और भाग रहा है, ठीक है।
ठीक। तो अगर मैं S N one S N two को समझाऊं आपको तो ध्यान से देखना जरा। आर एक्स में क्या हो रहा था, ध्यान से देखो। पहले क्या होता है, आर एक्स का बॉन्ड ब्रेक होता है, कैसे, ऐसे ऐसे, ध्यान से देखना जरा, रिवर्सिबल होता है, स्लो स्टेप होता है। आर प्लस और एक्स माइनस बनेगा, पहले ये ब्रेक होगा आर एक्स, ठीक है। और बेटा ब्रेक होने के बाद सेकंड स्टेप में यहां न्यूक्लियोफाइल आएगा, क्या बनेगा, आर एन यू बनेगा। ये दो स्टेप की रिएक्शन होती है। देखो कार्बोकेटाइन के थ्रू चलना पड़ता है आपको, ठीक है। तो यहां पहले आपको कार्बोकेटाइन के थ्रू चलना है, फिर जाकर उसके बाद न्यूक्लियोफाइल बनेगा एस एन वन में, ठीक है। इससे रिलेटेड पॉइंट देखो क्या है, दो स्टेप की रिएक्शन है, पहला स्टेप फॉर्मेशन ऑफ कार्बोकेटाइन, दूसरा step attack of nucleophile. Carbocation बनता है, एकदम सही। फर्स्ट स्टेप रेट डिटरमाइनिंग है, ये भी सही बात है, है ना, क्योंकि कार्बोकेटाइन बनना है ना। पॉसिबिलिटी ऑफ रीअरेंजमेंट बिल्कुल कराओ, क्योंकि कार्बोकेटाइन बन रहा है। रेट क्या होता है, सिर्फ और सिर्फ आर एक्स पे डिपेंड करती है, इसलिए इसका नाम एस एन वन है, है ना। रेट ऑफ रिएक्शन कार्बोकेटाइन की स्टेबिलिटी पर, जो आप पढ़ चुके हो जीओसी में, और लिविंग एबिलिटी पर भी डिपेंड करती है रेट ऑफ रिएक्शन। अगर आयोडीन हुआ तो आसानी से भाग जाएगा ना, ठीक है, क्लियर। तो ये सारे पॉइंट एस एन वन से रिलेटेड हैं। अगर मैं स्टीरियो केमिस्ट्री की बात करूं, ध्यान सुनना, एस एन वन की स्टीरियो केमिस्ट्री ध्यान से देखो जरा। मेरे पास कुछ ऐसा अल्काइल हैलाइड है, मान लो मेरे पास यहां बी आर लगा है, ठीक है, यहां एच लगा दिया, यहां मिथाइल लगा दिया और यहां इथाइल लगा दिया, ठीक है, ध्यान से देखना जरा। पहला स्टेप आप जानते हो क्या होता है, पहला स्टेप होता है बी आर निकलना। तो जो कार्बोकेटाइन है वो तो प्लेनर होता है, ठीक है, तो मैंने यहां एच लगा दिया, यहां एम ई लगा दिया, यहां ई टी लगा दिया, और कार्बोकेटाइन प्लेनर ऐसा हो गया, ट्राइगोनल प्लेनर होता है। बी आर हट गया, कार्बोकेटाइन बना। अब कार्बोकेटाइन के पास दो चॉइस हैं न्यूक्लियोफाइल के आने की, ठीक है, न्यूक्लियोफाइल के आने की दो चॉइसेस हैं। कैसे? कार्बोकेटाइन का लोब तो ऐसा होगा, पी ऑर्बिटल जो खाली होगा कार्बन के पास, तो ये यहां से जुड़े या यहां से जुड़े, दोनों चॉइस हैं और इक्वल चॉइस हैं, है ना। तो अगर मैं इस तरफ जोड़ता हूं तो जहां से बी आर निकला था उसके अपोजिट न्यूक्लियोफाइल को जोड़ूंगा तो आपको ऐसा दिखेगा अपोजिट साइड से, और सेम साइड से ही जुड़ेगा तो आपको ऐसा दिखेगा। इसका मतलब क्या है, दोनों की चॉइस तो बराबर बराबर है, इसका मतलब 50% ये बनेगा और 50% ये बनेगा, और ये दोनों एक दूसरे के क्या हैं, एनेंशियोमर हैं। अगर मैं एक को डी बोलूंगा तो दूसरे को एल बोल दूंगा, चाहे आप इसको डी बोलो चाहे आप इसको डी बोलो, लेकिन एक को डी बोला तो दूसरे को एल, क्योंकि आपको थोड़ी पता देख के, आप तो पोलरीमीटर में डाल के चेक करोगे ना कि डी है कि एल है। लेकिन हाँ इतना पक्का है कि डी प्लस एल बनेगा, मतलब क्या बनेगा यहां पर, रेसमिक मिक्सचर बनता है। क्या बनेगा, रेसमिक मिक्सचर बनेगा, ठीक है, डी प्लस एल का फिफ्टी फिफ्टी परसेंट। क्लियर? ठीक है, तो ये कहानी है। एनेंशियोमर बनेगा, एनेंशियोमर पेयर को ही तो आरएम बोलते हो तुम, अभी बताया तो था, ठीक है, ठीक है, बहुत बढ़िया। तो इसकी स्टीरियोकेमिस्ट्री में रेसमाइजेशन होता है, ठीक। आगे चलते हैं, एस एन टू में क्या हो रहा था याद करो जरा। एस एन टू रिएक्शन में आपका न्यूक्लियोफाइल अटैक कर रहा था और फिर लीविंग ग्रुप भाग रहा था, मतलब ये वन स्टेप में ही होगा। इसको हम ऐसे दिखाएँगे, देखो न्यूक्लियोफाइल बेटा बैक साइड से अटैक करेगा, क्यों? फ्रंट में तो इसके पास लोन पेयर है और न्यूक्लियोफाइल के पास भी तो इलेक्ट्रॉन है, रिपल्सन होगा, तो ये बैक साइड से अटैक करेगा और कुछ ऐसा होगा, न्यूक्लियोफाइल इसके साथ ट्रांजिशन स्टेट डेवलप करेगा, किसके साथ? आर एक्स के साथ। और एक बार ट्रांजिशन स्टेट डेवलप हो गई, ठीक है, तो उसके बाद क्या बनना है, फिर प्रोडक्ट बनना है, ठीक है। तो क्या बनेगा, एन यू आर, और क्या निकल जाएगा, एक्स नेगेटिव, ठीक। तो ये दो स्टेप की रिएक्शन दिख रही है, लेकिन ऐसी नहीं होती। ट्रांजिशन स्टेप को हम अलग से काउंट नहीं करते, इस पूरे को ही हम वन स्टेप बोल देंगे, ठीक है। तो वन स्टेप की रिएक्शन है ये, ठीक है, ध्यान रखना। क्लियर? तो ये वन स्टेप रिएक्शन है, न्यूक्लियोफाइल अटैक करता है। इसके पॉइंट देखो, ये पॉइंट एस एन वन के हैं, मैं एस एन वन को ही एडिट करके एस एन टू लिख देता हूं यहां पर। देखो ये एस एन वन के हैं, मैंने इसलिए ले आया ताकि मैं कंपेयर करा के यहां लिख दूं। देखो एस एन टू का क्या पॉइंट बनेगा, पहला पॉइंट एस एन वन दो स्टेप थी, ये कितने स्टेप की है, वन स्टेप। दूसरा point, carbocation formation, no intermediate formation, no intermediate formation, carbocation carbanion free radical जैसा कुछ नहीं बनता। फर्स्ट स्टेप इज आरडीएस, यहां तो एक ही स्टेप है, वही आरडीएस है, एक ही तो स्टेप है, वन स्टेप रिएक्शन है, है ना। Possibility of rearrangement, no rearrangement, no rearrangement, ठीक है। अगला rate is equal to K substrate into nucleophile, क्यों? क्योंकि ये एस एन टू है, दोनों चीजों पे डिपेंड करेगी। रेट ऑफ रिएक्शन क्या है, स्टेबिलिटी ऑफ सी प्लस, यहां रेट ऑफ रिएक्शन क्या है, inversely proportional to steric hindrance, जितना ज्यादा बल्कीनेस उतनी कम रेट। और अगर मैं सिक्स पॉइंट देखूं तो सेम है रेट ऑफ रिएक्शन इसका वाला, क्यों? यहां भी तो लीविंग एबिलिटी पे ही डिपेंड करेगा ना, R I, R B R, R C L और आर एफ, ठीक है। तो मैंने एस एन वन से ही कंपेयर करा के एस एन टू के लिख दिए। क्लियर है? क्लियर? आगे बढ़े, ठीक। चलो भाई ये कहानी हो गई इसकी।
हाँ, अब इसकी स्टीरियोकेमिस्ट्री के बारे में बात कर लेंगे। क्या बात करेंगे, आइए देखिए जरा। मेरे पास मान लो ऐसा लिखा है, यहां एक्स लगा दिया, यहां एच, यहां डी और यहां टी, ठीक है। तो अब जो न्यूक्लियोफाइल अटैक करेगा वो तो बैक साइड से अटैक करेगा ना, बैक साइड से आएगा न्यूक्लियोफाइल। तो कैसा दिखेगा आपको, ऐसा दिखेगा। यहां न्यूक्लियोफाइल, यहां डी, जिस डायरेक्शन में एक्स है उसके अपोजिट जोड़ देना, यहां एच और यहां टी, ठीक है। तो क्या हुआ, न्यूक्लियोफाइल ने इस पर अटैक किया और ये निकल गया, ठीक। तो इसको बोलते हैं अपन, जैसे क्या हुआ, इसका जो कॉन्फ़िगरेशन था उसका उल्टा हो गया, तो इसका नाम है इन्वर्जन, ठीक है। यहां पर क्या हो गया, इन्वर्जन, ठीक है, जिसको वाल्डन इन्वर्जन भी बोलते हो आप, ठीक है। तो न्यूक्लियोफाइल ने बैक साइड से अटैक किया, इसका मतलब एक्स के अपोजिट डायरेक्शन में न्यूक्लियोफाइल जोड़ दोगे तो डी ऑटोमेटिकली राइट आ जाएगा, ठीक। हंड्रेड परसेंट इन्वर्जन होगा, हंड्रेड परसेंट, ठीक है। चलो भाई, कुछ रिएक्शंस हैं एनसीईआरटी की रिएक्शन ध्यान रखनी पड़ेंगे आपको, देख लो जरा एक बार। जैसे अगर रिएजेंट तुम्हारा NaOH या KOH है तो न्यूक्लियोफाइल OH माइनस होगा और आपका सब्स्टिट्यूशन किसका हो जाएगा, ROH बन जाएगा, RX से। ये सब RX की तो रिएक्शन है, SN1 SN2। Water होगा तो ROH बन जाएगा, ठीक है। वाटर यहां न्यूक्लियोफाइल होता है। NaOR में RO डैश बन जाएगा, NaI में I माइनस आएगा, RI बन जाएगा। ये सब ऐसी सिंपल रिएक्शन। अमोनिया लाओगे RNH2 बन गया, वन डिग्री अमीन लाओगे टू डिग्री अमीन बन जाएगा, भाई सब्स्टिट्यूशन हो रहा है ना। टू डिग्री लाओगे थ्री डिग्री बन जाएगा। देखो KCN लाओगे CN माइनस आएगा, RCN बनेगा। AgCN डालोगे AgCN आएगा, RNC बनेगा। ध्यान रखना ये थोड़ी इंपॉर्टेंट है, अभी अलग से बताऊंगा अभी। KNO2 AgNO2 देखोगे तो यहां पर यह आएगा आपका, यहां K नहीं लिखा इन्होंने, लिख लो K plus O minus NO2 ऐसा आएगा, और यहां AgNO2 में RNO2 आएगा, ठीक। सिल्वर सॉल्ट लोगे तो एस्टर बन जाएगा, LAH ले लोगे तो RH बन जाएगा, है ना। आर डैश नेगेटिव ले लोगे तो यही अटैक करके आरआर बना लेगा। तो ये सब आप देख लो एक बार, है ना, देख लेते हैं एक बार। अब इनमें से जो इंपॉर्टेंट है वो ये है, ठीक है, इनके बारे में डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है। ध्यान से देखना जरा, ध्यान से देखना जरा। पहले मैं आपको ये ये बता, चलो पहले ये बताता हूं कौन कौन सी रिएक्शन SN1 SN2 नहीं करती, फिर मैं KNO2 AgNO2 वाला बता दूंगा, है ना। SN1 SN2 रिएक्शन कौन सी नहीं करती हैं, ठीक है। ये शायद मैंने लिख भी रखा था यहां पे, देखना पड़ेगा। SN1 SN2 कौन सी नहीं, चलो लिख ही देता हूं। एक तो आपका अल्काइल फ्लोराइड हो गया लीविंग ग्रुप की वजह से, ये SN1 SN2 रिएक्शन नहीं करेगा, है ना। और अगर तुम्हारा हेलोजन रेजोनेंस में आ गया, partial double bond character develop हो गया, देखो, तो ये नहीं करेगा, इस टाइप से हो या इस टाइप से हो, है ना। ब्रिज हेडेड वाला नहीं करेगा। ब्रिज हेडेड पोजीशन कौन सी होती है, ये वाली और ये वाली, इन दोनों में से कहीं भी आप हेलोजन लगा दो ये भी नहीं करेगा, ठीक है। ये पुअर लिविंग ग्रुप की वजह से इसका लोन पे रेजोनेंस में तो पार्शियल डबल बॉन्ड की वजह से ये भी नहीं करेगा, ये भी नहीं करेगा, और वो ब्रिज हेड की वजह से नहीं करेगा, ठीक है।
क्लियर? ये कहानी है। अब मैं आपको यह बता देता हूं, जरा एक बार देख लो ध्यान से। KCN, AgCN, AgNO2, KNO2 किसमें क्या बनता है? देखो अगर ऐसा है तो K plus CN minus, और CN minus कैसा है? C ट्रिपल बॉन्ड N, यहां माइनस और यहां लोन पेयर। देखो इन दोनों में ज्यादा अच्छा न्यूक्लियोफाइल कौन सा है? नेगेटिवली चार्ज वाला, चार्ज डेंसिटी ज्यादा है, लोन पेयर तो खैर दोनों पे ही है, नेगेटिव वाला ज्यादा अच्छा है। तो Cl हटाकर यहां क्या बनेगा? CN। ऐसा क्यों हुआ आपसे रीजन पूछेंगे तो KCN क्या है बेटा? आयनिक है। अगर KCN आयनिक है तभी तो ऐसा बनेगा CN माइनस, और ऐसा बनेगा तो CN से कार्बन से ही तो अटैक होगा CN के, है ना। AgCN में ये तो कोवेलेंट है, अगर ये कोवेलेंट है तो अब तो कार्बन पे लोन पेयर बचा ही नहीं। यस, अब किस पर लोन पेयर है? नाइट्रोजन पे है, तो नाइट्रोजन से अटैक होगा, इसका मतलब यहां पर NC बनेगा। ठीक, सिमिलर यहां पर भी है, ये क्या है? कोवेलेंट है, और ये क्या है? आयनिक है। अगर आयनिक है तो K प्लस और O minus single N double bond O ऐसा दिखेगा। बताओ कौन सा अच्छा? नेगेटिवली चार्ज वाला अच्छा न्यूक्लियोफाइल। ठीक है, तो ये ऐसा दिखेगा और क्या बनाएगा ये? कहां से अटैक होगा? ONO से अटैक होगा, ऑक्सीजन से होगा ना, क्यों? ज्यादा अच्छा न्यूक्लियोफाइल है। जबकि यहां पर तो क्या हो गया? Ag, अब ऑक्सीजन का नेगेटिव चार्ज खत्म हो गया, अब तो नाइट्रोजन पे लोन पेयर बचा है, तो ऑक्सीजन पे भी, लेकिन अब दोनों न्यूट्रल हो गए ना, तो अब ये आसानी से दे देगा, तो क्या बन जाएगा इसमें? NO2 बन जाएगा। बात समझ में आई? तो ये आयनिक और कोवेलेंट के होने की वजह से खेल हो रहा था ये। यहां CN क्यों आता है, यहां NC क्यों आता है, ये आयनिक है, ये कोवेलेंट है। यहां नाइट्राइट क्यों बनता है, यहां नाइट्रो क्यों बनता है, क्योंकि यहां पर ये आयनिक है, ये कोवेलेंट है। ठीक है, क्लियर? क्लियर है एकदम? चलो भाई बहुत बढ़िया। SN1 वर्सेस SN2 की रिएक्शंस देख लो, वो डिफरेंस देख लो क्या होते हैं। रेट लॉ में क्या होता है? यूनिमोलिकुलर, बाईमोलिकुलर। बिग बैरियर का मतलब आप कैसे डिसाइड करते हो? कार्बोकैटायन स्टेबिलिटी से और यहां स्टेरिक हिंड्रेंस से। ठीक, अल्काइल हैलाइड 3 डिग्री 2 डिग्री 1 डिग्री चलेगी, यहां 1 डिग्री 2 डिग्री 3 डिग्री चलेगी। न्यूक्लियोफाइल यहां वीक में काम हो जाएगा, क्यों? SN1 में रेट किस पे डिपेंड करती है? सबस्ट्रेट पर। SN2 में दोनों पे डिपेंड करती है, ध्यान रखना, SN2 में दोनों पे डिपेंड करती है, तो न्यूक्लियोफाइल स्ट्रॉन्ग चाहिए। सॉल्वेंट की बात करें तो यहां प्रोटिक होना चाहिए और यहां सॉल्वेंट क्या होना चाहिए? ए प्रोटिक होना चाहिए। यहां पर क्या होता है? रेसमाइजेशन, और यहां पर इन्वर्जन। भाई रिटेंशन प्लस इन्वर्जन रेसमाइजेशन ही तो बोलोगे, है ना। और यहां क्या होता है? इन्वर्जन। ठीक है, तो ये SN1 SN2 का डिफरेंस हो गया। ठीक है, क्लियर एकदम। आगे चलते हैं, method of preparation of halo arenes पर चलते हैं। ठीक है, ध्यान से देखेंगे जरा, हेलो एरीन्स की मेथड ऑफ प्रिपरेशन करनी है तो बहुत आसान है। देखो जरा, ये तो हम पढ़ चुके हैं ना ईएसआर अभी बेंजीन में, तो बेंजीन की रिएक्शन आप करा दो किसके साथ?
किसके साथ? X two in presence of Fe, haloarene बन जाएगा। देखो बेंजीन पर ये क्या है, X प्लस आएगा ना, अगर X प्लस आएगा तो ऐसा दिखेगा, है ना। अब यहां पर अगर तुमने आयोडीनेशन ले लिया तो आयोडीनेशन रिवर्सिबल होता है, ठीक है, और आयोडीनेशन में आइसोटोपिक इफेक्ट ऑब्जर्व होता है सल्फोनेशन और आयोडीनेशन में। तो इसकी रेट होती है सी सिक्स एच सिक्स, फिर डी लगा दो, फिर टी लगा दो, है ना। ये क्या होता है इसमें, जब तुम मैकेनिज्म मैंने आपको पीछे बताई थी, पहले इलेक्ट्रोफाइल अटैक करता है फिर H निकलता है, तो H की जगह D और T अगर आ जाए तो आयोडीनेशन में second step rate determining step होता है, और सल्फोनेशन में भी तो ये ऑर्डर हो जाता है। नाइट्रेशन वगैरह में और फ्रीडल क्राफ्ट रिएक्शन में और ब्रोमिनेशन में फर्स्ट स्टेप आरडीएस होता है, फर्स्ट स्टेप में सीएच बॉन्ड ब्रेक नहीं होता है। मैकेनिज्म में अभी थोड़ी देर पहले बताई थी जो है ना। तो ये कहानी है, इस तरीके से आप बना सकते हो हेलोजिनेशन में, है ना। क्लियर। आयोडीनेशन रिवर्सिबल है, अगर आप उसको फॉरवर्ड कराना है तो एच एन ओ थ्री और एच आई ओ थ्री डाल दो तो काम हो जाता है, दोनों में से कुछ भी डाल सकते हो, ठीक है। आगे बढ़े, सैंडमेयर रिएक्शन होती है, ध्यान से देखेंगे जरा, याद करो जरा सैंडमेयर रिएक्शन, ये तो सबको याद होती है, बड़ी इंपॉर्टेंट रिएक्शन है, है ना। सैंडमेयर रिएक्शन में क्या होता है, पहले मेरे पास क्या होता है, एनिलीन होता है, ठीक है। इसके एक स्टेप पहले की बता रहा हूं। एनिलीन क्या करता है, एनिलीन का डायजोटाइजेशन होता है N A N O two plus H C L zero से पांच डिग्री सेंटीग्रेड, ठीक है। क्या बनता है यहां पर, P H N two plus और सी एल माइनस। अब इसकी वेरियस रिएक्शन होती है, ठीक। सैंडमेयर में ऐसे ऐसे ऐसे, देखो अगर मैं इसकी रिएक्शन कराऊं C U C L H C L के साथ, C U B R H B R के साथ और C U C N K C N के साथ, ठीक है, C U C N K C N के साथ, तो यहां पर क्या करना है, ये पूरा का पूरा ग्रुप उड़ा देना, ये ये पूरा ग्रुप हट जाएगा और यहां से सी एल लगा दो, पी एच सी एल बन जाएगा, यहां से बी आर लगा दो, पी एच बी आर बन जाएगा, यहां से सी एन लगा दो, पी एच सी एन बन जाएगा, ठीक है। तो सैंडमेयर रिएक्शन ये होती है डायजोनियम क्लोराइड की, ये इसका नाम है डायजोनियम क्लोराइड, ये बड़ी इंपॉर्टेंट रिएक्शन है, ध्यान रखना। इसकी रिएक्शन होगी तो ये बन जाएगा आपका, ठीक है, इसको बोलते हैं सैंडमेयर रिएक्शन। क्लियर, ठीक है, चलें आगे बढ़े। इसी से मिलती जुलती गैटरमैन रिएक्शन है, कैसे, ध्यान से देखो। Diazonium chloride P H N two plus C L minus, अगर मैं वहां पर ऐसा कर दूं C U plus H C L ले लूं और C U plus H B R ले लूं, अब मैं सी यू सी एल वगैरह नहीं ले रहा है ना, ठीक है, आप चाहो तो यहां पर ऐसा भी लिख सकते हो C U two C L two, C U two B R two, क्योंकि सी यू प्लस वन में एग्जिस्ट करता है ना, सी यू टू के फॉर्म में, सी यू सी एन तो ऐसे एग्जिस्ट करता है, है ना। आपकी इच्छा यहाँ C U two C L two लिख सकते हो, C U two B R two, कोई दिक्कत नहीं है, है ना। चलो भाई इधर आओ, C U plus H C L, C U plus H B R, क्या बनेगा, ये पूरा का पूरा हटा देना, क्या लगा देना, यहां से सी एल इस जगह से और यहां से बी आर, इसका नाम गैटरमैन रिएक्शन होता है, ठीक है, इसका गैटरमैन रिएक्शन नाम होता है। एक है बाज सीमेन रिएक्शन, ध्यान से देखना जरा। बाज सीमेन रिएक्शन में क्या होता है, डायजोनियम क्लोराइड की ही रिएक्शन है ये भी। अगर तुम एच बी एफ फोर लेते हो, ठीक है, अगर तुम एच बी एफ फोर लेते हो, ठीक है, तो क्या होता है यहां पर H C L N two उड़ा दो, या एक काम करो पहले यहां से एच सी एल उड़ा दो, है ना, एच बी एफ फोर है, यहां से एच सी एल उड़ा दो, तो पहले तुम्हें ऐसा दिखता है P H N two plus B F four minus, ऐसा दिखेगा। अब तुम यहां पर हीटिंग कराओगे तो ध्यान रखना एच बी एफ फोर के साथ हीट कराना पड़ता है। हीट कराओगे तो यहां से बी एफ थ्री निकाल दो, एफ माइनस का अटैक करा के एन टू निकाल दो, तो पी एच एफ आ जाएगा, एन टू निकल जाएगी और बी एफ थ्री भी निकल जाएगी, ऐसा, ठीक है। तो ये वाला होता है फॉर फ्लोरिनेशन, ध्यान रखना ये फ्लोरिनेशन के लिए, अगर एरोमेटिक तुम्हें फ्लोरिनेशन करना है, है ना, तो इसको बाज सीमेन रिएक्शन बोलते हैं। क्लियर है एकदम, ठीक है। अगली एक रिएक्शन यहां पर होती है बेंजाइन मैकेनिज्म, जो मैं आपको बताना चाह रहा हूं, है ना। एक मैकेनिज्म है बेंजाइन, उसको मैं प्रॉपर्टीज में इंक्लूड कर लेता हूं यहां पे। प्रिपरेशन खत्म हो गई आपकी, है ना। एक रिएक्शन और है, वो भी लिख देता हूं यहां पे। अगर तुम्हें आयोडीनेशन कराना है, है ना, तो कैसे कराओगे, P H N two plus C L minus, अगर मैं इसकी रिएक्शन के आई से करवा दूं, ठीक है, अगर मैं इसकी रिएक्शन के आई से करवा दूं तो क्या बन जाएगा, पी एच आई बन जाएगा। एन टू उड़ा दो और यहां से के सी एल निकाल दो, ठीक है, तो पी एच आई बन जाएगा। क्लियर है एकदम, ऐसा दिखेगा, ठीक। तो ये कहानी हो गई आपकी सैंडमेयर, गैटरमैन, बाज सीमेन और ये सारा हो गया, ठीक है। चलो भाई बहुत बढ़िया। हम्म, हेलो एरीन्स की कुछ प्रॉपर्टी है, ठीक। आइए जरा बेंजाइन मैकेनिज्म को थोड़ा डिस्कस कर लेते हैं। न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन, एलिमिनेशन एडिशन बोलते हैं या साइन सब्स्टिट्यूशन बोलते हैं। देखो जरा क्या होता है। अगर मेरे पास क्लोरोबेंजीन है, ठीक है, ध्यान से देखना, मेरे पास यहां क्लोरोबेंजीन है और इसकी रिएक्शन मैं करवा दूं N A N H two liquid ammonia में, है ना, तो सबसे पहले N A N H two आता है, Na plus N H two minus, यहां से H plus को उड़ाएगा क्योंकि बेस है ये, तो ये बेस यहां से H plus उड़ाएगा, ठीक है, ये दोनों इलेक्ट्रॉन यहां आएंगे, ऐसा दिखेगा, यहां नेगेटिव आ गया और ये लोन पेयर बॉन्ड पेयर में कन्वर्ट हो गया, इसको निकाल देगा, ठीक है। तो कैसा दिखेगा, ऐसा दिखेगा, ये ऐसा ट्रिपल बॉन्ड यहां हो गया, ऐसा, इसी का नाम है बेंजाइन, ठीक है। बेंजाइन में ध्यान रखना पुअर ओवरलैपिंग होती है sp2 hybrid orbital की, ध्यान रखिएगा। देखो अगर मैं बेंजाइन में ऐसे दिखाऊं इस तरीके से, तो यहां sp2 और यहां sp2, ये पुअर ओवरलैपिंग ऑफ sp2 है। प्योर पी से पाई नहीं बनता, यहां हाइब्रिड से पाई बनता है। Poor overlapping of sp2 sp2 hybrid orbital. तो अगर तुमसे कोई बेंजाइन में पूछ ले कितने कार्बन sp2 hybrid है, सारे छह के छह, है ना। अब क्या होगा इसके बाद, यहां पर NH2 माइनस आएगा, ठीक है। अब यहां NH2 माइनस फिर से आएगा और अब ये अटैक करेगा, तो NH2 माइनस का अटैक मैं यहां करा रहा हूं, ये दोनों इलेक्ट्रॉन यहां शिफ्ट करवा रहा हूं, ठीक है। कहीं भी करा सकते हो, आइडेंटिकल है, है ना। ऐसा दिखेगा, यहां NH2 और यहां माइनस, और अब इसके बाद अमोनिया से इसको लिक्विड अमोनिया भी लेते हो ना, H प्लस दिलवा दो तो ऐसा दिखेगा, ठीक है, ये ऐसा दिखेगा, ठीक है। ये होती है बेंजाइन मैकेनिज्म। क्लियर? देंगे बेटा, ब्रेक देंगे, चिंता मत करो, ब्रेक भी देंगे, पढ़ लो पहले अभी, ठीक है। तो इस टाइप से मैकेनिज्म इसकी होती है। अगला है ईएस ऑफ हेलोबेंजीन। देखो जरा, अगर मुझे क्लोरोबेंजीन का कराना, ध्यान रखना ऑलवेज पैरामेजर क्लोरोबेंजीन में, और हेलोजिनेशन में क्या करोगे, बहुत आसान है। देखो ये आपके पास ऐसा है और इसका तुम हेलोजिनेशन करा रहे हो, क्या X two plus F E X three F E ले लो, क्या देगा ये एक्स प्लस कहां लगाओगे, ऑर्थो पैरा, ठीक है, पैरा मेजर, ठीक है, मैं ऐसे लिख देता हूं, ऑर्थो प्लस पैरा बनेगा, पैरा मेजर, ये मेजर तो ये माइनर, आप बना लेना स्ट्रक्चर। नाइट्रेशन में क्या करोगे, NO2 प्लस लाओगे क्लोरोबेंजीन की, हम्म, H N O three plus H two S O four, क्या कॉन्सेंट्रेटेड, क्या करोगे, NO2 प्लस दोगे, एक ऑर्थोक्लोरो बनेगा, मतलब ऑर्थो नाइट्रोक्लोरोबेंजीन और एक पैरा, पैरा मेजर, ठीक है, ये तो आप लगा ही लोगे ऑर्थो पैरा पर, है ना, सिंपल है एकदम। यहां स्टेरिक हिंड्रेंस वाले फैक्टर से आंसर है। चलो भाई अगला, सल्फोनेशन में देखो जरा, एक ऑर्थो एक para, para major, Cl H two S O four या, अ, S O three plus H two S O four लिख सकते हो आप, है ना, fuming H two S O four, ortho plus para, para major, S O three H लगता है इसमें, है ना। इधर फ्रीडल क्राफ्ट में आ जाओ, Cl, अगर अल्काइलेशन के लिए लोगे तो RCl एनहाइड्रस AlCl3 और असाइलेशन में RCOCl एनहाइड्रस AlCl3, ठीक है। यहां भी क्या होगा, ऑर्थो प्लस पैरा, यहां भी ortho plus para, para major, ठीक है, ध्यान रखना। क्या जुड़ेगा, यहां आर जुड़ेगा, अगर रीअरेंजमेंट की पॉसिबिलिटी है तो रीअरेंजमेंट करा के जोड़ेंगे, है ना। यहां क्या जुड़ेगा, आरसीओ प्लस जुड़ेगा, ठीक है। मेटा नहीं बनेगा, अरे भाई सीएल क्या है, हेलोजन, हेलोजन क्या है, प्लस एम, प्लस एम क्या करता है, ऑर्थो पैरा डायरेक्टिंग, मेटा नहीं बनेगा इसमें, है ना, ऑर्थो पैरा डायरेक्टिंग होता है, ठीक है।
अगली रिएक्शन है नास। नास मतलब न्यूक्लियोफिलिक एरोमेटिक सब्स्टिट्यूशन, ठीक है बेटा। ब्रेक देंगे अभी आपको थोड़ी देर बाद, है ना, पहले ये हेलो एरीन्स खत्म कर लेते हैं बस, फिर alcohol ether phenol carbonyl amines खत्म, कार्बोक्सिलिक एसिड वगैरह। एनएस पे चलते हैं, न्यूक्लियोफिलिक एरोमेटिक सब्स्टिट्यूशन क्या होता है यहां ध्यान से देखना जरा। पहली रिएक्शन आपकी होती है डाउज प्रोसेस, ठीक है, नास में पहली है डाउज प्रोसेस। क्या होता है यहां, क्लोरोबेंजीन की अगर मैं रिएक्शन आपसे बोलूं नॉर्मल कंडीशन में तो नहीं होती है, क्यों? क्योंकि सीएल का लोन पेयर रेजोनेंस में इन्वॉल्व है, तो ये होती है स्पेसिफिक कंडीशन में। आप एनएओएच के साथ रिएक्शन कराओ और फिर एसिडिफाई कर दो, ठीक है, ठीक, 300 एटीएम 623 केल्विन के आसपास होता है यहां कंडीशन, है ना, मतलब हाई टेम्परेचर हाई प्रेशर आप अप्लाई कर दो। तो जब तुम ये रिएक्शन कराओगे तो पहले OH माइनस आएगा, Cl को उड़ा देगा, फिनॉल बन जाएगा, है ना। लेकिन मीडियम बेसिक है तो फिनॉल और NaOH react ना करें, इसलिए एसिडिफाई करा देते हैं। तो ये कहानी है, नॉर्मल कंडीशन में काम नहीं होगा ये, है ना, लेकिन स्पेशल कंडीशन में रिएक्शन हो जाएगी, डाउस प्रोसेस इसको बोलते हैं, ठीक है। सेकंड क्या है? सेकंड है nitro substituted, nitro substituted, nitro substituted chloro benzene ये काम कर सकते हैं, क्योंकि NO2 minus है में इतना खींचेगा इतना खींचेगा कि partial double bond character develop नहीं होने देगा और रिएक्शन हो जाएगी। जैसे ध्यान से देखना, अगर नाइट्रो सब्स्टिट्यूटेड की बात करूं मैं, ठीक है, जैसे अगर मान लो मैंने पैरा पे लगा दिया, तो अगर नाइट्रो ऑर्थो और पैरा पर है, ध्यान रखना मेटा पे नहीं चलेगा, ऑर्थो पैरा पर है ना, मेटा पर तो काम ही नहीं करेगा उसका माइनस एम, तो ऑर्थो पैरा पर है तो काम हो जाएगा, है ना। अगर मैं OH माइनस लाऊं या कोई भी न्यूक्लियोफाइल लाऊं तो क्या होगा, Cl हट जाएगा, क्या आ जाएगा, OH आ जाएगा, Cl हट जाएगा और क्या आ जाएगा, OH आ जाएगा। इस तरीके से ये ऑर्थो और पैरा पर ही गेम होगा, ध्यान रखना, ठीक। क्यों होगा? क्योंकि इसका स्ट्रॉन्ग माइनस है माइनस आई होता है, और इतना स्ट्रॉन्ग माइनस है माइनस आई होता है कि इस Cl का सिंगल बॉन्ड कैरेक्टर ही रखेगा, पार्शियल डबल बॉन्ड ब्रेक कर देगा, ठीक है, ठीक है। चलें आगे बढ़े। तो ये कहानी है, Cl हटेगा, OH माइनस अटैक कर देगा नाइट्रो सब्स्टिट्यूटेड में, इसको बोलते हैं न्यूक्लियोफिलिक एरोमेटिक सब्स्टिट्यूशन, ठीक है। इसकी आप छोटी सी एक मैकेनिज्म देख लीजिए फटाफट से, कैसे रिएक्शन होती होगी, ठीक है। यहां Cl और यहां मैंने NO2 लगा दिया, ठीक है। मैं OH माइनस को लाया तो OH माइनस क्या करता है, यहां अटैक करेगा, ये बॉन्ड टूटेगा, तो OH माइनस अटैक करके Cl direct नहीं निकालेगा, है ना, पहले वो वो बॉन्ड तोड़ेगा जो वीक होगा, और pi bond easy to break than sigma, सबको पता है, ठीक है, ऐसा दिखेगा। अब ये जो NO2 minus है ये लोन पेयर बॉन्ड पेयर में कन्वर्ट होकर Cl को निकाल देगा, ठीक। तो इस तरीके से सब्स्टिट्यूशन होता है। और ये जो रिएक्शन है ये कितने स्टेप की रिएक्शन है, दो स्टेप की, ठीक है, ध्यान रखिएगा।
दो स्टेप की रिएक्शन है, है ना, दो स्टेप की रिएक्शन है, तो टू स्टेप रिएक्शन हो गई है, सही बात है। कार्ब एनायन बन रहा है इसमें, कार्ब एनायन बन रहा है। तीसरा, अगर यहां तुमसे रिएक्टिविटी पूछ ले तो ये ध्यान रखना पीएच एफ की ज्यादा हो जाएगी, क्यों, यहां पर लीविंग एबिलिटी से नहीं कार्ब एनायन की स्टेबिलिटी से चलना है, स्लो स्टेप है ना, फॉर्मेशन ऑफ कार्ब एनायन, ठीक है। और ये A R S N two बोलते हो तुम इसको, मैकेनिज्म को A R S N two. Normal S N two one step होती है, A R S N two two step होती है। P H F, P H C L, P H B R और पी एच I, ये होता है। नॉर्मल एस एन टू में क्या होता है, उल्टा होता है, वहां आर आई का ज्यादा होता है क्योंकि वहां लीविंग एबिलिटी से आंसर आता है, यहां एनायन की स्टेबिलिटी से चलना है तुम्हें, ठीक है। और क्या हो गया, स्टेप हो गया, कार्बेनाइन हो गया, बस हो गया, और क्या। हाँ, ये जो एनायन है ये रेजोनेंस स्टेबलाइज भी है, तो कैसा दिखेगा आपको, रेजोनेंस स्टेबलाइज है तो ये एनायन ऐसे घूमेगा, ऐसे घूमेगा, ऐसे घूमेगा, इधर तक जाएगा, तो ये एनायन ऐसे घूमते घूमते यहां तक आएगा। OH है और क्या है, Cl है, और यहां क्या है, NO2 है। इसका नाम है मीजनहेमर कॉम्प्लेक्स। जैसे तुम्हारे उसका नाम वीलैंड इंटरमीडिएट था, इसका नाम है मीजनहेमर कॉम्प्लेक्स। तो ES में वीलैंड और इसमें मीजनहेमर, ठीक है। तो ये कहानी है इसकी, समझ गए बात को, मैकेनिज्म टू स्टेप कार्बेनाइन रिएक्टिविटी। चलें आगे, हो गया रिवाइज, वेरी नाइस। अगला देखो जरा, कभी कभी आपसे लीविंग एबिलिटी भी पूछा जा सकता है। Stronger is the conjugate acid, higher will be the leaving ability. बहुत सिंपल सा क्वेश्चन होता है, जितना स्ट्रॉन्ग कॉन्जुगेट एसिड होगा उतनी ज्यादा लीविंग एबिलिटी। मान लो यहां पर कोई लीविंग ग्रुप मैंने लगा दिया, ठीक है, और रिएक्शन तुम्हारी हो रही है, ये आर प्लस बना, ये एल जी माइनस बना, ठीक है, ऐसा समझाने के लिए। तो इसको क्या करो, एच प्लस दे दो, एसिड बनेगा। आप जितना स्ट्रॉन्ग ये एसिड होगा उतना अच्छा लीविंग ग्रुप होगा, ठीक। जैसे एक एग्जांपल समझाता हूं, आर एफ और आर सी एल, इसमें कंपेयर कराना है, ठीक है। क्या निकलेगा, यहां से एफ माइनस निकाल दो, यहां से सी एल माइनस निकाल दो, इसको एच प्लस दे दो और इसको एच प्लस दे दो, क्या बन रहा है, एच एफ बन रहा है, यहां क्या बन रहा है, एच सी एल बन रहा है। इन दोनों में से अच्छा एसिड कौन सा है, एच एफ पुअर होता है, टॉप टू बॉटम एसिडेशन बढ़ती है ना, ये एसिडिक स्ट्रेंथ का ऑर्डर हो गया, जो अच्छा एसिड वो अच्छा लीविंग ग्रुप, मतलब सी एल माइनस की लीविंग एबिलिटी ज्यादा किससे, एफ माइनस से। आप बॉन्ड एनर्जी से भी कर सकते थे इसको, लेकिन मैंने समझा दिया आपको। मान लो इसके अलावा और कोई ग्रुप आएगा तो ऐसे करना है, ठीक है, लीविंग एबिलिटी, ठीक, क्लियर, ठीक है, ये कहानी है। चलो कुछ फटाफट से सवाल कर लो तुरंत, आइए फिर आपको ब्रेक देंगे, फिर अल्कोहल स्टार्ट करेंगे। R O H towards S N two, sorry R O R towards S N two, S N two में बताओ ये क्या है, वन डिग्री, ये क्या है, टू डिग्री, आंसर क्या है बताओ जल्दी फटाफट से बोलो, इन दोनों में से क्या आएगा, ए ज्यादा होगा किससे, बी से। अगला बोलो, यहां आयोडीन, यहां क्या है, क्लोरीन, आयोडीन की लिविंग एबिलिटी ज्यादा होती किससे, क्लोरीन से, ठीक है।
क्लियर, बहुत आसान है। अगला देखो, compare rate of reaction toward S N one, क्या करोगे? बी आर हटा के प्लस लगाओगे, बी आर हटा के प्लस लगाओगे, बी आर हटा के प्लस लगाओगे, ठीक है। 3 डिग्री, 2 डिग्री, 1 डिग्री, यहां भयंकर रेजोनेंस, 3 रिंग का, यहां 2 रिंग का, यहां 1 रिंग का, क्या आंसर आएगा? ये एस एन वन पूछा है, कार्बोकेटाइन से आंसर करते हैं, ठीक है, एकदम करते जाओ फटाफट फटाफट, देख लो आंसर आ जाना चाहिए। आइए जरा, एन ए आई एसीटोन क्या करेगा इसमें? सी एल हटा देगा, आई आ जाएगा, आई ले आओ, कोई रीअरेंजमेंट वगैरह नहीं करना, ठीक। C H three C L है और ये न्यूक्लियोफाइल है, ये अटैक करेगा, ये निकल जाएगा, एस एन टू रिएक्शन, इसको विलियमसन ईथर सिंथेसिस बोलते हैं, अपन ईथर में भी पढ़ेंगे, है ना। एनिसोल बन जाएगा इसमें, क्या बन जाएगा? एनिसोल। अगला एक्वस के ओ एच में कभी भी हो बेटा एस एन टू रिएक्शन होती, ध्यान रखना। के प्लस ओ एच माइनस आएगा, बी आर हट जाएगा, यहां ऐसा आ जाएगा। चेक कर लो, आप लोगों ने बना लिए होंगे, ठीक है, ठीक है, क्लियर, वेरी नाइस, बना लिए होंगे आपने। अगला, इससे केसीएन की रिएक्शन करानी है, क्या करोगे? सीएन माइनस आएगा, ये निकल जाए। केसीएन आयनिक है, आयनिक में क्या होता है? सीएन आता है, ठीक है, कोवेलेंट में एनसी आता। अगला, अल्कीन से प्रोपीन से ये बनाना है, कैसे बनेगा? प्रोपीन से ये बनाना है, बताओ कैसे बनेगा? अभी तो अपन ने एचबीओ नहीं पढ़ी, हाइड्रोबोरेशन ऑक्सीडेशन, वरना डायरेक्ट कर सकते थे। मैं आपको इसका अल्टरनेटिव बताता हूं। एचबीआर परऑक्साइड कर दो तो ऐसा बन जाएगा एंटीमार, और इसके बाद आप इसका क्या कर दो, एक्वस केओएच कर दो, ठीक है। बाकी हम इसका डायरेक्ट एच बी ओ बी कर सकते हैं, आगे जब अपन पढ़ेंगे तब, है ना। इसमें आ जाओ, इसमें क्या करना है, पहले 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 एच एक्स कर दें, सही है, या एक काम करो सबसे बढ़िया एसओसीएल टू कर दो, एसओसीएल टू कर दो, सीएल मिलेगा। अब आप क्या कर दो इसका केसीएन, सही है एकदम, एसओसीएल टू से ओएच हटकर सीएल आ जाएगा और केसीएन सीएन लगा देगा। चेक कर लो जरा, ठीक है, क्लियर है एकदम। डायरेक्ट आप यहां केसीएन नहीं ले सकते क्योंकि अल्कोहल है ना, अल्कोहल में थोड़ी सब्स्टिट्यूशन होता है। चलें आगे, बहुत बढ़िया, वेरी नाइस। अगला, वाटर के साथ रिएक्शन करानी है, ये 3 डिग्री है, एस एन वन होगी, एस एन वन होगी तो दो प्रोडक्ट बनते हैं एनेंशियोमर पेयर, जहां बी आर है वहां ओएच आ जाए, जहां बी आर है वहां ओएच आ जाए, या इसका एक क्या बन जाए एनेंशियोमर, सही ना, या इसका एनेंशियोमर बन जाए इस तरीके से, मतलब रेसमिक मिक्सचर बनेगा, ठीक, क्लियर, बहुत बढ़िया। अगला सवाल, Na के साथ पहले एसिड बेस रिएक्शन होगी, ये माइनस ये प्लस, वो एसिड बेस नहीं मतलब एसिड प्लस मेटल रिएक्शन, क्या बनेगा? सॉल्ट। कैसा दिखेगा? ऐसा, ये H है, ये Me है, ये ईटी है, ये O माइनस है। अब इसका यहां अटैक करा दो, क्या होगी? SN2। लेकिन अल्काइल हैलाइड कायरल नहीं है तो हम ऑप्टिकल एक्टिविटी पे कमेंट नहीं करेंगे, ये तो कायरल कार्बन है, ये ऐसा ही रहेगा, ठीक है। बस सिंपल आप मिथाइल को चिपका दो, ठीक है, कोई इन्वर्जन मत बोल देना यहां पर पागलपने में, क्योंकि अल्काइल हैलाइड जब कायरल होती तब इन्वर्जन होगा ना, रिएजेंट में कायरलिटी हो उससे इन्वर्जन कर लेना देना नहीं है, है ना।
इधर आ जाओ, Na plus I minus, Br को हटाना है, अपोजिट लगाना है, तो एम ई ऊपर कर देना, आई नीचे कर देना, ठीक है, अपोजिट करना है, इन्वर्जन करना है ना, ऐसा दिखेगा, ठीक, एस एन टू है ना ये, ठीक है। कैसे पता लगा रहे हैं एस एन टू? जहां भी एक्चुअल नेगेटिव चार्ज वाला न्यूक्लियोफाइल है, न्यूट्रल न्यूक्लियोफाइल ना हो, चार्ज न्यूक्लियोफाइल, वो एस एन टू करेगा, ठीक है, क्लियर। आगे बढ़े, अगला सवाल Na plus C N minus. आप देखो एग्जैक्ट नेगेटिव चार्ज वाला न्यूक्लियोफाइल एस एन टू करेगा, एस एन टू करेगा तो यहां पर डार्क में बी आर है, तो बी आर का अपोजिट प्लेन लगा दो, मतलब डैश में लगा दो, क्या सी एन लगेगा, NaCN KCN में आयनिक है ना, और डार्क में क्या आ जाएगा H, NaCN KCN ionic है ना, ठीक है। यहां आ जाओ, इसका लोन पेयर रेजोनेंस में है, इसका लोन पेयर रेजोनेंस में नहीं है, तो सीएन आएगा, यहां अटैक करेगा, ये निकलेगा, ठीक है। तो यहां कैसा दिखेगा आपको, ऐसा दिखेगा, ये सीएन और यहां क्या आएगा बी आर, बी आर नहीं छेड़ने का, पार्शियल डबल बॉन्ड कैरेक्टर में डेवलप हो रहा है। अगला सवाल K plus S H minus, देखो जरा, इसका लोन पेयर रेजोनेंस में, इसका लोन पेयर रेजोनेंस में नहीं है, तो एस एच माइनस यहां अटैक कर देगा और ये आई निकल जाएगा। ऊपर वाले आई को छेड़ने का नहीं, क्यों? क्योंकि वो पार्शियल डबल बॉन्ड कैरेक्टर में आराम से व्यवस्थित बैठा हुआ है, एस एच आएगा, देखो, ठीक है। अगला N S H, Na plus, S H minus, F और सी एल में अच्छी लीविंग एबिलिटी किसकी? नॉर्मल एस एन टू है, ए आर वाली तो है नहीं, तो सी एल हटा दो, और सी एल हटाओगे तो एस एच लगाओगे, ऐसे दिखा देना अपोजिट में, S H H H, F को नहीं छेड़ने का, ठीक है, क्लियर एकदम, वेरी नाइस, बहुत बढ़िया, सही जा रहे हो। अच्छा ये S N one S N two वाले जो मैंने आपको समझा रहा था ना, वो यहां पर लिखे हुए हैं मैंने, ठीक है, देख लो जरा, ये पार्शियल डबल बॉन्ड कैरेक्टर की वजह से, ठीक है, या इसके साथ ये भी आ जाए C H two double bond C H single C H, है ना, ये भी पार्शियल डबल बॉन्ड कैरेक्टर की वजह से इन्वॉल्व है। आर एफ में पुअर लिविंग ग्रुप है, ये ब्रेड रूल है, है ना। ब्रेड रूल क्या कहता है, ब्रिज हेड पर एस पी टू पॉसिबल नहीं है, ठीक। चलो भाई अब इनमें बताना है तुम्हें एस एन वन है कि एस एन टू है। रिएक्टेंट देखो जरा, ये क्या है, थ्री डिग्री है, एस एन वन होगा, एस एन टू नहीं होगा, थ्री डिग्री है ना। ये क्या है, वन डिग्री है, एस एन वन नहीं होगा, एस एन टू होगा। अगला ये टू डिग्री है, ये भी होगा, ये भी होगा, बस ये वीक न्यूक्लियोफाइल में होगा, ये स्ट्रॉन्ग में होगा। वाटर तो ये, वाटर तो ये, OH माइनस तो ये, ठीक है। ये क्या है, इसका लोन पेयर रेजोनेंस में घूम रहा है, घूम रहा है मतलब ना तो ये और ना ही ये, ठीक है, क्लियर है एकदम।
ठीक, चलो भाई आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल इन दोनों में से बताओ जरा, इसमें एस एन वन नहीं होगा, एस एन टू होगा। कैसे बेटा? ये जो सी एल है ना, ये जो सी एल है, इसके पास वाला कार्बन, ये जो ग्रुप है, ये माइनस आई से खींचेगा, तो इस कार्बन पर पॉजिटिव चार्ज बढ़ाएगा, मतलब न्यूक्लियोफाइल को बुलाएगा कि तुम आओ और सीएल को भगाओ, ठीक है। तो वो तो एस एन टू वाला के खेल हुआ ना। अब आप बोलोगे सर एस एन वन क्यों नहीं? ध्यान से देखना, अगर मैं इसको ऐसे करता, एस एन वन सोचता, अगर मैं इसको एस एन वन सोचता तो प्लस मैं यहां बना लेता। आप बोलते सर प्लस सिंगल डबल, ये सबसे बड़ी गलती है जीवन की। कभी भी कीटोन के साथ कार्बोकैटायन रेजोनेंस नहीं दिखाता। क्यों? रेजोनेंस दिखाएगा तो ऑक्सीजन पे प्लस आ जाएगा, जो कि हाईली अनस्टेबल है, ठीक है। तो ये रेजोनेंस स्टेबलाइज नहीं है, रेजोनेंस स्टेबलाइज नहीं है, ध्यान रखना, रेजोनेंस स्टेबलाइज नहीं है, इसका मतलब एस एन वन से नहीं जाएगा, ठीक है, एस एन टू से जाएगा। इधर आ जाओ, अगर मैं ये निकाल दूं माइनस और ये प्लस, तो देखो यहां बैक बॉन्डिंग मिल गई, तो ये एस एन वन करेगा, लेकिन ये एस एन टू भी करेगा। क्यों? ये बैक बॉन्डिंग के साथ साथ ये माइनस आई नेचर का भी तो है, इसी जैसा काम करेगा, खींचेगा, तो यहां पर पॉजिटिव चार्ज मतलब पार्शियल पॉजिटिव बढ़ाएगा, न्यूक्लियोफाइल को बुलाएगा, ठीक। इधर आ जाओ, ये क्या है, टू डिग्री है, एस एन वन भी करेगा, एस एन टू भी करेगा, ठीक है, क्योंकि पीएच अगर यहां मैं ये तोड़कर प्लस बना दूं तो रेजोनेंस स्टेबलाइज और बाकी पीएच माइनस आई भी तो है साथ में, तो एस एन टू भी कर जाएगा, है ना। क्लियर है? तो ये कहानी है, समझ गया बात को? ठीक, और क्या बचा आपका? ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया, ठीक है। मैंने यहां लिख भी दिया ये अलग से कि ये पॉजिटिव नॉट रेजोनेंस स्टेबलाइज और ये S N one S N two दोनों देंगे, ठीक है, ये S N one S N two दोनों देंगे, है ना। चलो भाई, और क्या बचा? हम्म, अगला सवाल फटाफट से आइए। देखो अब ये कुछ क्वेश्चन है नास के, देखो nucleophilic aromatic substitution A R S N two के, देखना एनओ टू इस फ्लोरीन के पैरा पे लगा है, तो ये अटैक कर देगा, ये निकाल देगा, क्या बनेगा, क्या बनेगा बताएं जरा। यहां आ जाएगा ओ सी एच थ्री और यहां क्या आ जाएगा एनओ टू, चेक कर लो जरा एक बार। इधर देखो जरा, अमोनिया आएगा, ये एफ निकलेगा, लेकिन अमोनिया आएगा तो एन एच टू जुड़ेगा ना, एच एफ तो निकल जाएगा, तो ये एन एच टू, यहां एनओ टू और यहां एनओ टू, क्लियर एकदम, ठीक है, क्लियर एकदम, वेरी नाइस। अगला देखो जरा, अगर कभी रेट ऑफ रिएक्शन कंपेयर करवा ले तुमको A R S N two में, है ना, तो ये A R S N two की रेट ऑफ रिएक्शन का ऑर्डर होना चाहिए क्या, कि rate of reaction is directly proportional to number of nitro groups. और अगर नाइट्रो ग्रुप सेम है तो तुम्हें कैसे चलना है, ऑर्थो का ज्यादा और पैरा का कम, है ना, क्योंकि ऑर्थो पर माइनस आई ज्यादा लगेगा। तो number of nitro, if NO2 group same हो तो ऑर्थो की ज्यादा पैरा से, ठीक है। आ जाइए यहां देखिए जरा फटाफट से, यहां फ्लोरीन के रेस्पेक्ट में ये ऑर्थो पर लगा है, ये पैरा पर लगा है, ठीक है। इसको मैं वन लिख रहा हूं, इसको मैं टू लिख रहा हूं, इसको मैं थ्री लिख रहा हूं, इसको मैं फोर लिख रहा हूं, ठीक है। इतना तो कंफर्म है कि एक दो तीन चार में चार की तो सबसे कम है, सही है ना, चार की तो सबसे कम है। अब बचा कौन सा, वन टू और थ्री। थ्री वाले में दो NO2 लगे हैं, इस वाले में दो NO2 लगे हैं, टू वाले में सिर्फ एक ही NO2 लगा है, तो ये टू आ गया इसके बाद। अब वन और थ्री में आइए, इसके रेस्पेक्ट में ये कहां लगा है, इसके रेस्पेक्ट में ये ऑर्थो और पैरा, इसके रेस्पेक्ट में ये मेटा और पैरा। इसका मतलब ये वाला पीछे आएगा और वन वाला आगे आएगा। One three two four is the right answer, सही है एकदम, बहुत सही जा रहे हो। अगला बताएंगे, इसके रेस्पेक्ट में ये दोनों मेटा पर लगे हैं, इसके रेस्पेक्ट में ये कहां लगे हैं, ये पैरा पर लगा है, ये दोनों मेटा पर लगे हैं, और ये मेटा है और ये क्या है, पैरा है। मुझे एक बात बताओ, मुझे एक बात बताओ, पैरा पर यहां भी है, पैरा पर यहां भी है, ठीक है। तो सेकंड वाले का ज्यादा आना चाहिए, क्यों, और एडिशनल NO2 minus आई तो देंगे ना। उसके बाद थर्ड आना चाहिए, उसके बाद फर्स्ट आना चाहिए और उसके बाद फोर्थ आना चाहिए। Two three one four is the right answer. Check करो जरा, चेक करो, चेक करो। यहां पर पैरा के साथ दो मेटा का माइनस आई, यहां पैरा है जबकि यहां तो मेटा है। ये जो लिखा है ना नंबर ऑफ NO2 group, ये कहां पर, ऑर्थो कॉमा पैरा पर, ये ध्यान रखना, ऑर्थो पैरा पर होने चाहिए, ठीक है। टू थ्री वन फोर आना चाहिए आंसर। ऑर्थो पैरा पर माइनस एम पहले लगेगा ना, ये तो इंडक्टिव दिखाएंगे भाई, ये तो माइनस एम दिखा रहा है, ये दो इंडक्टिव दिखा रहे हैं भाई, है ना, ठीक है, क्लियर। चलो भाई अगला, compare rate of reaction, ESR में आ जाओ। अगर ईएसआर में रेट ऑफ रिएक्शन पूछ ले तो ध्यान से देखो, ये बेंजीन है, ये जो होता है ना, ये माइनस आई और प्लस एम दोनों होता है, माइनस आई डोमिनेट करता है तो ये खींच लेता है, ठीक है। ये क्या है, plus M due to plus H और प्लस आई है, ठीक है, प्लस एच इसका डोमिनेट करेगा तो ये इलेक्ट्रॉन डोनेट कर देगा। सबसे ज्यादा सी आएगा, फिर न्यूट्रल वाला ए आएगा, फिर उसके बाद बी आएगा। ध्यान रखना, सीएल के पास भले ही लोन पेयर हो लेकिन ये इलेक्ट्रॉन विड्रॉ करता है, मतलब ये ortho para directing but deactivating होता है, ठीक है। ऑर्थो पैरा डायरेक्टिंग भी तो होता है, ये अच्छी बात है, लेकिन रिएक्टिविटी के लिए तो तुम्हें इफेक्ट कंपेयर कराने पड़ेंगे ना। तो ortho para directing but deactivating है, ठीक है, ortho para directing but deactivating है, खींच लेगा ये इलेक्ट्रॉन, ठीक है। तो ये कहानी है, समझ गए बात, वेरी नाइस। वुर्ज रिएक्शन हम पढ़ चुके हैं, ठीक है, already done, already done, alkane में हमने पढ़ ली थी, ठीक। अगली कौन सी थी, फिटिक रिएक्शन। देखो वुर्ज जैसी ही है, क्या करना है, दो पीएच लगे हैं, आप क्या करो टू टाइम्स ऐसे लिख लो यार, PHX plus two N A plus X P H. क्या कर दो यहां से, एन ए एक्स निकाल दो, पच पच बन जाएगा, ऐसा ऐसा देखो दो बेंजीन आ जाएंगी। अल्मान रिएक्शन में कॉपर लगा दो, सेम यही है, पच पच, ठीक है, सी यू एक्स निकल जाएगा। वुड्स फिटिक में एक अल्काइल एक अराइल, क्या करना है, क्या करना है, पीएच उठाओ आर उठाओ जोड़ दो, एन एक्स निकालना है, अल्काइलेटेड बेंजीन बन जाएगी, ठीक है, बड़ी सिंपल सी रिएक्शन है, ठीक है। ग्रिग्नार्ड रिएजेंट देख लो जरा, आर एक्स की रिएक्शन एमजी ड्राई ईथर से होती है तो क्या बनता है, आर एम जी एक्स बनता है। ग्रिग्नार्ड रिएजेंट, ये माइनस, ये टू प्लस और ये माइनस। एसिड अगर है तो एच प्लस देगा, आर माइनस एच के साथ आर एच बना लेगा, एसिड बेस रिएक्शन, ठीक है। अगला सवाल देखो जरा, अगर ये है एमजी ड्राई ईथर के साथ तो ग्रिग्नार्ड रिएजेंट कैसा बनता है, ऐसा माइनस एमजीबीआर और जल क्या देता है, एच प्लस देता है, क्या बन जाएगा, ऐसा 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 ऐसा, ठीक है। पहले ग्रिग्नार्ड रिएजेंट फिर एच प्लस मिल जाएगा। अगर ऐसा लिखा है तो आर एम जी बी आर और डी टू ओ जैसा ही तो एच टू ओ है, ये है भी पानी पानी है, क्या बन गया आर डी टू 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 टू, ठीक है, क्लियर। ये कहानी है। कुछ पॉइंट हैं, आप एक बार रीड करेंगे मेरे साथ। क्या क्लोरोफॉर्म की O2 के साथ लाइट अगर डाल दिया आपने इस पर तो फॉस्जीन बनता है, ठीक है। डीडीटी का स्ट्रक्चर ये होता है, डाइक्लोरोडाइफिनाइल ट्राइक्लोरोइथेन, ठीक है। लाइट डालो तो ये बनता है, स्ट्रक्चर ऑफ डीडीटी ऐसा दिखता है। अगला डाइपोल मोमेंट की बात करें तो सी एच थ्री सी एल का ज्यादा, फिर एफ, क्यों? क्योंकि यहां पर क्यू इंटू डी का प्रोडक्ट ज्यादा होता है, केमिकल बॉन्डिंग वाली बात है ये, है ना। C H two C L two solvent की तरह यूज करते हो। C H I three antiseptic होता है, but antiseptic properties due to liberation of free iodine, I two निकलती है यहां पर, है ना, not due to iodoform itself, ध्यान रखिएगा। सी सी एल फोर क्या होता है, फायर एक्सटिंग्विशर में यूज करते हैं, रीड कर लेना। अल्कोहल, पंद्रह मिनट का ब्रेक, फिर चलते हैं हम अल्कोहल पर, ठीक है। अल्कोहल इधर फिनॉल फटाफट खत्म हो जाएगा। नमस्कार। <laughs> चलें आगे, ठीक है, वेरी गुड। पीडीएफ मिल जाएगी आपकी, एक बार रीड कर लेना आप ये पॉइंट जो मैंने बोले, है ना। चलो भाई मिलते हैं फिर फटाफट से।
करें स्टार्ट? क्या क्या लिखते रहते हो भाई तुम लोग। <laughs> चलो स्टार्ट करें। कुछ भी लिखते हो भाई, खाना खा रहे थे यार, टाइम लगता है गरम गरम रोटियाँ खाने में। चलो भाई स्टार्ट करते हैं एल्कोहल से, है ना। देखो अल्कीन से हम एल्कोहल बनाते हैं, ध्यान से देखना जरा। हाइड्रेशन कैसे होता है ये हम पढ़ चुके हैं अल्कीन में। एच थ्री ओ प्लस से कैसे, मेरे पास कोई अल्कीन है, इसकी रिएक्शन एच थ्री ओ प्लस से कराते हो। सबसे पहले क्या होता है बताओ, H प्लस आता है, ये टूटेगा ऐसे, कार्बोकेटाइन बनेगा। और कार्बोकेटाइन में आप रीअरेंजमेंट सोचोगे, फिर पानी पानी कर दोगे इसको, क्या बनेगा, आर ओ एच। यहां रीअरेंजमेंट जरूर सोच लेना एक बार, रीअरेंज इफ पॉसिबल, अगर पॉसिबिलिटी है तो रीअरेंजमेंट करवाएँगे, ठीक है, क्लियर है। चलो एचबीओ में क्या होता है, ये डायरेक्ट वाटर का addition with the help of antimar, ठीक है। रिएजेंट यहां होता है B two H six, T H F, H two O two O H minus. क्या करेगा, एंटी मार दो इसमें, क्या ऐसा दिखेगा? एंटी मार क्या कहता है, नेगेटिव पार्ट। देखो रिएजेंट का नेगेटिव पार्ट वहाँ जाएगा जहाँ ज्यादा एच है, ठीक है। ओएमडीएम में क्या होता है, H G O A C whole twice plus water then N A B H four. यहाँ वाटर का addition with the help of Markovnikov rule, है ना, तो ऐसा दिखेगा।
यहां क्या लगाना है, मार्कोनिकॉफ रूल लगाना है, ठीक है, डायरेक्ट कर देना, मार्कोनिकॉफ रूल लगाना है, ठीक है, क्लियर है। चलें आगे। तो ये कहानी हो गई आपकी क्या, हाइड्रेशन, है ना, एचबीओ, ओएमडीएम तीनों खत्म। अगर मैं रिडक्शन की बात करूं तो रिडक्शन कैसे होता है, कार्बोनाइल कंपाउंड से भी और कार्बोक्सिलिक एसिड से भी, है ना। कार्बोनाइल कंपाउंड अगर मेरे पास है तो सी डबल बॉन्ड हो, इसका पाई बॉन्ड तोड़ देना, कैसे, एच और एच से, रिडक्शन हाइड्रोजन से होता है, ठीक है। कैसा दिखेगा, सी एच ओ एच। अब यहां रिएजेंट आर क्या क्या ले सकते हो, यहां रिएजेंट आर आप एल एच ले सकते हो, आप एस बी एच ले सकते हो, आप एच टू एन आई ले सकते हो, ठीक। इसको L I L H four lithium aluminium hydride बोलते हैं, इसको सोडियम बोरोहाइड्राइड बोलते हैं, और H two N I hydrogenation आप जानते हो। तो पाई बॉन्ड ब्रेक कर देना एच एच से, ठीक है। कार्बोक्सिलिक एसिड अगर हुआ तो इसका भी रिडक्शन करा सकते हो, कैसे, यहां तुम एल एच ले सकते हो या बी टू एच सिक्स भी ले सकते हो, है ना, रिड्यूस कर देगा ये। पहले इस बॉन्ड को तोड़ो एच एच से और फिर इस पाई बॉन्ड को तोड़ो एच एच से, क्या बन गया, R C H two O H. तो ओ एच तोड़ देना और सी डबल बॉन्ड ओ भी तोड़ देना, ठीक है, क्लियर। आगे बढ़े, तो रिडक्शन रिएक्शन भी आप करवा सकते हो इसकी। अगला, ग्रिग्नार्ड रिएजेंट से भी तुम अल्कोहल बना सकते हो। जैसे मेरे पास सी डबल बॉन्ड ओ है, इसकी रिएक्शन तुम करा दो आर एम जी एक्स से, ठीक है, और वाटर इसमें डाल देते हैं, तो आर एम जी एक्स से आर माइनस आता है, वाटर से एच प्लस आता है। यहां तुम ऐसे तोड़ लो, ये माइनस ये प्लस, क्रॉस में जोड़ दो, कैसा दिखेगा ऐसा। या वाटर के अलावा आप यहां पर कोई भी प्रोटॉन का सोर्स ले सकते हो, जैसे एन एच फोर सी एल भी ले सकते हो, ठीक है, ठीक है, क्लियर। आगे बढ़े, very nice. Alcohol acidic nature के भी होते हैं, जैसे आर ओ एच के एसिडिक नेचर दिखाने वाली कुछ रिएक्शन है, ध्यान से देखना। सोडियम के साथ, N A N H two के साथ, एन ए एच के साथ, है ना।
NaOH के साथ, देखो NaHCO3 के साथ तो रिएक्शन होती नहीं है, क्यों? H2CO3 बनेगा और H2CO3 स्ट्रॉन्गर एसिड होता है, ये रिएक्शन में वीकर एसिड बनना चाहिए, तभी मैं RONA तो बनेगा। यहां क्या बनेगा? H2, कितना? हाफ मोल। यहां क्या बनेगा? ये प्लस H2, यहां अमोनिया बनेगा, ये वीकर एसिड है। यहां बनेगा ROH, sorry RONA plus H2O। अब देखना जरा, एल्कोहल में सिर्फ एक ही एल्कोहल ऐसा है जो ज्यादा एसिडिक होता है, मीथेनॉल, ठीक है। तो मीथेनॉल के मुकाबले वाटर वीक है, तो यहां ये रिएक्शन सिर्फ तभी होगी जब आर तुम्हारा क्या होगा? मिथाइल, बाकी और कोई एल्कोहल ये रिएक्शन नहीं देंगे, है ना। और NaHCO3 में तो H2CO3 बनता है, वो स्ट्रॉन्गर है, है ना। एस्टरीफिकेशन देख लो जरा एक बार, एसिड की रिएक्शन अल्कोहल के साथ in presence of acidic medium क्या होने वाला देखना। एसिड है, एसिड मतलब RCOH, तो एसिड से OH और अल्कोहल से H, क्या बनेगा? एस्टर। क्या आएगा? R C double bond O O R dash. Acid से अल्कोहल और अल्कोहल, एसिड से OH और अल्कोहल से H लेना है, ठीक है। एसिड से OH और अल्कोहल से H एस्टेरिफिकेशन में मीडियम क्या होता है? एसिडिक, ठीक, ठीक है। चलें आगे, तो ये कहानी है। अगली रिएक्शन देखो, देखो HX वाली हम पढ़ चुके हैं पहले ही एल्किल हैलाइड में, ये तीनों रिएक्शन हम पहले ही पढ़ चुके हैं, ठीक। डिहाइड्रेशन की बात करें तो डिहाइड्रेशन ऑफ अल्कोहल एक बार देख लो, वैसे ये भी पढ़ चुके हैं लेकिन ये इंपॉर्टेंट है तो एक बार फिर रिवाइज करा रहा हूं। कॉन्सेंट्रेटेड H2SO4 या H प्लस के साथ हीट, अल्कीन बनता है इसमें, है ना। और अल्कीन बनेगा तो more stable alkene is the major product, ध्यान रखना, मोर स्टेबल अल्कीन इसमें मेजर प्रोडक्ट होगा, ठीक है, क्लियर। तो ये कहानी है इसकी। आगे बढ़ते हैं। ऑक्सीडेशन रिएक्शन आपके लिए नई है, बहुत सारी तो पहले पढ़ चुके थे, ऑक्सीडेशन नहीं है। कैसे? अगर मेरे पास वन डिग्री अल्कोहल है, मेरे पास टू डिग्री अल्कोहल है और मेरे पास थ्री डिग्री अल्कोहल है, अगर मैं इसकी रिएक्शन माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट से कराऊं तो देखो थ्री डिग्री वाला तो रिएक्शन देता नहीं है, ठीक। माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट क्या होते हैं आपके वो देख लो। ये मिलेगा आपको पीसीसी, पीडीसी, कॉलिन्स रिएजेंट और जोन्स रिएजेंट। कौन सा? Jones reagent. इसके अलावा आप कॉपर के साथ भी हीट करा सकते हो, सिल्वर के साथ भी ले सकते हो, है ना। ये सब क्या करते हैं, वन डिग्री अल्कोहल को एल्डिहाइड में ऑक्सीडाइज कर देते, टू डिग्री को कीटोन में, है ना, माइल्ड है ना। तो C H two O H convert हो जाएगा सी एच ओ में, और सी एच ओ एच कन्वर्ट हो जाएगा सी डबल बॉन्ड ओ में, और थ्री डिग्री का नहीं होगा। लेकिन कॉपर एक काम कर देता है, कॉपर थ्री डिग्री अल्कोहल के साथ डिहाइड्रेशन कर देता है, कॉपर या सिल्वर, ठीक है। यहां पर अल्कीन फॉर्म कर देगा। कैसे? इसके रेस्पेक्ट में ये अल्फा, तीनों बीटा में से कोई भी ले लो, कॉपर ये स्पेशल केस है, है ना। बाकी सारे थ्री डिग्री के साथ कुछ नहीं करते हैं, है ना। क्लियर? कॉलिन्स रिएजेंट आप जानते हो क्या होता है? C R O three plus two pi. Jones reagent जानते हो क्या होता है? C R O three plus acetone, ये वाला जोन्स रिएजेंट, ठीक। पीसीसी पायरिडीनियम क्लोरोक्रोमेट और पीडीसी पायरिडीनियम डाइक्रोमेट, ऐसा, ठीक है। तो आपको क्या करना है, ध्यान से आप ऑब्जर्व करो ना रिएक्शन क्या हो रहा है। सी एच टू ओ एच से क्या बन रहा है, सी एच ओ, और सी एच ओ एच से क्या बन रहा है, सी डबल ओ। ऑक्सीडेशन हो, अल्कीन को छेड़ेगा नहीं, बेंजीन को छेड़ेगा नहीं। और अगर ऐसा लिखा है तो बेंजाल्डिहाइड बना लेगा। क्लियर एकदम? ठीक है, ये कहानी है, ठीक है। तो ये माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट ये सारे काम करते हैं। अब ऑक्सीडेशन में अगर मैं स्ट्रांग ले लेता, ये तो माइल्ड वाली बात हो गई है ना। अगर मैं स्ट्रांग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट ले लूं, स्ट्रांग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट कैसे, जैसे K M N O four acidified या हॉट, जैसे K two C R two O seven acidified या हॉट, जैसे C R O three plus H two S O four, Jones reagent का सेकंड वर्जन, जैसे कॉन्सेंट्रेटेड एच एन ओ थ्री, जैसे H two C R O four, ये सब स्ट्रांग होते हैं, है ना। क्या करते हैं ये वन डिग्री अल्कोहल को एसिड तक ले जाते हैं, ठीक है, टू डिग्री को कीटोन तक ले जाते हैं, लेकिन वन डिग्री को एसिड तक। तो ये क्या करेगा, R C H two H convert हो जाएगा बेटा आर सी ओ ओ एच में, और टू डिग्री वाला ये कीटोन तक ही रहेगा, थ्री डिग्री का ऑक्सीडेशन नहीं होगा, है ना। भाई वन डिग्री अल्कोहल से पहले एल्डिहाइड बनेगा और एल्डिहाइड के ऑक्सीडेशन से एसिड बन जाएगा, है ना। टू डिग्री सीधा कीटोन देगा, थ्री डिग्री नो रिएक्शन। ठीक है, बढ़िया रिवीजन हो जाएगा आज आपका, ध्यान से देखते रहना। क्लियर है? ठीक, चलें आगे। तो ये हो गया आपका स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। ठीक, कुछ सवाल कर लो इस पे, फिर अपन ईथर पे चलेंगे। करो जरा फटाफट से। इसकी रिएक्शन एच बी आर पेरोक्साइड से कराई, पुरानी रिएक्शन भी रिवाइज करवा दूंगा। ए बन गया aqueous K O H, then PCC, NaOH ले लो, बात बराबर ही है। पीसीसी और C R O three plus H two S O four, क्या बनेगा बताओ फटाफट से, है ना। बी के बाद क्या आएगा? सी, सी के बाद क्या आएगा? डी। वेरी गुड, करें जरा फटाफट। एच बी आर पेरोक्साइड क्या करता है बताओ, जल्दी बोलो। एच बी आर पेरोक्साइड क्या करता है? यहां एंटी मार्कोनी लगा देगा और फिर यहां ओ एच लगा देगा, ओ एच से क्या बन जाएगा? एल्डिहाइड, और स्ट्रॉन्ग में क्या बन जाएगा? एसिड। सही है आंसर, चेक कर लेना एक बार, चेक कर लो क्या आंसर आपके सही है। वेरी गुड, बहुत बढ़िया। तो ये कहानी है। अगला है ईथर। ईथर में देखें जरा डिहाइड्रेशन, ठीक है। अगर मैं ईथर का डिहाइड्रेशन कराऊं तो 413 केल्विन पर करवाना है। जैसे मेरे पास इथेनॉल है, इथेनॉल की रिएक्शन कराई मैंने एच टू एस ओ फोर के साथ 413 केल्विन पर। देखो अगर 443 केल्विन है तब तो तुम्हारा डिहाइड्रेशन हो जाता है 443, ठीक है, यहां क्या हो जाता है, डिहाइड्रेशन, अल्कीन बन जाएगी। लेकिन अगर तुम्हारे पास 413 है तो क्या होगा, पहले प्रोटोनेशन होगा, तो इसका प्रोटोनेशन ऐसे हो गया। अब इस पर इसी का दूसरा मॉलिक्यूल अटैक कर देगा। क्या है अटैक करने पर, ये बनेगा ऐसा, ये अटैक करेगा, ये निकलेगा और ये ऐसा बना लेगा, H plus निकाल देना इसमें से, ईथर बन जाएगा, है ना। तो डिहाइड्रेशन जब हमने कराया तो डिहाइड्रेशन 413 पर तो ईथर देता है, लेकिन 443 पर अल्कीन देता है, ध्यान रखना, ठीक है। चलें आगे, अगला देखो विलियमसन ईथर सिंथेसिस, ये SN2 reaction ही है, अलग से कुछ नहीं है, SN2 है। कैसे, अगर मैं CH3O नेगेटिव की रिएक्शन कराऊं CH3Cl से, तो ये न्यूक्लियोफाइल अटैक करके इसको निकाल देगा, SN2 है ना, तो क्या बन जाएगा, ईथर। तो एक सॉल्ट होगा और एक अल्काइल हैलाइड होगी। लेकिन यहां तुम्हें SN2 reaction करानी है तो ध्यान रखना, अगर मेरे पास बेस बल्कि है और अल्काइल हैलाइड बल्कि नहीं है तब तो ठीक है, अच्छी बात है, SN2 हो जाएगी। अगर मैं ये रिएक्शन कराता हूं तो SN2 हो जाएगी, कैसा दिखेगा, ऐसा दिखेगा। लेकिन अगर मैंने इसका उल्टा चॉइस ले लिया, अगर मैंने इसमें ऐसा ले लिया, तब तुम्हारा यहां E2 हो जाएगी। क्यों, 3 डिग्री है ना ये, और 3 डिग्री में तुम बेस डाल लो, मतलब अल्कोहलिक क्यूएच वाली रिएक्शन हो गई है, ठीक। तो इसमें तुम्हारा आइसोब्यूटीन बन जाएगा, E2 हो जाएगी, ठीक है, क्लियर। तो ओ नेगेटिव अटैक कर रहा है, बस तुम्हें क्या चेक करना है, अल्काइल हैलाइड पर स्टेरिक हिंड्रेंस से डिसाइड होगा कि अल्कीन बनेगी या ईथर बनेगा, ठीक है, क्लियर है, आगे बढ़े। तो नेगेटिव अटैक करके Cl निकाल रहा है, जबकि यहां पर E2 हो रही है, क्यों, क्योंकि ये 3 डिग्री है, ठीक है। चलो भाई, अगला रिएक्शन विद HX, ध्यान से देखना जरा, प्रॉपर्टीज में आ गए अब हम, है ना। अगर मेरे पास ईथर है, इसकी रिएक्शन मैं करा रहा हूं किसके साथ, HX के साथ, देखेंगे ध्यान से। इसको कर दो तुम प्रोटोनेट, क्यों, HX क्या देगा, H प्लस, प्रोटोनेट कर दिया। अब तुम्हें चेक करना है क्या होने वाला। देखो, इफ आर और आर डैश, अगर इन दोनों में से कोई भी 3 डिग्री हुआ तब SN1 से चलेंगे, या, या रेजोनेंस स्टेबलाइज, रेजो 1 डिग्री या 2 डिग्री हुआ, रेजो 1 डिग्री और रेजो 2 डिग्री, मतलब रेजोनेंस स्टेबलाइज 1 डिग्री 2 डिग्री हुआ तो SN1 से चलेंगे। और अगर आर एंड आर डैश ये तुम्हारे नॉर्मल 1 डिग्री और नॉर्मल 2 डिग्री हैं तो SN2 पाथ से चलेंगे। कैसे चलेंगे एग्जांपल से समझाता हूं, ठीक है।
कैसे चलेंगे एग्जांपल से, ये ध्यान रखना। अगर कोई भी एक थ्री डिग्री हुआ या कोई भी एक S N one, resonance stabilise one degree two degree हुआ तो हमें एस एन वन से चलना है, अदरवाइज एस एन टू होगी, ठीक है। कैसे करना ध्यान से देखना। अगर मुझे इसकी रिएक्शन करानी है किसके साथ, एच एक्स के साथ, क्या कर दो इसको प्रोटोनेट, आ जाओ जरा, इसको मैंने कर दिया प्रोटोनेट। अब तुम पॉजिटिव सोचो कहां पर, इसके पास, यहां पर पॉजिटिव सोचो और यहां पॉजिटिव सोचो। क्या इन दोनों में से कोई थ्री डिग्री बन रहा है? यस, ये बन रहा है, तो ये बनाएंगे। और ये कैसे बनेगा बताओ जरा, ये कैसे बनेगा? जब ये बॉन्ड ऐसे टूटे तो ऐसा दिखेगा आपको, और यहीं पे क्या चिपका देंगे, आई माइनस, ठीक है। अगर मेरे पास ऐसा होता, एक और सवाल से समझो, अगर ऐसा होता, ठीक है, तो क्या करते, प्रोटोनेट करते। अब यहां प्लस सोचते, क्या ये दोनों प्लस में से कोई थ्री डिग्री है? नहीं है। क्या रेजोनेंस है? नहीं है। तो एस एन टू पाथ से चलेंगे, ठीक है ना। यहां कौन सा पाथ था, एस एन वन। अगर एस एन टू से चलेंगे, एच प्लस दे दिया तो क्या बचा, एक्स माइनस। कहां अटैक करेगा, जहां स्टेरिक हिंड्रेंस कम है, तो C S three X plus E T O H. बात समझ पा रहे हो, ऐसा करना है, ठीक है, ठीक। तो ये आंसर आएगा। अब अगर मान लो ऐसा होता, अब आप बता सकते हो, चलो एच आई के साथ रिएक्शन कराओ, बताओ क्या बनेगा, बनाओ बनाओ। अगर मैं इसको प्रोटोनेट कर दूं, अब मैं प्लस सोचूंगा इधर और इधर, क्या ये रेजोनेंस स्टेबलाइज है, रेजो वन डिग्री है, यस, तो ये बनाना है। अगर बनाना है तो ये बॉन्ड ऐसे तोड़ना होगा, तो यहां तो सी एस थ्री ओ एच बन गया राइट साइड, और लेफ्ट साइड क्या बच गया ऐसा। अब इसके बाद यहीं पे क्या चिपका देंगे, आई माइनस, है ना। बात समझ पा रहे हो, ऐसे करना है आपको क्वेश्चन, ठीक है, क्लियर, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। तो ये एच आई वाली रिएक्शन हो गई। आ जाओ जरा ई एस कर लेते हैं। ई एस हमें करना है किसका, एनीसोल का करेंगे हम, है ना। और एनीसोल अगर आ गया तो ओ सी एस थ्री लग गया, ऑलवेज पैरामेजर, ठीक है, ऑलवेज पैरामेजर, ध्यान रखना।
जैसे अगर मैं ब्रोमिनेशन कराना चाहूं किसका, एनिसोल का, ठीक है, तो Br2 के साथ रिएक्शन कराते हो आप, ठीक है, Br2Fe या फिर Br2 acetic acid भी ले सकते हो। यहां एक क्या बनेगा ऑर्थो प्लस एक क्या बनेगा पैरा, पैरा मेजर। क्या करोगे, एक बार Br ऑर्थो पे लगा दो, एक पैरा पे लगा दो, सिंपल सा Br प्लस ही तो मिलेगा आपको यहां से। नाइट्रेशन में क्या करोगे, एनिसोल का ऑर्थो पैरा, ठीक है, NO2 प्लस है ना, कहां से आता है, कॉन्सेंट्रेट HNO3 और H2SO4 से। क्या बनेगा, ortho plus para, para major. अगर मैं फ्रीडल क्राफ्ट रिएक्शन कराना चाहूं तो कैसा दिखेगा? अगर अल्काइलेशन करानी है तो आर प्लस को लगा देना, तो एक क्या बनेगा ऑर्थो और एक क्या बनेगा पैरा, पैरा मेजर। और आर प्लस बनाया तो रीअरेंजमेंट भी चेक कर लेना यहां पर, है ना। अगर मेरे पास असाइलेशन है तो यहां क्या लूंगा, RCOCl और एनहाइड्रस AlCl3, तो यहां C पर प्लस जुड़ेगा, यहां एक क्या बनेगा ऑर्थो, एक बनेगा पैरा, ये COR बनेगा, एरोमेटिक कीटोन, है ना, पैरा मेजर, ठीक है, ये कहानी है। क्लियर? क्या हम आगे बढ़े? क्लियर है एकदम? चलो भाई आगे बढ़ते हैं भाई। तो ये ईथर की कहानी हो गई। फिनॉल पे चलते हैं। पहला वाला रिएक्शन देखो जरा, हेलो एरीन्स वाला पढ़ चुके हो, डाउस प्रोसेस, ये आपको पता है क्या है ये, डाउस प्रोसेस, ठीक। बेंजीन सल्फोनिक एसिड से तुम बना सकते हो, कैसे? बेंजीन सल्फोनिक एसिड अगर तुमने ले लिया ये, तो बेंजीन सल्फोनिक एसिड क्या करता है बताओ? इसकी रिएक्शन तुम करा दो NaOH के साथ और फिर इसको एसिडिफाई करा देना, है ना, क्योंकि बेस बनेगा, सॉरी एसिड बनेगा फिनॉल और बेस भी NaOH, तो एसिड बेस रिएक्शन ना हो पाए इसलिए एसिडिफाई करते हैं। तो SO3H हटाकर क्या लगेगा, OH, और एसिडिफिकेशन कर रखा है, इसका मतलब OH ही रहेगा। अगर डायजोनियम सॉल्ट ले लिया तुमने PHN2 plus Cl minus, तो गर्म पानी डाल दो इसमें, वार्म वाटर, ठीक है, यहां डाल दो आप वार्म वाटर। तो वार्म वाटर का मतलब क्या हो गया, वाटर आएगा लेकिन OH लाएगा, N2 निकल जाएगा, HCl निकल जाएगा, फिनॉल बन जाएगा, ठीक है, वार्म वाटर में। ठीक, अगला देखो, क्यूमीन वाली बड़ी इंपॉर्टेंट रिएक्शन है, ठीक है, ध्यान से देखना जरा। जो आइसोप्रोपाइल बेंजीन है इसकी रिएक्शन होती है O2 के साथ इन प्रेजेंस ऑफ सनलाइट। क्या होता है, यहां CH बॉन्ड है और O2 को मैं ऐसे लिख सकता हूं। अब तुम इसको ऐसे तोड़ लो, रेडिकल रेडिकल, यहां तोड़ लो रेडिकल रेडिकल। इस O2 का इस CH बॉन्ड के बीच में इंसर्शन कर दो तो क्यूमीन हाइड्रोपरोक्साइड बन जाएगा। और ये क्यूमिन हाइड्रोपरोक्साइड एसिडिक मीडियम में रीअरेंजमेंट दिखाता है, ठीक है। कैसा बन जाएगा ध्यान से देखना जरा। क्या करो, इस H प्लस को यहां पर प्रोटोनेट करवा दो, ये वाटर निकाल दो और इसका अटैक आप यहां करवा दो, वाटर का इसका अटैक यहां करवा दो, ठीक है। ये बॉन्ड यहां शिफ्ट हो जाएगा तो ये कीटोन बन गया और फिनॉल बन गया, मतलब एसीटोन। और एसीटोन भी अच्छी खासी अमाउंट में मिलता है, इसलिए इसको एसीटोन का मेथड ऑफ प्रिपरेशन भी बोल सकते हैं, ठीक है, क्लियर। तो O2 के साथ क्यूमिन हाइड्रोपरोक्साइड और फिर रीअरेंजमेंट प्रोटोनेशन कराने पर, है ना। H प्लस का सोर्स ले लो आप तो, है ना। प्रॉपर्टीज पे चलो, फिनॉल एसिडिक नेचर दिखाते हैं, फिनॉल एसिडिक नेचर दिखाते हैं ना। एसिडिक नेचर दिखाने वाली कुछ रिएक्शन आपको पहले से ही पता है, जैसे सोडियम के साथ आ जाओ, NaH के साथ आ जाओ, NaNH2 के साथ आ जाओ, NaOH के साथ आ जाओ, NaHCO3 के साथ आ जाओ, ठीक है। ये तो रिएक्शन देगा नहीं, फिनॉल नहीं देता। पैरानाइट्रोफिनॉल हो या फिर डाइनाइट्रोफिनॉल हो या ट्राइनाइट्रो मतलब पिक्रिक एसिड हो, तो ये टेस्ट दे देता है सोडियम बाइकार्बोनेट वाला, है ना। बाकी कहीं भी टेस्ट नहीं देगा, मतलब ये NaHCO3 वाला। बाकी तो ये सारे तो देगा ही ना, हाफ एच टू, क्योंकि फिनॉल से कम एसिडिक है सारे के सारे जो बनेंगे, ठीक। यहां वाटर बनेगा, वाटर क्या है, फिनॉल से कम एसिडिक है, तो रिएक्शन होती है फॉरवर्ड डायरेक्शन में, है ना। एस्टेरिफिकेशन में क्या होगा, एसिड से तुम ले लो OH, और जैसे तुम अल्कोहल से H लेते थे ना, वैसे ही फिनॉल से H ले लो। देखो यहां से OH और यहां से H, एसिडिक मीडियम में होता है काम, तो क्या बनेगा, R C double bond O P H, ऐसा बन जाएगा, ठीक है। एस्टेरिफिकेशन वाली एक रिएक्शन इंपॉर्टेंट है जिसको बोलते हैं एस्पिरिन फॉर्मेशन। एस्पिरिन में क्या होता है ध्यान से देखना जरा, ऑर्थो एसिटिल सैलिसिलिक एसिड की रिएक्शन होती है एसिटिल क्लोराइड के साथ या एनहाइड्राइड के साथ, है ना। इसकी रिएक्शन तुम करवा सकते हो C S three C O C L से करवा लो या फिर ए सी टू ओ से करवा लो, एसिटिक एनहाइड्राइड। तो यहां से एच हटा दो, यहां से सी एल हटा दो, तो कैसा दिखेगा ऐसा, तो ये ऑर्थो एसिटिल सैलिसिलिक एसिड बन जाएगा, जिसका नाम क्या है, एस्पिरिन। ठीक है, क्लियर। तो ये कहानी है। तो ये हो गई आपकी एस्टेरिफिकेशन। प्रॉपर्टीज की अगर बात करें तो फिनॉल में याद करो, फिनॉल में क्या होता है, मोनोनाइट्रेशन और डाइनाइट्रेशन, और ब्रोमिनेशन में भी, सॉरी ट्राइनाइट्रेशन, ब्रोमिनेशन में भी मोनोब्रोमिनेशन और ट्राइब्रोमिनेशन। ठीक है, ध्यान से देखना जरा। नाइट्रेशन अगर मैं करवाऊं फिनॉल का तो डाइल्यूट एच एन ओ थ्री में तो मोनो बनता है, ठीक है, लेकिन कॉन्सेंट्रेट है तो ट्राई बनता है, है ना, ध्यान रखना। डाइल्यूट में रिएक्शन कंट्रोल होती है, कॉन्सेंट्रेटेड में रिएक्शन एक्सेस में होती है। तो OH आपका प्लस एम है तो एक क्या बनेगा, पैरा और एक ऑर्थो। ठीक है, हाइड्रोजन बॉन्डिंग से ऑर्थो मेजर बोल सकते हो। अगर मैं यहां कॉन्सेंट्रेटेड ले लूं तो क्या बनेगा, ट्राइनाइट्रोफिनॉल, मतलब पिक्रिक एसिड। ठीक है, पिक्रिक एसिड नाम है इसका। अगर ब्रोमिनेशन का सोचेंगे तो फिनॉल की रिएक्शन अगर मैं B R two C S two से कराऊं और अगर पोलर मीडियम ले लूं तो रिएक्शन एक्सेस में हो जाती है ना। तो यहां बनेगा मोनोब्रोमो, एक ऑर्थो और एक पैरा, और यहां बनेगा ट्राइब्रोमो, है ना, ऐसा। क्लियर, बात समझ में आई? बस रिएक्शन रिवाइज करते जाओ आप, है ना। चलो भाई ये हो गया। अगली है कोलबेज रिएक्शन। कोलबेज रिएक्शन में क्या होता है, फिनॉल की रिएक्शन होती है CO2 और NaOH के साथ, CO2 और NaOH के साथ। तो इसमें एक्सक्लूसिवली एक ही प्रोडक्ट बनता है, ऑर्थो। तो ऑर्थो पर क्या लगा दो, COH डायरेक्ट, है ना। ऑर्थो पर क्या लगाना है, COOH, ये क्योंकि H प्लस निकलेगा, एनायन बनेगा, lone pair bond pair, bond pair lone pair, और ये अटैक करेगा इस पर, तो यही जुड़ेगा ना इस पे, है ना। ठीक, ठीक है, तो ये कोलबेज रिएक्शन हो गई। अगली बड़ी इंपॉर्टेंट रिएक्शन है जिसको बोलते हैं राइमर-टीमन रिएक्शन। क्या, आरटीआर, ध्यान से देखना जरा। राइमर-टीमन रिएक्शन में आपके पास फिनॉल है और फिनॉल की रिएक्शन करा रहे हो आप किसके साथ, C H C L three K O H के साथ। एक ऑर्थोसैलिसिल एल्डिहाइड और एक पैरासैलिसिल एल्डिहाइड बनेगा, ठीक है। एक बनेगा ऑर्थोसैलिसिल एल्डिहाइड और एक पैरा, हाइड्रोजन बॉन्डिंग से ऑर्थो मेजर, ठीक है। इसमें आपसे पूछ सकते हैं अटैकिंग रिएजेंट क्या है, तो अटैकिंग रिएजेंट होता है बेटा सी सी एल टू, जिसको बोलते हैं डाइक्लोरोकार्बिन, डीसीसी, है ना, सिंगलेट कार्बिन होती है यहां पर, ठीक है, डाइक्लोरोकार्बिन बोलते हैं। और अगर आपसे इंटरमीडिएट पूछ लें तो इंटरमीडिएट में यहां पर बनता है ऐसा, ध्यान से देखना जरा, ओ नेगेटिव और यहां आता है C H C L two, इस तरीके से। सी सी एल टू का अटैक कराओगे ना ऑर्थो पे, सी माइनस बनेगा और वो एच खींच के C H C L two बना लेगा, है ना। तो डाइक्लोरोकार्बिन सिंगलेट कार्बिन बनती है, इंटरमीडिएट ये बनता है, ठीक है, क्लियर है। ओ माइनस से आप सॉल्ट का जो भी कैटायन है वो जोड़ सकते हो। अगला है देखो, ये प्रॉपर्टी तो हम पढ़ चुके हैं, जिंक डस्ट वाली बेंजीन बनता है। ऑक्सीडेशन रिएक्शन और लिख लो, फिनॉल की रिएक्शन N A two C R two O seven से होती है तो पैराबेंजोक्विनोन बनता है, और पैराबेंजोक्विनोन में टॉटोमेरिज्म एग्जिबिट नहीं करता, ध्यान रखना। एसिडिक मीडियम में डायरेक्ट ध्यान रखनी है, ये ऐसा बनता है पैराबेंजोक्विनोन, टॉटोमेरिज्म एग्जिबिट नहीं करता, ठीक है, क्लियर। चलो भाई अगला चैप्टर है कार्बोनाइल कंपाउंड। तैयार हैं सभी लोग? पानी पी लेते हैं। हम्म, बहुत बढ़िया। <laughs> सर आपका पेन रुक रुक के क्यों चल रहा है? पता नहीं, बहुत सारी स्लाइड हो गई ना, लगभग 204 हो गई अभी तक, ठीक है। <clears throat> चलो भाई आइए, तो कार्बोनाइल कंपाउंड में पहली रिएक्शन देखो, ये हम अभी पढ़ चुके हैं अल्कोहल में, माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होते हैं, ठीक है, माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होते हैं। डीहाइड्रोजिनेशन ऑफ अल्कोहल ये भी हम पढ़ चुके हैं, याद करो जरा। तो ऑक्सीडेशन ऑफ अल्कोहल भी हो गया, डीहाइड्रोजिनेशन ऑफ अल्कोहल भी हो गया, और क्या बचा? हाइड्रोकार्बन से सुन लो जरा, हाइड्रोकार्बन से क्या बनाना है तुम्हें? कार्बोनाइल कंपाउंड, ठीक है, बहुत ध्यान से देखना जरा। अगर तुम्हें हाइड्रोकार्बन से कार्बोनाइल कंपाउंड बनाना है, जैसे मान लो मेरे पास ये है, ठीक है, ध्यान से देखना जरा, हम्म, एलिफेटिक वाला ले लेते हैं पहले, एरोमेटिक तो अलग से एटार्ड रिएक्शन लिखाई रखी है आगे, है ना। हाइड्रोकार्बन से बनाना है, जैसे C H triple bond C H, alkyne से आप बना सकते हो। क्या करा दो, Kucherov reaction, H G two plus plus water ले आओ, तो अल्काइन का हाइड्रेशन करवा दो आप। H G two plus water क्या करेगा, वाटर का एडिशन, तो आप क्या करोगे, बॉन्ड ब्रेक करो, ये माइनस ये प्लस, यहां दो बार ओ एच, यहां दो बार एच, और एक ही कार्बन पर दो एच, वाटर निकाल दोगे, एसिटल्डिहाइड बन जाएगा।
ठीक है, अल्कीन से तुम कर चुके हो, ओजोनोलिसिस करा दो रिडक्टिव वाली, है ना, ठीक है, क्लियर है। तो ये कहानी है। बाकी हाइड्रोकार्बन वाली रिएक्शन आप काफी कर चुके हो, ओजोनोलिसिस वगैरह कर चुके हो आप पीछे, है ना, ठीक है। चलो भाई, यहां से आपके लिए नई रिएक्शन है, रोजनमुंड रिडक्शन। क्या होता है? Method of preparation of aldehyde पढ़ रहे हैं पहले, फिर कीटोन पढ़ेंगे, है ना। चलो भाई, रोजनमुंड रिडक्शन में क्या होता है बताओ जरा। आरसीओसीएल, आरसीओसीएल की रिएक्शन होती है लिंडलार्ड कैटलिस्ट के साथ, H two plus Lindlar catalyst LC। और लिंडलार्ड कैटलिस्ट क्या होता है? PdBSO4। तो ये क्या करता है, रिडक्शन को एल्डिहाइड तक ही करवाता है, आगे फर्दर रिडक्शन रोक देता है। तो ये बॉन्ड तोड़ दो किससे, H और H से, क्या बन जाएगा? R C double bond O H. Bond break करना आपको H और H से, है ना। स्टीफन्स रिडक्शन में क्या होता है, आरसीएन होता है। इसकी रिएक्शन तुम करवाते हो किसके साथ, SnCl2 plus HCl, ठीक है, और फिर पास कर दे तो स्टीम। और SnCl2 HCl क्या करेगा, SnCl4 plus hydrogen देगा, हाइड्रोजन से इस बॉन्ड को ब्रेक कर दोगे HH आ जाएगा। तो पहले ऐसा बन जाता है इसमें बीच में, और फिर इसका, और फिर इसका आप स्टीम के साथ ट्रीटमेंट कर देते हो, दोनों बॉन्ड टूटेंगे, यहां H जाएगा, यहां OH जाएगा। मतलब अल्टीमेटली साइनाइड से क्या करना है आपको, एसिड बनाना है, सॉरी एल्डिहाइड बनाना है। साइनाइड से CHO। देखो यहां क्या हो रहा था, RCOCl, ये हटकर क्या आएगा, RCHO आएगा, ठीक। यहां क्या आएगा, RCN से CN हटेगा, क्या आ जाएगा, CHO आ जाएगा स्टीफन्स में, ठीक है, ऐसा होता है। तो रोजनमुंड में COCl से CHO, स्टीफन्स में CN से CHO, ठीक, इस तरीके से होता है, ये वाला इस तरीके से होता है, ठीक है। अगर LC नहीं डालोगे तो ये पाई बॉन्ड भी तोड़ दोगे तो अल्कोहल तक पहुंच जाओगे, है ना। डाईबाल एच भी देखो जरा, डाईबाल एच क्या होता है, di isobutyl, di isobutyl aluminium hydride, ऐसा होता है। एक दो तीन चार, हाँ आइसोब्यूटाइल हो गया। ये आपका माइल्ड रिड्यूसिंग एजेंट होता है, ठीक है। साइनाइड से क्या करता है DIBAL H, automatically water consider रहता है, जो स्टीफन करता है वही डाईबाल एच करता है। साइनाइड से CHO बनाता है। और एस्टर अगर है, एस्टर अगर है तो डाईबाल एच सिर्फ एक ही बॉन्ड ब्रेक करता है, ये वाला, किससे, एच और एच से, तो इसमें भी एल्डिहाइड बनाता है। तो R C H O plus R dash O H, mild reducing agent होता है ये, है ना। क्लियर, चलें आगे, बहुत बढ़िया, वेरी नाइस। अगला है बेटा इटार्ड रिएक्शन। इटार्ड रिएक्शन में क्या होता है, मेरे पास यहां टॉलविन है, क्या है, टालविन। टालविन की रिएक्शन जब तुम कराते हो C R O two C L two के साथ, है ना, तो ये बनाता है यहां पर C H O C R O H C L two का होल ट्वाइस।
ऐसा बनता है, ठीक। और इसके हाइड्रोलिसिस से, इसके हाइड्रोलिसिस से क्या बनता है, एल्डिहाइड। तो आप वैसे डायरेक्ट याद रखो, इंटरमीडिएट की जरूरत वैसे मुझे तो नहीं लगता पड़ेगी, लेकिन आप डायरेक्ट, मैंने फिर भी बता दिया, सी एच थ्री से सी एच ओ बनाना है, ठीक है। इसके बाद इसको पानी में ट्रीट कर देते हैं, ठीक है। अल्टरनेट रिएजेंट आप यहां पर यह भी ले सकते हो, C R O three plus A C two O, acetic anhydride, है ना, ठीक है। तो इटार्ड रिएक्शन में सीधा है सी एच थ्री, आप तो डायरेक्ट ध्यान रखो ना, सी एच थ्री से क्या करना है, सी एच ओ बनाना है, ठीक है, इटार्ड रिएक्शन में। साइड चेन ऑक्सीडेशन में क्या होता है, ध्यान से देखो जरा, मेरे पास टॉलविन है, आप क्या करो, इसका टॉलविन का आप करा लो सी एल टू सनलाइट, लेकिन दो बार कराना, ठीक है। तो क्या होगा, दो बार एच हट जाएगा, फ्री रेडिकल है ना सनलाइट में, तो रेडिकल यहां बनेगा दो बार, पहले एक सीएल आएगा फिर दूसरा आएगा, तो आपको ऐसा दिखेगा दो सीएल आ जाएंगे। और इसके बाद तुम इसको पानी से ट्रीट कर दो, जैसे ही तुमने इसमें जल डाला, दो सीएल थे भैया, दोनों सीएल निकल के OH आएगा और एक ही कार्बन पर दो OH वाटर निकाल देंगे, है ना। गेटरमैन कोच रिएक्शन में क्या होता है, बेंजीन से सीधा बेंजाल्डिहाइड बना लेते हो आप, कैसे, फ्रीडल क्राफ्ट असाइलेशन जैसा ही कुछ होता है इसमें, एनहाइड्रस AlCl3, ठीक है। कैसा दिखेगा, CO प्लस HCl को ऐसे लिख लो HCOCl, आप यहां से Cl निकाल दो, यहां माइनस और यहां प्लस, और बेंजीन पर CHO लगा देंगे ऐसा बेंजाल्डिहाइड, ठीक है। बिल्कुल मिलेगा पीडीएफ, क्यों नहीं मिलेगा, जरूर मिलेगा, है ना। चलो भाई अगला, कीटोन की method of preparation, di alkyl cadmium की रिएक्शन करानी है आपको, है ना। होता क्या है, पहले ग्रिग्नार्ड रिएजेंट आता है CdCl2 के साथ, ठीक है, ग्रिग्नार्ड रिएजेंट आता है CdCl2 के साथ, दो मोल, ये बनाता है R2CD। देखो यहां से दो आर ले लो, यहां से CD उठा लो, बाकी तो MgX के साथ तो निकल ही जाएगा Cl, है ना। R2CD, अब R2CD की रिएक्शन होती है एसिड क्लोराइड के साथ, acid chloride plus R2CD ऐसा। तो अब आप क्या करो, यहां से एक आर को उठा के यहां ले आओ और Cl निकाल दो, क्या बन जाएगा, R dash C double bond O R, ketone बन गया। तो एसिड क्लोराइड वाला आर डैश सीओ ग्रुप और जो डायल्काइल कैडमियम बनाया उसका आर ले आना, कीटोन बना देना, ठीक है, ठीक है, क्लियर। तो ये कहानी है। अगर नाइट्राइल से कीटोन बनाना हो तो ध्यान से देखना जरा, R C triple bond N, इसकी रिएक्शन ग्रिग्नार्ड रिएजेंट से करवा दो, है ना, आर माइनस एम जी एक्स। तो होगा क्या, आर माइनस यहां अटैक करके इसको तोड़ेगा और फिर तुम इसको हाइड्रोलाइज कर दोगे। तो तुम्हें डायरेक्ट कैसे करना है, इसके बाद तुम वाटर तो लाते ही हो, है ना, तो आर माइनस को तुम लाए, आर जोड़ा और वाटर से हाइड्रोलाइज कराया तो ये साइनाइड कीटोन में कन्वर्ट हो जाएगा ना।
भाई ऐसा दिखेगा R dash C double bond O, bond टूट जाएंगे, ओ एच आ जाएगा इसके पास। फ्रीडल क्राफ्ट असाइलेशन कईयों बार पढ़ चुके हो आज में ही। क्या होता है फ्रीडल क्राफ्ट असाइलेशन में? R C O C L anhydrous A L C L three, क्या करेगा ये? सी ओ आर जोड़ देगा, ठीक है, ऐसा। क्लियर? तो ये कहानी है आपकी फ्रीडल क्राफ्ट असाइलेशन रिएक्शन की। प्रॉपर्टीज में देखो, न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन की अगर मैं बात करूं, ठीक है, तो क्या होता है यहां पर सी डबल बॉन्ड ओ पर न्यूक्लियोफाइल आता है, ठीक है, न्यूक्लियोफाइल अटैक करता है यहां पर, इधर जुड़ता है, तो ऐसा दिखेगा आपको न्यूक्लियोफाइल और ओ नेगेटिव, और यहां कुछ भी सोर्स ऑफ प्रोटॉन या इलेक्ट्रोफाइल आएगा तो ओ नेगेटिव से जुड़ जाएगा। ये अलग-अलग टाइप की रिएक्शन होती है न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन। जैसे पहली वाली है cyanohydrin formation, cyanohydrin formation. यहां क्या होता है बेटा, ध्यान से देखना, carbonyl C double bond O HCN के साथ रिएक्शन करता है। किसके साथ? एचसीएन के साथ। क्या होगा? ये बॉन्ड टूटेगा, ये माइनस ये प्लस, ये प्लस ये माइनस, क्रॉस में जोड़ दो। अगर एचसीएन नहीं दिया होगा तो NaCN प्लस वाटर दे देंगे तो एचसीएन ही उसका मतलब है ना। यहां एचसीएन की जगह NaCN प्लस वाटर भी दे सकते हैं। ये साइनो है, ये हाइड्रोक्सी ग्रुप मतलब साइनोहाइड्रिन, ऐसा होता है, ठीक है, क्लियर। तो ये न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन का पहला टाइप है साइनोहाइड्रिन फॉर्मेशन। और कभी भी न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन में रिएक्टिविटी कंपेयर करानी है तो न्यूक्लियोफाइल यहां अटैक कर रहा है, तो इस जगह पर स्टेरिक हिंड्रेंस कम से कम होनी चाहिए, है ना। तो rate of reaction in NAR क्या आएगा? एल्डिहाइड ज्यादा रिएक्ट करेंगे कीटोन से। अब अगर तुमको सेम फैमिली में जाना है तो rate of reaction is inversely proportional to steric hindrance, है ना, इन सेम फैमिली, एल्डिहाइड में जाओ या कीटोन में जाओ, ठीक है। तो पहली हो गई आपकी साइनोहाइड्रिन फॉर्मेशन, ठीक है। अगला देखना जरा, अच्छा ये तो अभी रिडक्शन पे आ गए, एक मिनट को इसमें ऐड करके समझा देता हूं। दूसरा सेकंड नंबर की रिएक्शन है रिएक्शन विद अल्कोहल या रिएक्शन विद NaHSO3 पहले ले लेते हैं, सोडियम हाइड्रोजन सल्फाइट, ठीक है, इसको सोडियम हाइड्रोजन सल्फाइट टेस्ट भी बोलते हैं। पहली बात, ये कौन रिएक्शन देता है? ऑल एल्डिहाइड ये रिएक्शन देते हैं, और कीटोन में सिर्फ मिथाइल कीटोन, क्योंकि यहां पर स्टेरिक हिंड्रेंस फैक्टर लगता है बेटा, है ना, तो कीटोन में सिर्फ मिथाइल कीटोन और सारे एल्डिहाइड ये टेस्ट देते हैं, ठीक है। मिथाइल कीटोन कैसे दिखते हैं? R C double bond O बेटा, और यहां पर सी एच थ्री, ठीक है। मैं आपको रिएक्शन लिख के बता रहा हूं, ध्यान से देखना। मेरे पास कार्बोनाइल है सी डबल बॉन्ड ओ, इसकी रिएक्शन जब होगी किसके साथ? N A H S O three के साथ। तो आप एक काम करो, इसको ऐसे लिख लो, एच और एस ओ थ्री एन ए, इसको प्लस और इसको माइनस मान लो, यहां तोड़ लो इसको ऐसे, ये माइनस ये प्लस, जोड़ दो क्रॉस में, कैसा दिखेगा? सी SO three N A single O H, ठीक है। व्हाइट क्रिस्टलाइन कलर के प्रेसिपिटेट होता है ये, व्हाइट क्रिस्टलाइन सॉलिड बोल दो, व्हाइट क्रिस्टलाइन सॉलिड होता है ये, है ना। सिर्फ एल्डिहाइड और मिथाइल कीटोन ही ये रिएक्शन देते हैं। तीसरी रिएक्शन देखना जरा। थर्ड रिएक्शन की अगर मैं बात करूं तो reaction with alcohol, reaction with alcohol R O H, है ना, आर डैश ले लेता हूं मैं यहां पर। तो ध्यान से देखना जरा, आप वन मोल के साथ करा रहे हो या टू मोल के साथ करा रहे हो, उस पर डिपेंड करता है। अगर मैं वन मोल के साथ रिएक्शन कराऊंगा, मान लो मेरे पास एल्डिहाइड है, इसकी रिएक्शन जब तुम कराओगे इसके वन मोल के साथ, ध्यान से देखना किसके, आर ओ एच के, एसिडिक मीडियम में रिएक्शन होती है ये, R dash O H H plus acidic medium में। तुम्हें क्या करना है यहां पर, इस बॉन्ड को तोड़ोगे, यहां माइनस यहां प्लस और यहां प्लस यहां माइनस, क्रॉस में जोड़ दो। कैसे जोड़ दो? क्रॉस में जोड़ दो। कैसा दिखेगा? R C H O O, O के साथ क्या आएगा? एच आएगा, और ओ के साथ आर डैश। देखो क्रॉस में जोड़ा, इसका प्लस इसके माइनस से, इसका प्लस इसके माइनस से। अब इनके नाम भी होते हैं, इन दोनों में से अगर एक भी OH है तो लगाते हैं हेमी, और इधर अगर इस कार्बन पे एक भी H है तो लगाते हैं एसीटल, क्योंकि एल्डिहाइड से बनना है ना, इसका नाम है हेमी एसीटल। अगर मैं यहां पर ऐसा कर देता R C R double bond O, और अब कराता reaction R dash O H के साथ एसिडिक मीडियम में, ये प्लस ये माइनस और ये माइनस ये प्लस, तो आपका आंसर कैसा दिखता है? ऐसा दिखता। अब इसका नाम क्या होता बताओ, बोलो। अगर इसके पास, अगर इसके पास एक भी OH आ रहा है, एक भी OH आ रहा है तो हेमी लगाएंगे, और यहां पर H नहीं है, ठीक, तो यहां कीटल लगा देंगे क्योंकि कीटोन से बन रहा है। क्लियर है एकदम? तो इसका नाम होगा हेमी कीटल। अगर तुमने दो मोल ले लिए, बहुत बढ़िया बेटा, कुछ लोग आंसर कर रहे हैं अभी, वेरी नाइस। अगर तुमने दो मोल ले लिए तो ऐसा दिखेगा, देखो दो मोल में ऐसे लिख लिया करो, या एक ही कंपाउंड में दो OH ग्रुप हो तब भी चलेगा, डायोल अगर तुम ले लो तो, है ना, तो भी चलेगा। क्या होगा, यहां से वाटर निकाल देंगे सीधे डायरेक्ट, तो ऐसा दिखेगा R C H O R dash O R dash. अब यहां पर कोई भी OH नहीं है तो हेमी नहीं लगाएंगे, लेकिन हां इसका नाम एसीटल होगा। क्या होगा? एसीटल होगा इसका नाम, ठीक। अगर मैं ऐसा कर दूं, मैंने कीटोन ले लिया, तो बताओ क्या नाम होगा इसका? रिएक्शन तो आप समझ गए होगे, वाटर निकालना है, पानी पानी कर देना इसको।
इसका नाम क्या हो जाएगा? कीटल, ठीक है, क्लियर एकदम, क्या बात है, बहुत बढ़िया। तो ये कहानी थी, समझ गए होगे। अगली एक लास्ट रिएक्शन बची है जिस पर कल क्वेश्चन भी आया था, फोर्थ नंबर की रिएक्शन विद NH2Z। अब NH2Z में अगर मैं रिएक्शन कराऊं तो C double bond O plus NH2Z ऐसा ले लिया मैंने। यहां से पता है तुम क्या करो, वाटर निकाल दो, डायरेक्ट रिएक्शन है, माइल्ड एसिडिक कंडीशन होती है, साढ़े चार से साढ़े पांच के आसपास पीएच है ना। तो क्या होगा, सी डबल बॉन्ड एन और जेड ये आ जाएगा। अब जेड बदलते जाओ, आपके आंसर बदलते जाएंगे। जैसे अगर आपने मान लो, अगर आपने मान लो जेड को एच कर दिया, ठीक है, जेड को एच कर दिया तो क्या दिखेगा तुम्हें यहां पर, अमोनिया दिखेगा, और प्रोडक्ट क्या बनेगा, C double bond N H, यही बनेगा, जेड को एच कर दो बस, है ना। इसका नाम है बेटा इमीन, क्या नाम है, इमीन। अगर तुमने जेड को आर कर दिया तो NH2R बन जाएगा, वन डिग्री अमीन रिएजेंट हो जाएगा, और यहां जो बनेगा उसका नाम ऐसा ऐसा दिखेगा स्ट्रक्चर, नाम होगा इसका सिफ्स बेस, ठीक है, इसको बोलते हैं सिफ्स बेस, ठीक। अगर तुमने Z को यहां कर दिया OH तो यह बन जाएगा NH2H, oxime बोलते हैं इसको, और ये ऐसा दिखेगा C double bond NOH, ठीक है, इसको हाइड्रोक्सिल अमीन बोलते हैं और ये ऑक्साइम बोलते हैं इसको, है ना, oxime, NH2H hydroxyl amine है, ये ऑक्साइम है। अगर Z को तुमने कर दिया NH2 तो हाइड्राजीन बन जाएगा, और हाइड्राजीन से हाइड्राजोन बन जाएगा, है ना, इसका नाम है हाइड्राजोन, ठीक। अगर तुमने यहां पर कर दिया NHPH, ठीक है, तो ये हो जाएगा NH2 NHPH, और इसका नाम हो जाएगा फिनाइल हाइड्राजोन। एक दो तीन चार पांच, दो और बचे, फिनाइल हाइड्राजोन, ठीक है, ये नाम बदलते जाएंगे इनके, कॉमन रिएक्शन है ना, क्लियर। अब एक सेमी कार्बाजाइड जो कि कल आया था, और एक और ब्रैडीज रिएजेंट बचा है, है ना, ठीक है, क्लियर। एक क्वेश्चन आया था कल, है ना, अगला देखो जरा। अगर Z तुमने कर दिया NH C double bond O NH2, तो रिएजेंट कैसा दिखेगा तुम्हें, रिएजेंट दिखेगा NH2 NH C double bond O NH2। इसमें पूछा था कितने नाइट्रोजन है, बस तुम्हें पता होता ना कि इसको सेमी कार्बाजाइड बोलते हैं, बस खत्म, तीन था आंसर, है ना। और इसका आंसर क्या बनेगा, double bond N NH C double bond O NH2, इसका नाम होता है सेमी कार्बाजोन, ठीक है, तीन नाइट्रोजन है, इसका नाम सेमी कार्बाजाइड है।
अब इसमें हो सकता है आगे कभी किसी जिंदगी में पूछा जाए, है ना, कभी पेपर हो कि कौन सा वाला नाइट्रोजन अटैक करता है, तो इसका लोन पेयर क्या है, लोकलाइज, इसका लोन पेयर क्या है, डीलोकलाइज। तो ये अटैक नहीं करेगा, ये अटैक करेगा, ये मोर न्यूक्लियोफिलिक है इससे, है ना, तो ये ध्यान रखना। अगर Z तुम्हारा हो जाता है NH two four dinitro, two four dinitro phenyl hydrazine, तो ऐसा दिखेगा रिएजेंट, ऐसा दिखेगा NH2 NH, ठीक। प्रोडक्ट कैसा दिखेगा, टू फोर डाइनाइट्रो फिनाइल हाइड्राजोन बोलेंगे इसको, ब्रेडीज रिएजेंट नाम है इसका, है ना, इसका नाम है two four dinitro phenyl hydrazone. यहां H क्या है, हाइड्राजोन, ठीक है। इसका कलर भी होता है, ये रॉय पीपीटी होते हैं, depending upon the structure of carbonyl, red, orange और येलो कलर के प्रेसिपिटेट होते हैं, है ना। इसका नाम है टू फोर डीएनपीएच और H यहां क्या है, हाइड्राजीन, और इसका नाम है ब्रेडीज रिएजेंट, ब्रेडीज रिएजेंट, ठीक है, क्लियर। तो ये अलग अलग आपके Z बदलते जाएँगे तो अलग अलग आपके स्ट्रक्चर आते जाएँगे, है ना। पेन चेंज करके देखते हैं, क्लियर है? अरे भाई अच्छा चल रहा है, क्लियर है एकदम। इसको सेव कर लेते हैं ना, ये तोड़ना जाए। क्लियर है सारी कहानी, आगे बढ़े, सेव हो जाए जरा। <laughs> तो न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन आप सारी समझ गए। कभी अगर आपसे रेट ऑफ रिएक्शन के बारे में बात कर रहे तो एल्डिहाइड का ज्यादा होता है किससे, कीटोन से, और स्टेरिक हिंड्रेंस लगा देना अगर सेम फैमिली में चल रहा हूं आपको, ठीक है। सेम ही चल रहा है अभी तक। आगे बढ़े, क्या मैं आगे बढ़ सकता हूं? मजा आ रहा है एकदम। पीडीएफ आपको मिल जाएगी इसकी, है ना। कितनी देर चलेगा क्लास? इसके बाद एसिड बचा है और amines बचा है और डाइजोनियम, है ना। ठीक, सेव ही हो रहा है अभी तक। <laughs> पीडीएफ मिलेगी आपको, क्यों नहीं मिलेगी, जरूर मिलेगी। क्या हम आगे बढ़ सकते हैं? हम्म, हो गया सेव। चलो भाई, कहां थे अपन? हम्म, यहां थे ना। रिडक्शन रिएक्शन के बारे में बात कर लेते हैं। रिडक्शन रिएक्शन के बारे में देखो, कार्बोनाइल से अल्कोहल तो हम बना चुके हैं, कैसे? एल ए एच, एस बी एच वगैरह ये सब हमने ले लिया था, एच टू एन आई वगैरह, ठीक है। अगला है कार्बोनाइल से अल्केन बनाना है, ठीक है, ध्यान से देखना जरा। कार्बोनाइल की रिएक्शन, इससे अच्छा तो यही चल रहा था। कार्बोनाइल की रिएक्शन मैं कराऊंगा किसके साथ? रिड्यूसिंग एजेंट आर के साथ। क्या करेंगे, दोनों बॉन्ड ब्रेक करेंगे, एच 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 एच, तो क्या बन जाएगा? सी डबल बॉन्ड कन्वर्ट हो जाएगा किसमें? सी एच टू में कन्वर्ट हो जाएगा। तो ये यहां पर दो रिएजेंट तुम ले सकते हो, पहला ले सकते हो reagent R Z N H G concentrated H C L, इसका नाम होगा क्लेमेंसन रिडक्शन। क्लेमेंसन रिडक्शन क्यों? एसिडिक मीडियम में। और दूसरा रिएजेंट यहां आर ले सकते हो तुम, N two H four base है ना, इथिलीन ग्लाइकोल के साथ, little amount of ethylene glycol, मतलब बेसिक मीडियम में रिडक्शन कराना है, ठीक है। तो इसका नाम हो जाएगा Wolff Kishner reduction, Wolff Kishner reduction. करना क्या है दोनों रिएक्शन में, सी डबल बॉन्ड ओ को कन्वर्ट कर देना सी एच टू में, ठीक है। तो ये कहानी थी इसकी, आगे बढ़ते हैं। अगला है ऑक्सीडेशन रिएक्शन। देखो एल्डिहाइड से एसिड तो तुम पढ़ चुके हो, क्यों? Oxidation of one degree alcohol मैंने पढ़ाया था, oxidation of one degree alcohol कहां स्ट्रॉन्ग वाला, तो पहले वन डिग्री से एल्डिहाइड बनता है फिर एसिड बनता है स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट के प्रेजेंस में, है ना। अब कीटोन से एसिड बनाना है तो यहां लगता है पॉपऑफ्स रूल, यहां लगता है पॉपऑफ्स रूल। पॉपऑफ्स रूल क्या कहता है? अनसिमेट्रिकल, ध्यान से सुनना, अनसिमेट्रिकल कीटोन अगर है, अनसिमेट्रिकल कीटोन अगर है और उसकी रिएक्शन तुम कराओगे के एम एन ओ फोर के साथ, हॉट के एम एन ओ फोर के साथ, स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट में, ध्यान से देखना, तो जो अनसिमेट्रिकल कीटोन में छोटा वाला अल्काइल ग्रुप बताओ किस तरफ है, छोटा वाला अल्काइल वाला पार्ट, देखो इस कीटोन को पकड़ो, यहां सी एच थ्री, यहां C two H five, smaller alkyl group किस तरफ है इस कीटोन के, लेफ्ट साइड, तो उसकी तरफ जाएगा, लेफ्ट साइड है ना, तो ये इसकी तरफ जाएगा, किसकी तरफ, इसकी तरफ। तो C double bond O C H three के साथ जाएगा, तो कैसा दिखेगा, C H three C double bond O H plus, इधर वाला पार्ट क्या बनेगा, इधर वाला भी एसिड बन जाएगा। देखो ऑक्सीडेशन कराना है ना, तो तुम ऐसा करो, इसको ओ एच ओ एच से तोड़ दो, ऐसे तोड़ दो, बॉन्ड तोड़ा, C double bond O smaller part के साथ जाएगा, तो यहां क्या आ जाएगा आपका इथेनॉल, और इथेनॉल फर्दर ऑक्सीडाइज होकर एसिड दे देगा, ठीक है, ठीक है, तो इथेनॉल फर्दर ऑक्सीडाइज होकर क्या दे देगा, एसिड दे देगा। क्लियर? चलो भैया कहानी हो गई। अब हम चलेंगे, कुछ नेम रिएक्शन होती है इसमें, एल्डोल, कैनिजारो और हेलोफॉर्म, वो पढ़ लेते हैं। आइए, एल्डोल कंडेंसेशन कब लगाना है, जब मीडियम बेसिक होगा। बेस अगर होगा OH माइनस वगैरह दे रखा होगा, ठीक है, या Na2CO3 salt दे रखा हो, या K2CO3 दे रखा हो, या एसिडिक मीडियम में हीटिंग करा रहे हो, तो ये सब एल्डोल कंडेंसेशन है, है ना। OH माइनस के साथ हीटिंग करा रहे हो, H plus के साथ हीट करा रहे हो, या H plus दे रखा है, तो ये सब क्या है तुम्हारी, या आपको ब्लीचिंग पाउडर वाला वो एक वो कंपाउंड होता है ना, कौन सा, लाइम वाटर है ना, जिससे ब्लीचिंग पाउडर बनता है, ये दे रखा हो तो भी हो जाएगा, है ना। और इसकी रिक्वायरमेंट क्या है एल्डोल की, रिक्वायरमेंट ये है कि अल्फा एच होना चाहिए, कार्बोनाइल के पास अल्फा एच होना चाहिए, ठीक है। अब अगर अल्फा एच होगा तो कैसे करना है, ध्यान से देखो। मेरे पास ये एल्डिहाइड है, ध्यान से देखना जरा, ठीक। इसकी रिएक्शन मैं कराऊंगा OH माइनस के साथ, हीट करा दो, ठीक है। पहले मैं OH माइनस करा रहा हूं, फिर हीटिंग कराऊंगा। बेस के साथ तुमने ले आए इसको, है ना, तो तुम्हें क्या करना है, इसके दो मॉलिक्यूल कंसीडर करना है, ठीक है। इंपॉर्टेंट रिएक्शन है, ध्यान से देखना। दो मॉलिक्यूल कंसीडर करोगे तो एक मॉलिक्यूल को लिखोगे ऐसे, ठीक है, एक को लिखोगे ऐसे और दूसरे को लिखोगे ऐसे, ध्यान से देखना। एक को लिखा तुमने सी डबल बॉन्ड ओ वाले फॉर्म में, इस तरफ मुंह करके, और एक को लिखा एच, और इसको जेड बोल दूं मैं थोड़ी देर के लिए, ये एच है तो ये जेड हो जाएगा, ठीक है। और एच कौन सा लेना है, ये एच कौन सा है, अल्फा एच। एच कौन सा लेना, अल्फा एच। तो इसका अल्फा एच कहां से निकलेगा, सी एच थ्री से ही तो निकलेगा, है ना। अब मैं यहां प्लस माइनस खेल लूंगा, कैसे, इसको तोड़ो माइनस प्लस, इसको तोड़ो यहां प्लस यहां माइनस, क्रॉस में जोड़ दो आंसर, सीधा आंसर, ठीक है। क्रॉस में जोड़ दो, क्या आएगा, सी एच थ्री सी, देखो इस प्लस से ये माइनस जुड़ेगा, इस माइनस से प्लस जुड़ेगा, है ना, देखना।
OH CH2 CHO। इस कंपाउंड का नाम है बीटा हाइड्रोक्सी कार्बोनाइल कंपाउंड, है ना, बीटा हाइड्रोक्सी कार्बोनाइल कंपाउंड इसका नाम है। कैसे? इसके रेस्पेक्ट में ये अल्फा और ये बीटा। अब बीटा हाइड्रोक्सी को हीट करा दो तो वाटर निकल जाता है, कराओ जरा, अगर हीट कराओगे तो बीटा से OH और अल्फा से ये वाला H उड़ा देना, वाटर खींच लो, तो कैसा दिखेगा, CH3 CH double bond CH single CHO, ऐसा। इस पर्टिकुलर कंपाउंड का नाम है क्रोटोनएल्डिहाइड। और अगर फैमिली वाइज इसका नाम लिखा जाए तो बोलेंगे अल्फा बीटा अनसेचुरेटेड एल्डिहाइड। अगर फैमिली वाइज नाम लिखूं तो अल्फा बीटा अनसेचुरेटेड एल्डिहाइड, ठीक है, क्रोटोनएल्डिहाइड इसका नाम है। अगर तुम्हें इससे, ध्यान सुनना, अगर तुम्हें इससे डायरेक्ट ये बनाना होता तो आप सिंपल H प्लस ले लो तो डायरेक्ट बन जाता है। मतलब OH माइनस के साथ heating is equal to H plus सीधा, है ना, H प्लस दो या H प्लस हीट कर दो, है ना, तो ऐसे करना है। डबल बॉन्ड हो इसका एच जेड और इसका सी डबल बॉन्ड हो इसका एच जेड। क्या लैग हो रहा है क्या? क्या बात कर रहे हो? ऐसा तो नहीं होना चाहिए, लाइट तो आ रही है एकदम बेहतरीन। लैग हो रहा है क्या? नहीं यार, अब ठीक है, क्लियर, हाँ ठीक है, ठीक है, वेरी नाइस। देखो इसका सी डबल बॉन्ड हो इसका एच जेड क्रॉस हो जाएगा, इसका सी डबल बॉन्ड हो इसका एच जेड क्रॉस हो जाएगा, इसी का सी डबल बॉन्ड हो इसी का एच जेड सेल्फ हो जाएगा, और इसी का सी डबल बॉन्ड हो इसी का एच जेड सेल्फ हो जाएगा। ठीक है, क्लियर है एकदम। तो चार आंसर बनेंगे। बनाना कैसे है वो मैं आपको बता चुका हूं। एक को लिखना है सी डबल बॉन्ड ओ और एक को बनाना है एच जेड, और आप सारे बना सकते हो। इसको तोड़ लो ऐसे और इसको तोड़ लो ऐसे। पक्का लैग हो रहा है क्या? अब सही दिख रहा हूं? आया अब? हाँ एकदम सही है अब, है ना। तो C double bond H Z आपको बनाने हैं, दो चॉइस इसकी हो सकती है क्रॉस में और दो सेल्फ में, है ना, सिंपल सा एकदम। तो एल्डोल कंडेंसेशन का क्वेश्चन कैसे करना है बता दिया मैंने आपको, वेरी नाइस। कैनिजारो का देख लो कैसे करोगे, कैनिजारो भी बहुत आसान है। क्या करना है यहां पर, रिक्वायरमेंट क्या है, कॉन्सेंट्रेटेड NaOH, KOH वगैरह कॉन्सेंट्रेटेड बेस मिलेगा, है ना, ऐसा लिखा होगा, या 50% भी बोल सकते हैं आपसे, 50% KOH या एनओएच वगैरह। और यहां रिक्वायरमेंट क्या है, देखो यहां रिक्वायरमेंट आपकी यह है कि अल्फा एच नहीं होना चाहिए, वहां होना था यहां नहीं होना है। देखो तो कैनिजारो रिएक्शन की अगर बात समझाऊं मैं कैसे करोगे, मेरे पास एक है एल्डिहाइड ये, ठीक है, ध्यान से देखना। अगर मैं इसका 50% केओएच कराना चाहूं, 50% मतलब इनफ कॉन्सेंट्रेटेड होता है, ठीक है। अब मुझे एक बात बताओ, इधर देखो, ये एल्डिहाइड है, इसका करा दो ऑक्सीडेशन और इसका रिडक्शन, मतलब इसके एक मॉलिक्यूल का करा देंगे बेटा ऑक्सीडेशन और एक मॉलिक्यूल का बेटा करा देंगे रिडक्शन। अब मुझे एक बात बताओ, एल्डिहाइड के ऑक्सीडेशन से क्या बनता है और रिडक्शन से क्या बनता है, पता है आपको? अगर एल्डिहाइड का ऑक्सीडेशन कराना है तो एक ओ उठाकर इसमें इंसर्ट कर दो, क्या बन जाएगा, एसिड बन जाएगा। और एसिड का बेसिक मीडियम तो है ही ना, तो एसिड का बेसिक मीडियम है, इसका मतलब ये रुकेगा नहीं, ये केओएच से रिएक्शन करके एच कुक बना लेगा, सॉल्ट बना लेगा ना, मीडियम तो बेसिक है, है ना। अगर मेरे पास ये है तो इसका रिडक्शन कराओगे, रिडक्शन में नेसेंट हाइड्रोजन लगेंगे, पाई बॉन्ड ब्रेक होगा एच और एच से, और एल्डिहाइड के रिडक्शन से क्या बन जाएगा, एल्कोहल। तो इसके आंसर तुम्हारे फाइनल क्या आएंगे, एक बना देना सॉल्ट ऑफ एसिड और एक बना देना एल्कोहल, एक सॉल्ट ऑफ एसिड और एक एल्कोहल, ठीक है, ठीक है। तो एक बनेगा क्या, सॉल्ट ऑफ एसिड, और एक क्या बनेगा, एल्कोहल। बहुत आसान है। तो कैनिजारो रिएक्शन में क्या होता है, एक मॉलिक्यूल का ऑक्सीडेशन करा दो और उस मॉलिक्यूल का रिडक्शन करा दो। मान लो अगर दो अलग-अलग आ जाते, ठीक है, ध्यान से सुनना, अगर दो अलग-अलग एल्डिहाइड आ जाते, जैसे ऐसा सवाल होता आपके सामने, H C H O plus P H C H O, ऐसा होता, ठीक है, और 50% केओएच होता, तो क्या करते, तो क्या करते, ध्यान रखना, ऑलवेज फॉर्मेल्डिहाइड ऑक्सीडाइज होता है, ऑलवेज ऑक्सीडाइज कौन, एच सी एच ओ, क्योंकि यही सबसे ज्यादा रिएक्टिव है न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन में। क्यों, यहां पर जो OH माइनस है वो अटैक करता है कार्बोनाइल कार्बन पर, और फिर H minus का ट्रांसफर होकर अल्कोहल बनता था, है ना। तो ये हमेशा ऑक्सीडाइज होगा, तो HCOOK बनेगा और पीएच के साथ क्या आ जाएगा, CH2OH आ जाएगा। क्यों, इसका रिडक्शन होगा। तो बहुत आसान है, क्या करना है आपको, वन स्टेप लिख रहा हूं। CHO अगर होगा, ठीक है, CHO अगर होगा तो इसका क्या कराना है, ऑक्सीडेशन कराना है, ठीक है, ध्यान से देखना, ठीक है। और CHO का ही क्या कराना है, ध्यान से देखना, इसका रिडक्शन कराना है। ऑक्सीडेशन पर क्या बनेगा, COOK या Na बनेगा, और रिडक्शन पर क्या बनेगा, CH2OH बनेगा। अब साइड में यहां कुछ भी लगा हो, कैनिजारो में बस ये होता, हमें ये पता चल गया, ठीक है, कन्नीजारो में बस ये होता है, ये पता चल गया हमें, ठीक है, क्लियर।
तो कैनिजारो में ये होता है सीएचओ का ऑक्सीडेशन और सीएचओ का रिडक्शन होता है। क्लियर है एकदम? वेरी नाइस, बहुत बढ़िया। तो ये हो गया आपका कैनिजारो। अब चलते हैं हेलोफॉर्म पर। हेलोफॉर्म एक्चुअल में कौन कौन देता है पहले वो सुन लो। मिथाइल कीटोन ये रिएक्शन देता है, मिथाइल कीटोन ये रिएक्शन देता है, जैसे R C double bond O C S three, methyl ketone ये देगा रिएक्शन, ठीक। इसके अलावा और कौन कौन देते हैं मिथाइल कीटोन के अलावा? इकलौता वन डिग्री अल्कोहल जिसको बोलते हैं इथेनॉल, ये भी देता है, और R C H O H C S three ये भी ये रिएक्शन देता है। इस टाइप का टू डिग्री अल्कोहल है ना, इस टाइप का टू डिग्री अल्कोहल। क्लियर? तो अब मेरे पास अगर ऐसा लिखा है, ध्यान से देखना जरा, तो यहां रिएजेंट क्या यूज करते हैं वो सुन लो, रिएजेंट सुन लो बेटा, है ना। हेलोफॉर्म में रिएजेंट यूज करते हैं B R two plus K O H या C L two plus K O H, या एक काम करो एक्स टू लिख दूं मैं यहां पर, है ना, तो X two plus K O H ये रिएक्शन देते हैं, ठीक है। X two plus K O H ये रिएक्शन देते हैं। दो स्टेप की रिएक्शन है, ध्यान से देखो। अगर मेरे पास यहां एक्स टू लिखा है और के ओ एच लिखा है, ठीक है, तो पहले स्टेप में पता है क्या करो, जो मिथाइल ग्रुप है उसका हेलोजिनेशन कर दो। तो मैं दो स्टेप बता रहा हूं इसके। नंबर वन इज हेलोजिनेशन, ठीक है। हेलोजिनेशन में क्या होता है, R C double bond O C H H H और हेलोजन के तीन मोल ले लो एक्स टू, देखो ऐसा, ठीक है। अब आप क्या करो, यहां से एच एक्स निकाल दो, ठीक। कैसा दिखेगा आपको? ऐसा दिखेगा, देखना जरा ध्यान से। R C double bond O C X three, ऐसा दिखेगा, हेलोजिनेशन हो गया। अब इसके बाद आप कराओगे सेकंड स्टेप में हाइड्रोलिसिस, लेकिन कौन सा वाला? अल्कलाइन हाइड्रोलिसिस। कौन सा? अल्कलाइन हाइड्रोलिसिस कराना है। कैसे, ध्यान से देखना जरा। मेरे पास ये जो है क्या, हेलोजिनेटेड कंपाउंड जो बना, इसकी रिएक्शन मैं कराऊंगा किसके साथ? KOH के साथ। कैसे कराना है ध्यान से देखना जरा। ये बॉन्ड तोड़ दो, कैसे तोड़ना है इधर देखना, इधर देखना, ये KOH है ना, इसको H दे दो और इसको OK दे दो ऐसे, तो क्या बन गया ये R cook plus C H X three, और इसी की वजह से इसका नाम हेलोफॉर्म है। तो पहले तुम्हें क्या करना है, जो भी तुम्हारा मिथाइल कीटोन है उसके सारे मिथाइल वाले H halogen बन जाएंगे और फिर बॉन्ड टूट जाएगा OK और H से, ठीक है। क्लियर? क्लियर है? ठीक है, ये कहानी है, ठीक।
चलें आगे, ठीक है, चलो भाई बहुत बढ़िया, ये कहानी हो गई। तो ये हेलोफॉर्म हो गई। अच्छा एक बात बताओ, ये वाले क्यों देते हैं? ये halogens जो होता है ना, ये माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट भी होते हैं। तो इथेनॉल को एसिटल्डिहाइड में ऑक्सीडाइज कर देंगे और इसको कीटोन में ऑक्सीडाइज कर देंगे इस टाइप से। अगर मैं halogens लेता हूं तो फिर तो रिएक्शन हो ही जाएगी ना। Halogens ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, halogens क्या है? ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। क्या करेंगे? इसको ऑक्सीडाइज कर देगा, किसमें? एसिटल्डिहाइड, ठीक है। और ये सब ग्रुप तो देते हैं ना हैलोफॉर्म, मिथाइल कीटोन टाइप का, है ना। क्लियर, वेरी गुड। चलो भाई बहुत बढ़िया। कार्बोक्सिलिक एसिड स्टार्ट करते हैं अपन। सांस ले लो जरा, सांसें ले ले जरा। कार्बोक्सिलिक पढ़ेंगे, अमीन पढ़ेंगे और डाइजोनियम, है ना, इतना काफी है। एल्डोल बताया तो था, एल्डोल को क्यों रिपीट करवा रहे हो, बताया तो अभी। देखो एक मेरा सी डबल बॉन्ड ओ बन जाएगा, कहां गया एल्डोल? हाँ देखो, अगर दो मॉलिक्यूल हैं तो एक सी डबल बॉन्ड ओ और दूसरा एच जेड बना देना। इसी का ही देखो, एक सी डबल बॉन्ड ओ के फॉर्म में लिखा और इसका अल्फा वाला एच, ये इसको बाहर करोगे तो बाकी रिमेनिंग पार्ट जेड हो जाएगा, है ना। तो बॉन्ड टूटा, माइनस प्लस, ये प्लस माइनस क्रॉस में जोड़ दो, यही तो किया है भाई, प्लस को माइनस से, माइनस को प्लस से, है ना। ठीक, चलो भाई कार्बोक्सिलिक एसिड, देखो पहला वाला हम पढ़ चुके हैं ऑक्सीडेशन ऑफ अल्कोहल, याद करो। वन डिग्री अल्कोहल की स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट के प्रेजेंस में करा दोगे, सीधा कार्बोक्सिलिक एसिड बन जाएगा, है ना। स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट के प्रेजेंस में करा दोगे, सीधा कार्बोक्सिलिक बन जाएगा। अल्काइल बेंजीन वाली रिएक्शन थोड़ी नई है आपके लिए, क्या करना है देखो, अगर इस आर के पास at least at least one alpha H होना चाहिए इसका, मतलब इस बेंजीन का एटलीस्ट वन अल्फा एच तो वो आर के पास ही होगा, है ना। तो इस बेंजीन का एटलीस्ट वन अल्फा एच होना चाहिए। तो करना क्या है, सारा का सारा compound KMnO4 in presence of KOH, इसके साथ आप हीट कराते हो, देन इसको एसिडिफाई करवा दोगे तो फाइनली बन जाएगा कार्बोक्सिलिक एसिड। कोई भी यहां ग्रुप लगा दो, बस उसके पास एच होना चाहिए, है ना, अल्फा एच होना चाहिए। जैसे क्वेश्चन देखना जरा एक दो, अगर मेरे पास ऐसा हुआ, दिख रहा है एच यहां पर, अल्फा एच, ठीक है, तो क्या बनेगा इस रिएजेंट में? बेंजोइक एसिड, ठीक है। अगर मेरे पास ऐसा हुआ, यहां दिख रहा है एच, क्यूमिन है, दिख रहा है, ये पूरा ऑक्सीडाइज होकर बेंजोइक एसिड, ठीक, मतलब एच होना चाहिए। तो ग्रुप यहां कुछ भी लगाओ, अलग अलग जगह पर लगा हो तो क्या करोगे, मान लो ऐसा लिखा होता, एक ऐसा लिखा है, एक ऐसा लिखा है, तो भी कोई दिक्कत नहीं है। क्या बनेगा, ऊपर बेंजोइक एसिड, नीचे बेंजोइक एसिड, ये पूरा का पूरा ऑक्सीडाइज हो जाता है इस रिएजेंट के प्रेजेंस में। अगर यहां होता तो इधर भी बेंजोइक एसिड, बस ये देख लेना एच होना चाहिए, मतलब अल्फा एच होना चाहिए, है ना, अल्फा हाइड्रोजन होना चाहिए, ठीक। सारा का सारा ऑक्सीडेशन हो जाता है उसका। हाइड्रोलिसिस ऑफ एसिड डेरिवेटिव और साइनाइड, देखो एसिड डेरिवेटिव का पहले बता रहा हूं, R C double bond O Z. अब यहां जेड क्या क्या हो सकता है, देखो जेड आपका हो सकता है क्लोराइड, जेड आपका हो सकता है O C O R dash, Z आपका हो सकता है ओ आर डैश, जेड आपका हो सकता है एन आर टू डैश, इस टाइप के एन डैश आर टू, है ना। मतलब यहां पर आपको सी एल लगाओगे तो एसिड क्लोराइड, अगर ये लगा दोगे तो एनहाइड्राइड, अगर ओ आर डैश लगा दोगे तो एस्टर, और अगर एन आर टू लगा दोगे तो थ्री डिग्री अमाइड, है ना। आप यहां वन डिग्री टू डिग्री भी ले सकते हो। कॉमन रिएक्शन है सभी की। जब भी आप इसका हाइड्रोलिसिस कराते हो तो न्यूक्लियोफिलिक एडिशन एलिमिनेशन होती है, है ना। तो अपन हाइड्रोलिसिस कैसे कराते हैं, इस तरीके से डायरेक्ट बोल देते हैं, क्या, इधर एच लगा दो, इधर ओ एच लगा दो, क्या बन गया, आर सी ओ ओ एच बन गया, और क्या बन गया, एच जेड बन गया, इस तरीके से, है ना। जबकि एक्चुअल में क्या होता है, ऑक्सीजन का लोन पेयर यहां अटैक करता है, फिर ये पाई टूटेगा, फिर वापस आएगा, फिर जेड निकलेगा। अपन डायरेक्ट कर देते हैं हाइड्रोलिसिस में, है ना, क्लियर। तो hydrolysis of acid derivative cyanide कराओगे तो एसिड डेरिवेटिव कोई भी ले लो आप, ऐसा बनाना है, ठीक है। साइनाइड का कराओगे तो कैसा दिखेगा देखना, साइनाइड क्या है, R C triple bond N, आप ये तीनों बॉन्ड ब्रेक कर दोगे, है ना। अगर हाइड्रोलिसिस लिखा है तो आप ये तीनों बॉन्ड ब्रेक कर दोगे, H H H O H O H O H, दो ओ एच मिलाकर वाटर निकाल दोगे, और क्या बन गया, ये कार्बोक्सिलिक एसिड बन गया प्लस अमोनिया। लेकिन अगर कभी क्वेश्चन में मान लो ऐसा लिखा है पार्शियल हाइड्रोलिसिस, तो आपको एक बॉन्ड नहीं तोड़ना, सिग्मा मत तोड़ना, है ना। अगर पार्शियल हाइड्रोलिसिस ऑफ साइनाइड के बारे में बात कर रहे हैं, पार्शियल हाइड्रोलिसिस, तो क्या करोगे, देखो R C triple bond N, है ना, इसका पार्शियल हाइड्रोलिसिस कराना है तो सिर्फ दो बॉन्ड तोड़ो बस, और दो बॉन्ड तोड़ोगे तो एक बॉन्ड से तो जुड़ा रहेगा, और एक बॉन्ड से जुड़ा रहेगा मतलब अमाइड बन जाएगा, ठीक है। तो ध्यान रखना, अगर उन्होंने लिखा है हाइड्रोलिसिस तो आप पूरा कंसीडर करोगे, अगर उनको पूछना होगा जानबूझकर तो वो पूछेंगे कि partial hydrolysis of cyanide gives, है ना, क्लियर है।
तो ये कहानी है, हाइड्रोलिसिस ऑफ एसिड डेरिवेटिव हो गया, साइनाइड का बता दिया, पार्शियल भी बता दिया, ठीक है। चलो भाई बहुत बढ़िया, आगे बढ़े। ग्रिग्नार्ड रिएजेंट वाला देखो, इससे भी तुम क्या बना सकते हो, एसिड। कैसे? आर एम जी एक्स की रिएक्शन सीओ टू से करा दो ना, आर एम जी एक्स की रिएक्शन किससे करा दो, C double bond O double bond O, CO two के साथ, ठीक है। फिर उसके बाद एसिडिफाई भी करा देते हैं ना। तो आर माइनस क्या करेगा, इस कार्बन पर अटैक करके सीओ माइनस बनाएगा और वो एच प्लस ले लेगा, मतलब सीओएच बना लेगा, है ना। तो सीओ टू से करा दो ग्रिग्नार्ड की, तो सीधा सीओएच जोड़ देना। अगला देखो, ये रिएक्शन पढ़ चुके हो सारी, एल्कोहल में पढ़ी थी ना, एक साथ यहां भी लिख लेते हैं। आप कोई भी रिएजेंट यहां ले लो, PCl3, PCl5, SOCl2, डार्जेंस वाली जो हम पढ़ के आए हैं ना, क्या करना है तुम्हें, OH हटा देना, क्या लगा देना यहां, Cl लगा देना, तो R C double bond O Cl आ जाएगा, ठीक है, पढ़ चुके हैं ये वाली। अगला देखो, डिहाइड्रेशन कराना हो किसका, एसिड का डिहाइड्रेशन, तो वाटर निकाल दो दो मोल लेकर, है ना, पी टू ओ फाइव या कॉन्सेंट्रेटेड एच टू एस ओ, वो डिहाइड्रेटिंग एजेंट होते हैं, है ना, चाहे ये ले लो चाहे ये ले लो। क्या करो, इसके दो मोल लिख लो ऐसे। क्या करना है, पानी पानी करना है। देखो H ऐसा ऐसा, क्या बन जाएगा, एनहाइड्राइड बन जाएगा, R C double bond O, O C double bond O R, clear. Anhydride बना देना, वाटर निकाल देना, है ना। अमोनिया के साथ रिएक्शन कराओगे तो क्या होगा, ध्यान से देखना। अमोनिया क्या करेगा, आर सी ओ ओ एच की रिएक्शन अगर मैं अमोनिया से करा दूं तो पहले अमोनियम बनेगा, पहले सॉल्ट बनेगा, फिर हीट कराने पर वाटर निकलता है ना, तो पहले बनेगा R C O O N H four, ठीक है। अब इसमें से आप क्या करो, वाटर निकाल दो, ठीक है। अब इसमें से वाटर निकाल दो तो दो एच ले लो और एक ओ ले लो, क्या बनेगा, R C double bond O N H two, amide बन जाएगा, ठीक है। तो अमोनिया के साथ पहले रिएक्शन कराओगे तो अमोनियम बनेगा, फिर हीटिंग पर वाटर निकलेगा, ठीक है, क्लियर है, हम्म, समझ गए। तो अमोनिया के साथ आपको अमाइड बनाना, हीटिंग कराओगे तब। डीकार्बोक्सिलेशन तुम पढ़ चुके हो, सीओएच होता है, सीओ टू उड़ा देते हो, एस्टेरिफिकेशन करते हो, एल्कोहल के साथ जब मैंने करवाया था तो एसिड से ओएच और एल्कोहल से एच जाता है, ठीक है। रिडक्शन रिएक्शन भी पढ़ चुके हो तुम, याद करो अभी मैंने लिखाई थी आरसीओएच, एक बार याद दिलाता हूं। बी टू एच सिक्स या एल एच के साथ, बी टू एच सिक्स सबसे अच्छा रहता है वैसे, है ना, बाकी एल एच भी ले सकते हो आप। एसिड के लिए अच्छा बी टू एच सिक्स रहता है क्योंकि ये सिर्फ एसिड को करता है, नाइट्रो वगैरह को नहीं करता, है ना। तो इसका रिडक्शन करा के आप एल्कोहल में ला सकते हो, क्लियर। तो रिडक्शन भी हो गया था वैसे तो। हाँ, प्रॉपर्टीज में बात कर लो, ईएसआर की नाइट्रेशन क्या होता है, देखो सीओएच क्या है, माइनस एम ग्रुप है, मेटा डायरेक्टर है, तो सिर्फ एक ही बनेगा। नाइट्रेशन का रिएजेंट तो अब तक याद हो गया, एनओ टू प्लस लिख देता हूं मैं, मेटा नाइट्रोबेंजोइक एसिड, ठीक है। क्यों माइनस एम ग्रुप है ना, माइनस एम क्या होता है, मेटा डायरेक्टर। ब्रोमिनेशन अगर आप कराओगे, है ना, तो बी आर टू के साथ जब ब्रोमिनेशन कराओगे इसका, तो भी मेटा ब्रोमो ही बनेगा, है ना। रिएजेंट आप जानते ही हो, बी आर प्लस ले लो बस, है ना। तो सी एच क्या होता है, मेटा डायरेक्टर होता है, मेटा ब्रोमो बन जाएगा। क्लियर है? क्लियर, बहुत बढ़िया, वेरी नाइस। अगली रिएक्शन है H V Z, Hell Volhard Zelinsky reaction, ठीक है। क्या होता है इसमें, रिक्वायरमेंट है अल्फा एच होना चाहिए, ठीक है, एसिड के पास अल्फा एच होना चाहिए, मतलब R C H two C O H ऐसा। देखो अल्फा एच है, रेड फॉस्फोरस एक्स टू ले लो, रेड फॉस्फोरस के साथ एक्स टू ले लो, और एक्स यहां usually C L B R दिया जाता है, और पानी डाल देना इसमें, ठीक है। तो फाइनली अपन बताते हैं क्या होगा, इसका अल्फा का एच हटा दो और वहां पर एक्स लगा दो। अल्फा एच कहां मिलेगा, इधर, इसका एच हटाकर एक्स लगा दो, एच हटाओ एक्स लगाओ, क्या आएगा, R C H X C O H. H V Z में अल्फा का एच हटाकर एक्स लगा देना, ठीक है, क्लियर एकदम। लास्ट चैप्टर अपना, ठीक है, आखिरी अध्याय, सांस ले लो जरा थोड़ी सी, ठीक है, क्लियर है एकदम मामला, सांसें ले लीजिए। <clears throat> चलो भाई आइए, method of preparation of amines देखना जरा। नाइट्रोबेंजीन का आप रिडक्शन करा दो, चाहे एच टू पी डी ले लो या मेटल एसिड। मेटल एसिड का मतलब क्या होता है, टिन एच सी एल या एफ ई एच सी एल वगैरह आप ले सकते हो, है ना, ठीक, ऐसा ले सकते हो आप। क्या कराना है आपको, नाइट्रोबेंजीन क्या लिखूंगा मैं बेटा, पी एच एन ओ टू लिखूंगा ना, ठीक है। और इसकी रिएक्शन मैं कराऊं किसके साथ, किसके साथ, मेटल एसिड या इसके साथ। तो क्या करना है, ये ओ हटा दो एच लगा दो, रिडक्शन एच से होता है ना, तो बस ओ हटाकर एच लगा दो, तो क्या आ जाएगा, P H N H two, direct कर लो। एनओ टू कन्वर्ट हो जाता है एन एच टू में, एच से रिडक्शन कराना है, ओ हटाओ एच लगाओ, सिंपल है। अमोनोलाइसिस क्या होता है, इसमें अमोनिया की रिएक्शन हम एस एन टू करवाते जाएं, करवाते जाएं, करवाते जाएं, करवाते जाएं, कहां तक देखो। अगर मैं इसकी रिएक्शन आर एक्स के साथ कराऊं, ठीक है, तो क्या होगा, ये अटैक कर देगा, एक्स निकल जाएगा, तो एन एच टू जोड़ देना, एच एक्स निकाल देना, है ना, तो आर एन एच टू बन गया।
फिर ये अटैक कर दे, मान लो एक मोल और डाल दिया, तो फिर से एच एक्स निकाल दो, क्या बन जाएगा, आर एन एच आर बन जाएगा। अमोनिया से वन डिग्री अमीन, वन डिग्री से two degree amine, two degree amine में फिर से आप क्या करो, आर एक्स डाल दो, तो फिर से क्या बन जाएगा, three degree amine, H X निकल गया। अब इसकी बात फिर से रिएक्शन कराओगे तो बस एक लास्ट बार हो जाएगी, सॉल्ट बन के छूट जाएगा। कैसा, R four N plus X minus, quaternary ammonium salt, ठीक है, क्लियर है, क्वाटरनरी अमोनियम सॉल्ट, बस हो गया, क्या है, है ना। चलो भैया अमोनोलाइसिस होता है, बार बार एस एन टू करवाते जाओ आप। अगला है reduction of nitrile by L H, या हाइड्रोजिनेशन कराओ या एन ए अल्कोहल ले लो, है ना। तो नाइट्राइल क्या होता है, साइनाइड। अब इसका तुम्हें रिडक्शन कराना है, चाहे तुम एल एच ले लो, चाहे तुम हाइड्रोजिनेशन करा लो, चाहे तुम सोडियम के साथ अमलगम ले लो, है ना, इथेनॉलिक मीडियम में। तो तुम्हें क्या करना है, रिडक्शन कराना है। तो एक काम करो, यहां पर रिडक्शन हम ऐसे दिखाएंगे एच से, है ना। तो तुम्हें क्या करना है, दोनों बॉन्ड ब्रेक करने हैं, एच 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 एच। तो साइनाइड से तुम्हें क्या बनाना है, अमीन। तो आर सी एन से क्या बन जाएगा, R C H two N H two. Reduction में पाई बॉन्ड ब्रेक होते हैं, ऑक्सीडेशन में ओ इंसर्ट होता है, इतना ध्यान रखना, है ना। अगर मुझे अमाइड का रिडक्शन कराना है तो एल एच कर देगा, कैसे, R C double bond O N H two है, ठीक है, इसका तुम्हें रिडक्शन कराना है, कौन कर देगा, एल एच कर देगा। कैसे कर देगा, ध्यान से देखना जरा। क्या करोगे, ये दोनों बॉन्ड ब्रेक करोगे, एच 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 एच, मतलब C double bond C H two में कन्वर्ट हो जाएगा। तो आर सी एच टू क्या बन जाएगा, एन एच टू, ऐसा। तो अमाइड में रिडक्शन कैसे होगा, C double bond C H two में कन्वर्ट हो जाएगा, साइनाइड का C N C H two N H two में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है, क्लियर, ठीक है, ये कहानी है इसकी। अगला देखो, गैब्रियल थैलेमाइड सिंथेसिस क्या होती है, बहुत आसान है, देखो इसको बोलते हैं अपन थैलेमाइड, ठीक है, और इसकी रिएक्शन तुम कराओगे किसके साथ, पहले तुम के ओ एच लाते हो और फिर तुम यहां डाल देते हो आर डैश एक्स, ठीक है, ऐसा लाते हो। और सेकंड स्टेप में यहां एस एन टू रिएक्शन होगी, क्यों, पहले बेस क्या करेगा, एच प्लस निकाल लेगा यहां से, एच प्लस निकाल लेगा, ये एन माइनस बनेगा, अब एन माइनस इस पर अटैक करेगा, एस एन टू होगी। इसका मतलब मैं डायरेक्ट करना बता रहा हूं, क्या करो, ये एन माइनस जब आर डैश पर अटैक करेगा ना तो एन आर से जुड़ जाएगा। इसका मतलब जो भी यहां पर, जो भी यहां पर अल्काइल हैलाइड है उसी की ही अमीन आंसर आ जाएगा। आर डैश एक्स है मतलब R dash N H two, methyl chloride methanamine, ethyl chloride ethanamine, simple है एकदम, है ना भाई। ये इससे जुड़ेगा फिर हाइड्रोलिसिस होगा, इससे अच्छा डायरेक्ट ध्यान रखो ना, है ना। तो मिथाइल क्लोराइड मीथेनामीन ऐसा, ऐसा मतलब आर एस एन टू ही होनी है ना, और जो अल्काइल हैलाइड उसी की अमीन चाहिए, है ना। और ये गैब्रियल एक्सक्लूसिवली वन डिग्री अमीन के लिए होता है, है ना।
प्राइमरी अमीन बनाने के लिए होता है गैब्रियल थैलेमाइड। सीधा आर डैश एक्स का आर एन एच टू, ठीक है, आर डैश एक्स का आर डैश एन एच टू बना देना बस आप। इथाइल क्लोराइड का आंसर क्या दोगे? इथेन अमीन। प्रोपाइल क्लोराइड का प्रोपेन अमीन, सिंपल सा है, है ना, ठीक है। अगला है हॉफमैन ब्रोमोमाइड डिग्रेडेशन, ठीक है। ध्यान से देखो क्या करना है, R C double bond N H two, इसकी reaction B R two K O H से जब करवाओगे, किसके साथ? बी आर टू के ओ एच से जब करवाओगे तो बी आर टू के ओ एच क्या करता है, क्या करता है बताओ? बहुत आसान है, सीधा आंसर कैसे, ये उड़ा दो, आंसर आ गया। हाँ भाई आंसर आ गया, देखो ये उड़ा दो, एक बार फिर देखोगे आंसर आर एन एच टू, ठीक है। तो ये आ गया आपका आंसर, क्या सी डबल बॉन्ड उड़ा दिया पूरा का पूरा, सीधा आर एन एच टू, ठीक है। सी डबल बॉन्ड उड़ा दो, सीधा एन एच टू लगा दो, ठीक है, सी डबल उड़ा के सीधा एन एच टू, ठीक। प्रॉपर्टीज में देखो अल्काइलेशन तो हम पढ़ चुके हैं, अमोनोलाइसिस जो किया था, अल्काइलेशन मतलब अमोनोलाइसिस है ना। अगर असाइलेशन कराना है, अमोनोलाइसिस, अगर असाइलेशन कराना है तो तुम क्या करो, देखो जरा, तो तुम क्या करो, अगर असाइलेशन कराना है तो तुम क्या करो, मान लो मेरे पास आर एन एच टू है, ठीक है, तो तुम इसकी रिएक्शन एसिड क्लोराइड से करवा दो ना। देखो R dash C double bond O C L, क्या करना है, एच सी एल खींच लो बाहर, कैसे, इसका सी एल और एच, कैसा दिखेगा, R dash C double bond O N H R. देखो अगर यहां से एच और यहां से सी एल निकल गया तो R dash C double bond O N H R ऐसे ही दिखेगा आपको, ठीक है, क्लियर, क्लियर है, बहुत बढ़िया। अगली रिएक्शन है कार्बाइल अमीन। कार्बाइल अमीन रिएक्शन में तुम क्या करते हो, R N H two, one degree amine ये रिएक्शन देती है, ठीक है। क्लोरोफॉर्म और केओएच, आर एन एच टू को हटाकर यहां पर एनसी लगा दो, ठीक है, एन एच टू को हटाकर एनसी लगा दो। कार्बाइल अमीन में आर एन एच टू है ना, तो एन एच टू हटा दो और एनसी लगा दो। अगर तुमसे अटैकिंग रिएजेंट पूछा जाए तो सीसीएल टू यहां होता है, ध्यान रखना। और ये वाला अटैकिंग रिएजेंट कौन सा, रीमर टीमन से मिलता जुलता रिएजेंट है, वही है C H C L three K O H, है ना। तो अटैकिंग रिएजेंट क्या है, सी सी एल टू, डाइक्लोरोकार्बिन यहां पर होता है, है ना। तो ये कहानी है कार्बाइल अमीन की, ठीक है।
नाइट्रस एसिड के साथ रिएक्शन देखो, अगर मैं आर एन एच टू की रिएक्शन कराऊं किसके साथ, नाइट्रस एसिड के साथ, ध्यान से देखना जरा, नाइट्रस एसिड क्या होता है, एच एन ओ टू, ठीक है। तो तुम्हें क्या करना है यहां पर, इसको ऐसे लिख लो एच ओ एन ओ, ठीक, वाटर निकाल दो और एन टू निकाल दो, ओ एच अभी मत जोड़ो, क्या बना लो, आर प्लस। अब इसमें रीअरेंजमेंट वगैरह सोच लेना और फिर ओ एच जोड़ना, ठीक है, रीअरेंजमेंट होने के बाद ओ एच जोड़ना, ठीक है, रीअरेंजमेंट सोचेंगे, रीअरेंज इफ पॉसिबल, ठीक है। जैसे इसका एक क्वेश्चन करके बता रहा हूं, मान लो ये लिखा है, तो आप क्या करोगे, एन एच टू हटाकर प्लस लगाओगे, भाई ये हटता है ना एन एच टू, यहां प्लस आएगा, ऐसा दिखेगा। अब इसका हाइड्राइड शिफ्ट हो जाएगा, ऐसा दिखेगा। अब इस पर ओएच जुड़ेगा, समझ रहे हो, ऐसा ऐसे करना है। तो कार्बोकैटायन के थ्रू तुम्हें चलना है। अगर तुम्हारा एलिफेटिक हुआ, अगर एलिफेटिक अमीन हुआ तो कार्बोकैटायन के थ्रू चलना है। एरोमेटिक में तो जरूरत ही नहीं है, डायजोटाइजेशन कर तो चुके हो तुम पीछे। अरे डायजोटाइजेशन नहीं किया था, P H N two plus C L minus zero से पांच degree centigrade N N S two N N O two H C L कर चुके हो वो तो, है ना। बाकी लिखना चाहो तो लिख लो एक स्टेप में। एक तो एलिफेटिक का ये हो गया, एरोमेटिक वाला ये आप पढ़ चुके। पी एच एन एच टू क्या करता है, डायजोटाइजेशन। एच एन ओ टू लिखो या फिर आप N N O two H C L लिखो, क्या बनेगा, P H N two plus C L minus, ठीक है। एरोमेटिक में यहां छोड़ देते हैं डायजोनियम क्लोराइड, एलिफेटिक में अल्कोहल तक, है ना, क्लियर। तो ये कहानी है। हिंसबर्ग टेस्ट क्या होता है, ध्यान से देखना जरा। हिंसबर्ग टेस्ट क्या होता है, ये आपका वन डिग्री अमीन, टू डिग्री अमीन और थ्री डिग्री अमीन में डिस्टिंग्विश करने के लिए, है ना। Benzene S O two C L, Hinsberg reagent बोलते हैं इसको, है ना। इसकी रिएक्शन होती है, करवा लो जरा। जब इसकी रिएक्शन करवाओगे किसके साथ, पीएच एसओ टू सीएल के साथ, ध्यान से देखना जरा। तो क्या करना है तुम्हें, बहुत आसान है, ये सीएल और यहां से एच उड़ा ले जाओ, कैसा दिखेगा देखो, P H S O two N H R, यही बनेगा। देखो P H S O two N H R, H C L निकाल देना। अब जैसे ही तुम इसको बेस में डालोगे, जैसे ही तुमने इसको बेस में डाला बेस, तो क्या हो जाएगा, ये सॉल्युबल। क्या हो जाएगा, सॉल्युबल। क्यों सॉल्युबल हो जाएगा, क्योंकि बेस आएगा और यहां से एच प्लस, एसिड बेस हो जाएगी ना, तो सॉल्युबल है। अगर मैं यहां पर टू डिग्री अमीन ले लेता, ये तो वन डिग्री हो गई है ना, अगर मैं टू डिग्री ले लेता तो कैसा दिखता, आर एन एच आर या are to N H बोल दूं, और फिर मैं इसकी रिएक्शन करवाता तो कैसा दिखता देखना, यहां से एच यहां से सी एल, ठीक, तो ऐसा आ जाता P H S O two N R two. देखो जरा ध्यान से, और अगर मैं इसमें बेस डालता तो बताओ कुछ होता क्या? अब कुछ नहीं होता, क्यों? इसके पास H थोड़ी बचा है अब नाइट्रोजन के पास, इनसॉल्युबल, ठीक है। और अगर मैं थ्री डिग्री ले लेता तब तो रिएक्शन ही नहीं होती, स्टार्ट ही नहीं होती रिएक्शन, क्योंकि H नहीं ना इसके पास, नो रिएक्शन, स्टार्ट ही नहीं होती रिएक्शन, ठीक है। तो वन degree, two degree, three degree को डिस्टिंग्विश कर लोगे, वन डिग्री वाला रिएक्शन के बाद सॉल्युबल, टू डिग्री वाला रिएक्शन के बाद इनसॉल्युबल, थ्री डिग्री में नो रिएक्शन, है ना। ये कहानी है, क्लियर है। इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन पर चलते हैं, आइए। ट्राइब्रोमिनेशन जब होता है तो ध्यान से देखेंगे आप, चाहे B R two C S two ले लो यहां पर, चाहे ब्रोमीन वाटर ले लो, ध्यान रखना अगर मैं एनिलीन की रिएक्शन करा रहा हूं तो आपका चाहे तुम B R two C S two ले लो और चाहे तुम बी आर टू वाटर ले लो, दोनों ही केसेस में रिएक्शन एक्सेस में होती है। क्यों? एन एच टू का प्लस एम बहुत ज्यादा स्ट्रांग होता है, है ना। तो ट्राइब्रोमो एलिनीन तो बनता ही है, ट्राइब्रोमो एनिलीन तो बनता ही है। लेकिन अगर आपको ब्रोमिनेशन ट्राई नहीं कराना है, मोनो कराना है, तो तुम्हें पहले असाइलेशन के थ्रू जाना पड़ेगा, जो कि कुछ ऐसा मेथड होता है। ध्यान से देखना जरा। पहले तुम क्या करोगे, इस NH2 जो कि हाईली एक्टिवेटिंग ग्रुप है, इसको कन्वर्ट करोगे थोड़ा मॉडरेट एक्टिवेटर में। तो हाईली एक्टिवेटिंग से तुम मॉडरेट एक्टिवेटर में ऐसे जाते हो कि ये Cl और ये H, HCl निकाल लेना और ये बन जाएगा तुम्हारा एसीटेनिलाइड। क्या बन जाएगा? एसीटेनिलाइड। और ये मॉडरेट एक्टिवेटर होता है। अब तुम इसका Br2CH2 कराओगे तो मोनोब्रोमिनेशन होगा, और कहां पर होगा? स्टेरिक हिंड्रेंस फैक्टर लगेगा, पैरा पर लगा दोगे और फिर हाइड्रोलाइज करा के आप वापस NH2 प्राप्त कर सकते हैं, ठीक है। तो यहां पर क्या आ जाएगा? Br, और फिर तुम क्या करोगे, हाइड्रोलाइज कराकर इसको वापस NH2 में ला सकते हो, है ना। ऐसे डेरिवेटिव है, इसको H इसको H मिल जाएगा, हाइड्रोलिसिस होगा तो। तो अगर तुम्हें मोनोब्रोमिनेशन कराना है तो ये पाथ एकदम सही होता है, ठीक है। क्लियर, क्लियर है। तो ये कहानी है इसकी, मोनोब्रोमिनेशन में ये पाथ, बाकी तो ट्राइब्रोमिनेशन तो होता ही है, है ना। चलो भाई, नाइट्रेशन की बात करें, नाइट्रेशन की बात करें तो नाइट्रेशन में कुछ ऐसी कहानी होती है, देखो जरा। अगर मैं इसकी रिएक्शन नाइट्रेशन कराऊं, ठीक है, अगर मैं इसका नाइट्रेशन कराऊं, अगर मैंने इसका नाइट्रेशन कराया तो यहां तीन प्रोडक्ट बनते हैं, एक ऑर्थो, एक पैरा, और इसमें एक जबरदस्ती का मेटा भी बन जाता है, है ना। ध्यान से देखना जरा, मस्त रिएक्शन है ये। इसमें देखो, तुम्हें ये तो पता है NH2 ortho para directing है, तो ऑर्थो बनना चाहिए था और पैरा बनना चाहिए था, लेकिन यहां एक जबरदस्ती मेटा बन जाता और मेटा का अमाउंट अच्छा खासा होता है भैया, मेटा का अमाउंट अच्छा खासा होता है, अकॉर्डिंग टू एनसीईआरटी ये 51% होता है, ये 2% होता है, ठीक है। बाकी बचा हुआ क्या हो गया, मेटा 47% है ना। अब ऐसा क्यों होता है, यहां पर मेटा क्यों बनता है और इतना अच्छे खासे अमाउंट में क्यों बनता है? एक्चुअल में ये क्या है, बेस, ठीक है, ध्यान से देखना जरा। एक्चुअल में ये क्या है, बेस, और बेस क्या करता है, H two S O four अच्छा खासा एसिड है, तो H plus में ले जाकर इसको डीएक्टिवेटिंग ग्रुप में कन्वर्ट कर देता है इसमें, तब जाके ये मेटा डायरेक्टिंग हो जाता है, है ना, मतलब मेटा पर बन जाता है 47%। लेकिन अगर आपको एक्सक्लूसिव मोनोनाइट्रेशन कराना है तो अभी जो मैंने पीछे बताया था असाइलेशन के थ्रू चले जाना भाई, असाइलेशन के थ्रू चले जाओगे तो काम बन जाएगा आपका। देखो अगर मैं इसका असाइलेशन कराऊंगा, देखो जरा ध्यान से, अगर मैं इसका असाइलेशन कराऊंगा तो यहां से H यहां से Cl खींच लेना, तो क्या बन जाएगा बेटा, ऐसा बन जाएगा। देखो NHCOCH3, NHCOCH3, acetanilide बना। अब ये मॉडरेट एक्टिवेटर है, और अगर ये मॉडरेट एक्टिवेटर है तो अब तुम इसका नाइट्रेशन कराओगे तो पैरा पर आ जाएगा, स्टेरिक हिंड्रेंस फैक्टर लगता है, है ना। तो यहां पर NO2 आ जाएगा और यहां आ जाएगा NHCOCH3। अब इसको आप हाइड्रोलाइज करा लेना, ठीक, तो आपका मोनो नाइट्रो बन जाएगा पैरा पर, ठीक है। ये कहानी है इसकी, तो ये ध्यान रखना, बड़ी इंपॉर्टेंट रिएक्शन है ये, है ना, क्लियर। सल्फोनेशन कराओगे इसमें तो ज्विटरायन फॉर्मेशन हो जाता है। देखो ज्विटरायन क्या होता है, जिसमें दो आयन होते हैं। अगर मैं इसका सल्फोनेशन कराऊं, ठीक है, H two S O four के साथ, तो एक्चुअल में ऐसा बनाएगा NH3 plus और HSO4 minus, ऐसा दिखेगा, ठीक है। और ये फिर पैरा पर SO3H लगा देगा, ठीक है। पहले ये बेस है, एसिड है, एसिड बेस रिएक्शन होगी, सॉल्ट बनेगा। और फिर ये क्या करता है, कुछ इस फॉर्म में एग्जिस्ट करता है, NH3 plus और SO3 negative, इसको बोलते हैं ज्विटर आयन। क्या नाम है इसका, ज्विटर आयन नाम है। जहां पर दो पोल होते हैं उसको ज्विटर आयन बोलते हैं, ठीक है, क्लियर है, ठीक है। चलो भाई, डायजोनियम सॉल्ट ये हम वैसे पढ़ चुके हैं, एक बार बता देता हूं। एनिलीन से मेथड ऑफ प्रिपरेशन आपको पता है, पीएच NH2 की रिएक्शन करा दो आप, डायजोटाइजेशन करवा दो, है ना। डायजोटाइजेशन क्या होता है, NaNO2HCl, 0 से 5 डिग्री सेंटीग्रेड, कितने से कितना, 0 से 5 डिग्री सेंटीग्रेड, क्या आएगा, पीएच N2 plus और Cl minus. Aromatic है इसलिए N2 नहीं निकलेगा, एलिफेटिक होता तो N2 निकल जाता, कार्बोकेटाइन बनता, फिर उसमें रीअरेंजमेंट हो जाता है, ठीक है, क्लियर। एरोमेटिक है तो यहीं पे छोड़ देंगे।
अब ये बहुत सारी रिएक्शन हम पढ़ चुके हैं इसकी प्रॉपर्टी में, सैंडमेयर हो गई, गेटरमैन हम पढ़ चुके हैं, रिप्लेसमेंट बाय आयोडाइड आयन के आई ले लिया था, बाद सीमेन रिएक्शन हो गई, है ना। रिप्लेसमेंट ऑफ ओ एच, एच और एनओ टू शायद बचा है, तो मैं एक काम करता हूं सारी की सारी एक साथ लिख देता हूं, है ना, अगले पेज में ध्यान से देखना जरा। अगर मैं रिएक्शन कराऊं कौन सी वाली, डायजोनियम क्लोराइड की, ठीक है, ध्यान से देखो, एक, दो सैंडमेयर, तीन सैंडमेयर, दो गेटरमैन, ठीक है, एक के आई, और क्या बचा, एक रिप्लेसमेंट बाय ओ एच, एक रिप्लेसमेंट बाय एच, एक बात सीमेन रिएक्शन, एक एनओ टू, ठीक है, क्लियर, सारी एक साथ लिख लेते हैं। अगर मैं यहां कराऊं C U two C L two H C L, C U two C L two H B R, C U C N K C N, ठीक है, सी यू एच बी आर, ये हम कह रहे इतनी तो पढ़ी चुके हैं ये वाली, सी यू एच सी एल, ठीक है, के I, H three P O two ले लो, रिड्यूसिंग एजेंट है ना, या इसके अलावा आप इथेनॉल भी ले सकते हो, ये अपने आप को एसिटल्डिहाइड में ऑक्सीडाइज करके इसको रिड्यूस कर देता है। या तुम यहां पानी ले लो, ठीक है, वार्म वाटर ले सकते हो। यहां ले लो आप एच बी एफ फोर, ठीक है, इसके साथ ले लो आप एन ए एन ओ टू, इसके साथ हीट करा दो, है ना, और यहां एच बी एफ फोर के साथ ही हीट करा दो, ठीक, ध्यान से देखना किसमें क्या बनेगा। यहां बनेगा पी एच सी एल, यहां पी एच बी आर, ठीक है, सी यू टू, यहां बी आर टू कर देता हूं, यहां बनेगा पी एच सी एन साइनोबेंजीन, है ना, यहां बनेगा P H B R, H B R से बी आर आ गया, यहां सी एल आ जाएगा पी एच सी एल, यहां के आई आई माइनस अटैक करेगा पी एच आई, यहां रिड्यूसिंग एजेंट है ये, तो इसको रिड्यूस कर देगा, बेंजीन बन जाएगा, है ना, पी एच एच, ये भी रिड्यूसिंग एजेंट की तरह काम करेगा, है ना। वाटर, वार्म वाटर डाल दिया तो ओ एच आ जाएगा, वाटर आता है लेकिन ओ एच जुड़ता है। एच बी एफ फोर से पहले पता है क्या बनेगा, पहले बनेगा ये P H N two plus B F four minus, और फिर N A N O two क्या करेगा, N A N O two क्या करेगा, एन ओ टू माइनस ले आएगा, तो ये बन जाएगा नाइट्रोबेंजीन, ठीक है। तो एक काम करता हूं, यहां से फिर मैं ये हटा देता हूं, पहले एच बी एफ फोर हुआ फिर ये हुआ। अगर तुम एच बी एफ फोर के साथ हीट करा दोगे डायरेक्ट तो बाद सीमेन रिएक्शन क्या बन जाएगा, पी एच एफ, ठीक है, क्लियर है, क्लियर है एकदम, ठीक, देख लो एक बार, है ना, ठीक है।
लास्ट टॉपिक बचा है अपना कपलिंग रिएक्शन, है ना। कपलिंग से कल क्वेश्चन भी आया था। ये सारी रिएक्शन अपन लिख चुके हैं, कुछ नहीं लिखी थी, बस ये वाली दो तीन ये लिख लेना, नोट्स तो खैर मिल ही जाएंगे। कपलिंग रिएक्शन क्या कहती है देखो जरा, डायजोनियम क्लोराइड में इलेक्ट्रोफिलिक, देखो यहां ईएसआर होता है कपलिंग रिएक्शन में, इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन। फिनॉल और एनिलीन वाली तुम्हें लिखनी है, जैसे PH N two plus C L minus, अगर मैं फिनॉल के साथ इसकी रिएक्शन कराऊं तो फिनॉल क्या मैं OH ऑर्थो पैरा डायरेक्टिंग है ना, ठीक है, और ये इलेक्ट्रोफाइल की तरह काम करेगा, तो ये अपने पैरा पर ले आएगा, स्टेरिक हिंड्रेंस फैक्टर है ना, तो ये बना लेगा ऑरेंज डाई बोलते हैं इसको, PH N double bond N, ऐसा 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 OH आ जाएगा, ठीक है। और दूसरी वाली है PH N two plus C L minus, aniline अगर आ गया तो येलो डाई बोलते हैं, है ना। एनिलीन में क्या हो जाता है, येलो डाई। कैसा दिखेगा, ऐसा दिखेगा, PH N double bond N, ऐसा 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 ऐसा, ठीक है। ये ऑरेंज डाई है और ये होती है येलो डाई, ठीक है, क्लियर एकदम, बहुत बढ़िया, एकदम दी एंड हो गया। आइए भाई, पेज ही नहीं आ रहा। जाते जाते हम आपसे एक बात कहना चाहते हैं, आप यहां पर आए, आपने हमसे ऑर्गेनिक का रिवीजन किया, थैंक यू सो मच। इसमें कुछ चैप्टर रह गए हैं जो नहीं कराए गए हैं आपको, बिल्कुल नहीं कराए गए हैं, है ना, <laughs> लेकिन वो पहले सर ने करवा दिए हैं आपको, हर सर ने, है ना। तो जो रिएक्शन वाला पूरा पोर्शन है, आईयूपीएसी से लेकर आइसोमेरिज्म से लेकर क्या था अपना जीओसी, ठीक है, जो ज्यादा ज्यादा इंपॉर्टेंट चीजें थी वो मैंने आपको कवर करा दी। हो सकता है कुछ चीजें आपकी छूट गई हों, बिल्कुल छूट गई हों, ऐसा नहीं हो सकता कि मैंने सारी चीजें आपको पढ़ा दी हैं, लेकिन मैंने 95% से ज्यादा चीजें आपको रिवाइज करवा दी हैं, ठीक है, क्लियर है एकदम। अब बाकी बचा वो आप लोग अपनी तरफ से भी कर सकते हैं, जैसे बायोमोलिक्यूल हो गया, अमीनो एसिड हो गया, chemistry in everyday life, environmental chemistry, क्योंकि उसका रिएक्शन से कोई कनेक्शन नहीं है, वो इंडिविजुअली होते हैं, ठीक है, और वो पहले आप कर भी चुके हो, है ना। क्लियर है एकदम, ठीक है, चलें फिर, हैवी लेक्चर हो गया आज का। <laughs> जितना मैंने करा दिया, जितना मतलब लग रहा था मुझे कि इतने रिवीजन कराने से आपके नंबर सुधर जाएंगे, तो आई होप आपने पढ़ा तो आपके सुधरेंगे नंबर, है ना। थोड़ा बहुत तो रिवीजन आपका हुआ ही होगा, थोड़ा बहुत क्या, सारी रिएक्शन रिवाइज तो करवाई दी मैंने। आईयूपीएसी से लेकर डायजोनियम सॉल्ट तक रिएक्शन वाला पोर्शन जो रहता है, है ना, आईयूपीएसी आइसोमेरिज्म जीओसी इसलिए पढ़ाना पड़ेगा क्योंकि उसकी जरूरत पड़ रही थी आगे, है ना। बाकी बायो मॉलिक्यूल और ये सब चैप्टर इंडिविजुअल होते हैं, वो सर पढ़ा ही चुके हैं, वो आप कर भी सकते हो अपने आप से भी, है ना। तो ज्यादा आपका समय खराब नहीं करेंगे, ठीक है, क्योंकि कल पेपर भी है कई लोगों का, तो फटाफट से आपको नोट्स मिल जाएंगे, एक बार देख लेना, जाना पेपर देने, मजा आ जाएगा, ठीक है। चलें फिर, धन्यवाद सब लोगों को, बहुत बहुत धन्यवाद, है ना। चलो भाई कल पेपर है, ऐसा आईडी भाई पागल हो गया, पेपर है कल भाई लोगों का। चलो मिलते हैं फिर नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए ओके बाय।